कैसे हैं आप लोग आज अपन करने जा रहे हैं तर्बो रिविजन निजा रिविजन ऑफ एना टेक्सेशन आप लोगों के लिए सिंपलेस्ट बनाया जाएगा यह मेरे नोट्स हैं अगर आपको यह मेरे नोट्स चाहिए तो आप टेलिग्राम चैनल को जॉइंड कर सकते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसकी वी लिंग दे रखें आप उदर से पर्चेस कर सकते हो तो फॉदावट फॉदर अडू हम एना टेक्सेशन में करते हैं पेज नबर 272 एना टेक्सेशन आपको आपको कंसेप्शली बहुत आसानी से समझा दूमा ताक कि आपको 1.2272 और टेक्सेशन सबसे पहले अपन यह देखते हैं कि भाई रेसेडेंट इंडिविजुल और नॉन रेसेडेंट इंडिविजुल का मतलब है कि कोई भी बंदा अगर इंडिया में अट लीस्ट वनेटीटीटीज राहे दूरिंग प्रीएस यह तो उसको हम क्या कहेंग अगर इन दोरों में सब्सक्राइब हो जाती है तो एक इंडिविजुल को हम क्या खाएंगे कि वो रेसेडेंट में फरक क्या होता है तो सिदी से बात यह है कि जो रेसेडेंट होता है उसकी ग्रोबल इंकम टेक्सेबल होती है ग्लोबल इंकम का मतलब यह है ग्लोबल इंकम का मतलब यह है ग normalmente कहती हिए कि बेटा उऑ हमारा वच्चा है तुग क्या का ना पड़ेगा हमें टेक्स पे करना पड़ेगा तो अगर आप रेसेडेंट उ MR ब्रेसे चली कि और प्र". तो देखों क्या दे रखा है, income आपने क्या कमाई यह, income आपने जो है इंडिया से कमाई है, तो अगर आपने न न उंडिया से कमाई है, तो कुछ खरेक नहीं पड़ता, MooCmond क्या कर न पड़ेगा, दोनों को ही tax pay कर न पड़ेगा, अगर आपने इंडिया मेंcost review करी यह 6 हो भीelenेदा है उसने इंकम वाहर कमाई है इंडिया से कोई लेने दिना नहीं है भास री रिसीप रही ऊपनी इंकम पर उसको टेक्स पे काना पड़ेगा घ्लनल इंकम पर उसको जो है क्या करना पड़ेगा उसके पिछले चार सालों में उसके पिछले चार सालों में कितना रहे 365 डेज और मोर अचा एक और ची समझना अभी जो अगे केसिस देखने जा रहे हैं उसमें सिर्फ फर्स्ट बेसिक कंडिशन अप्लिकेबल होगी इसका मतलब यह है कि बह इनकी केस में कंडिशन इप्लिकेबल नहीं है चल्व ध्यान रहे computer अभी इंडियन की से रिजन के पैदा हुए तो ऑगर आपका चलुकबार पत्र है बट सरे रिचन हो है तो आपको ये तो समझ में आ गए होगी कि इंडिया में पैदा हुए थे देखो आप इंडिया में पैदा हुए थे और आप इंडिया चोड़के जा रहे हो आप इंडिया में पैदा हुए थे और इंडिया चोड़के जा रहे हो इंडिया चोड़के जा रहे हो ठीक है लीव पहुआ हूं मैं CEA बन गया थीख है मैं इंडिया में प्यादा गए था मैं सोचा कि यार बहुत हो गया आप बन चलते हैं दुबई दुबई में पहुँजा था पैसा कमाएंगे तो अगर मैं क्या कर जाता हूं अगर मैं मैं इंडिया को छोड़के कहीं भाहर जा रही है, ठीक है, तो मैं उसमें क्या हूं, मैं उसमें क्या हूं, क्रू मेंबर हूacia हूं, तो मुझे बस यह चेक करना है, कि मैं इंडिया में at least 182 days रहा था क्या, अगर हा, तो मैं resident हूँ, अदरवाइस मैं क्या हो जाओंगा नारो जाओंगा अमबर टू पॉइंट एकना इंडियन सिडिजन या फिर पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन जो इंडिया में आ रहा है विजिट करने के लिए देखो मैं क्या हूँ इंडिया में पैदा हुआ था ठीक है मैं अभी डूर्रली तो उसके लिए आपको यह वाली कंडिशन चेकनी पड़ेगी पहली कंडिशन आपको चेकनी है कि मैं एक लीस्ट 182 डेज इंडिया में रहा था क्या कि इतिगा निसमाई अच्छा आप देखो आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि पर्सन ऑफ इंडियन ओरीजिन का क्या सब्सेक्षन आता है कि section 10 subsection 1 कि अगर कोई पर्सन इंडिया में agriculture income कमा रहा है तो उसी तरह से एडियनर को अगर और एक इंडियूजिज रिषेरेंट बन जाता है तो उसको हम further classify करते हैं में अगर एक निडिविजल क्या बन जाता है अगर एक अगल जाता है तो उससे पहले में आपको एक और चीज बताई थी जो रेसेट होता है उसकी क्या होती है रेसेंट की बिसिकली ग्लोबल income taxable होती है, global income मतलब यह है कि उसने पूरे world में कहीं भी कितना भी पैसा कमाया, उसको क्या करना पड़ेगा, इंडिया में tax pay करना पड़ेगा, अगर आप क्या हूँ, RO, RO, अच्छा, RB, NOR क्या होता है, अपन देखेंगे, अच्छा, अब बबन देखते है, NR, तो मैं आपको बता दिया, NR, NR ने अगर income, NR ने अगर क्या करा है, कोई income इंडिया से कमाईए, NR ने अगर कोई income इंडिया से कमाईए, तो उसको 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 टेक्स पे करना ही पड़ेगा, तो दिखती सी बात है, अच्छा, अपना लोग ये कहता है, कि अगर NR ने कोई income इंडिया में रिसीव करी है, NR ने क्या करा है, income को इंडिया में रिसीव करा है, तो भी उसको क्या करना पड़ेगा, उसको टेक्स पे करना पड़ेगा, अच्छा, रिसीव का मतलब है, first receive, first receive इंडिया, and not remittance या transfer, ठीक है, तो अगर आपने जो है, basically कहीं दूसरी कंट्री में, पैसा रिसीव परके इंडिया में रिमिट करा है, तो remittance, remittance को हम रिसीव नहीं मानते हैं, इतनी का नहीं हैं, अच्छा, अगर आपने कोई income, बहार से कमाईए, आपने income बहार कमाईए, लेकिन business या profession कहां से control हो रहा था, इंडिया से control हो रहा था, तो business या profession control हो रहा था, इंडिया, तो उस case में भी जो है, non-resident को tax pay करने की जुरूत नहीं है, इतिकानी आपको समझाई, अच्छा, आपको एक R.O.R.R.R.R.R.R.R.R.R इंडिया, बहार कमाईए, बहार रिक्सीव करीए, तो सिर्फ रेसे टेक्स पे करेगा, non-resident को tax pay करने की ज़रूत नहीं है, अच्छा, income कमाईए आपने बहार, earned and receive outside इंडिया, लेकिन business या profession control कहां से हो रहा था, control हो रहा था, इंडिया से, ठीक है, तो basically, recent को tax pay करने की ज़र हो रहा है, इंडिया से, business control हो रहा है, इंडिया से, जो भी major decisions है, जो भी major orders लिए जाते हैं, वो कहां से लिए जाते हैं, इंडिया से लिए जाते हैं, ठीक है, तो business हो रहा है बाहर, business हो रहा है बाहर, लेकिन control हो रहा है, इंडिया से, मैं आपको बता दिया कि भई, non-resident को tax pay करने की जरूरत नहीं है अगर वो इंडिया में क्या आता है विजिट करने के लिए आता है तो उस उस केस में उस केस में आपको सिफ फर्स वाली कंडिशन चेक करनी है बड़ कंडिशन यह कि वो क्या है इंडिया से अब देखना सरकार एक अमेंड में लेकर आई उसका लॉजिक समझना अब यह अपन ने क्या देखा था एक अनर है अगर उसका कोई बिजनस एक परॉफेशन तो क्या है इंडिया में विजिट करने के लिए आता है और उसका कोई बिजनस प्रोफेशन है जो इंडिया से कंट्रोल हो रहा है तो इसको टेक्स्प्रेकर नहीं की ज़रोत नहीं है लेकिन सरकार नहीं देखा कि वह जो इंडियन से ज़रोत नहीं थी क्योंकि वह इंडिया में बिसीकली 180 दिन से अरे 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 गायब हो गया पुरा तो वापस समझो मैं आपको बस यह बताने की कोशिश कर रहा था कि जो यह इंडियन सिटिजन थे यह परसन आफ इंडियन ओरिजिन थे यह क्या कर रहे थे बिसनेस ए प्रोफिशन भार कर रहे थे आउटसेर इंडिया कर रहे थे इंकम कमा रहे थे और कंटोल कहा कर रहे थे इंडिया से कंटोल कर रहे थे इंडिया से कैसे कंटोल कर रहे थे तो यह लोग बिसिकली जो है फर एक्जामपल यह रहते थे दुबई में ठीक है यह रहते थे दुबाई में इंडिया में जो है basically 180 दिन के लिए आते थे इंडिया में जो है basically 180 दिन के लिए आते थे और फिर क्या करते थे वापस दुबाई बाप जाते थे अब मुझे एक चीज बताओ अगर कोई person Indian citizen है या person of Indian origin है ठीक है और वो इंडिया में visit के लि इंडिया में आते थे business approvision को इंडिया से control करते थे और फिर वापस भाग जाते थे दुबाई इसका मतलब क्या है कि वह 180 दिन रहे तो और रहे नहीं बने के लिए condition क्या हो नहीं चाहिए 182, 182 दिन at least इंडिया में रहने चाहिए तो वो क्या करते थे basically business को control करने के लिए इंडिया में 100 से दिन आते थे फिर वापस चले जाते थे दुबाई ठीक है तरकार नहीं चीज देखी कि ये लोग क्या कर रहे है इस तरह से planning कर रहे है ठीक है अचा अगर वो ये वाली planning कर अगर इंडिया में विजिट करने के लिए आते हो अगर आप इंडिया में विजिट करने के लिए आते हो ठीक है है अगर आप इंडिया में विजिट करने के लिए आते हो तो इस फॉस्ट के अलावा फर्स्ट के लावा आपको एक और कंडीशन चेक करो बड़िए और वो कंडिशन कया है वो देखना एधर तो देखो यह रहा, in case of Indian region या person of Indian origin जो इंडिया में क्या आ रहा है विजिट करने के लिए आ रहा है, तो वो रेसेंट बन जाएगा, वो रेसेंट बन जाएगा, अगर वो इंडिया में at least 120 days रह रहा है, during the relevant previous year, and 365 days or more, 365 days or more, during the four preceding previous year, यह थी खानी आपको समझ माई, तो बिस उसका कोई celular बिसना चल रहा था, लेकिन वो control कहां से हो रहा था इंडिया से हो रहा था, अचा मो इंडिया में आता है, अगर वो इंडिया महू इंडिया में जाएगा, अगर वो इंडिया में विजिट के लिए, आगर वो एक behaviors दिन रह गया, और पिछले चार साल में इस य 365 days और more रहे गया 365 days और more रहे गया तो क्या बन जाएगा basically वह RSN बन जाएगा वो क्या बन जाएगा RSN बन जाएगा और उस case में क्या होगा कि यह जो business है यह जो business है वो जो बाहर कर रहा था जो कहा से control हो रहा था इंडिया में उसको क्या करना पड़ेगा टेक्सपे करना पड़ जाएगा कि अगर अगर आप क्या कर रहे हो क्या कर रहे है तो आपको जो है वने 82 डेस के अलावा एक हो चेक कर नहीं है और वो कंडिशन क्या है कि आप 120 दिन प्रिवेश्यम में रहे थे एंड उसके पिछले प्रोफेशन को इंडिया से कंट्रोल कर रहे थे वो भी क्या बन जाएंगे और उनको क्या करना पड़ेगा उस पर टेक्स पर करना पड़ेगा इतनी का निया आपको लोजिकली समझ में आई होगी तो आपको जो है यह वाला कंसेप्ट तो समझ में आ गया होगा अब एक और समझना आपने इंकम इंडिया से अर्ण करी है या फिर इंकम आपने जो है अंडिया में रिसीव करी है या फिर आपने इंकम इन्डिया में आठील एंकर रिए और नियावरेव कहार लेकिन आपका बुझनस क Bayside ut तो इसको अपन लोजिकली बोलते हैं, टर्मिनलोजी में क्या बोलते हैं, कि यह क्या है, income from Indian sources, इंकम from Indian sources है, अचाहिए जो rest है, last dollar point है, इसको अपन क्या कहेंगे, कि यह income from foreign sources है, तो अभी सरकार amendment क्या लिए थी, कि कोई Indian citizen या person of Indian origin, इंडिया में visit करने के लिए आता है, तो 182 दिन की condition के अलावा, हम एक और condition चेक करेंगे, और हो क्या है, कि यह current यह में 120 दिन रहा, plus previous 4 years में, वो 365 days or more रहा, तो उसको हम जो है, क्या बना देंगे, अच्छा, उसको रहसें बना देंगे, तो कौन सा वले रहसें बनाएंगे, ROR या फिर RBNOR, तो सरकार ने कहा कि जो है, उसको हम बनाएंगे RBNOR, ठीक है, अच्छा, RBNOR जैसी बन जाते हैं, तो आप देखोगे, RBNOR की case में, यह जो business and profession, controlled from India था, उसकी income क्या हो जाती है, टेक्सेबल हो जाती है, तो logically देखा जाए, तो कोई NR है, कोई NR है, वो क्या है, Indian region है, और person of Indian origin है, उसकी कोई foreign source से income है, उसकी कोई foreign source से income है, तो वैसे भी क्या होगी, basically, exempt क्यों होगी, इतनी बात तो समझ में आती है, आपको, वैसे भी क्या होगी, exempt होगी, लोग miss use कहां कर रहे थे, miss use कर रहे थे, इस वाली चीज़ का, इस वाली चीज़ का miss use कर रहे थे, जिसके case में, वो क्या करते थे, कि 182 दिन से कम रहे थे इंडिया में, इंडिया में आता थे, तो RBN1 का concept क्या होद है, वो अभी मैं आपको थोड़ी दर में बताऊंगा, ठीक है, इतनी गाने आपको समझ में आ गई होगी, अचा एक और चीज़ देखना, अपना law यह कहता है कि भाई, हम सबको, हम सबको RBN1 नी बनाएंगे, हम सबको RBN1 नी बनाएंगे, तो यह जो आपको second condition चेक करनी थी न, यह सबके लिए चेक करनी के ज़रूत नहीं है, किस-किस को करनी यह देखो, in case of Indian region, या person of Indian origin, जो इंडिया में विजिट करनी के लिए आ रहा है, और उसकी income from Indian sources, मैंने आपको बताया न, उपर, मैंने आपको वो 4 point से उपर 3 point को मैंने डब्बा लागा के बताया था, वो क्या होता है, वो income from Indian sources है, अगर वो 15 लाग से जाधा है, तो ही आपको जो है क्या माना जाएगा, अगर आप इंडिया में 120 दिन रह गए, और पिछले 4 साल में आप at least 365 days रह गए, तो दो क्या दरखा है, income from Indian sources other than, other than income earned and received routes अंडिया, क्योंकि ये दो क्या हो जाएगी, income from foreign sources हो जाएगी, तो सरकार ने basically इन लोगों को target करने के लिए amendment लिक्या आई थी, और सबको, सबको target नी करा है, उनी लोगों को target करा है, जिसकी income from Indian sources क्या है, 15 लग से जादा है, logical, ठीक है, एक बार quickly summarize कर दूँ आपको, quickly summarize कर देता हूँ आपको मैं, कि बही कोई person है, कोई Indian region है, या person of Indian origin है, अगर वो इंडिया में visit करने के लिए आता है, तो आपको फर्स्ट वाली condition चेक करने है, कि वो at least 182 days इंडिया में रहा है, ठीक है, अच्छा, ये लोग कर क्या रहे थे, ये लोग कर रहे थे, क्या कर रहे थे, कि बही एक business कर रहे थे दुबई में, control कहां से हो रहा था, इंडिया से control हो रहा था, इंडिया में control करने के लिए, ये लोग जो है, विजिट करने के लिए आते थे, for example, 180 दिन आये और वापाश चले गए, इसकी वज़े से क्या हुआ, इसकी वज़े से basically, इसकी वज़े से basically, जो है, ये एनर का status लूज नहीं कर रहे थे, क्यों lose नहीं कर रहे थे, क्योंकि, ये 180 दिन रहे हैं, 180 दिन नहीं रहे हैं, अच्छा, इसका consequence क्या था कि, जो ये business की income थी, वो इंडिया में taxable नहीं हो रही थी, government ने इस चीज को पकड़ा, government के जो revenue officers हैं, निर्मला चाची आई, और बोली कि, हमारे revenue officer ने ये चीज पकड़ी है, कि ये लोग क्या कर रहे हैं, इंडिया से business को control तो कर रहे हैं, लेकिन अपना अनर का status लूज नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये 180 दिन से पहले ही बाग जाते हैं, तो सरकार एक amendment लेकर आगई, कि आपको जो है, इस condition के अलावा, एक और condition चेकरने पड़ेगी, और वो condition मैं आपको बता दी, 120 और 365 days की, इसका consequence क्या होगा, कि वो बन जाएंगे RBNOR, वो क्या बन जाएंगे, RBNOR बन जाएंगे, और उस case में, यह जो business and profession वाली income थी, वो कहाँ पर हो जाएगी, taxable हो जाएगी, इंडिया में, अचाँ, फिर मैं आपको बता दी, कि उन्हीं लोगों को target करें, जो 15 लग से जादा की income कमारें, जो छोटे मोटे SSE हैं, सरकार उस से कुछ चाती नहीं, सरकार बलती की चोटे मोटे SSE, हमें कुछ वाधा होने वाला भी नहीं है, अब मैं आपको समझाता हूँ RBNOR का concept, RBNOR का concept रबन समझते हैं, RBNOR का concept क्या होता है वो देखते हैं, आपको बताए कि बहुत है और यह अर बी एन वार अच्छा क्यों आया आपने इंटर में यह चीज पढ़ ली होगी रट ली होगी कि बनता है इनसां ठीक है लेकिन इसका लॉजिकल डीजन क्या है वो समझना रोहन क्या कर रहा था रोहन बिसिकली USA में जॉब कर रहा था रोहन पिछले 20-30 साल से USA में रहता है रोहन उदर जॉब कर रहा था अचानक क्या कर रहा उसके employee ने, employee ने उसको निकाल दिया, अच्छा, उसको क्या आना बड़ा, urgently इंडिया आना बड़ गया, ठीक है, मैं आपको बताया कि यह USA में रहता था, यह job up छोड़ कि कहाँ पर आ गया, इंडिया में आ गया, अच्छा, इंडिया में यह 182 दिन से जाधा रह गया, इंडिया में अब वो क्या बन गया, रेसेंट बन गया, अब मैंने आपको बताया था कि रेसेंट के केस में क्या होता है, रेसेंट के केस में, global income taxable होती है, अब जो रोहन था, जब वो USA में रहता था था ना, उसने उदर बहुत सारी FD करा रखी थी, बहुत सारे shares and securities ले रखे थे, अच अब वो इंडिया आ गया, घरबार छोड़के current previous अब आ गया, अब मुझे एक चीश बताओ, जब वो इंडिया में आ गया, जा बन गया, रेसेंट बन गया, अब रेसेंट बन गया, अब रेसेंट बन गया, तो जो बिसकली ये FD पर interest आ रहा है, shares and securities का जो भी capital gain होगा, या ये एक साथ, अपने सारे assets बीच नहीं सकता न, आप logically सोचो, कि जब मैं basically क्या कर रहा हूँ, USA से इधा shift हो रहा हूँ इंडिया में, तो मेरा घर है, ठीक है, मैं तो shift हो गया, लेकि मेरा घर हो सकता है कि भई, अभी तक बिका ना हो, अच्छा, हो सकता है कि मैं shares and securities अभी तक बीच ना पाया हूँ, हो सकता है कि भई, जो मेरे बाकी सारे assets हैं, वो भी तक मैं बीच नहीं पाया हूँ, तो सरकार न नहीं कहा, कि अगर आप क्या कर रहे हो, अगर आप जो है, दूसरी कंडि से इंडिया में shift हो रहे हो, तो हम आपको basically क्या कर देंगे, हम आपको जो है, R.B.N.R. बना देंगे, अगर आप condition satisfy करते हो, तो हम आपको जो है, बना देंगे R.B.N.R. जिसकी वाई से क्या होगा, कि जो भी आपने income, इंडिया के बाहर कमाई है, मतलब income from foreign sources है, उस पर आपको tax pay करनी की जरौध नहीं है, और logical reason में आपको बता है, कि जब मैं USA से इंड taxation नहीं दिया, इसको, उस बन्दे को जो इंडिया में shift हो रहा है, और यह कहा, कि अगर आप क्या कर रहो, इंडिया में permanently shift हो रहे हो, तो हम आपको जो है, R.B.N.R. का status देंगे, अगर आप कुछ condition satisfy करते हो, तो उसकी होई से क्या होगा, कि जो आपको ये भाहर assets थे, जो भी आप R.B.N.R. कब बनते हो, अब देखते हैं अपन कि आप R.B.N.R. कब बनते हो, नॉन डेसन का मैं आपको बताए दिया, नॉन डेसन को क्या करना पड़ेगा, नॉन डेसन को basically इंडो पे टेक्स पे करना है, इंडो पे टेक्स पे करने की जरूत नहीं है, तो एक amendment आपने इदा देखा था, किसके लिए देखा था, इंडिया से पर्सन ऑफ इंडियान ओरीजिन के लिए, और मैंने आपको बता दिया कि भी R.B.N.R. का लोजिकल कंसेप्ट क्या है, तो R.B.N.R. के हमने कौन से इंकम एक्जम करी है, वो इंकम एक्जम करी है, जो एसे उसके बाहर है, जो एसेट्स क्या है, बाहर है, जो इंडिया से कोई लेने देना नहीं है, और उसके वो इंकम कमा रहे है, आप कंडिशन देखना क्या दे रिखिए, अभी तक अपनी क्या देखा, कि भाई, रेसेन को किदर क्लासिफाइ करेंगे, R.B.N.R. तो अगर आप रेसेरेंट ह और अगर आप R.O.R. नहीं हो, तो क्या बन जाओगे, आप R.B.N.R. बन जाओगे, तो देखो क्या दे रखाए, कि भाई, आप R.O.R. कब बनते हो, आप R.O.R. कब बनते हो, तो इसने कहा कि भाई, पिछले 10 साल में आप 2 साल क्या थे, इंडिया में रिसेरेंट थे, और पिछले 7 साल में आप एटलिस्ट 7-30 डेज रहे हो, इंडिया में, अगर आप ने इन दोनों कंडिशन को सरिस्वाय कर दिया, तो आप क्या बन जाओगे? R.O.R. बन जाओगे, अधर वाईस आप क्या हो, R.B.N.R. हो, तो बिसकली, लॉजिकली सरकान ने जो है, जो रोहन बंदा, U.S.S.A. इंडिया में शिफ्ट हो रहा था, उसको लॉजो के लिए 2 साल दिये हैं, अच्छा, एक बात बताओ, एक साल में कितने दिन होते हैं? 300 पैंसर होते हैं, 300 पैंसर इंटू करो कितना हो जाएगा? इसकली, ये 530 हो जाएगा, बिसकली, सरकान ने ये कहा, कि बहुत हैं कि रोहन, हम तुझे 2 साल का समय देते हैं, एफेक्टिवली, 730 दिन देते हैं, तो इन 730 दिन में क्या करना? उन एसे वाइसेट को बेज़ देना, जब तक हम तुझे क्या मानेंगे? और तुझे उस पर टेक्स पे करने के ज़रूद नहीं है. तो ये क्या है? य अगर आपने ये दोनों कंडिशन सटिस्फाय कर दी, तो आप क्या बन जाओगे? रॉर बन जाओगे. अगर आपने ये दो कंडिशन सटिस्फाय नहीं करिए, तो आप कहा होंगे? आप RBNR हो जाओगे हो. और RBNR का क्या अपनने लॉजिकल पूरा रीजन देख लिया. हमने क्या कहा? हमने आपको दो साल दिए है, किस बात की दो साल दिए है? कि दो साल तक आप ऐसे देख दो, एफेक्टिवली हमने आपको 130 दिन दिए है. तो अगर कोई बंदा पिछले 10 साल में, at least two years, फिश्जे 10 साल में हम बात करें, at least two years की, अगर आप ये कंडिशन फुल जाते हो RBNR बन जाते हो logical reason देख लिए आपको समझ लिया अच्छा अगर आपको जो है यह इतना सब कुछ याद नहीं रखना तो आप इनको रट भी सकते हो एक्जाम में जो है गारेंटी ले सकता हो किस तरह से टेक्सेबल होती है पिर एक अमेंडमेंट आया था अमेंडमेंट किसके केस में आया था वो मैंने आपको समझा दिया अच्छा भी लगा होगा आपको अच्छा सरकार इस भी मराती है सरकार एक और आमेंडमेंट कि अगर आप क्या हो इंडियन म्तलब आप वह पैदा हुए थे आप सुनो रौन इंडिया में पैदा गूँए था वह क्या चला गया था दूब़ई चला गया था दस बी term साल पहले अब वह क्या कर रहा दूबभई में पें-जू है करने की जरूत नहीं है अब मुझे एक चीज़ बताओ रोहन क्या करने प्रीवेस से में क्या रेसेंट हुआ नहीं हुआ क्योंकि क्या चेकन नहीं होती है अपने को यह वाली दो कंडिशन नहीं पढ़ती है लेकिन रोहन तो पिछले 10 साल से दुबई में बैठा है तो क्या है और नहीं होती तो गवर्मेंट को देख लो कितनी लालची है गवर्मेंट काया कि अगर आप क्या हो इंडियन से रिजन हो और आप किसी एड़सी कंट्री में पैसा कमा रहे हो जिदर आपको टेक्स पे करने की जरूत नहीं है तो हम आपको मान लें कि क्या हो इससे बहुत बड़ा तैल का मच गया कैसे तैल का मच गया बहुत से लोग क्या करते हैं दुबई में जाके बैठ जाते हैं इसके लिए इंप्लाइमेंट पतपस के लिए तो जैसे रोहन 10-20 साल बेले कहां बैठ गया था दुबई में जाके बैठ गया था उदर से लिए इंकम कमा रहा है रइट अच्टंसकों अपनी दुबई से से लिए लिए इंकम करना बड़े है क्योंकि वह क्या बन जा रहे है तो यह तो आया था पहला अमेंडमेंट लेकिन इससे बहुत बड़ा तहल का मच गया बहुत लोगों ने हल्ला करा तो सरकार एक छोटा सा इसके अंदर में लगा नहीं कीस्कोश पेकर कीए फ्री तश्रकार ने कहा कि हम आपको क्या मानेंगे हम आपको जो है RBNR मानेंगे और RBNR के case में देखोगे आप तो कोई income जो आपने बाहर कमाई है और बाहर ही अन करिए उस पर आपको टेक्स पर करने के ज़रोत नहीं है लोजिकली इस समझ में आया न तो सरकार ने क्या करा ऐसे लोगों को टागेट करा ऐसे लोगों को टागेट करा जो इंडिया में resident नहीं है और दूसरी country में बैठे हैं जहांसे वो income कमा रहे हैं लेकिन महाँ पर tax पर नहीं कर रहे हैं क्यों पर नहीं कर रहे हैं क्योंकि उस country में tax लगता है नहीं दुबई में जाके बैठा है उसको deemed resident मान लिया जाएगा with respect to only these three income जो उसने इंडियन सोर्से से कमाई है ठीक है जो उसने क्या कर यह बिसिकली इंडियन सोर्से से कमाई है लॉजिकली आपको गुरा समझ में आ गया होगा अब देखो लामेंडमेंट पड़ो अब अमेंडमेंट आपको समझ में आ जाएगा इन केस ऑफ इंडियन सिरिजन having income from इंडियन सोर्से एक जिरिंग पंदरा लाग ठीक है अच्छा आगे एक वह चीज़ सरकार ने कहा अब देखो बाइगा एक इंडियन सोर्से पंदरा लाग से जाएगा अगर आप एक ऐसी कंट्री में वैठे हो जहां पर आपको टेक्स पे करने की जुरहती है इंकम फ्रम इंडियन सोर्सेज 15 लग से जादा है तो आपको ढीम्ड आर्वी उनार मानेंगे और इसके केस में क्या होगा आपको एक्स पेकाना पड़ेगा इंकम फ्रम इंडियन सोर्सेज इतनी कानी आपको लॉजिकली पूरी समझ में आयोगी और मैं आपको बता दिया कि हम आपको ढीम्ड आर्वी उनार मान रहे है और नहीं मान रहे है अब एक और चीज़ समझना अगर कोई कंट्री क्या करती है कोई कंट्री जो है विसिकली टे लगता ही नहीं है अम उस कंट्री को कवर नहीं कर दे चो टेक्स लगाती है लेकिन बाद में एक्जम कर देती है तो इतना सा करने के लिए जो है आपका आता घंटा ले लिया मैंने लेकिन आपको बहुत लॉजिकली समझाया था कि आप एक्जाम तक रिटेन कर पाओ इसको इन दो नुपोनेंट्स बहुत इंपोर्टेंट्स है और ध्यान रकना dependence किसके लिए है इधार इंडेंस रीजन के लिए और यह वालें अमेंट्मन किसके लिए हैं इ्नेस रिजन आपर्सें ऋरीजन के लिए हैं ध्यान रकना यह माइनिट अब देखो आपको जो residential status है वो आपका year to year determined करा जाएगा मतलब हर साल हर साल चेक करा जाएगा कि आप resident होकी है हमने कहा कि अगर आप इंडिया में 182 दिन रहते हो या फिर 60 दिन रहते हो तो इंडिया का मतलब क्या है तो सरकार ने कहा कि भाई stay in India includes आपको जो लोग है वो कहता है कि इंडिया में stay includes stay in territorial waters of इंडिया और territorial waters of इंडिया का क्या मतलब है अब टू 12 nautical miles from the baseline तो यह जो इंडिया है यह जो मेरी इंडिया है इसके 12 nautical miles तक 12 nautical miles तक हम क्या मानेंगे कि यह इंडिया ही है अच्छा अब देखो क्या देखा है for considering stay in India both date of departure and date of arrival shall be considered to be in India ठीक है हम 182 इसकी condition check करते है न 182 days हो गया 60 days हो गया 120 days हो गया 365 days हो गया तो date of arrival और date of departure इंडिया में ही माना जाएगा ठीक है तो उन days को जो है आप count करना है इंडिया में ही अच्छा मैंने आपको बताया था कि कोई crew member of Indian ship है वो अगर क्या कर रहा है वो अगर basically बाहर जा रहा है इंडियन ship में तो उसके लिए आप कौनसे condition चेक करते हो उसके लिए basically first condition ही चेक करते हो देखो यह रहा उसके लिए सरकार ने clarification दिया कि following period following period shall be taken outside India मतलब 182 days में count मत करना from the date entered into continuous discharge certificate at the time of joining ship तो अगर आप क्या करे हो ship को जॉइन कर रहे हो तो आपको certificate आपको एक certificate मिलता है continuous discharge certificate का तो उस certificate की date से लेके to the date entered into continuous discharge certificate at the time of sign off तो इधर से लेकि इधर तक अप्रिए इंडिया के बाहर माना जाएगा तो 182 days में इसको count मत करना logical समझा आगया आपको वानी अच्छा एक और ची समझना मैंने आपको क्या बत आता है कि अगर आप क्या हो resident हो अगर आप resident बन जाते हो आपको चेक करना firm हो गया company हो गई, firm हो गया company हो गई, बाकि इस जो सारे SSC है, firm, company उसके लिए आपको क्या चक करेंगे कि आप RO या फिर NRO, resident हो या फिर non resident हो, बाकि individual क्या हो आप RO या फिर NRO, अगर आप RO तो फिर हम और दू चीज़े करते हैं कि आप RO या फिर RB, NO, R हो, logically समझ में आ गई आ आगे बढ़ते हैं, तो देखो सीदी से बात वही आपन ने बात करी, किसकी, HOF की, अगर आप क्या हो, HOF हो, तो हम ये कैसे प्रता लगाएंगे कि आप resident हो कि non resident हो, तो अपना law ये कहता है कि अगर HOF का control या management, only या फिर partly इंडिया में है, तो आप resident हो, अधर आप क्या बन conditions of individual, तो HOF क्या बन जाएगा, आरवार बन जाएगा, अधरवाइस, हो क्या हो जाएगा, आरवी एनवार, ठीक है, तो इसको बी कर लेना, ये है बी, ये बी, बी फोर बॉल, तो बी कर लेना, बी फोर बॉल, आगे बड़े, अब जब वही चीछ, firm, AOP, BOI, local authority, AJP, तो कंट अगर आप का पुयम, इंडिया में है तो आप रेसेंट हो, बॉले तो प्लेस फ्रेक्टिमेंट अगर आप एक फॉरल कंपनी हो ब्ले Estoy आप ये ब quarterback अगर आपका Poem इंडिया में है तो आप रेसेंड मन जानगे बढ़ आपका Poem इंडिया के बाहर है अन्व पोवें क्या होता है लार्ष अपर देखते है। Poem का मतलब देखो क्या और रकाए place of active management का मत다가 की we are the key management and commercial decisions necessary to conduct the business necessary to conduct the business are made अचा मुझे एक चीज़ बताओ, रोहन ने क्या करा, रोहन ने एक company incorporate करा ली दुबई में, या फिर USA में, तो रोहन ने एक company incorporate करा ली, USA में या फिर दुबई में, अब रोहन basically क्या करता है, इस company के सारे decisions इंडिया में बैठ के लेता है, अब मुझे एक शी बताओ, तो ये company बाहरे incorporated है, ये क्या है, foreign company है, अब ये resident है कि non-resident है कैसे check करूँगा, तो अपने क्या पढ़ रखा है कि अगर आपका poem इंडिया में है, तो आप resident हो, poem outside इंडिया तो आप non-resident हो, और poem का मतलब क्या बताए, की management and commercial decisions, necessary to connect the business कहाँ पे लिए जाते हैं, तो मैं आपको बताए कि बई, active business outside इंडिया, अगर आप ये सारी की सारी condition satisfy कर लेते हो, तो हम ये मानेंगे कि आपकी poem इंडिया के बाहर है, इंडिया में नहीं है, अगर आप ये सारी की सारी condition satisfy कर देते हो, तो हम ये मानेंगे कि आपकी poem का है, आपकी poem outside इंडिया है, मतलब आप क्या बन जाओगे, non-resident ब देखते हैं, आपकी 50% से कम एसेट्स इंडिया में सिच्टी एं, तो less than 50% of the assets are situated इंडिया, less than 50% से कम, less than 50% of the employees are situated इंडिया, 50% से कम employees, आपके जो भी total employees हैं, उसके 50% से कम इंडिया में situated हैं, या फिर 50% से कम इंडिया में resident है ठीक है मलब इसके लिए 49% आपके क्या है 49% इंडिया में situated है या फिर 49% इंडिया में resident है तो अगर आपकी board meetings हो दी तो majority board meetings का हो नी चीए बाहर हो नी चीए आपके जो इंडियन employees थे जो उपर वाले employees थे इस पर आपका payroll का खच्चा है वो less than 50% of the total payroll expenses है यह वो less than total less than 50% of total payroll expenses है और आपकी passive income up to 50% of the total income है अगर आपने सारी condition satisfy कर दी तो आप क्या बन जाओगे आपकी पोयं outside इंडिया मानी जाएगी आपकी पोयं क्या मानी जाएगी outside इंडिया मतलब आप क्या बन जाओगे आप आपने देखे लिए ठीक है आपको इंडिया में आगे बढ़ते हैं अपने यह देख लिए कंपनी को अगर आप इंडिया में तो आप क्या बन जाओगे आप देखो इधर कुछ टर्मिनलोजी आ रही है कि पैसिव इंकम का मतलब है इंकम बाइव रॉलिटी इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट एंट्विडेस्ट इंवेजस में अनर्न इंकम अ मतलब बिसिकली बिजनस के लावा जो बो भी इंकम में उसको सब्देर कि पैसे विर्म बोल रह Rich और राइट तो पैसे इंकम का अपने मतलब देखा कि इंकम बाई व रॉलिटी इंटर्स्ट डिपलेंट केपलिकेंस इंवेश्टमेंस और अंटर इंकम नमबर टू, इंकम फ्रम् टरॉनल जहां पर बोथ पर्चीड एंटर्पाइज से हो रही है उल् append कर जहां पर देखा था यूटुब चैनल पर जा प्लेश में देख सकते हो Associate Enterprise की Definition अपने उदर पड़र किये तो ऐसे कोई transactions चाहाँ पर बोथ Purchase B और Sale B Purchase B और Sale B दोनों Condition सरिस्पा होनी चाहिए Purchase B और Sale B किसे हो रही है Associate Enterprise से हो रही है तो वैसी income को पन passive income मानेंगे अगर Purchase Associate Enterprise से हो रही है Sale किसी और को हो रही है तो उसको passive income नहीं माना जाएगा तो देखो बोथ है, बोथ वड़ इंपोर्टेंट है अच्छा अपने एक चीज़ देखी है कि Interest income को पन passive income मानते हैं लेकिन अगर आप एक क्या हो, banking income नहीं हो या फिर Public Financial Institution हो, ठीक है तो जो आपकी Interest income होगी, जो Interest income होगी यह passive income में इंक्रूड नहीं होगी, क्योंकि आपका तो बिजनस ही है, कि आप loan loan उधार पर देते हो अब एक और चीज़ समझना अपने इज़र पढ़ा था कि भई Less than 50%, less than 50% of the assets are situated in India ठीक है, तो तो क्या दे रखाए assets की value कैसे निकाल होगे, सरकार यह कहती है कि अगर आपकी depreciable assets से अगर आपकी क्या थे, depreciable assets से तो आपको क्या करना है, आपको लेना है average value as per tax law at the beginning at the beginning and at the end of the year ठीक है, तो इधर एक चीज़ एड कर लेना, इधर आजगा at the beginning and at the end of the year ओके, value of assets in case of depreciable assets क्या होगा, average value लेना है आपको bringing and at the end of the year की आप जो है क्या लोगे, depreciable assets की value लेलोगे बाकी दूसरे assets तो उसकी value क्या होगी closing value as per box, ठीक है, तो मैं आपको बताया ना कि आपको क्या check करना है, आपको ये check करना है कि आपके 50% से come assets इंडिया में situated है, अब assets की value तो निकालोगे इंडिया में है, कौन से assets बाहर है, तो उसकी value कैसे लोगे तो value लेना आपनों को बता दिया सरकार ने depreciable asset case में आप average लोगे, beginning और end का और other asset के आप जो है closing value उठा लोगे पिर आमने ऐसे employees की बात करी थी, कि वहीं less than 50% of the employees are situated in India और are resident in India, तो देको employees का मतलब भी वही है, वहीं आपको लेना है average, आपको लेना है average, opening and closing का अच्छा सुनना, employee also include person who is not directly employed, but perform task similar to employees मतलब अगर आपके कोई contract पे employees हैं उसको भी जो हम क्या मानेंगे, employee की definition में include करेंगे, ठीक है payroll expenses अपने देखे, payroll expenses का मतलब है all emiluments payable to the employees आगे बढ़ते हैं अपने उपर देखा था कि अगर आप जो सारी conditions fulfill कर देते हो आपकी पोयम का मानी जाएगी, आपकी पोयम जो है outside India मानी जाएगी, आपकी पोयम basically outside India मानी जाएगी, लेकिन समझना है ये कोचीज, आपने जो है सारी condition satisfy कर दी और आपकी पोयम outside India मान ले गई है लेकिन, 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 लेकिन जो decisions है, जो आपकी company के main decisions है, वो कौन ले रहा है person resident in India ले रहा है, PRI person resident in India ले रहा है, या फिर holding company जो आपकी holding company है, इंडिया में वो decisions ले रही है, तो उस case में आप जो है person, जो resident in India है, वो decision ले रहा है तो holding company resident in India, या फिर person resident in India क्या कर रहा है, आपके decision ले रहा है, तो बले ही बले ही आपने ये सारी conditions फुल्फिल कर दी है फिल भी आपका जो है पोयम इंडिया में मान लिया जाएगा तो सीधी सी बात है, कि अगर आपका कोई business, इंडिया से control हो रहा है अगर आपका कोई business है, जो इंडिया से control हो रहा है तो सरकार ये करिए, कि अगर आप company हो आप company हो तो बले ही आपकी पोयम, बले ही आपकी पोयम outside India मान लिया गई, लेकिन अगर आपका पंचों सवाइब करते होगे वर Joon was when I was inside इंडिया मैं में होगी मुझा किसे करेंगी कि soybeanपको आपकोई डिसीजंस है की calendar management and commercial decisions, key management and commercial decisions कहां पर लिए जा रहे हैं, कोई जगा क्या हो जाएगी, poem मान ली जाएगी, अच्छा बैन आपको बताया कि आपकी passive income up to 50% of total income होगी, तो passive income की definition देख ली, total income की definition का मतलब क्या है, देखो, as per the tax law of the country of incorporation, तो जो भी company, इस भी country में incorporated है, उसके tax law के गोडिंग, उस previous हर की किती इंकम आली है, total income, वो माली जाएगी, अच्छा, अगर income as per tax law is not available, तो क्या ले लोगे, ऐस पर books of account से लोगे, ठीक है, किती कानी आपको समझ में आगे जोगी, तो books of account का मतलब समझते हूं, books of account का मतलब इंडिया में क्या होता है, company's act, और tax law का मतलब क्या होता है, income tax act, आगे बढ़ते हैं, जो क्या दरखा है, merely because the poem of an intermediate holding company इंडिया में है, the poem of its sub-series, cannot be taken to be in India, इसका मतलब क्या है, कि बढ़ी, for example, एक company है, कांपर, एक company है, USM है, इसकी एक holding company है, इंडिया में, इंडिया की एक सबसरी company है, इंडिया की एक सबसरी company है, for example, दुबई में, तो अगर ये Indian company, ये क्या है, intermediate holding company है, ये अगर resident बन जाती है, on account of its poem in India, तो उसका मदलब यहीं नहीं कि भी इसकी सारी सीव फी रेसेट मन जाएगी हम हर सबसरी का जो है अलग से च्छ करेंगे क्या चेक करेंगे कि तो यह वाली गाइड़ाइंस लगेगी नहीं अगर कोई फॉरेंड कमपनी है जिसका टॉन ओपर कित्ता है 40 क्लोड है तो इसको यह चेक करने की जरुती नहीं है वह फॉरेंड कम नहीं मानी चाहिए अपने बढ़ेटा की बात करी अपने जो पर डेटा की लिया है लिए अपड़का लेना है अंतीनों की का अवरेज निकालना और तीनों का एवरेज देटा और यह चेक करने है बिसकेल यह कंडिशन को सडिस्वाय करना चाहिए उनिश्ट दे रखाए एक्टिव बिजनस आउटसान इंडिया में आपको डिटमेंट करना है उसके लिए अगर कंपणी आपकी जो है अगर कोई पिछले दो साल से ही क्या है इंकॉर्पेटिट है तो बहुत इंपॉर्टेंट था यह टॉपिक में आपको समझा दिया अब एक और चीज़ समझना अगर कोई फॉरेंड कंपनी का अकाउंटिंग एर इंडियन कमी के फिनेंशियर से इंडिए इंड स्ट्रीं ऑफिंपर्पेश्ट कमी इस दिफेंट फॉरेंट प्रिविज यह टो क्या करा जाएगा अपने विससे लिए एक चीज़ समझें कि आपको पिछले आपको तीन सालों का इवरेज रेना है तो सरकार यह कहती ही कि डेट ओफ अगॉंटिंग यह डेट अट अफ छुअटिस है अपन क्या करते हैं अपन बेसिकली फैनेंशल को फॉलो करते हैं और रजू करते हैं कि यूई से में तो उसकेस में क्या हो गा उसकेस में एक यह कहां से चलेगा है एक जोजार चॉवीस से अब तक एक जोजार चॉबश्य 24 से लेके 31,12,26 अब मुझे यह चक वह पर सब्सक्राइब झाया तो आपने क्या चीज पड़ी थी अपने ये चीज पड़ी थी कि अगर आपकी पुएंग की कंडिशन सदिस्पाइब नहीं हो रही आप क्या खरोगे आप यह देखोगे कि में डिसेंस कहां पे लिए जा रहे हैं वो आपका पोएंग हो जाएग तो उसके लिए आपको गाइडलाइस दे रखिए वो गाइडलाइस पढ़ते हैं आपन तो सबसे आपको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले आपको यह देखना पड़ेगा कि की मेनेजमेंट कमेशेर डिसेंस कहां लिए जा रहे है अपने इधर यही चीज पड़ी थी अगर कि कंडिशन सट्ष्फाइय नहीं हो रही इस अपकी आपकी सत्ष्फाइन होरी तो आपके पोएम का मानी जाएगी आपकी जो है पुल साइंडिया हो रही हो रहा है आगर आपकी सारी कंडिशन अगर सरी हो रही है तो अपकी पॉयम का मनी जाएगी आपकी पॉयम जो है बिसिकली आउटसर इंडिया मनी जाएगी अगर इक करना बढ़ेगा कि की अगर बढ़ा रहे हैं तो इसके लिए रखी है कि हम सबसे पहले यह देखेंगे कौन सा बंदा यह इंपटेंड डिसेंस ले रहा है और कहा ले रहा है जहां पर वह ले राएडिज्जीन वह बंजाएगी फोयम फिर फीर डिइन डिस इस ले रहे है तो वो importance रखता है in comparison to where the decisions are implemented. तो basically हमें क्या देखना है कि distance कहां पे लिए जा रहे हैं, जिस जगा वो decision लिए जा रहे हैं, वो मेरा क्या मान लिए जाएगा, वो मेरा poem के लिए relevant होगा, जिस जगा में decision को implement कर रहा हूं, वो relevant नहीं है, अदर को कुछ guidance principles दे रखे हैं अपने को और, कि भई, poem इंडिया में है की निया, कैसे चक करेंगे, तो सबसे पहला factor है, कि भई, आपकी board meetings कहां पर हो रही है, तो location जहां पर board meetings are held, location जहां पर board meetings are held, आपकी poem कहां माली जाएगी, जहां पर आपकी board meetings हो रही है, condition क्या है, condition यह है कि भई, बोड है, board of directors है, retains and exercises the authority to govern the company, and वो क्या करें, key management and commercial decisions ले रहे हैं, तो basically हमने यह का आप कुछ further guidance दे रहे है, अगर आपकी board meetings कहां पर हो रही है, इंडिया में हो रही है, तो simply अगर आपने कोई board meeting किसी जगा पर कर दी तो उसका मतलब यह नहीं कि भई, वो जगा आपकी poem हो गई है, आपको चेक करना पड़ेगा कि जो board of directors है, जो board of directors है, उनके पास authority है, इस बात की authority है, to govern the company and to make commercial decisions, to make key management and commercial decisions. अब लोगों क्या दे रखाए? की decisions by the directors, अगर की decisions by the directors are in fact being taken in a place other than the place where the former meetings are held, then such place would be the relevant for poem. वैं आपको क्या बताया कि आप जो है एक जगा पे, आप क्या कर रहे हो, इंडिया में board meetings कर रहे हो, लेकिन decisions का ले रहे हो, decisions यह से मिले रहे हो, तो अगर आपने board meeting इंडिया में कर दी, तो इसका मतलब यह नहीं है, कि आपको poem इंडिया में हो गया, आपको यह चक करना बढ़े कि decisions का लिए जा रहे हैं, तो वो इद्धर दे रखाए, कि अधर की decisions by the directors are being taken in a place other than the place जहां पर former board meetings are held, बोले तो USA, then such other place, USA would be relevant for poem, तो USA आपकी क्या माने जाएगी, कि आपका poem USA में है, आप जो हैं इंडिया में क्या माने जाओगे, non-resonanty माने जाओगे, आगे बढ़ते हैं, यह example कर लेना, example बहुत आसान है, पढ़ लेना आप इसको, अब देखो क्या दे रखा है, कि अगर board of directors ने, board of directors ने, अपनी authority delegate कर रखी है, किसको, senior management को, या फिर किस भी other person को, including a shareholder, promoter, strategic, या फिर legal financial advisor, and does nothing more than routinely ratifying the decisions, तो basically हम यह देखेंगे, कि वही जो senior manager है, यह other person है, यह decisions कहां ले रहे हैं, तो basically वही बात है, कि KMCD किस प्लेस पे ली जा रही है, किस प्लेस पे ली जा रही है, या तो board of directors decisions ले रहे है, अगर board of directors ने, अपने authority किसी दूसरे person को delegate कर रखी है, तो यह जो बंदा है, दूसरा बंदा, यह अपने decisions कहां ले रहा है, वो जो है relevant होगा, for the purpose of determination of poem in India. अब देखो क्या दे रखाए, if it is established, that the board of directors are standing aside, and not exercising their power of management, and such powers are excited by the holding company, या person resident in India, poem जो है इंडिया में मान लिए जाएगा, तो वो ही चीज़ है, जो मैंने आपको पहले समझाया था, कि जो board of directors है, जो basically board of directors है, वो distance नहीं ले रहे है, distance कौन ले रहे, holding company, या फिर person, जो resident है इंडिया में, तो poem जो है इंडिया में ही माननी चाहिएगी, यह थी काहिए आपको समझ में आ गई, तो मैंने आपको बताया, कि अगर कोई company, foreign company है, वो बाहरी क्या कर ये board meetings कर रही है, लेकिन distance कहा लिए चारे है, distance इंडिया में लिए जारे है, standing aside and not exercising the power of management, वो अपने power of management को exercise नहीं कर रहे है, and such powers are exercise by the holding company, on exercise कर रहा है holding company है, फिर other person recent in India, poem का मानली जाएगी, यह poem basically जो है, इंडिया में मानली जाएगी, अब सुनो, actual, ठीक है, इंडिया में एक company है, actual ने एक सबसरी बनाई है, इंडिया में कम ली है, इधर सिंगापूर में एक सबसरी है, ठीक है, actual ने क्या रखा है, पूरे worldwide में अपने जो business करने के कुछ, important decisions है, उनके guidelines पना रखी है, actual ने यह कहा कि जो भी मेरा business, अलग-अलग सबसरी में हो रहा है, सब एक ही guidelines के basis पे होगा, उसके भी क्या है, ग्रीन कलर है, अचा, यह सबसरी इंडिया में, रेसेंट है की नहीं, उसके लिए आप क्या चेक करोगे, कि भाई इसका पोयम इंडिया में है की नहीं है, आपने यह देखा कि भाई इसकी condition satisfy नहीं हो रही, active business outside इंडिया की condition satisfy हो गई है, तो वो जनरली क्या मान लिए जाएगी, पोयम outside इंडिया मान लिए जाएगा, लेकिन अगर condition satisfy नहीं हो रही है, तो आप यह चेक करोगे, कि भाई के एम सीरी, की management and commercial distance कहां लिए जा रहे हैं, आपके यह कहोगे कि भाई जो business करने का तरीका है, वो कौन बता रहा है, वो actual बता रहा है इंडिया में बैठके, कि भाई आपका जो भी business होगा, जो भी आपकी business की building होगी, उसका color क्या होगा, ग्रीन होगा, तो क्या हम, क्या हम यह कह दें, कि भाई इसका जो पोयम है इंडिया में है, तो सरकान ने क्लिफिकेशन दे दिया, कि भाई अगर, भारवाली कमनी के board of directors, क्या कर रहे हैं, भारवाली कमनी के board of directors, follow कर रहे हैं, जनरल and objective principles of global policy of the group, तो अगर किसी parent कमनी की global policy, तो भार सबसरी कमनी follow कर रही है, example, payroll related functions, या counting functions, and not being specific to any entity, अगर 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 बोड ने अपनी authority को डेलिकेट कर दिया, कमिटी को, तो पोयम कामनी जाएगी, जहां पर कमटी क्या कर यह, प्लेस जहां पर members, और बेजन को क्या कर रहें, डिस्जियंस ले रहे हैं, तो भार बोड डेक्टरेस ने, अपनी authority को डेलिकेट कर दिया, कमिटी को डेलिकेट कर दिया, हम यह देखेंगे कि, कमिटी काम पर ले रहे हैं, कमिटी क्या बन जाएगा मेरा, वो ही जो है मेरा बिस्कली पोयम बन जाएगा, अल्राइट, अब लोकेशन अव एचो, लोकेशन अव हैड ओफिस, अचा अब यह तक समझ में आ रहा हैं, पर लुए और आपन करके आ रहे हैं, आपको आवस बताता ह unserer आपन करके ह हे रहे हैं, अपन बेसिकले अपनने यह देखा सबस्याइल है तो, पर मेरा क्या बज़ का दिच्च्र दिच्च्च कर दिये का, कि जहाँ पर board of directors आएकर decision ले रहे हैं, board of directors आएक का का decision ले रहे हैं, board of directors आएकर के MCD का decision ले रहे हैं, board meeting के थुरू, तो वो मेरा क्या वज जाएगा, poem बन जाएगा, अगर board of directors ने अपनी authority delegate कर दी committee को, और committee क्या कर रही के MCD ले रही है, तो जिस जग़ा पे वो decisions ले जा रहे हैं, वो क्या बन जाएगी, मेरी poem बन जाएगी आपका head office, head office का मतलब क्या है head office represents the place जहांपर key decisions are taken आपको यह पता होगा कि head office का मतलब क्या होता है जहांपर आप क्या कर रहे हो, key management and commercial decisions ले रहे हो अब दोगों क्या दे रखाए, अगर company का head office that is the place जहांपर senior management and their support staff are based एक जगा पर है, तो company का head office for example एक जगा पर है कहांपर आप नजूम करते हैं, इंडिया में है किसी company का head office अगर इंडिया में है and that location वो क्या है, principal place of business है तो poem कहा माना जाएगा, आपका poem जो है, इंडिया में ही माना जाएगा तो poem is at the place, यहांपर head office is located अब एक और चीज़ समझना अगर आपका senior management is so decentralized आपको जो senior management है, तो head office में generally होता क्या है head office में generally senior management बैठता है तेकिन अगर आपका senior management so decentralized है decentralized के मादब पूरे इंडिया में फैला हुआ है so it is not possible that it is not possible to determine the company का head office with reasonable degree of certainty तो आपके जो भी senior management है वो पूरे all over world में अलग लग फैले हुए है तो मैं decide नहीं कर पा रहा हूँ कि भई मेरा head office काँ पर है तो उस case में, उस case में location of company का head office would not be of much relevant, ठीक है तो उस case में head office के location relevant नहीं होगी for poem का determination logical अब देखो क्या दे रखाए अगर company is more decentralized, company क्या है company basically decentralized है मतलब senior management operates from time to time at offices located in various countries इसका मतलब क्या है जो senior management है, पूरे all over world में अलग अलग location पर जा जा के काम करते हैं अब सवाल आदा है कि head office काँ पर पकड़ा जाए तो guidelines यह कहती है कि head office, company का head office क्या माना जागा, company का head office would be the location just a second senior management इतना decentralized है कि वो world में अलग अलग location पर जा के काम करता है, तो फिर company का head office काम पर माना जाएगा तो अपना law यह कहता है कि जहाँ पर यह लोग रहते हैं, actual में जहाँ पर यह लोग रहते हैं तो for example, senior management actually में इंडिया में रहते हैं, लेकिन काम करने के लिए तो घर क्या मन लिया जाएगा, head office मान लिया जाएगा या फिर meet when deciding key strategies and policies for company का company as a whole तो अगर senior management क्या है, decentralized है तो जहाँ पर भी यह लोग meet कर रहे हैं, मतलब मिल रहे हैं for deciding key strategies and policies कोई क्या मान लिया जाएगा, company का head office मान लिया जाएगा अचा अगर director या फिर other KMP अपन ये भी चेक कर सकते हैं कि जो director है या फिर key management person है वो कहां पे रहते हैं, वो कहां पे रहते हैं वो भी poem के लिए relevant हो जाएगा, ठीक है तो residence of directors and other KMP अगर उपर वाले जो factors हैं उपर वाले जो factors हैं उससे आप पता नहीं लगा पारे हो कि आपकी poem का हैं अभी चेक कर सकते हो कि भी directors और KMP कहां पे रहते हैं तो कोई क्या मान लिया जाएगा, प्लेस और इप्रेक्टिव मैनेजमेंट इसी तरह से अगर क्या हो रहा है से कोई decision पास हो रहा है, तो हम यह देखेंगे कि वह किस person के पास किस person के पास authority है to pass the circular reservation and the location of these person the place of location of these person क्या मान ली जाएगी वो यह मान ली जाएगी तो दो क्यातर रखा है, location of strategic shareholder strategic shareholder का मतलब क्या होता है जो बिसे गली, indirectly management कर रहे है किसका company का, तो for example कोई भी contract about 10 lakh कौन अपरूब परेगा shareholder अपरूब परेगा, इसका मतलब यह है कि major decisions कौन ले रहे है, shareholders ले रहे है कोई भी payment about 5 lakh कौन अपरूब परेगा, shareholders अपरूब परेगा इसका मतलब क्या है, कि जो shareholders है यह कि अगर है decision taking में part ले रहे है तो basically, location of these shareholders क्या हो जाएगी, poem मानली चाहेगी तो यह जो मैंने आपको बताया है, वो इन लोगों ने इतर explain कर रखा है, फिर देखना, हम बात करते हैं किसकी key management and commercial decisions की जो routine operational decisions होते हैं उसका कोई poem से लेने देना नहीं है तो routine operational decisions का कोई poem से लेने देना नहीं है तो उसका इन लोगों ने example दे रखा है क्या example दे रखा है कि एक factory में एक machine को कित्ते देर तक चलाना है वो मेरा key management का machine decision नहीं है वो एक routine operational decision है उसका poem से कोई लेने देना नहीं रहेगा other guiding factors देखो क्या दे रखा है कि if the above factors do not lead to the clear identification of poem जो अपन इतने सारे factors पढ़े अगर उससे भी आपको ये पता नहीं चल पा रहा कि आपकी poem कहां पर है then the following secondary factors आप consider करोगे secondary factor का मतलब क्या है कि आपकी substantial business आपका कहां हो रहा है या फिर आपके accounting records आपने काम maintain कर रखे है आपने books of accounts आपने maintain करके रखे है अच्छा देखो क्या दे रखा है determination of poem is to be based on all the relevant facts अगर आप जो poem determined करोगे सारे facts को मद्दे नजर रखते हुए determine करना so determination of poem is to be based on all the relevant facts related to the management and control of the company and is not to be determined not to be determined on the basis of isolated facts that by itself do not establish effective management basically सारे factors को सारे facts को आपको मद्दे नजर रखते हुए काम करना है isolated facts को कंसरा मत करना जैसे इन लोगोंने कुछ example दे रखा है क्या example दे रखा है कि भाई just because a foreign company is completely owned by the Indian company just because a foreign company is completely owned by the Indian company that doesn't mean कि भाई उस company का poem इंडिया में है following will not be a conclusive evidence that the conditions for establishing a poem in India have been satisfied just because a foreign company is completely owned by the Indian company उसकी जो है poem इंडिया में नहीं माने जाएगी just because a foreign company कि just because a foreign company कि क्या है इंडिया में पी है इसका मादब यह नहीं कि भाई उसकी poem इंडिया में हो गई as a fact that one of some of the directors of foreign company reside in India does not mean that the poem is in India as a local management in India में situated है in respect of activities carried out by the foreign company in India that doesn't mean कि भाई इंडिया में उसकी poem है आजा इंडिया में क्या है आपका support functions है that are preparatory and auxiliary in character देखे तो आइंडिया में आप क्या करो इंडिया में कुछ functions perform करो जो क्या है support functions है main functions नहीं है देखे तो existence in इंडिया of support functions that are preparatory and auxiliary in character अब देखो क्या दे रखाए जो अपने उपर सारे principle पड़े है वो क्या है सिर्फ गाइडेंस के लिए है किसी भी single principle को किसी भी single principle को decisive मत मानना सारे facts को सारे facts को मद्दे नजर रखते हुए आपको ये चेक करना वड़ेगा कि कि भी पोयम इंडिया में है या नहीं है तो अबोग principles are not to be seen with reference to any particular moment बट रादर over a period of time तो किसी specific moment कि आप जो है condition को fulfill खरते हुए पोयम इंडिया में मत establish करवा देना आप जो ये देखना कि जो भी आपकी condition उपर आपने चेक करीए वो over the period of time satisfy हो रही है तो ये माना जाएगा कि भी कमनी के पोयम इंडिया में है पोयम shall be presumed to be in India if it has been mainly or predominantly in India आगे बढ़ें तो अभी तक अपने ये देख लिया कि भाई SSC को किसी भी SSC को पन resident and non-resident किस तरह से काएंगे मैंना आपको taxability of income का scope बता दिया कि भाई कोह होती है मैंना कोई फीश बताई थी क्या कि भाई income आपने इंडिया में earn करी है या फिर dim to be earned in India अभी ये dim to be earned इंडिया का मतलब क्या है वह देखते हैं अपन तो थै क्यों ... इंकम dim to be earned in India का मतलब क्या है वह अपन रहे हैं न चाह रहे हैं हो गाँ कुछ फरक नहीं बड़ता अगर आपके कोई पास्ट फॉरन इंकम है वो प्रिविए से लेके आपने क्या क्रें पूरे वर्ड में तो पास्ट में कुछ कांड करा उसे इंकम हुए उससे आमें कोई लेने तना नहीं है कि आरवार की सारी इंकम टेक्स होती है ठीक है एनर की मैंने आपको बता जिए इसका भी एक्सेप्शन देख लिया था इस बिजनस और प्रपर एक्सेप्शन देखा था अगर कोई कोई इंडियन से रिजन है और वो कोई एसी कंट्री में इंकम कमा रहे है जहां पर टेक्स लगता ही नहीं है तो हम उसको क्या मान लेंगे तो बहुत हल्ला मच गया कि अगर आप उसको सारी इंकम हो जाएगी तो सरकार ने करिफेकेशन दिया हम उसको जो है आर भी होना मानें है तो मिस्टर जॉनी मिस्टर जॉनी ले रहे हैं जॉन जॉन लिवर जॉनी है कि क्या है एंट रहे नन रैसेंट है एनींकम अक्रू और राइज आउटसेर इंडिया जॉनी भाई साब का इंडिया में एक क्या था अग्रिकल्चर लेंड था इसने क्या करा इस अग्रिकल्चर लेंड को बीचा तो यह जो जॉनी भाई साब है जो अग्रिकल्चर लेंड को बीचने से इंकम हो रही है उसको क्या माना जाएगा कि वही यह क्या हुरी है इंडिया हे जो नर है जो नर है जो नहीं भाई इसको क्या करना पड़ेगा कि रॉक्र करना पड़ेगा इंकम अफुर्व और आओसे इंडिया to and a a a cc through or from और प्रॉपपर्टी एससे और सोस्फंपम इंडिया जैसे उसको क्या मिल रहा है किसी इंडिया में कोई building located है, उस पर rent मिल रहा है उसको बाहर, तो क्या माना जाएगा, कि उसने जो है, earn कर रहा है इंडिया में और उसको क्या करना पड़ेगा, तो इसके लिए अपन ये देख रहे हैं, कि भई, income dim to be earned in India का क्या मतलब है, कि भई, अगर किसी एनार को income हो रही है, किसी property, asset या source of income in India से, क्या माना जाएगा, dim to be earned in India है, किसी एनार ने क्या करा है, किसी एनार ने कोई capital asset को transfer करा है इंडिया में, तो उसके case में क्या होगा, उस case में क्या होगा, उस case में basically उसको माना जाएगा dim to be earned in India, तो मैंने आपको अभी बताया था ना कि वही आगर जॉनी वाई साब ने अगरीकल्चर लेंड बेचा है अर्बन अगरीकल्चर लेचा है तो जो भी इनकम हो रही है कि दिम टूब अनि इंडिया है रेंट मिल रहा है एक्जामपल अपने लिए कि कोई बिल्डिंग लोकेटेड है इंडिया में उसको बाहर किसी बदूसरे बंदे से तो उसको क्या मिलेगा उसको बिसिकली यह माना जाएगा वही हो क्या है इंकम ड्यूटू अगर आपका इस्टापी करना पड़ेगा अब द आपस पर एनिकम क्यों क्यों बॉप्ति अधिया है रज्ट और आइस इंडिया अब बिजनस कनेक्शन निदिया का क्या मतलब वो देखें इसने स्क नंएंडिया काद अबम अपन देखते हैं इस दो ईसने Lesson का मतलब जहें यह है कि दो जो जो जौनी वाहीच सब बहर बेठें इसे बना देता हूं यह जो जॉनी भाई साब बाहर बेठे हैं क्या कर रहे हैं इंडिया में बिजनस कर रहे हैं कैसे बिजनस कर रहे हैं देखना तो बिजनस कनेक्शन इंक्टूर्स कोई बिजनस एक्टिविटी carried out by any person on behalf of NR जो जॉनी भाई साब है इसने क्या कर रहा है इसने इंडिया में अपना एक एजेंट बिठा रखा रहा है अच्छाई यह एजेंट क्या करता है हो देखना agent has the authority to control the contract in India मदल जो जो एजेंट है जो एजेंट है एजेंट आप है इंडिया में क्या करता है उसके बियाफ पे इंडिया में कोई एजन्ट बिठा रखा है यह एजिंट जॉनी भाइशाब के बियाव पर क्या कर रहा है यह एजिंट जॉनी भाइशाब के बियाव पर कोई इड्या में taxable हो जाएगी अच्छा, इसी तरह से आप कोई business activity कर रहे हो एड क्या करते हो इंड्या में stock maintain करते हो for delivery, इंड्या में क्या करते हो stock maintain करते हो for delivery आपको क्या मान लिया जाएगा, business connection मान लिया जाएगा ठीक है तो अगर for example इनका बिजनस क्या है इनका बिजनस है शूस को बिजने का चलो आईफोन को बिजने का बिजनस है अगर यह क्या करते हैं इंडिया में एक स्टोर खुला देते हैं इंडिया में इक स्टोर खुला देते हैं जहां पर यह लोगों को ने क्या कर रहा है बस आईफोन बिछा रख और जो भी आपको इंकम हो रही है इस business connection के तुरू इंडिया में taxable हो जाएगी तो अपर ने क्या देखा business connection includes any business activity carried out by any person on behalf of NR मतलब NR के बिहाफ पर क्या कर रहा है कोई काम कर रहा है and does any of the following इसका एजेंट है वो क्या करता है इंडिया में टॉक को maintain करता है for delivery या फिर जो एजेंट है यह क्या करता है secure करता है order in इंडिया mainly या फिर holy for NR नर का क्या है business connection मान लिया जाएगा इंडिया में आइफोन का business करते है इसने इंडिया में अपना एक agent बिठा रहा है और इस agent को क्या बोल रखा है कि इंडिया से तू क्या कर order collect कर इंडिया से तू क्या कर customer से order collect कर आईफोन के अफिर तू मुझे आडर मुझे देदे ना मैं customer को जो है क्या कर दूँगा of iPhone दे दुगा जो भी इस भाइस सब नेरe और जयसे आपका बिजनस क馥ें लिए जाता ये ज्सी आपका बिजनस कने उनолिया । आपको इंकम और वह hon जाएगी कि इंडिया और जैसी आपके इंकम डीम इंडिया होगी यहाइक रहे इंडिया हुए अपर इसको एक्स एक रहे इसने अपना डल्ला Mr.A agent इंडिया में बिठा रखा है अचा उपने अपने क्या बढ़ रहा है कि अगर ये Mr.A क्या कर रहा है Mr.A basically secure करता है order और Mr.X तो क्या होता है business connection directly established हो जाता है काँ पढ़ रहा था अपने देखो ये रहा अगर आप क्या कर रहा है secure order कर रहा हूँ mainly or holy for N.R तो क्या मन लिए जाएगा कि अनार का क्या है business connection है तो ये जो Mr.A था ये क्या कर रहा है Mr.A Mr.X के लिए Mr.A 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 के लिए order secure कर रहा है Mr.A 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 का business connection होंगे एंडिया में आचा ये जो Mr.A ना Mr.A ये क्या करता है Mr.A किसी दूसरे Mr. Y के लिए भी order को secure करता है तो एक तो हम Mr. X एक है Mr. A और एक है Mr. Y अपर ये अपने देखा कि अगर Mr. E या गाता है X के लिए directly order को secure करता है तो ये NR जो है, on NR, X जो NR है इसका business connection इंडिया में मान लिया जाएगा और जो भी इसको income हो रही है जो भी इसको income हो रही है वो कहां पे टेक्सेबल हो जाएगी इंडिया में टेक्सेबल हो जाएगी इसके साथ साथ assume करो, कि जो Mr. A है, ये Mr. X के लिए order secure कर रहा है और Mr. Y के लिए भी order secure कर रहा है अब सवाल आता है कि जो Mr. Y है, Mr. Y NR है, कि जो Mr. Y NR है, क्या इसका भी business connection इंडिया में मान लिया जाए अब आपने जहां से इक चीज पढ़ी होगी, तो आपने इक चीज देखिए कि हम क्या कर रहे है, order को secure कर रहे है, mainly holy for NR, mainly or holy for NR, तो ही क्या माना जाएगा, तो ही ये माना जाएगा कि business connection इंडिया में established, example समझना, ये एक NR है, या फिर ये 3-4 NR है, ये 3-4 NR है, और ये इ NR सारे हैं, इनका business connection इंडिया में नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि इसे लिए एक agent की थारा काम हो रहे है, लेकिन for example, किसी particular NR ने एक specific agent को बिठा रहे हैं इंडिया में, तो ये मान लिए जाएगा कि इस NR और ये agent का क्या है business connection है, और उस case में क्या हो जाएगा, इसको जो इस case में क्या हो रहे है, ये जो Mr. A है, वो X के लिए बिए order secure कर रहे है, Y के लिए बिए order secure कर रहे है, अब सवाल ये आता है, ये जो Mr. Y है, ये जो Mr. Y है, इसका business connection इंडिया में है की नहीं है, तो पढ़ना देखो क्या दर रखा है, further, तिर में भी situation, जहाँ पर person acting on behalf of NR, secure क situation, business connection for other NR is established, in such situation, business connection for other NR is established का अंजी, तो अपर कहा थे, अब ही अपने ये देखा था कि अगर कोई agent NR के लिए क्या कर रहे है, कोई agent अगर NR के लिए, कोई agent अगर NR के लिए, orders को secure कर रहा है, mainly and holy for NR, तो जहाँ क्या होता है, basically, NR का business connection इंडिया में मान लिए जाता है, अब इस example पर देखना क्या हो रहा है, कि वही, Mr. A जो है, X के लिए order secure कर रहा है, Y के लिए order secure कर रहा है, अब government ये कहती है, अपना law ये कहता है, कि वही दे अब अगर Mr. A क्या कर रहा है, X के अलावा Mr. Y का भी क्या कर रहा है, basically, order secure कर रहा है, मतलब मैं आपको बताया ना, कि वही, iPhone का business कर रहा है, अपने एक agent बिठा रहा है, agent क्या करता है, order collect करता है, इसको दे देता है, इसको, Johnny बाई साब को दे देता है, तो अगर Mr. A, X के अगर X के लिए order secure कर रहा था, exclusively, उसके लिए क्या हो रहा था, उसके में X का business connection इंडिया में मान लिया गया था, अब Mr. A, X के अलावा Y के भी order secure कर रहा है, तो हम यह कहने हैं कि Y को भी business connection इंडिया में मान लिया जाएगा, बट condition क्या है, या तो XY को control कर रहा है, या Y X को control कर या फिर दोनों किसी third person से control किये जा रहे हैं, उस case में, उस case में क्या होगा कि अगर कोई person, किसी एक person के लिए order secure कर रहा है, और उसका business connection इंडिया में मान लिया गया है, दूसरे का भी business connection इंडिया में मान लिया जाएगा, easy, जो इन आपको example से बताया है, वहीं लोगोंने इंडिया अगिन, mainly and holy for such NR, तो अगिन वही condition है कि अगर कोई person, कोई agent है, अलग-अलग NR के order secure कर रहा है, तो basically यह जो agent है, यह mainly and holy for NR काम नहीं कर रहा, तो उस case में, जो business connection है, इंडिया में establish नहीं होगा, जब आप क्या कर रहे हो, mainly सामने वाले बंदे के लिए ही काम कर रह ही को, अग्र बिजनस connection इन इंडिया का मतलब क्या है, आप देख़ा आगे बढ़ते हैं, इसका मतलब क्या है, वह समझना, आम ने एक चीज़ बता ही आपको, कि अगर क्या कर रहे हो, यह जो जो जोनी जो जोनी बाइस साव है, यह अपना business का कर रहे है, यह अपना business कर रहे रहा है order secure करके दे रहा है million only इसके लिए order secure करके दे रहा है तो सवाल यह आता है कि जो यह johnny भाई साब की income हो रही है iPhone को बीचने से कौन सी वाली income इंडिया में taxable होगी सीधी से बाते जो income इंडिया से rate करती है जितना order किसने secure करके दिया है जितना order agent ने secure करके दिया है उतनी ही income तो इंडिया में taxable होगी तो for example यह USA में जो johnny भाई साब है इसने इंडिया से income कमाई 1 करोड रुपे की बागी foreign से कमाई 2 करोड रुपे की और तो इंडिया में कितनी taxable होगी जितना operations इंडिया में हुए है उतनी ही income इंडिया में taxable होगी आगे बढ़ते हैं अब दो क्या जटना है income attributable to operations carried out in India includes मतलब इन सारी income को जो है इंडिया में ही माना जाएगा तो मतलब अगर किसी NR को क्या हो रहा है यह तीन तरह की income हो रही है इससे agent से यह NR है इसने एक agent अपोइंट कर रहा है इंडिया में अचाहा इस यह agent क्या कर रहा है basically इसके भियाग पर million only काम कर रहा है अचाहा इस NR को इस तीन तरह की income हो रही है इन operations से तो वह भी क्या माना जाएगा कि वह इंडिया में ही हुई है सो देखो क्या रखा है income income from advertising targeting customers residing in India और accessing advertisement through IP address located in India इसका मतलब क्या है कि वह जो जौनी भाई साब है अजुम करो जौनी भाई साब है कि क्या कर रहे है कि क्या कर रहे है किसी बंदे को services दे रहे है किस बात की services दे रहे है किस बात की services दे रहे है कि यह जो है customer को advertisement दिखाते है तो यह company है एक company को क्या कर रहाना था basically अपना advertisement कर रहाना था जोनी भाई साने बिल्कुल हम करके देंगे आपका advertisement हम आपका advertisement लोगों तब पोचाएंगे तो जब यह NR क्या कर रहा है और फो कई advertisement कर रहा है इक्सेस कर रहे है जो एक्सेस कर रहे है अड़बटावर्टाइजमें से दो भी एनकम हुई है तो भी आनार को income होई है तो कहां से होई है income attributable to operations carried out in India मतलब basically आपने जो है क्या करा है आपने जो है basically इंडिया में इंडिया में ये income कमाई है तो अभी तक अपने देखा था कि business connection किस तरह से establish होता है फिर अपने देखा कि कौनसी income इंडिया में taxable होगी कौनसी income इंडिया में taxable होगी which is attributable to the operations carried out in India जितने अपने operations इंडिया में carry out करे है उतनी income इंडिया में taxable होगी अचा income attributable to operations carried out इंडिया में include होता है क्या या अगर किसी आनार को income हो रही है किसी advertisement से ठीक है तो income from advertisement जो target करिए customer residing इन इंडिया को और फिर टागेट करिए customers accessing advertisement through IP address located in India तो क्या मतलब क्या है कि इस एनार में क्या करा है एक एनार है ये एक इंडिया में बंदा है और ये क्या है ये US से अजुम करो और ये दुबई अजुम करो और ये क्या है इंडिया तो basically इस एनार में क्या करा इंडिया में जो बंदा बैठा था उससे कुछ डेटा क्लेक करा और इस डेटा को किसी तीसरे परसन को बेचा तो जो ये income हो रही है ने इसको वो भी जो है मानी चाहेगी कि बई चाहे income attributable to operations carried out in इंडिया है तो आपको income होई है from the sale of data आपने कोई data वीचा है तो किस से collect कर रहा था आपने from the person residing in इंडिया या फिर किस से collect कर रहा था कोई परसन जो आई-प अडर्स चूज कर रहा था लोकेट इंडिया आई पी का मतलब क्या है in आई-प अइप अड्रस हाँ आई-प अड्रस आई-प अड्रस वही चीज तीसरी पॉंट देखना आप क्या कर रहो गूर्शन सर्विसिस को बेच रहो किसी बंदे को गूर्शन सर् इंडिया में क्या इंक्रिड होगा कि अगर आपको वही अड्रस इंकम हो रही है जो किसको टागेट कर रही है कस्टमर से इंडिया को या फिर कोई कस्टमर को जो आई-प अडर्स से एक्सेस कर रहा है अबवर्टाइसमेंट को आपने डीटा बीचा है आपने डीटा बीच अगर पहिल इस आगर किया Mr. खर रहा है, बुजनस कर रहा है थू ब्रोकर या फिर जण्र जं बर फिर इंडिपेनेस एजन फो या फिर इनटेरा अपर पारहिंन हो त्मिद ईंट विशुकर में इन रहा है कोई agent mainly and holy उस नर के लिए काम नहीं कर रहा तो business connection established नहीं होगा ठीक है आधे को सरकान ने को चीज कही कि significant economic presence of NR shall also constitute business connection significant economic presence of NR shall also constitute business connection the significant economic presence का मतब क्या है engaging in interaction with the users in India if number of users are at least three lakh या फिर एनी ट्रांजिक्शन इंक्यूदिंग डाउन्लोड और डेटा software बाई एनर पर्सन इंक्यूदिंग इंडिपेंडेंट इजेंट इन इंडिया क्या मतलब है आपको समझ में नहीं आया होगा है अधे वो significant कंट्री में situated है जहां पर टेक्स प्रक्स नहीं लगता इत्तिका नहीं समझाई अचा मैं कोई इंडियन कस्टमर हूं मैं कोई इंडियन कस्टमर हूं अचा मैं क्या करना चाहूंगा मैं मैं basically for example Facebook कोई advertisement कराना चाहता हूं तो Facebook पर advertisement कराने के लिए मैंने क्या करा Facebook को कुछ पैसा दिया अचा यह जो Facebook वारा बंदा है Facebook वाली company है वो क्या बोलती है वो यह बोलती है कि भाई हमने तो क्या करा है customer को services दिये है और क्या करा है customer को services दिये उससे रहा पट्रका दिये सवेक्तानिय कंपनी बोलती है यह आपने इंडिया यह विए रख रहा है протест आपने इंडिया में कोई donc Facebook वाला बन्दा वोलता कि मैंने तो इंडिया प्विस पिक भी भी नीखोल रुखा तिकोंधे अगर कोई कंपनी है तो क्या कर रही है इंगेज हो रही है किसी इनगेज इनीडाइजर्ट से इंडिया अगर अगर आप कोई online services दे रहे हो और आपके number of users at least 3 lakh है तो क्या माना जाएगा कि आपका इंडिया में क्या significant economic presence है और significant economic presence को क्या मान लेते हैं इसका मदलब यह है कि उस NR को इस operation से जो भी income हो रही है तो क्या मान ली जाएगी वो जो है उसके हाथ में हो जाएगी तो आपको logically significant economic presence का concept समझाया कोई कैसी कंपनी है जो इंडिया में जिसका कोई office भी नहीं है इंडिया में कोई agent भी नहीं है और वो services दे रहे है टेक 7 से अब इंडिया में वो किसी तरह से सरकार नहीं कहा कि अगर आपने कोई transaction कर रहा है इसके साथ एक अन्य आपको बताया कोई online company है और नोली कम्पनी उसने कोई transaction कर रहा है पितनी परसंग इंडिया इंडिया इस इसके सरकार यह कहना जा रही है कि अगर आप एक e-commerce company हो या फिर आप एक NR हो आप कोई services दे रहे हो जिसके case में आपने कोई agent भी नहीं कर रखा या फिर आपने ओफिस भी नहीं हो रहा इसका मदलब आपको कोई business connection नहीं हो रहा उसके सरकान ने कहा कि या तो आप इंट्रेक्शन कर यूजर से तो आपका जो है क्या मान लेंगे इंडिया में आपका business connection मान लिया जाएगा या फिर अगर इस NR ने कोई transactions कर रहे हैं प्रिदानी पर्सटे इंकुडिंग इंडिपएंटेशन तो आपको ने इंडिपेडरेट्स प्रढ़ेंस अपने पड़ेंगे वो यह देखो इंकम इंडिया में कितनी टेक्सिववड़ीचिज ए अपश्चय आउट पर निचे आएंगे एड़टाइजमन वाला पॉंट आ गया सेल ओड़ रिटा गया सेलों डिटा गया सेलों पर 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 आगया जाएगी अब देखो क्या दरखाएं अब ओओ ट्रांडिक्शन्स जो कुश्यूर सिक्निफिकंट उपर वाले ट्रांडिक्शन्स उनको सिक्निफेक्ट पर प्रेजिन्स वाना जाएगा वैदर और नौट ऐनार इस रिचेंज प्लेस बिसनेंस इन इंडिया मतलब और र का बले ही रेस्टेंस नहीं है औफिस नही कि इक स्टमर को डिखाई उसको को मुझाँ यो के विदी आपकर책 उसनल दिखाए विदेश hm कि आपने यह देखाए कि वर अगर अपका स्चिक्डीकन ऊकानोności प्रेजेंस है अगर आपका क्या है significant economic presence है तो उसको क्या मान लेते हैं business connection मान लेते हैं तो जो Facebook ने advertisement दिखाईए Indian customer को Facebook ने advertisement दिखाईए Indian customer को वो इंडिया में taxable मान लिजाएगी अगर वो क्या कर रहा है significant economic presence की condition को satisfy कर रहा है तो और कितनी income, कितनी income taxable होगी which is attributable to the operations carried out in India आप देखो significant economic presence मान लिया जाएगा अगर यह दोनों condition सेटिस्पाई हो लिए वेदर और नॉट बले ही आपका इंडिया में कोई office नहीं है बले ही agreement इंडिया में एंटर नहीं हुआ था बले ही बले ही एनार रेंडर सेच सर्विसे इंडिया इसका बहुत अच्छा example में आपको समझाता हूँ देखो यह company Facebook कहाँ पर है USA में एक मुझे foreign company का नाम बता हूँ चलो Apple company का नाम देते हैं यह company Apple यह भी अपने यह का है तुभी अपने अजुम करते हैं USA में अच्छा यह इंडिया है और इंडिया में रोहन बैठा है इंडिया में क्या बैठा है रोहन बैठा है इपल ने एपल ने क्या बोला Facebook को कि तू इंडियन customer को iPhone की advertisement दिखा और उसके बदले में हम तुझे पैसे देंगे अब देखो agreement कहा हुआ है इंडिया के बाहर हुआ है अगरिमेंट कहा हुआ है इंडिया के बाहर हुआ है अनर का इंडिया में को कोई अनर का basically इंडिया में कोई वो नहीं है office भी नहीं है तो इस case में जो Facebook ने income कमाई है बाहर इंडिया में टेक्सर मान ली जाएगी अगर वो क्या कर रहा है significant economic presence की condition को चरिस्वाइ कर रहा है मतलब अगर Facebook के अगर Facebook के current year में तीन लाग से जाधा के क्या है तीन लाग के जाधा के यूजर से है वो तो बहुत नौमल है तो उस case में क्या मान लिया जाएगा कि फेसबुक का क्या है significant economic presence है या फिर अगर Facebook ने कोई transaction कर रहा है दो कोड़ स अगर आपका significant economic presence है तो इसको भी business connection मान लिया चाहेगा कोई चीज है कि income attributable to operations carried out इंडिया ही taxable होंगे अगर आपका significant economic presence इंडिया में मान लिया जाता है तो आगे बढ़ते है development point अपने देखे लिये अब देखो क्या रखाए in the following cases income shall not be treated or deemed to be earned in India ठीक है देखो क्या रखाए ये इंडिया है ये अनर है ये इंडिया है और ये दुबई है ये ये वैसे है अब देखो अनर क्या करता है basically कोई माल इदर से purchase करता है इंडिया से अनर क्या करता है इदर से माल purchase करता है और वो क्या करता है बिसिकली डायक्ली जो है दुबई वाले को supply कर देता है तो ये जो अनर है इसने क्या करा इंडिया से कोई माल purchase करा और डायक्ली इंडिया से दुबई को supply कर नर भोलता है कि knedyak two इंसान हो क्या तो पूरे बहुंतों इंसान हो इसा क्यों confident कि मैं जो है पहले अपना मैं क्या करूंगा पहले कूश अपने पास मंघाऊंगा को पर उसके बाद मैं जो है किसको युदूगा Kks को बीजूगा करा है быстр हो माइए tässä मेरा करी कि दर बीछ देता हुना इसे मेरा पैसा फ्रीद भी बचेंगा इंड precisa इंडिया से पश्मेर थे और खर गुर्त से प्रशी करें ट्रयों किसलिए पर्शेश करें और इश्क Chi जो है जो एनार था उसकी इंकम इंडिया में टेक्स बल्ली होगी अपने केस में क्या था एनार था यह इंडिया था और यह था दुबई एनार बोलता है गवर्मेंट आप बहुंदू हो क्या मैं पहले माल अपने पास पुर्चेस करेंगा फिर वापस उठाउंगा इससे बात यह ने कि इंडिया में टेक्स नहीं मानेंगे इसी तरह से आप क्या कर रहे हो इंडिया में न्यूस कलेक्ट कर रहे हो और इंडिया तो भी जो आपको इंकम हो रही है इस न्यूस के टांस्मिशन से इंडिया में टेक्सेबल नहीं होगी आप इंडिया में क्या करो फिल्म को शूट कर रहे हो तो भी आपकी जो इंडिया आपकी जो इंकम है इंडिया में टेक्सेबल नहीं होगी कंडिशन क्या है जो आरे इंडियोजल है नॉन सटीजंड है मलब इंडिया में उसने जन्म नहीं लिया था कौन फिर न इने और क्या है एंडिया में इंडिया उपरण करते हैं और फिल्म को बेज देते हैं तो इसकी कि जो income हो रही है इंडिया में अच्छी बात है आप जो इंडिया में आके क्या कर दो शुटिंग कर रहे हो पुरी देश को इंडिया के बारे में बता चलेगा करो यार करो कोई दिक्तत नहीं है आपकी income हम team to recruit इंडिया team to accrueThere देखि मानेंगे home was activity relating to display of uncut yeah unassorted diamonds in snz by the foreign company सरकार बोलती है सरकार ने foreign company को बोला सरकार ने foreign company को बोला कि भीचो आपकी diamonds न आपकी diamond के exhibitions आपकी diamond के exhibitions आप इंडिया में लगाओ foreign company को सरकार ने कहा कि आप अपने diamond के exhibitions जो है इंडिया में लगाओ लेकिन diamond कौन से होने चाहिए अनकट, अनसौट है, draw diamonds होने चाहिए, तो government ने कहा foreign company को कि आप अपने जो है क्या करो, exhibitions, display का मतब है exhibitions, इंडिया में लगाओ, इससे होगा क्या, क्या exhibition इंडिया में लगेंगे, बहुत से foreigners इंडिया में आएंगे, इंडिया को देखेंगे, इंडिया को समझेंगे, इंडिया क के लिए नहीं है, तो उस case में, income, dim to accrue or rise, इंडिया नहीं मानी जाएगी, तो इतना आपन ने पूरा topic कर लिया, आगे बढ़ते हैं, आपन, आपन ने यह देख लिया था कि कौन सी income, dim to accrue or rise इंडिया नहीं मानी जाएगी, एक छोटा सा topic अपन देख लेते हैं, अब यह अ क्या कर रहा है, कोई NR का इंडिया में business connection है, तो क्या मना जाएगा, income dim to accrue or rise in India है, अचा एक बात बताओ, एक NR है, जो दुबई में बैठा है, वो क्या कर रहा है, basically, इंडिया के साथ business कर रहा है, इंडिया के साथ business कर रहा है, का मतलब क्या है, कि वो इंडिया को माल export कर रहा इंडिया में क्या हुआ है, तो क्या रहा है, business income of NR from business with India, वो taxable नहीं होगी, ठीक है, तो कोई NR बाहर बैठती क्या कर रहा है, माल export कर रहा है, इंडिया में क्या हुआ है, माल import हुआ है, तो basically जो NR को पैसा मिलेगा, वो team to accrue or rise in India नहीं माना जाएगा, मतलब उस पे, उस NR को tax पे करनी की जुरूद नहीं है, अचा अगर company, sorry, अगर government, अगर law, क्या करेगी, इस transaction पर भी tax लगाना लग जाएगी, तो NR जो है, कोई non-disable बंदा है, कभी भी export करेगा ही नहीं, business in India, हमने उपर देखा था business with India, कि भई, इंडिया के साथ business हो रहा है, अब हो रहा है, इंडि इंडिया में taxable हो जाएगी, लेकिन आप जाके आगे DTW में पढ़ोगे, जब DTW का chapter करेंगे, तो DTW का chapter करेंगे, तो आपको एक चीज़ उदर समझ में आएगी, कि जब इंडिया और किसी country के वीच में DTW हो जाता है, double taxation avoidance agreement, तो income tax act और DTW के provision, income tax act और DTW के provision, whichever is beneficial, ज तो ध्यान रखना कि अगर किसी country के साथ, NR किसी country का resident है, जहां पर क्या हो रखा है, इंडिया ने DTW एंटर कर रखा है, तो DTW कहता है कि बई, DTW ये कहता है कि बई, DTW ये कहता है कि बई, NR की income हुआ business, इंडिया में taxable कब होगी, जब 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 PE इंडिया में established हो जात इंडिया में, अचा आभी अपने business connection देखा, business connection बहुत wider time है, क्या रखता है, wider time है, अचा business connection में अलग अलग तरीकी चीज़े include होती ही, जो पने पड़ी थी इधर, ठीक है, अचा business connection established हो जाता है, भले ही, इंडिया के अंदर एक NR का PE है कि नहीं है, और मैं आपको बता दिय पी का मतलब क्या है, पी का मतलब है office, तो देखो, देखो जो है business connection, business connection क्या है, wider time है, income tax क्यरता है, जो आप NR की income है from business, देख से बल होगी, इंडिया में, जब क्या हो एंडिया में business connection established हो रहा है, DKWA कहता है कि हमने business connection से लेना देना नहीं है DKWA कहता है कि हमने business connection से लेना देना नहीं है income India में taxable होगी जब NR का इंडिया के अंदर क्या है PE है So whichever is beneficial 哪focal लगेगा किस पर SSE Pर So basically DKWA के business पर NR की income India में taxable होगी only if India के अंदर क्या है उसका PE है और मैंने आपको बताया कि भई, P beneficial क्यूं है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो business connection होता है, बहुत wider term होता है, बहुत क्या होता है? उसके अंदर सब कुछ include होता है, including P, ठीक है? तो DTW कहता है कि भई, taxable कब होगी income? जब इंडिया के अंदर P-E है, income taxable कब होगी जब business connection है, तो whichever is beneficial लगेगा, किस पे? अगर तो NR का इंडिया के अंदर P-E है, अगर तो NR का इंडिया के अंदर P-E है, तब ही क्या होगी? अगर इंडिया के अंदर P-E हो जाता है, तो NR का business connection हो जाता है, लेकिन P-E नहीं है, और इंडिया और उस country के बीच में DTW हो रखा है, तो क्या income इंडिया के अंदर taxable होगी? नहीं होगी, क्यों नहीं होगी? क्यों कि DTW लग जाएगा उस पर, आपको logically मैंने पूरी कानी समझा दी, ठीक है? अचा, एकोची समझना, अगर, अगर, अगर किसी NR का, इंडिया के अंदर क्या है, एक license office है, जो basically क्या करता है, support activities perform करता है, preparatory और auxiliary activities in India, तो उसको P-E नहीं माना जाएगा, तो हमने क्या कहा है, कि वे DTW ले कहता है, कि अगर इंडिया में P-E होगा, त बपस आपको समझा दूँ, मैं आपको बता दिया, कि इंकम टेक्सिट कहता है, इंकम टेक्सिट कहता है, कि बिसनस कनेक्शन होना चाहिए, DTW कहता है, कि बिसनस कनेक्शन से आमें लेना देना नहीं है, P-E है, P-E है, तो ही क्या होगा, तो ही इंडिया में इंकम कोई एजेंट कर रहा है इन सारी चीजों की वज़े से तो वह भी जो है बिजनस कनेक्शन मान लिया जाता है तो बिजनस कनेक्शन एक वाइडर टाम होता है अज़ा पी एक छोटा सा टाम है और विचेवर इस बेनिफीचल का प्रोवजिन लगता है जो अपन डिटी डवले चैप्टर में जाके दिखेंगे और वही इदा लग जाएगा अब आगे बढ़ते हैं अगर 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 इसको कोई प्रॉपर्टी एससे विंकम इंडिया से इंकम हो रही है तो वह भी क्या माना जाएगा इंडिया अब देखो दिए देखने जा रहे है अपन अगर बढ़ते हैं पन देखो यह रहा इंकम हो रही है इस इनकम हो रही है इस लेंड को बेचने पर वह दीम टू अपरू और आइज इंडिया मना जाएगा और उस एनर को मिस्टर सेम को क्या करना पड़ेगा टेक्स पे करना पड़ेगा करना पड़ेगा यह वोडा फोन वाला केस अपने थोरी देर में देखते हैं तो अगर उसका पोयम इंडिया के अंदर है तो उसको रेट्सें मान लिया जाता है तो उसके सब्सक्राइब क्या होंगे को अपन देखेंगे थोड़ी देर में तोड़ी देर में या फिर नेक्स टेक्चर में तो अपना थोड़ा असान सा पाट है वह आपको घराते जा रहा हूं ए उपन एंडा में औरे फिरिय और सर्विसएंडर इंडिया चैनले अलव इंड क्या है एक पंद sim कि पाते हूं-आ April इंडिया में बाहर आके दो मेंने सर्विस देके जाता है उस्के पदे मुस्कνε सेली मिलती इंडिया अचा हो सकता है कि 15 दिन का उसको पहले paid leave मिलियो पंदा दिन की बाद में paid leave मिलियो तो सरकार यह कहती है कि जो आपकी paid leave है rest period है या फिर leave period है which is preceded या फिर succeeded या फिर succeeded by services उसके बदे में उसको पैसा मिला है वो भी कामाना चाहेगा अब देखो इंडियन government ने इंडियन citizen को कोई salary pay करी है for the services rendered outside इंडिया इंडिया तो इंडियन citizen जो है क्या कर रहा है foreign country में जाके कोई services दे रहा है मतलब example अब समझो कि भई foreign embassies में Indian citizen के मंदे काम कर रहे हैं तो USA में Indian embassy होगी इंडियन citizen के मंदे उधर बैठे होगे होंगे तो वो जो services दे रहे हैं तो सरकार उनको जो भी पैसा दे रहे हैं उस पर उन लोगों क्या करना पड़ेगा टेक्स पे करना पड़ेगा लेकिन आपने इंटर में भी पढ़ा होगा अगर कोई इंडियन कमनी क्या कर रहे हैं तो वो भी जो है क्या माना जाएगा कि अंडिया करा गया है और उस पर इनर को टेक्स पे करना पड़ेगा अब समझो किसी एनर ने किसी नॉन रेसेलेंट को इंटरेस्ट इंकम मिले का मतलब क्या है कि इसी नॉन रेसेलेंट ने लोन दे रखा है कोई नॉन रेसेलेंट है मिस्टर जॉनी है उसने क्या कर रहा है मिस्टर रोहन को लोन दे दिया मिस्टर रोहन को लोन दे दिया अब सवाल आता है जो रोवनि इंटरे पे पिया रहा है जो जो मैंने लिया था वो डिसके लिये उटलाइस करा है जो मैंने लिया था तो, fact के लिया या तौन इंपिन्टने के लिया था ज़ Naomi earning any source of income in India basically loan लेके क्या कर रहा हूं कुछ income कमाने की कोशिच कर रहा हूं ठीक है ठीक है तो सरकाने कुछ clarification दे रहे हैं sections बता रहे हैं कि इसको भी आप जो है earned ही मानना आगे बढ़ते हैं अब सुनों किसी दूसरे नर को क्या दिया है और यह तो इंडिया है तो यह किसी नर ने बाहरी किसी नर को लोन दे दिया अब सवाल आता है यह जो नर है यह इसको प्य लिया था वो क्या कर रहा है वो जो है उसने लून को यूज कर आए फॉर पर पर्पस बिजनस प्रोवेशन इंडिया रोजिकरी का नहीं समझ भाई मतलब एनार ने किसी दूसरे नर को आउटसर इंडिया लोन दिया और यह इंडिया है इस नर ने इस लोन अमांट को क्या क इस लिए मैंने इसको अंड कर लेना इसी तरह से इंडिया में इंडिया में टेक्सेबल होगी इंडिया में अराइज हुई है इसी तरह से इसी तरह से एनार ने क्या करा सर्विसिस थी इसी तरह से इनार ने क्या करा सर्विसिस थी इसी तरह से इनार ने क्या करा सर्विसिस समझना अपनने इंट्रेस्ट में देखा था कि अगर दूसरे नर को लून देता है तो इंडिया में इंकम कैसे लोगी जब यह वारे किया कर दो भी नहीं है क्या इंडिया में लगाया तो बीसिकली एनार की इंकम थे नहीं है क्योंकि आप अधर पॉंट देखो की कडिशन कहा है कि उस अना निया क्या करना होना चाहिए उस लोन को युटलाइज करें फटर फॉष्वस्ट लेकिन विश्ट है कि अगर एन नी किसी दूसरे नंको सर्विस्ट दी है और यह एन अर क्या करई इंडिया में सर्विसेश को उटलाइस करें बिसनेस प्रोफिशन या फिर अनि एन इस उर्स उप इनकम सोड दोकेस में क्या हो सबसक्ना और इस विद्ञान प्रोपिशन एंग अनि इन इन इस्विएश्या गुठोट की समझना कि अपने लॉने किसी आनार ने अगर रोहनगर को क्या कर रहा है कोई सउफटर बेजा है तो मैंने क्या कर रहा है किसी आनार से तो यह जो टैली को आप आप कर देखा कि अगर आप क्या कर रहा है कोई computer software को खरीदा है या फिर computer software के rights लिए हैं तो उसको reality ही माना जाएगा उसको आप इंटेंजिवले से टीट मत करना अब एक और ची समझना मैंने कोई computer hardware इंपोट कराया ठीक है मैंने computer hardware इंपोट कराया बोले तो एक iPhone का iPhone का योदन MacBook मानो मैंने मैंने क्या करा एक MacBook इंपोर्ट कराया ठीक है अचा MacBook जब मैं इंपोर्ट करा हूँगा USA से तो सिधी सी बात है जो मेरे laptop होगा जो MacBook होगी उसके अंदर क्या होगा software already input होगा तो क्या उसको भी रोलेटी मान लिया जाए नहीं तो वो क्या देर रखाए लंसम consideration for the supply of computer software embedded in the computer hardware वही computer hardware में कोई software embedded है तो उसको रोलेटी मत मानना लोजिकल है नहीं यह तो वही मैंने MacBook खरी दिये अचा एक चीज़ बताओ मैं अगर software खरीद दूँगा और मेरी hard मतलब बोले तो body MacBook की body उदर ही पड़ी है तो मेरा software कुछ काम आएगा क्या नहीं काम आएगा तो जब मैंने MacBook खरीद है MacBook के अंदर software inbuilt है embedded है तो उसको basically क्या माना जाएगा अचा इसी तरह से देखो अपने देखा इंटेस्ट अपने देखा रॉलिटी इसी तरह से अपना FTS fee for technical services किसी एनार ने अगर क्या करा है basically fee for technical services sorry technical services दी है और मैंने क्या करा है उसको fees pay करी है तो सवाल आता है कि वो इंडिया में taxable है की नहीं है तो जो अपने royalty के उपर points पड़े exactly same to same सारे points किसके है exactly same to same सारे points किसके है FTS के है तो government से मिली है या residence से मिली है या फिर non residence से मिली है दोनों condition लोगों ने सेम ही बता रखी है अब एक और चीज़ समझना royalty और FTS जो पने उपर बात करी एक तो royalty यह री एक तो royalty यह और FTS ही है यह taxable होगी इंडिया में यह taxable होगी इंडिया में कब होगी taxable अगर आपने क्या करा है बिसिकली जो services ली है उसको utilize करा है इन इंडिया आपने क्या करा है इंडिया हो गया इंडिया हो गया इंडिया हो इसे तरह से अगर पेमिंट बाहर करा गया है इंडिया के बाहर करा गया है उससे भी फरक नहीं पड़ता अगर अगर तो services इंडिया में utilize हुई है तो काँ होगी team to accrue or rise in इndia ही मानी जाएगी अचा अभी देखो whether or not मेरा कहने का मतलब यह है इस explanation का मतलब यह है कि जो भी आपने services receive करी है इसके बदल में आप royalty pay कर रहे हो या फिर FTS पे कर रहे हो वो इंडिया में ही taxable होगी अगर तो services इंडिया में utilize होई है irrespective of the fact irrespective of the fact कि हमने services बाहर deliver करी थी या payment बाहर दिया गया है या फिर इंडिया में कोई business नहीं है तो देखो रखाए income taxable होगी वेदर और not income क्या होगी taxable होगी वेदर और नॉट इंडिया उससे फरक नहीं पड़ता कि उसका इंडिया में रेस्रेंस है या फिर business connection है कि नहीं है तो यह जो explanation था उसका मैंने क्या रखाए FTS का मतलब है consideration including any some consideration तो यह some consideration को lump sum consideration कर देना ठीक है तो FTS means any consideration including lump sum consideration और rendering of any managerial technical या फिर lump sum consultancy services but does not include basically FTS का मतलब क्या है कि सामने वाले बंदे ने मुझे managerial technical या फिर consultancy services दी है लेकिन क्या नहीं होता देखो क्या include नहीं होता क्या include नहीं होता consideration और any construction assembly mining या फिर like project undertaken by the recipient तो सामने वाले बंदे ने सामने वाले बंदे ने क्या कर रहा है मेरे लिए कोई construction का काम कर रहा है assembly का काम कर रहा है माइनिंग का कर रहा है तो वह FTS थो इंक्रूड नहीं होगा ना फ्कॉर्स टेक्निकल सर्विसस थोड़ी है और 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 consideration विच वुड़ बी दे इंकम रेसिबेंट चारजबल अगर मैंने नर को कुई पेमेंट कर रहा है जो उसके हाथ में अपने पढ़ रखा है कि अपने को दे रहा है तो अगर मैंने क्या करा है सामने बाले बंदे से क्या कर ये टेक्निकल सर्विससे तो जो भी मैं उसको पेमेंट करूंगा वो क्या होगा मेरा है को ये टेक्से नहीं है आपको पता चल गया कि रॉले समझते हो न कि इसने क्या कर आए क्या करा यह गाना बना कर टी सिरीज को भीज दिया अब T-S पिए इन्पीस तो बहुत बहुत्पर बहुत रोलिटी आती पाड़ी ओलनाइट पाड़ी उन्हें फ़लाने गाने की तो मतलब अब कि मतलब किया क्या है यह पर श्यक्राइटर प्राइट प्रंसफर और आफ राइट्स इंकुड़ी ग्रैंट निसेंस निट पर पेटेंट इन्वेंशन मोटल डिजाइन सीक्रेट फॉर्मला प्रोसेस स्टेडमा के अफे सिमलर प्रपरटी अच्छा स्पाइडर में मुवी बनी थी ठीक है अच्छा मेरा बिजनस क्या है टॉइक बनाने का बिजनस है तो जिस बंदे ने स्पाइडर में की मुवी बनाई क्या करा है अपने लोगों का राइट मुझे दिया है और उसको प्रप्रपरटी तो समझ में आया आपको स्पाइडर में का लोगों इसी तरह से सब चीजों के लिए कोई क्या करिए इंपार्ट कर रही है तो उसने मुझे कुछ इंफॉर्मेशन दी क्या होगी और टी मानी चाहेगी अब क्या रखाए को पी राइट लिटररी आर्टिस्टिक अफिर साइन्टिक वर्क इंकुडिंग फिल्म्स और वीडियोटेप्स और वीडियोटेप्स और किताब विताब है कि मैं उसके किताब विताब क्या कर रहा हूं बीच रहा हूं या फिर उसने क्या कर रहा हूं उसने किताब लिखे थी उसके कंटेंट का राइट मुझे दिया तो मैं क्या कर रहा हूं उसको basically payment कर रहा हूं तो वह भी क्या माना जाएगा रॉलेटी ही माना है अच्छा रेंडरिंग औफ एनी सर्विसेज इन कनेक्शन विद्धा एक्टिविटी इन सब के रिस्पेक्ट में कोई भी अधर एक्टिविडीज अधर सर्विसेज सामने वाले बंदे ने मुझे दिये एनाम ने दिये तो जो भी मैं उसको पिमिंट करूँगा तो भी रो सब्सक्राइब करेंगे आपको 44 समझ में आ जाएगा मतलब क्या है कि सामने वाले एनार ने मुझे क्या करा है कोई एक्यूपेंट किराये पे दिया है तो भी क्या होगा रोलिटी होगा एक और सी समझना रोलिटी का मतलब है एक इन्कूडिए लंबसम कंसलेशन बट बट सामने वाले ने क्या करा था स्पाइडर का लोगो बनाया था स्था मुझे लुट्स हो बट इस बात कर रहिंगे आप अपने इसको परड़क्त में यूज नो तो उसको क्या होकि कि एटी नहीं होगी है जब प्रक्राइंगा कोई चीज बेची थी जो आउं, उसको मिलेगा वो रॉय्टी नहीं मानी जाएगी एक्जांपल समझना पड़ेगा, एक्जांपल समझते हैं, देखो क्या दे रखाए, जो इंडियन बैंक होते हैं, वो क्या करते हैं, और एनी credit card transaction वेरा swipe जब भी credit card का swipe होता है, foreigner का कोई server है, वो क्या करता है, सारे transaction को verify करता है, अचा, server कहा पर है located outside India है, अचा, Indian bank क्या करती है, इसके लिए foreigners को पेमेंट करती है, अब सवाल आता है कि वी जो payment Indian bank में सामने वाले को कर रहा है, है में पूलता है कि इंखम is not taxable in India इंडिया में destin नहीं होगी क्यों कि क्योंकि क्यों कि serves independent proportionion बाइर भी इंडीन बैंक के पास नहीं है तो सरकार ने क्या करा, amendment लाया, सरकार ने amendment लाया, और सरवकार ने क्या कहा, कि royalty includes and has always included consideration in respect of any right property of information, ठीक है, तो royalty includes and has always included consideration in respect of right property of information, whether or not, the location of such right property or information is in India, तो मैं बेसिकलि उसका server उसका server उसका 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 payment कर रहा हू, क्या है, royalty है, मैं उसका server use कर रहा हूँ उसको payment कर रहा हूँ तो क्या है basically मेरी royalty मनी जाएगी तो देखो location बाहर है server में directly use नहीं कर रहा position भी सामने बाले बंदे के पास है तो उससे कुछ फरक नहीं पड़ता क्या होगा taxable होगा इंडिया के अंदर तो रोलिटी कोई program क्या होगा बहुत फेमस होगा ठीक है अचा इंडियन टेलिविजन चैनल क्या कर रहे है वी सिकरी उनकी सेटलाइट को यूस कर रहे है उसको पेमिंट दे रहे हैं अचा सेटलाइट में किसली उसकर रहा हूँ ताकि मैं क्या कर सूंग बिसिकली जो ऑर इनर के बंदे ने मुझे कोई प्रोग्राम दिया है अच्ण किसके घुदिया हुगा सब्सक्राइब कर रहा हूं तो भी रॉलिटी में इंपोड होगा इंक्रोण अप्लिंकिंग अ अब एकौछ से समंझना आपने 56 to 10 पढ़ा है आपने 56 to 10 पढ़ रखा होगा आपको एक चीज पताए कि अगर क्या करते हो किसी बंदे को गिफ्ट दे थे हो पचास से दाधर का गिफ्ट दे आपने सामने वाले कि बंदे के आपने क्या होती हो क्या हो जाती है एक से बहुत हो जाती 56 to 10 में अच्छा कि किसी रेसिडेंट ने क्या कर रहा है किसी रेसिडेंट ने बिसिकली अगर आप क्या करते हो अगर आप पैसा कर देते हो सामने वाले बंदे को गिफ्ट कर देते हो गिफ्ट का देतो हो किसको non-resonant को तो वो भी जो है non-resonant की income लिजाएगी अचा इसका reason क्या था इस provision को लाने का reason क्या था हूँ आपको समझाता हूँ उसे पर यह देखना कि इधर क्या है सिर्फ और उसे money आ रहे moreable अपटी नहीं आ रहा है अचा लोग क्या करे है इसको ब्लैक का पैसा चाहिए तो रैसे नहें ने क्या करा इंडिया में मुझे क्या करते यह तुछे क्या करता हूं गिफ्ट देता हूं वह तुझे एंग पास वाइंक में पैसा बढ़ा है ना हो तुझे एज़ए तो तुझे ऐसा गिफ्ट देता हूं यह ती गानी समझ में आ गई शरकार ने इस चीज को रोकने के लिए कि अगर को रेसेंट क्या कर रहा है और पचास आर से जाद की वैल्यू है तो जो सावने बाले बंदे को जिसको गिफ्ट मिला है उसके आद में क्या हो जाएगी इंकम taxable कर दी चाहेगी तो इस प्रोविजिन के आने की वज़े से अब रेस्टेंट क्या करेगा अब रेस्टेंट जो है अनार पो गिफ्ट देगा ही नहीं क्यों नहीं देगा फिर किसी दीस बात है अनार अगर गिफ्ट लेगा तो उसके आथ में इंकम आ जाएगी उसको tax टेक्स पे काना पड़ेगा इसलिए फिर और यह रेस्टेंट यह अब नहीं करेंगे इसमें सिर्फ और से मनी कवर्ड है मुविबल यह इमोविबल परपटी कवर्ड नहीं है अब आगे बढ़ते हैं अब कुछ प्रेजम्टिव टेक्सेशन देखने जा रहे हैं अब नॉ क्या करें इसलिए अब किक्सेशन बना रहे हैं कोई नॉन रिसनट्रेक्फ को चलाने का बिजनस कर रहें अनौन पर्जार्म भीमों कि कस तरह से औम यह और कि मीए इंडीया में कोट है वर यह ओर एक पोर तो है ना दी in Denise यह क्या हम एन पोर्ट और यका है कर और यका इधर यश्फित से मतलब बिर आपका मार इधर उदर पहुचा आता है तिंत पेंजर को इससा करकर के लिब देतायस समझळोग अब द। यह घाए इन का नौन ठיस्टेंट को शिपिंग या मां, इंडिया से कहीं On लेकि जा रहे हो, तो इंडिया की Ship पे चड़ा था और उसके बाद जो है, आप Foreign Country में कहीं भी लेकि जा रहे हो, तो जो भी इसका पैसा है, वो टेक्सेबल होगा, जो भी पैसा है, वो आपको क्या करना है, वो आपका Taxable होगा, पहली बास. गुषी बात अगर आपकी कोई शिप कोई शिप अगर आपकी फॉरंड कंट्री से इंडिया में आ रही है अगर इसका पैसा इंडिया में रिसीव हो रहा है तो ही उसको टेक्सेवर माना जाएगा पढ़ो और और पेसेंजर, लाइव इर गुड्स, प्रम इने पोर्ट इनिया लाए तो जो भी पैसा है इसको मिला है और यह आन मिला है अगर फॉरन और इंडिया में आ रही है तो जितना पैसा इंडिया में रिसीव हुआ है वही टेक्सेवल होगा तो अमांट रिसेव बाद इस इस अपने इंडिया में रिसीव करा है उसको अपन टेक्स करेंगे तो जो भी आया जो भी आपको पैसा मिला है उसका साठेज सांथ परसे नापका प्रॉफिट माना जाएगा तो फ़र एक्शांबल करे एब एक और चीज़ समझना यह जो भी आपको पैसा मिला है किस लिए मिला है उसमें जोगा और रहा करना अचाहिए आपकी इंकम का मतलब है कि आपका प्रॉफिक कितना वाना जाएका 7.5 परसेंटेज अब एक और चीज़ देखना, section 22-43A not apply, मतलब PGAP की income आप जिस तरह से निकालते थे, जिसमें आप क्या कर देते, आपकी income में से, आपकी sales में से आप खर्चे लेस कर देते, फिर आपकी income आ देती, फिर आपकी income आ देती, कोई दर apply नहीं होगा, हमने आपकी direct income निकाल दी कित्त आपकी 7.5 percentage, तो broad forward losses, broad forward loss allowed हो जाते हैं, क्योंकि broad forward loss, broad forward loss इस sections में cover नहीं है, अच्छा जो आपका unabsorbed depreciation है, वो section 32 से cover होता है, और वो section 32 apply नहीं होगा, लेकिन जो broad forward loss होता है, वो set of and carry forward वाले chapter से cover होता है, तो आप क्या कर सकते हो, basically broad forward कोई loss है, तो allow कर सकते है, मतलब क्या ह है, कि नर को shipping से shipping business से income हो ये किते हैं कि 100 रुपे की, नर का कोई दूसरा business है, जिससे उसको loss हो है किते हैं किते हैं, इंडिया में कोई business से उसको loss हो है, तो 50 रुपे को set off कर सकता है, लेकिन unabsorbed depreciation को set off नहीं कर सकता, chapter 6 से की directions नहीं मिलेंगे और कोई भी खर्चा आपको नह छाएगी, अब देखो, कोई ship foreign country से इंडिया में आ रही है, लेकिन हो सकता है कि आपसheim आ रहे ना, हमें तो चूना लग जाए गा, हमें टक्स मिलेगा है, तो सरकार ये और होजन क्या लेक्या आई, सरकार ने यह कहा कि जब भी कोई भी शिप इंडिया से क्या दूसरे कंट्री में जा रही है तो शिप को क्या करना पड़ेगा जाने से पहले जो भी उसका टेक्स बनता है वो पेगा पड़ेगा अपन देखते हैं छोड़ दो किसिंगिया का इंडिया से क्या रही है कि शिप बाहर जा रही है तो इस इंडिया से बाहर चाने पर फिर भी आए नहीं तोसकी मिलेगा नहीं तो सरकार ने कहा कि भई देखो आप जब इंडिया के पोट को छोड़के जाओगे तो जो भी आपकी इंकम बनती है ना आप टेक्स पे करके चले जाओ तो इंकम कैसे निकलेगी इंकम तो जैसे अपने उपर निकाली थी वैसी निकलेगी लेकिन टेक्स देखना इसको टेक्स इता प्रेकरना है देखो यह रहा सच इंकम इस टेक्सेवल एट रेट अपलिकबल तो फॉर इंकम करी है तो आपको कोई भी खर्चा तो मिलेगा नी अच्छा एक और चीज़ समझना कि जो सेक्शन 172 होता है यह पूरे इंकम टेक्स रेट को ओवराइट करता है तो मैं आपको क्या बता है कि जो 172 सेक्शन है यह पूरे इंकम टेक्स रेट को क्या करता है ओवराइट करता है इसका मतलब यह है कि आपको कोई भी खर्चे का डिरेक्शन नी मिलेगा कोई भी आपको नहीं मिलेंगे तो अपने उपपर देखाओ जब ऑपन 44 में इंकम निकाल देते तो आपको जो है क्या मिल रहा था लेकिन जब क्या कर रहेगी बेसिकली इंडियन कंपनी अपनी शिप को उसरी फॉरन कंट्री में बीचेगी तो क्या करेगी सबसे वहले तो एडवांस में टेक्स कट्स कट्स करती है 172 एडवांस में टेक्स करती है अब सोचोगे एठ बाड़ा नुकसान हो रहा है कोई नुकसान vistat क क्या करेगी 172 के अदर अध्वांस पर खार देगी इंडियन कंट्री मूशINE है सरकार को कर दो सरकार हमने आपकी बात मानता को जिर से बाहर वीजा तो आपका टेक्स बन रहा था कितना 172 की अगड़ी 100 रुपे आपने 100 रुपे एडवांस पे टेक्स पे कर दिया फिर आप सरकार को यह कहते हो सरकार हमने आपकी बात मानते हुए आपको टेक्स पे कर दिया अब हम चाहते हैं कि आप हमारी in which the date of departure of the ship from the Indian port falls ठीक है तो मतलब before the end of the assessment year आप सरकार को यह कह सकते हो कि बही मेरी income आप normal provision से निकालो इस case में क्या होगा जो भी आपने 172 के अंदर टेक्स पे कर रहे वो क्या मान लिया जाएगा वो आपका basically advanced tax मान लिया जाएगा और अगर access बनता है आपका advanced tax तो आपको जो जो है assessment order पास करेगा AO shall pass assessment order within 9 months from the end of the financial year in which the ROI was file कि ठीक है हम अगरी कर जाते है आपको आपने सब को सही कर रहा है तो आपने ROI फाइल कर दी AO basically उसके विसस पे assessment order पास कर देगा आप देखो क्या दरखा है ROI हमने कहा कि आपको departure से पहले ROI करनी है departure से पहले आपको ROI फाइल करनी है अंदर departure से पहले आप ROI करी नहीं सकते थे it is not possible to file ROI before the rate of departure जो master of the ship है वो क्या करेगा satisfactory arrangement कर देगा for the payment of tax for the payment of tax and filing of ROI तो आप departure के within 30 days भी ROI कर सकते हो but condition यह है यह को लगता है कि आप फाइल करी नहीं सकते थे before departure and master of the ship जाने से पहले क्या कर रहे है सारे arrangements कर के जा रहा है तो आपक बंटक अचीते हिस्टर समझ़घिया कि अगर कोई एनार क्या कर रहा है निएक कार रहा है तो फ्रम कमंद उसके किस तरह से निकालते है है और देखको इसी तरह से क्किल अएनर कार्वींस में व्यिच्छा प्रकूर उ सब्सक्षरी घुच्छ अगर क्ज़नेस में गिज़ इधर आपकी income 5% मन जाएगी, किस बात की, अगर आपका plane इंडिया से बाहर गया है, तो जो भी आपको income हो रही है, या फिर अगर plane बाहर से इंडिया आया है, तो जो income आपको इंडिया में receive हो रही है, उसका 5% आपको taxable कर दिया जाएगा, अगें वही चीज, आपको 28 to 43 नही नहीं मिलेगा, लेकिन जैसे अपने पढ़ा था कि business loss आपको मिल जाएगा, जैसे अपने क्या पढ़ा था, तो इस तरह से आपका business loss इधर भी allow कर दिया जाएगा, क्यों allow कर दिया जाएगा, क्योंकि business loss इस section से govern नहीं होता, और यही sections apply नहीं हो रहे, तो 28 से लेके 43 apply नहीं ह के लिए, अब यह कोछी समझना, 44 BB देखो, BBB, 44 BB क्या कह रहा है, कोई foreign company है, किसके लिए है, सिर्फ और सिर्फ और foreign company के लिए है, अब सुनो, 44 BB क्या कहता है, 44 BB क्या कहता है, वो देखते है, बन, कि भई foreign company engaged है in the business of civil construction, या फिर erection of plant and machinery, relating to cranky power project, बोले तो ठेके पे, ठेके पे बोले तो का मतलब क्या है, कि भई, एक company है, foreign में, मैंने उसको एक ठेका दिया, किस बात का ठेका दिया, कि भई तो इंडिया में आ, और मेर इंडिया, कुछ फरक ने पड़ता, आपने अंडिया, आपने अंडिया, बन, कि भई तो इंडिया, कुछ फरक ने पड़ता, आपने earn करी है, या फिर receive करी है, दोनों पर आपको टेक्स पे करना पड़ेगा, 10% आपको जो है, 10% क्या माली जाएगी, आपकी income माली जाएगी, और according के आप टेक्स पे करोगे, अब देखो क्या दे रखाए, अगर SEC चाहता है, अगर SEC lower profit claim करना चाहता है, तो उसको बुक् करने पड़ेगी, जब हम आपको 10% income क्लेम करने के लिए अलाव कर रहे हैं, तो आपको कोई भी खर्चा अलाव नहीं करेंगे, और देखो no setup of unabsorbed depreciation and brought for loss, तो यदा ध्यान अकना है आपको, कि यदर आपको brought for loss भी नहीं मिलेगा, और unabsorbed depreciation भी नहीं मिलेगा, क्योंकि सर foreign company हो सकती है, foreign company भी अपने देखा ना, कि इंडियन company recent होती है, foreign company non recent होती है, depend करता है, poem के basis भी चेक करते है, किदर अपने का सिपर से foreign company included है, easy है, अब देखो, section 44BB क्या कह रहा है, 44BB, 44BB मुझे ये कहता है, कि अगर कोई NR है, या कर रहा है, provide कर रहा है, services relating to supply of plantain machinery on hire, मतलब, क प्लांटे मचली किस काम आ रही है, mineral oil को prospect ढूणने में, extract करने में, या produce करने में, किसी NR ने मुझे प्लांटे मचली किराय पर दी है, और वो प्लांटे मचली किस काम आईगी, prospecting, extraction या फिर production of mineral oil, ठीक है, तो basically उस NR के बास option है, वो क्या कर सकता है, जो भी उसको पैसा मिला ह है, जो भी उसको पैसा मिला है, उसका 10% अपनी इंकम दिखा सकता है, जैसा आपने उदर देखा था, अगें कोई खर्चा नहीं मिलेगा, अचा अगर आपको lower profit claim करना है, तो आप क्या करो, books of accounts, maintain करो, audit कर आओ, तो दो क्या दे रखा है, basically, oil rigs have been given on higher, and labor has also been provided because they do not understand labor, का मतल में, mineral oil खोदना है, तो उसने क्या करा, सिंगापूर की एक कमनी को बोला कि आप अपनी जो है, प्लांटे मशीन हमें दे दो, किराये पे दे दो, हम क्या करेंगे, हम जो है, mineral oil को extract करेंगे, अच्छे जो जिस बंदे ने, एनार ने किराये पे मशीन दिये ना, उसको वरूसा जानते हैं, तो क्या हुआ, मशीन दी किराये पे दी गई है, और labor भी किराये पे दिया गया है, तो जो भी सामने वाले को पैसा मिल रहे है, वो कहां से गवन हो जाएगा, वो कहां से गवन हो जाएगा, अब देखो, मैंने आपको इस चीज़ बताई थी, कि जब आपन रॉ प्रांटे मिशनी किराये पे लिए है, और वो किस काम आईगी, मिनरल और उनको एक्स्टर्क करने के काम आएगा, तो किस से गवन होगी, वो कहां से गवन होगी, वो रॉयलिटी नहीं मानी जाएगी, अब देखो, टेकनिकल सर्वीसी दखर दी जाती है, कि कि किस तरह से ए इस पर दे नहीं मुझे क्या दिये है, मस्टी निक किराये पे दिये है, अचाव मुझे टेकनिकल सर्वीसी जाती है, तो कहां पर टेक्सेबल होती है, वाट रखाए ना पने देखो, आपको याद दिलाते है, FTS का मिला था अपन, तो यह रहा, यह हो गया, फीफ़ टेकनि अपने देखा BBA, अपने देखा BB, फिर देखा BB, तो ध्यान रखना है यहाद पने का तरीका है, B और BB था चलेगा, उसके अलाबा क्योंकि अपना क्या है, T है पानी से जा रहा है, माल, और BB है ह्वाई याद्रा से माल जा रहा है, BB अपने देख लिया, बीबी का मतलब आप क्या करोगे प्लांटर मश्रीन को किराय पे ले रहे हो और बीबी भी देख लिए अपने जिसमें आप ठीके का काम कर रहे हो अब देखो एक और चीज किसी एनार का किसी एनार का क्या है इंडिया में एक ओफिस है किसी NR का इंडिया में एक office है एक NR है जिसका hairst ऑफिस कांपर है USA में है उसना अपना इक office डाल रहा है का पर उसना है अपना उफिस डाल रहा है इंडिया में जिसको अबन क्या कहते हैं एक बार को पन PE कहते है परमानेंट establishment भी कहते हैं अब सुनो किसी NR का अगर इंडिया के अंदर क्या है एक office है तो सिधी सी बात यह है कि उसका PE इंडिया के अंदर हो गया business connection इंडिया के अंदर मान लिया गया तो उसकी income इंडिया में टेक्सेवल होगी इसी बात है न तो business income of PE of NR in India shall be computed as per 28 to 44D 22 to 44D क्या पढ़ रखा है अपने PGP पढ़ रखा है न तो basically अगर किसी NR का इंडिया के अंदर कोई office है उसके income किस तरह से निकालेंगे उसकी income normally जो PGP की income निकलती है वैसे निकाल लेंगे आप सवाल या आता है कि जब आप PGP की income निकाल रहे हो तो जो आपका head office है USA के अंदर आ आप क्या कर रहे हो head office expenses क्लेम कर रहे हो सरकार ने basically limit लगा दी सरकार ने जो है head office expenses को claim करने पर लिमिट लगा दी तो section 44C से governed है section 44C से governed है वोपन पढ़ते ही क्या है जो क्या दिरखाए head office expenses का मतलब क्या है expenses incurred by the SEC बोले तो head office आउटसर इंडिया एक्टिवेटेबल टुदा एक्टिवेटेबल टुदा बिजनस प्रोफशन पी इन इंडिया मतलब head office ने क्या कर रहे मेरे वियापे कोई खर्चा कर रहे मैं अपनी किताब में उसको क्या दिखाऊंगा मैं अपनी किताब में अपना प्रॉफिट निकालो उसमें क्या करो तो भी आपने 44C के अदर head office का actual में खर्चा क्लीम कर रखाए पहले उसको add back कर दो capital expenditure of family planning add back कर दो drop forward losses drop ने set off करें उसको add back कर दो इसका क्या करोगे इसका विसके लिए 5% calculate करोगे तो फिर आपको जो है आपको जो है अगर अगर आपकी करेंट में adjusted total income क्या निकल के आती है adjusted total income इसके लिए loss निकल के आती है अगर अगर अपड़ेगा पिछले तीन साल का क्या करना पड़ेगा एवरेज देना पड़ेगा पिछले तीन साल का एवरेज लेना उसका 5% निकाल के आपको आपको टेक्सेट बताता हूं अभी तक अपने यह देख लिए कि इनकम इंडिया में इस तरह से होती है और आपके दिमाग में सवाला रहोगा कि जो यह अगर आपका इंडिया में पी नहीं है प्र आपके आ nephew यह मुझे बाद बता हो पिक का मतला आप को समझता है आपके इंडिया में ऑफिस है तो एक एनर है जो यूएस में बठा है उसने इंडिया में क्या करा है एक पी बना लिया है अच्छा जो सर्विसेस इस एनर ने दी है किसको रेसेंट को वो इस पी किसे दी है किदर से दी है इस पी के थूदिये जो सर्विसेस दी गई है वो इस जो ऑफिस एंडिया के अंदर किस इंडर निखालेगा पीजीप के अंदर किस तरह से इंकम निकलती है अपने पीजीप पजीप वाले चैटर में पूरा देख रहा था तो गवेंट यह केती है कि अगर रोल्लीटी और एकश्य की सर्विस किदर से दी गई है पी इंडिया इंडिया से दी गई है तो सेक्शन 44 8ecom 448 यह कहता है कि नॉर्मल पुजिंस लगेंगी नॉमल एक लगेंगी और आको क्या सब्रणार क्ल Abe कि मैं आपको बताए कि ऐनराणी में सर्विस तो सिद्धी से बात है कि इस ने को और एसे करने करीया लिख जाएगी और सля से निकल जाएगी अब है टॉक्ट्रका यह डिरका pare जो पी है उसने expenses incur करें only and exclusive for earning such income shall be allowed as deduction तो जो भी आपने क्या करा है expenses करा है इस income को earn करने के लिए आपको अलाओ कर दिया जाएगा जैसे PGPAT में आपने अलाओ करते हैं वैसी इसमे अलाओ कर दिया जाएगा आपको क्या करने पड़ेगा books accounts maintain करने पड़ेगा और audit कराने पड़ेगी अचा head office के खर्चा आपको अलाओ नहीं करे जाएगे accept actual reimbursement तो head office के जो expenses है head office के expenses से वो अलाओ नहीं करे जाएगे accept reimbursement of actual expenses बोले तो अगर head office ने मेरे बियापे कोई actual खर्चा कर रखा है तो आपको अलाओ पर दिया जाएगा अब देखो आपका इंडिया में पी नहीं है तो गृष्ट के पास option है एक सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो अगर किसी नर को रोलीटी और सब्सक्राइब करना है एक सब्सक्राइब करना है जो आपको को इंकम हो रही है उसमें से आपको कोई भी खर्चा नहीं मिलेगा लेकिन एक एधर आपको चैप्टर सिक्षा के डिए जाएंगे इसके अलावा आपको कोई भी खर्चा अलाओ नहीं करा जाएगा देखो नो उपन पड़ते हैं और सक्षा फिफटी सेवन जो पन आइफोस में पड़ते हैं कोई भी खर्चा आपको अलाओ नहीं करा जाएगा आरोई का मतलब क्या है आरोई का मतलब यह है जो नर है और यह जो रेसेंट है रेसेंट ने जब रोल्टी और एक इसको नर को रेसेंट ने सरकार को जो है रीटन करने के जरोखत नहीं है अचा रीटन करने का पर पर पसक्क्या होता है जो भी आपकी इंकम उसक्तर ही तर नों न यूट सबनता है किर पार यह को बता ना आ अá सब्सक्राइब कर रहा है इंडिया ने क्या कर रहा है किसी कंट्री के साथ सब्सक्राइब कर रहा है अगर यह जो वाली रॉल्टी और एफ्टेस के इंकम है वह टेक्सवल होगी एटा रेट लोर देंटी परसंट तो सिधी सब्सक्राइब को बताया भी था प्रोविजियों सब्सक्राइब हो जाएंगे विचेवर इस बेनिफीचल लगता है इंकम ड मैंना को क्या बताया था कि वह पर जब दो बता है वह नगे को बेसे करने के जरूत नहीं है अगर ट्वम यह कैता है कि वह आपका है कर बंद पैसे कभी क्या होगा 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 सब्सक्राइब करने का परपस ही होता है कि जिस बंदे की इंकम है पर टेक्स पे कर दे अच्छा हमें यह पता है कि करना है अगर रेस्ट क्या कर देता है तो इसको आरोई करने की जरूत नहीं है यह क्योंकि एक्जम्शन कप दिया गया है जब आपने पीस पर से पर टेस्ट काटा है यह मुझे पताता है अगर रोल्टी और एफ्टेस आपको समझना गई कानी एक और ची समझना अगर रोल्टी और एफ्टेस आपको इंडियन कमणी से मिली है तो आग्रिमेंट जो है तो आपने अग्रिमेंट कर राखा है वो किसके द्वारा अप्रूब होना चाहिए जब भी आपको कंसेशन आपको आपको टेक्सेट बता दिया कि मैंने जो है आपको टेक्सेट बता दिया किस पर रॉल्टी और एक्टीस पर इती गानी समझना गई आपको आपको आगे बढ़ते हैं कि अगयर आप बात करते हैं इंट्रेस्ट पर क्या टेक्स लगेगा तो मैंने आपको बता आये था आपको जो रॉल्लीटी और एक्टीस एक अंदर टेक्सेट लो जाती है इसी तरह साफकी जो अब आपको चेक करना पड़ेगा उसके विश्य सब्सक्राइब करते हैं इंट्रेस्ट कि इधर इंट्रेस्ट किस तरह से टेक्सब्र होता है वो देखते हैं आजो इंट्रेस्ट पे टेक्स कितना लगेगा वो आपन देखने चारें तो जो क्या दरकाई special rate of tax for एनार या foreign company अपन बात करेंगे टेक्स एंट्रेस्ट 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 की इधर देख लिए देखिए था एंट्रेस्ट मिल रहा है आपको पता चल जाएगा कि इंकम इंडिया में है की नहीं है अब अगर टेक्सिबल है तो कित्ता टेक्स लगेगा वोपन देखने चाहरे है अब यह पन क्या देख रहे हैं अभी अपन देख रहे हैं यह अपन इंट्रेस्ट की बात करेंगे अब देखना जो भी आपको इंट्रेस्ट मिल रहा है अगे आपको कोई खर्चा नहीं मिलेगा कोई खर्चा लाओ नहीं करा जाएगा छेप्टर-ग्रच्ण झार्ट हैं अब लाओ यह भी समय अन्हों देखना रहे हैं उसके अंदर आपको जो है chapter 6 एका direction दे दिया जाता है जो यह फोड़ा important point है ध्यान रखना ROE का exemption available है ROE का exemption क्या बोलता है कि जो भी tax aid दे रखी है अगर आपने उस tax aid पर TDS card दिया है NR का और जमा करा दिया है कि इसको सरकार को तो NR को जो है ROE फाइल करने की ज़रौछत नहीं है अब देखो अगर NR को क्या मिला है NR को जो है interest मिला है from infrastructure dead fund तो NR को किता tax pay करना है 5% pay टेक्स पे करना है अगर NR को interest मिला है business trust से तो tax गता पे करना है 5% पे करना है अगर NR को interest मिला है Indian company या business trust से क्या समझाज़कू ओपर अपने देखा था कि हो सकता है कि रेसलेंट ने पैसा बोरो करा हो इसमें तीसरा किस क्या क्या रहा है कि इंडियन कमनी ने या फिर बिजनस थे पैसा बोरो करेंशी में अंडर दर लून अग्रिमेंट ओनर विफोर तीछे दोज़ार थीज तक अगर आपने फॉरन क्रेंट से पैसा बढ़ो करा था तो सामने वाले बंदे क्या आत्में इंकम टैसे बलोगी कित्ते पर 5% पर लेकिन एक और चीज ध्यानक नहाँ जो सामने वाले बंदे ने लोन इशू करा था जो सामने वाले बंदे ने लोन इशू करा था वो करा था आफ्टर एक चार्ट दोज़ार बीस अप्टू 30-2023 ठीक है एंड लिस्टेट कहां पर है IFSC stock exchange में लिस्टेट है तो टैक्सर किती हो जाएगी 4% हो जाएगी तो मैं ऐसा बढ़ो करा है एनार से पॉरन कर्णिसिव बढ़ो करा है अप्टू 30-2023 बढ़ो करा है तो आपकी टैक्सरेट लगेगी 5% लेकिन सरकार ने का ये 5% के रेट हम 4% कर देते हैं अगर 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 दोन इशू हुआ है आफ्टर 14-2020 अप्टू 30-2023 एंड लिस्टेट है क आपर IFSC stock exchange में तो टैक्सरेट किती हो जाएगी 4% की जगह 9% हो जाएगी इंपोर्टेंट अमेंड्मेंट्मेंट है आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि इसी है कि आगे बढ़ते हैं आपको इंट्रेस्ट मिला है सरकार से और फिर इंडियन कंसर्ण से और मरी बारवट बड़े नमीड फेर अन करंसी कि इदर मिले था किसा से इंफ्या सी Prof. Red फंस से कि इधर मिला था इंडियन कमिया बिजनस से लेकिन लोन हुआ था i सब्सक्राइब करना पड़ेगा अगर आज्यूम करो कोई इंट्रेस्ट उसको मिल रहा है कि इसको एनार को और वो इधर टाइप भी करदी हैं इसी दर से समझो एकंको क्या प gelecek है कि अंस्पाइब इन्वेस्टर से या फिर QFIA qualified financial institutions उनको ब्याज मिला है किस पर मिला है ब्याज कि आपको इंट्रेस्ट मिल रहा है किसको और या फॉरेंट कंपनी को उस पर गवर्मेंट ने अपने लों ने कंसेशन रिट दे रखी है कंसेशन रिट दे रखी है आपको पांच पर सब्सक्राइब करना पड़ेगा अब सुनो कि यह जो इंट्रेस्ट है 5% इसका ट्डेस्क पेर है कौन से सेक्ष्टन में काठेगा इस वाली इंट्रेस्ट का ट्डेस्ट का ट्डेस्ट काठेगा 194 LC में यह इंपोर्टेंट पॉइंट ध्यान रख सकते हो और वह यह है आपको इस हाय रीट पे प्रॉपास इंडिया का पैन तो नहीं को इस पर्टिकुलर सेक्षण के लिए प्रटिकुलर सेक्षण के लिए कि अगर सामने वाले बंदे के बास पैन नहीं है तो आपको ट्रिये से सब्सक्राइब कर रहा है इस सेक्शन में कटेगा इधर कटेगा 195 में सेक्शन 195 में इधर आपको पूरा लोगिकली समझ में आ गया हुआ कि जो अपना 115 ए है उसके अंदर इस इंकम पे कंसेशनेट क्या दे रखिए किदी से बात है कंसेशनेट 5% है बस आपको एक exception द्यान रखना है कि वह अगर सरकार ने इंडियन कंसर ने पैसा बोरू करा है फॉरन करन्सी में इंपोर्टेंट है पैसा आपने डॉलर में बोरू करा नहीं चाहिए फॉरन करन्सी म नहीं मिले का एकसव 8 ऐले इंटरेस्ट आपने क्या देखे लिए पुरा इंटरेस्ट किस तरह से टेक्सवल होता है हमने यह देख लिए कि रोटी है कि ऑच्छा अमेट बड़े जान से समझना अपने दूटाविक पीछे से रह रहे थे पॉन को से दूटे रह रहे थे एक तो Vodafone का केस, जो amendments आया था Vodafone केस के वज़े से, और फिर पर आपको बताया था कि फॉरेंट कमनी अगर इंडिया में रेसल बन जाती हो, अकाउंट उपिस को एंब इंडिया, उस पर क्या के इंडिया के अंदर एंडिया के अंदर एंडिया की एंग्जम टेखेंगे कल, आपको मेरे नोट से यह तो आप टेलिग्राम चनल को जॉइन कर सकते हो, अगर आपको इस नोट की हाट को पी चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रखिए है, आप उदर से परचे इंडिया में बेषता है, उसकी इंकम इंडिया में अन्करी गई है, यह माना जाता है, फिर अपनने एक अमेंड्मेंट्मेंट्ट छोड़ा था, वोड़ाफोन केस वाला, यह समझना क्या हो रहा है, यह रोहन एक एनर है, उसने क्या रखा है, एक 100% फॉरंड कमनी में इन् मई तो रोऊन ने कहना रहे रोहन ने क्या कर रखा है 100% investment कर रखा है एक फॉरण company में USA में अच्छा तो बिसिकली जो रोऊन उसके पास क्या है 100% shares है foreign company के इस foreign company ने क्या कर रखा है basically ultimately investment कर रखा है किसी Indian company में फॉरण company और वो भी क्या है NR है तो अगर रोहन क्या करता है basically इस foreign company के shares बीचता है किसको मुहन को अब सवाल आता है कि जो रोहन ने क्या कर रहा है इस foreign company के shares बीचे है मुहन को उस पे क्या capital gain arise होगा क्या इंडिया में रोहन को उस पर कैपिल इंज देने की जरूत है क्या तो गवर्मेंट ने क्लरिफाइब कर दिया कि रोहन क्या कर रहा है क्या करके बैठी है इनडियन कंपनी में आपना यह मानता है कि अगर आप क्या कर रहा हूँ इसका मतलब यह है कि अल्टिमेटली क्या कर रहा हूँ मैं ultimately जो है मैं, Indian Company में जो rights थे, Indian Company में जो rights है, वो किसको बीश रहा हूं, मोहन को, तो पहले रहे रहन क्या करा था, indirectly control करा था Indian Company को, आब कौन control करेगा? मोहन करेगा, Госund Des gusta, Indian Company को, क्योंकि, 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 क्योंकि、san undean bento,ера? Kadowyn के धिशो क्red mình को बीश दे करोगे rights of shares in the Indian company बीचोगे जब मैंना क्या करेगा rights of shares in the Indian company बीचेगा इसका मतलब क्या है कि जब वो foreign company के shares किसी और को बीचेगा तो उसको क्या माना जाएगा उसको यह माना जाएगा कि यह capitalist set situated in India है और आपको जो है उस tax पे करना पड़ेगा अब आ जाओ देखो शेर्स of foreign company foreign company के shares आपने बीचे हैं shall be deemed to be situated in India तो मैंना आपको क्या बताया कि जब आप क्या करते हो rights of shares in the Indian company बेच रहे हो तो foreign company का right था किसमें Indian company में इसको आपने बीचा है किसको मोहन को तो जब आप क्या करते हो basically foreign company के shares बेचते हो मतलब rights of shares in the Indian company बेचते हो तो यह माना जाएगा कि यह क्या है capital assets situated in India है कब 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 जब ध्यान अखना the foreign company the foreign company derives substantially its value from the asset located in India अपने case में आपको यह बताया था कि foreign company क्या करा 100% investment कर रखा है कि इसमें Indian company में बादा foreign company के जो assets है वो सबके सब कितर है Indian company में और अपने इधर वर्ड क्या यूज कर रहे है अपने इधर वर्ड यूज करें substantially का मतलब क्या होता है ओपन देखेंगे तो substantially का मतलब यह क्या रखा है कि बही specified date पे if on the specified date value of the Indian asset बदब foreign company में इंडिया में जो ब सबके कर रखा है वह थो 10 crore से जादा है 10 crore से जादा है एंड रिप्रेजेंट 50% of the total value of the assets of the foreign company मैं आपको यह च्ट करना है कि अगर यह foreign company ने जो इंडियान के इंवेश्मेंट कर रखा है और थो अगर 10 crore से जादा है और represent करता है at least 50% of the total value of the assets of the foreign company तो foreign company के जो भी assets है उसका 50% investment किस में का रखा है इंडियन company में का रखा है तो ये माना जाएगा कि भी foreign company क्या कर लिए अपनी value substantially drive पर लिए किसे इंडियन company से फिर अगर आप इस foreign company के shares बेचते हो तो हम ये क्या मानेंगे कि भाई ये जो shares आपने बेचे हैं ये capital assets situated in India है क्या है capital assets situated in India है तो अपने को एक चीज़ पता है जब भी NR क्या करता है जब भी NR को capital assets situated in India को बेचता है तो उसकी income इंडिया में taxable हो जाती है तो हमने कहा कि भाई अगर आप क्या कर रहे हो foreign company के shares किसी और को बेच रहे हो तो हम क्या मानेंगे हम ये मानेंगे कि भाई आपने जो है capital assets situated in India बेचा है situated in India बेचा है और जो भी आपको cap gains हो रहे है उस पर आपको tax pay करना पड़ेगा अच्छा ये capital assets situated India कब बनेगा जब ये अपनी value substantially derive कर रहे है किससे अपनी value substantially derived कर रहे हुँ from the assets located in India अब आपको बता दिया कि substantially का मतलब क्या होता है आब specified date का मतलब को लिए कि जिस दिन आप क्या कर रहे हो इसे का इसे कि लिए टांसफर कर रहे हो इस दिन आप क्या कर रहे हो transfer कर रहे हो जो इधर रखाई टांसपर है लेकिन थोड़ा सा twist है वह समझना थोड़ा सा twist है वह समझना government यह कहती है कि जो आपको value of assets देखने है आपने इधर देखा न value of Indian assets तो value of Indian assets का क्या मतलब है value of Indian assets का मतलब है fair market value of assets without reduction of liabilities मतलब आप क्या करो किसे फोसे एसेट की वेल्यू देखो गए लाइबिटीस के आपको लेने देना नहीं है तो अगर आपने जो यह इंडियन एसेट है इसकी वेल्यू 10 करोड से जाधा है एं रिप्रेजन करता है एक लिए 50% वेल्यू अपनी वेल्यू अपनी डराइब कर द मतलब क्या है अब आपको लेंगे लेकन एक स्पैस्विक केस में बहूइंगे आपको क्या बताएं मैंने कि सरकार नहीं ये कहा किखा क्या करोगे आप last balance sheet date पकड़ोगे preceding transfer आपको transfer की date कब ली नहीं है वो देखो अगर book value of the asset on the transfer date अगर book value of the asset on the transfer date exit करा है 15% of the book value as on the last balance sheet date तो आपको जो है क्या करना पड़ेगा तो आपको जो है basically transfer date लेनी पड़ेगी तो चीज़े बताई ना इधर book value होगी तो सरकार ये कहती है सरकार ये कहती है कि आपको normal case में क्या करना है normal case में last balance sheet date की book value पकड़नी है sorry last balance sheet date आपकी क्या है specify date वानी जाएगी और इस दिन के आपको क्या लेनी है ये fair market value लेनी है लेकिन सरकार ने कहा कि अगर इस दिन की जो book value है और इस दिन की book value है तो basically जो date of transfer की book value है वो अगर exit कर रही है 15% from the book value as on the last balance sheet date तो आपकी space wire date क्या मान ले जाएगी आपकी space wire date मान ले जाएगी transfer rate और इस transfer rate के आपको fair market value फिर लेनी पड़ेगी logically आपको पूरी कानी समझना आ गई ठीक है अब देखो आगे आगे इन लोगों ने क्या रखाए कि इंकम किस तरह से taxable होगी तो देखो इन लोगों ने क्या रखाए कि इंकम taxable proportionate to the Indian asset अब मेरी बात बड़े दान से समझना इसी example से मैं वो समझाने की गोशिश करता हूँ देखो रोहन ने क्या कर रखा था 100% शेस ले रखे थे foreign company के अब अब आज्यूम करो कि अपन कि इस foreign company ने क्या कर रखा था इस foreign company ने 60% शेस इंवेस्ट कर रखा थे इसके foreign company के वो इसने इंडियन कमनी में investment कर रखा था वाप अब मुझे एक चीज बताओ कि क्या इंडिया में पूरा 100 रुपे का 100 टेक्सेबल हो जाएगा सरकान ने कहा नहीं आपको क्या करना है आपको यह देखना है कि इस foreign company के आपने शेस बिचे हैं तो आपको यह चेक करोगी कि इस foreign company ने अल्टिमेटली इंडियन कमनी में investment कर र 20 रुपे तो बीसिकली जो बाकी 40 रुपे अधर एसेर्स हैं अधर एसेर्स हैं जो इंडियन कमनी में इंवेस्टेट नहीं है तो इंडिया में क्या टेक्सेबल होगा इंडिया में क्या टेक्सेबल होगा कितना टेक्सेबल होगा और कितना प्रपोस्टेट लेंगे कि वह इसनेंट कर रखा था इज़ी है आप देखो कोई लोगों ने कहा है कि एक टाइन कर लेना इसको अब देखो एक और चीह समझना ना न एक एक सामपल आओ समझाता हूं तेकि है अभी यह रहन नहीं है अभी रहन की जगए दूसरी चीज आजिए करो इसको मैं रोहन को अटा देता हूं उदर से रोहन को अटा देता हूं एक क्या है foreign institutional investor है ठीक है FPI foreign portfolio investor या foreign institutional investor आपको बता हुआ यह क्या करते हैं यह basically अलग-अलग company के shares में investment करते हैं अलग-अलग company के shares में क्या करते हैं investment करते हैं इती बात समझ में आती आपको, तो foreign institutional investor या foreign portfolio investors का काम ही क्या होता है, कि वो अलग-अलग company के shares में investment करते हैं, फिर उसको जो है बीचते हैं, तो अगर क्या कर रखा है basically, foreign portfolio investor ने, इसी foreign company में investment कर रखा है, और वो foreign company क्या कर रही है, अपनी value substantially drive कर रही है Indian company से, तो जब ये foreign portfolio investor share को बेचेगा, तो उस पर ये वाला जो, उस पर जो बिसिकली, ये वाला section लगेगा ही नहीं, ठीक है, तो देखो क्या रखा है, nothing shall apply to the shares of foreign portfolio investor, foreign portfolio investor है, उस पर ये चीज़ apply नहीं होगी, क्यों apply नहीं होगी, क्योंकि इन लोगों का तो business ही क्या होता है, इन लोगों का business ही होता है, purchase and sale करने का, of shares of other company, ठीक है, किती गानिया आपको समझ में आ गई, अब आगे देखना, above provisions shall not apply, ये provisions वापस अप्लाए हैं नहीं होगे, अगर transfer hold करता है, अब तू 5% share capital ने इंदा foreign company, अब वापस आ जाते हैं अदर, अपने case में क्या था, अपने case में कौन था इदर, अपने case में दार रोहन था, अब रोहन ने 100% की जगा कितना investment कर रखा है, सिर्फ और सिर 5% कर रखा है, ठीक है, तो government ने कहा कि छोटे मोटे investor का home, जो है target नहीं कर रहे, अगर कोई NR ने क्या कर रखा है किसी foreign company में, अब तू 5% का investment कर रखा है, तो फिर अगर वो foreign company के शेज़ बिशता भी है, और ये foreign company अपनी value substantial drive पर रही किसे Indian company से, तो भी ये section apply नहीं होगा, तो भी ये वाली चीज़ apply नहीं होगी, तो अगर आप क्या करते हो, 5% तक hold करके बैठे हो, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ये section लगेगा नि, एक और चीज़ समझना, dividend declared, dividend declared and paid by such foreign company, outside India shall not be deemed to be earned in India, अब मेरी बात बड़े जांस समझना, अपने क्या माना था, अपने ये माना था कि रोहन ने क्या कर रखा है, रोहन ने 100% investment कर रखा है, किसमें, foreign company में, रोहन ने 100% investment कर रखा है, किसमें foreign company में, foreign company अपनी value substancy direct करती है, किसे Indian company से, तो हमने ये मान लिया कि बाई, जो ये shares of foreign company, यह क्या है? situated in India है situated in India है, ठीक है? situated in India है अब अगर यह foreign company क्या करती है? Rohn को इस shares पे क्या करती है? dividend declare करती है तो पहले हो क्या रहा था? कि भई यह जो dividend है न यह भी पूरा-गबरा taxable हो रहा था यह भी क्या हो रहा था? पूरा-गबरा taxable हो रहा था लेकिन इसका जो dividend है वो इंडिया में taxable नहीं होगा तो dividend declared and paid by such foreign company shall not be deemed to be earned in India वो जो है इंडिया के अंदर taxable नहीं होगा आगे देखो मैं आपको बताया कि भी transfer जो है up to 5% ओल करके बैठा है तो देखो क्या दे रखा है up to 5% ओल करके बैठा है at any time in the 12 months pricing the rate of transfer मतलब basically आपको यह देखना है कि transfer के 12 महीने पहले transfer के 12 महीने पहले आप जो है 5% साधा hold करके नहीं बैठे थे तो देखो दे रखा है transfer whether individually खुद या फिर along with its associated enterprise तो individual खुद या along with its associated enterprise neither holds right of management or control ठीक है मतलब आपके बास company का right नहीं है नौर आपके पास नौर hold voting power share capital ले interest exiting 5% of the total voting power या total share capital at any time in the 12 month pricing date of transfer तो transfer के date के 12 महीने पहले ता आपके पास एक भी दिन एक भी दिन अगर 5% से जाधा के share हो गए एक भी दिन 5% से जाधा के share हो गए तो basically यह section लग जाएगा easy है थोड़ा important amendment था इसको समझ के जाना अगर आपको समझ रही है तो वापस 9 minute में इससे better explanation आपको पूरे YouTube पर और कोई नहीं देशकता है अब आगे बढ़ जाते है पन कुछ exempt income देखते है नार की कि बई non recent की कौन-कौन से income exempt है एक सी समझना इंडिया में क्या है इंडिया में अजूम करो कि अमेरिका की एक embassy है तो इंडिया में क्या है अमेरिका की एक embassy है तो इसके वेज़े से क्या हो रहा होगा कि अमेरिका की कुछ लोग अमेरिका की कुछ लोग अमेरिकान embassy में बैठे होंगे अमेरिका के कुछ लोग क्या होंगे अमेरिका के कुछ लोग इस embassy में job कर रहे होंगे अब सवाल आता है कि जो उनको salary और remunition दी जा रही है उसका taxability क्या होगी तो government कहा कि remunition या फिर salary received by the officials of foreign embassies officials of embassies ex-sector of foreign country तो उसको हमने क्या कर दिया एक्जम कर दिया बट condition क्या है कि इंडिया है यह अमेरिका है अच्छा इंडिया में अमेरिका में अमेरिका में इंडिया की लोग इदर काम कर रहे हैं हमने कहा कि जो अमेरिका में इंडियां में इंडियां गलत भोल दिया इंडियां कंपनी के लोग जो salary received by the employee of foreign enterprise for services entered in India, ठीक है, तो Bill Gates Bill Gates है ठीक है, Bill Gates Foundation है इंडिया में, क्या है Bill Gates Foundation है इंडिया में NGO है Bill Gates ने क्या करा, अपने employee को इदर बीचा थोड़े बहुत काम काम करने के लिए ठीक है, एक दो मैने के लिए अपने employee को बीचा है कि भी तूदर जाके के काम वाम करके आजा, अब सवार आता है कि जब उस employee ने क्या करा है, इंडिया में services दी है, तो क्या उसकी income इंडिया में taxable हो जाए तो clarification आ गया, government ने क्या करा, उसकी income को एक्जम कर दिया, देखो उसकी income को क्या करा, एक्जम कर दिया तो salary received by the employee और Bill Gates Foundation for services ended in India, condition क्या है, अगे इंडिविजिल होना चाहिए, citizen of India नहीं होना चाहिए, देखो condition एक और है कि भई उसका aggregate stay in India, up to 90 days है, and क्या दे रखा है, foreign enterprise is not engaged in any business or profession in India, ठीक है, तो मतलब मैंने आपको बताए कि जो Bill Gates Foundation है, Bill Gates Foundation है, बिलके आपने चेने 90 days in the previous year, यह दिकानी सम्झा आगई आपको, देखो क्या दरखा है, remnation is not liable, remnation is not liable to be directed from the income of employer under the income tax, अचाहिए, एक और example रहे हैं, कि भई, आईफोन है, आईफोन की, आईफोन का head office कहाँ पर है, अजूम करते हैं आपन, California में है, ठीक है, इंडिया में उसका क्या है, इंडिया में उसका एक office है, इंडिया में उसका एक office है, इसको अपने क्या बोलते हैं, परमानेट establishment भी कहते हैं, इसने क्या करा है, अपने employee को बेचा 2-3 मने के लिए दर काम करने के लिए, तो सवाल आता है कि भई, जो उसको services गई है, जो उसने services दी है, जो उसको salary दी गई है, वो exam taking नहीं है, तो government का बिल्कुल exam, but condition यह है, उसका stay 90 days तक है, ठीक है, foreign enterprise is not engaged in any business profession in India, जो foreign enterprise है, वो business profession नहीं कर रही है, अब मैं आपको बता दिया, कि जो इंडिया आइफोन वाला case है, इस पर applicable नहीं होगा यह सी, क्योंक business profession में, तो यह basically किसके लिए लाया गया था, जो आपको बता है, Bill Gates Foundation, Bill Gates Foundation है, इंडिया के अंदर, उसमें अगर employer के काम कर रहा है, तो basically यह जो foundation है, जो business profession थोड़ी कर रही है, तो charity कर रही है, क्या नहीं कर रही है, तो उस case में आपको बता दिया, कि उस case में अग्रिमशन through 90 days है, and देखो, remination is not liable to be directed from the income of employer by the PE, तो सिदी सी बात यह है, क्या है, कि जो Bill Gates Foundation है, यह जो Bill Gates Foundation है, यह इसको as a expense claim नहीं कर रहा है, यह इसको as a expense claim नहीं कर रहा है, तो जो उसको salary दी गई है, उसको इसने अपने books में खर्चा बुक नहीं कर रहा है, यह भी condition है, ठीक है, त हम वापस benefit NR को नहीं दे पाएंगे, क्योंकि दो-दो बार जो है, चीज़ एक्जम नहीं होती, सरकार ने कहा, कि जो salary दी जारी है किसको, जो salary दी जारी है, इस employer foreign enterprise को, जो salary दी जारी है, वस employer foreign enterprise को, यह जो PE है, पुले तो Bill Gates Foundation है, वो अपने books में जो है, as a expense claim नहीं कर सकता, तो एक और चीज़ समझना, salary received by the individual for services rendered in the foreignship, कौन है, individual है, Indian citizen नहीं है, not Indian citizen, salary received करी हो, उसने by individual for services rendered in the foreignship, एक forward का जहाज इंडिया में आया, foreign का जहाज इंडिया में आया, ठीक है, उसमें कोई NR होगा, उसमें कोई NR होगा, individual होगा, non-citizen होगा, उसको salary मिली है, तो हमने क्या कर रहा, उसको भी exempt कर दिया, बट condition यह है, कि उसका aggregate stay, individual का aggregate stay 90 days तक ही है, एक और चीज़ देखना, NRE account आपने law में पढ़ रहा होगा, FEMA में आपने NRE account पढ़ा होगा, कि भी क्या होता है, तो अगर किसी individual को NRE account पर क्या मिल रहा है, interest मिल रहा है, तो वह exempt है, बट condition क्या है, कि he is NRS पर FEMA, और permitted by RBI to maintain such account, अब देखो क्या रखा है, कि interest on NRE account from any bank in India, तो इसने कि इंडिया में किसी bank में क्या कर रखा है, NRE account पुला रखा है, तो उस पर जो interest मिलेगा, वो क्या होगा, exempt होगा, अब एक और चीज़ समझना, joint holders of NRE account do not constitute AOP, बलब किसी NRE account में joint holders है, तो उसको AOP के तरह treat मत कर देना, वो क्या होगे, इंडिविज़ली माने जाएंगे, अपने अलगला ST पढ़े थे न, basic concept की रिविज़न वीडियो में, तो AOP मत मानना, उसको इंडिविज़ली treat करना, अब देखो, इंडिया में आता है, और क्या देख करता है, space-wide training देता है, या लेता है, तो मोदीजी ने कहा, मोदीजी ने क्या कहा, मोदीजी ने बोला USA वालों को कि आप अपने employee को बेचो, आप अपने government employee को बेचो, तो हमें हमारे employees को क्या करके जाएंगे, training देखे जाएंगे, अब उनको जो remination मिल रही है, वो भी क्या होगी, basically exempt होगी, इसी तरह से, इसी तरह से, income of NRA foreign company, non resident या foreign company को fees मिलिए, fees मिलिए for FTSA reality, किस से मिलिए, for services ended to NTRO, ठीक है, तो for services ended to NTRO वो भी क्या है, basically exempt है, तो सरकार ने क्या बोला, सरकार ने जो है, NRA foreign company को बोला, कि आप इंडिया में आओ, NTRO को services दो, NTRO को services दो, ताकि उनका defense system, defense system, क्या हो जाए, मजबूत बने, सरकार ने उनको incentive दिया, कि आपको जो भी fees हो, FTS मिलिए, royalty मिलिए, उसकाम क्या कर देंगे, exam कर देंगे, उसमें Indian flag या है, foreign flag को उससे कुछ रख नहीं बढ़ता, अचा, NRC farer, उसमें कोई non-resident seafarer है, non-resident seafarer है, उसने क्या कर है, अपनी salary इंडिया में receive कर लिए, उसमें अपनी salary इंडिया में receive कर लिए, for services ended outside India, उसमें services ended करिये, इंडिया में services ended नहीं करिये, services entered outside India करिये, foreign going ship पर करिये, shall not be included in the total income, merely because the set salary is credited to the NRE account with the Indian mind, तो अपने NRC case में यह पढ़ा था, कि या तो आप earn कर दो, या फिर अगर आपने इंडिया में receive कर लिए, लेकिन गवर्मेंट ने क्लिफिकेशन दे दिया अगर अपनी सेलरी क्या करिए एनरी आकॉन में रिसीव करिए फॉर्स सर्विस इंडिया तो उसका क्या कर देते हैं इसी तरह से देखना युलेट लोकेटेटिट इन आइफसी कि यह क्या कर रहा है और मनी बॉरोट बाइट और आफ्टर एक नौ 2.19 तो जो भी इंटर्स मिल रहा है और फॉर्न कमनी को क्या होगा एक्जम्ट होगा इसी तरह से इंडियन कमणी या फिसनेस ट्रस्ट ने अनरी आइफ ओंड कमनी से बिसिकली क्या कर रखा है लोन ले रखा है इंदर फॉर्म आडीवी तो जो भी इन इंटेस नदेट न ने कमनी और बिजनस ट्स्ट फूर्न कमणी बिए लिए फ्याइए ट इसन दोर निसे तो अट्यूर्स तूम आडवी लॉसरे इंट आ ठीक है थी है अब आगे बढ़ते हैं कुछ और एक्जम्त इंकम देखते हैं न आर की तो किया दे रखाए किसी चिद्वूल बैंक में क्या करा रखा है deposit करा रखा है तो foreign bank foreign bank बोले तो कोई भी foreign bank है उसने क्या करा रखा है इंडिया की schedule bank है example लेते हैं SBI तो किसी foreign bank ने SBI bank में क्या करा रखा है deposit करा रखा है उस foreign bank को interest मिल रहा है सरकार ने का exempt तो दो को eligible person को हो है eligible person को हो है bank incorporated outside India and authorized to perform central banking functions ठीक है इसी तरह से इसी तरह से किसी foreign company को क्या मिल रहा है royalty FTS मिल रही है under an agreement with central government for providing services in or outside India in projects connected with the security of India तो मोधी जी ने कहा मोधी जी ने foreign company को कहा कि आप इंडिया में आओ या फिर इंडिया के बाहर हमें services दो ताकि हमारा क्या हो security system मजबूत हो उसे हमें आपको जो भी royalty or FTS पे करेंगे वो क्या कर देंगे exempt कर देंगे आगे देखो क्या देराखा है किसी N.R. ने या फिर individual या HOF being R.B. N.O.R. ने क्या करा रखा है? Offshore banking unit में deposit करा रखा है तो offshore banking unit का मतलब है कोई banking unit जो sales में located है special economic zone में located है तो N.R. या फिर individual या फिर HOF individual HOF being R.B. N.O.R. ने क्या करा रखा है? करा रखा है offshore banking unit में deposit करा रखा है जहां पर acceptance or such deposit is duly approved by the R.B. तो उसको हमने क्या करा है? एक्जम्ट कर दिया. अच्छा schedule bank में cooperative bank include नहीं होता तो ध्यान रखना इधर cooperative bank include नहीं होता तो यह कुछ exemptions से आपको ध्यान रखने है ठीक है? आसान है रटने की जरूरत नहीं है बस समझ लेना एक्जाम में आपको बस वो क्या करेगा? एक्जाम में आपसे यह पूछगा नहीं की भी exemptions क्या है वो तो एक्जाम में डाल देगा यह वाला चीज डाल देगा और पूचेकर एक्जम्ट है की नहीं है बस आपने अगर इबार समझ लिया था खुदी क्लिक हो जाएगा की क ब्रश्थ तब्सक्रिए सब्सक्राइब इन्यूर्टन एक क्लुक्स ओपनोड़ को से इंडियन कंपनी कशेयर की बात करी सने या फिर सब्सक्राइब पिद्टर्स है पिप्लिक कंपनी के डिपैंचेस अंड tu-2 इन पॉनको एक बदे गए श्रस है उसको अ अगर इसको क्या मिल रहा है या फिर अगर इसको बीचने पर लॉंग टर्म के प्ल गीन हो रहा है तो क्या कर सकता है बीसिकली एन रही के बास ऑप्षन है कि वह जो लेकिन फर्स पर अपने के रिविजन में पूर अच्छी तरह समझाता है कि वह जो नर होता है नॉन एक सब्सक्राइब करते हैं अचा तो लॉंग टर्म पर दस परसेंट बाकि जो यह इंटर्स और इंकम है उसको क्या कर सकता है वह 20 पर संब्सक्राइब लेकिन उसको कोई भ अगर NRI क्या करता है अगर NRI 115 BAC ले लेता है तो इसको यह special provision नहीं मिलेगा ठीक है अचा यह special provision किसके लिए applicable है इस special provision को अपन टेक्निकली कहते है चैप्टर 12 वे चैप्टर 12 वे कहते हैं इसको तो अगर NRI ने क्या कर रहा है 115 BAC ले लिए तो यह वाला available नहीं होगा अचा अगर 115 BAC नहीं ले रखा है तो वो क्या कर सकता है इन फॉरें इन फॉरेक्स एसेट पे इन फॉरेक्स एसेट पे 10% और 20% पे टेक्स पे कर सकता है बागी जो भी अधर उसकी इंकम होगी वो तो नॉमल टेक्स नॉमल प्रूजिन से टेक्सेवल होगी अब एक और चीज इन फॉरेक्स एसेट में पैसा इन्वेस्ट कर देता है तो जिस तरह से अपने को 54F में मिलता था एक्जेम्शन उसी तरह से इधर भी मिलेगा लॉंग टर्वें इंटु इंवेस्ट्वेंट अपॉन एट सेल कंसिलेशन अचा अब देखो एक और जी जो आपने नया फॉर ऄ करने के ज़रूत नहीं है अगर उसकी इंकम क्या है इंकम कंसिट ऑफ इन्वेस्ट्वेनल and long term capital gain from the forex asset only, so NRI consists, NRI का income consists of only investment income and long term capital gain from forex asset and जो TDS deduct होना था वो deduct हो चुका है, तो सरकार को जो tax मिलना था वो मिल चुका है, तो NRI को ROI बने के ज़रोत नहीं है, प्रिकि आएर ROI भरके वो formality ही करेगा, tax तो already ज़रो है government को मिल चुका है, इसी तरह से एक और ची समझना, इसी तरह से अपने एक और ची समझते हैं कि रोहन क्या था, रोहन जो है NRI था, रोहन एना रही था, उसने क्या कर रहा था basically, उसने किसी Indian Public Company के debentures ले रखे थे, और debentures की life किती दे 10 साल थी, अचा, रोहन क्या हो जाता है, एक साल बात रोहन जो है, अब resident बन जाता है, रोहन जो है, resident बन जाता है, अचा, अब रोहन के पास एक option है, रोहन के पास एक option है, कि वो क्या कर सकता है, वो government को कि यह कर सकता है, कि देखो, पहले मैं NRI था, फिर मैं क्या बन चुका हूँ, तो जब मैं NRI था तो मैंने क्या कर रहा था ये वह लब चैप्टर ट्वाली एक्ससाइज कर लिया था अब मैं रेस्ट बन चुका हूँ तो मैं चाहता हूँ कि जो मेरी इंट्रेशन कमा रही है जो मेरी इंट्रेशन कमा रही है किस पर सरकार ने कहा हमारा लौ यह कहता है कि सिफ और सिफ इंट्रेस इंकम के लिए आपको बैइफिट मिलेका अगर आप नरी थे और आपने लिया था बैइफिट ठीक है यह कि अगे बढ़ते हैं यह जी था इससे जादा आसान और क्या होगा और इसको कोश्शन या फिर income received in units, in case of foreign company या फिर NR, तो इसके लिए foreign company या फिर NR नहीं क्या करा रहा है, इंडियन कमनी के shares या फिर mutual fund की units ले रखी है, mutual fund या फिर UTI, unit trust of India की units ले रखी है, तो उसको income हो रही है, तो किस तरह से taxability होगी, वो पन देखते हैं, तो देखो अपना लोग यह कहता है, कि अगर NR को क्या मिल रहा है, shares पे डिमेंट मिल रहा है, whether purchase in foreign currency या फिर mutual fund की units पे क्या मिल रहा है, उसको income मिल लिए, तो income of units, आगे फिर फॉरन currency, of a mutual fund और UTI, तो किते भी tax pay करेगा, 20% भी tax pay करेगा, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, कि 20% का जो concession related तब मिलेगा, जब उसने क्या करका है, shares और units को किस में खरीदा है, foreign currency में खरीदा है, अगर normal currency में खरीद लिया है, तो फिर उसको 115 ये का benefit नहीं मिलेगा, normal provisions से उसको tax pay करना पड़ेगा, जो कि क्या होता है, slab rate चलती है, in case of individual and foreign company के case में 40% का tax rate, इतिकानी आपको समझ में आई, अब एक और उस receive from the business trust, को किते पर taxable होगा, 10% में taxable होगा, इतिकानी सम्झाई, अजा इसका TDS कितने में कटेगा, 194 LBA में 10% में कटेगा, जोगन business trust वाला chapter करेंगे, जब देखेंगे कि बिजनस trust को किते पर TDS काटना परता है, 194 LBA में business trust क्या करेगा, 10% में TDS काटेगा, on dividend, paid to non-resident, इतिका अगर इंडियन, sorry, NR या foreign company को, NR या foreign company को dividend मिल रहा है, on shares, तो TDS किदर से कटेगा, TDS कटेगा, section 195 में, तो जो भी company क्या करीए, dividend पे करीए, 195 में TDS काटेगी, इसी तरह से अगर, NR या foreign company को, क्या मिल रहा है, income of the units of mutual fund or UTI, तो TDS कटेगा 196 A में, तो 196 A अपन जो है, नीचे आगे बड़े, देखो, जो dividend की income हो रही है, NR की, जो 115 A में, आपको कोई भी खर्चा नहीं मिलेगा, कोई भी खर्चा लाओ नहीं किया जाएगा, कोई भी आपको reduction नहीं मिलेगी, ROI का exemption अवेलेबल है, ROI का exemption क्या कहता है, कि अगर NR की income, consist of only dividend income, और उस पर TDS कट चुका है, तो उसको tax pay करने की जरूबत नहीं है, अच्छा आप देखो मैंने आपको बताया है कि बढ़ी, क्या है इधर units of mutual fund है, और units of UTI, unit trust of India, units of unit trust of India में दो चीज़े होती है, एक होता है units of specified company, और unit of administrator of specified company, अब धहान रखना, जो 196 A है, 196 A है, जो मुझे ये बताता है कि बढ़ी, जो dividend pay करा गया है किसको NR ये foreign company को, on the units, on the units of mutual fund है UTI, उस पर TDS किस तरह से कटता है, अच्छा, अगर आपने notes purchase कर रखे हैं, तो एक काम करना ये छोटा से error हुआ है, इसको ठीक कर ले ना, ये section एग्याना नहीं है, section क्या है 196 A, तो 196 A क्या क्या रहा है, TDS on income in respective units of NR, क्या है TDS on income in respective units of NR, तो TDS कित्ते पर करेगा, आप दो, आप देखो, taxable कित्ते पर हो रहा है, 20% हो रहा है, तो TDS भी करेगा 20% पर, तो TDS at that of 20% in respective units of mutual fund और specified company, क्या मैं समझ में आया है आपको, आपको ये समझ में आया होगा कि, हापन बात कर रहे हैं, इसकी units of UTI mutual fund की, हम बात कर रहे है, कि unit of administrator specified company पर TDS नहीं कटेगा, तो no TDS, no TDS, क्याद रखा है, no TDS on the income, on units of administrator specified company, क्योंकि मैं आपको बताया था, units of UTI में दो चीज़ होती है, क्या, एक unit of administrator fund, और unit of UTI कहां से आया, unit of UTI यहां से आया, easy, अच्छा, अब ध्यान रखना, अगर इंडिया ने किसी country के साथ क् कर रखा है, तो TDS किती रेट पर कटेगा, 20% या फिर रेट रेट इन डिट्रेवले, whichever is lower, क्योंकि मैं आपको बताया था, डिट्रेवले के प्रोवजन्स, overwrite करते है, income tax set को, अगर वो क्या है, beneficial है, easy, अब एक कोची समझना, देखो, TDS नहीं कटेगा, कब नहीं कटेगा, अगर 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 लेकिन अपने आई से मेट में दिये रखी है तो आपने को याद करना पड़ेगा विकॉस वह एक्जाम यह टेस्ट कर सकता है तो आपको इत्ता ध्यान रखना है कि भाई जो हम यूनिट ऑफ यूट की बात कर रहे हैं उसमें TDS नहीं करतेगा अगर NRI ने या फिर NRI HOF ने जो यूनिट्स खरीदिये वो कहां से कौन से फंड से खरीदिये NRI अकाउंट से खरीदिये ठीक है इत्ती खानी आपको समझ में आ गई अब आपन आके बढ़ते हैं अब एक और टॉपिक देखते हैं section 115 AB section 115 AB यह कहता है कि जो अपने यह overseas financial organization होते हैं मतलब offshore funds होते है offshore funds बोले तो जो foreign country में funds established है ठीक है बलिए एक तरह का basically mutual fund ही मानो तो mutual fund जो foreign country में क्या है established है अगर उसको income हो रही है कहां से income हो रही है उसने units खरीद रखे है UTI के यह mutual fund के ठीक है तो उसको जो है tax pay करना बढ़ेगा एसपर 115 AB तो देखो क्या द रखाए income from units of UTI यह mutual fund आगे इन purchase होने चाहिए foreign currency में पर्चिस करें अच्छा यह जो units की बात करें हैं है यह units equity oriented fund भी हो सकते हैं फिर डेट oriented fund भी हो सकते हैं आपको बताऊगा कि mutual fund में दो तरकी units होती है एक्यूटी और debt oriented fund equity oriented fund इक्वित और फंड क्या क्या करता है अपने जो भी पैसा है mutual fund का सारा का सारा एक्विश रहा है और डेट घंद सारा का सारह परसा हें लागाता है घ्र फंड में लगाता है रि데टा सकता है लेकिन कोई खर्चा नहीं मिलेगा कोई दिर्क्षिंह नहीं मिलेगा इधर ध्यानक लिए और स्रकार चाहती है कि यह सरकार चाहती है की लोग ठीक है तो टेक्स हो रहा है टेक्स लग रहा है 10% पर TDSP घटेगा 196B में तो कैसे ज्याद कर सकते हो 115AB और 196B अचा एक पोची समझना अगर आपका equity oriented fund 111A और 112A में covered है तो जो है 115AB नहीं लगेगा इपोटन्ट पॉइंट तो अगर आपका जो equity oriented fund है युटी oriented fund है जैसी आपने mutual fund की बात करिए है यह क्या है अपने जो 115-1212A और 111A पर रखा हो क्या क्या होता है उसमें equity shares होता है units of equity oriented fund होता है या units of business stress होता है तो अगर unit of equity और इक्वीटी और की कंडिशन को सरिस्पाइक कर रहा है, तो देख लिए बनी की स्परेश कर रहा है, तो अगर इक्वीटी जी और यह भी लॉंग टम की बात करता है और फिफ्टी डबले में अमेंडमेंट कर आया था आपको के अंदर मैं आपको बताया था कि वह जो मुचल फॉन होता है वह मैंचा क्या माना जाएगा शॉट टम ही माना जाएगा इजी है अब आगे वड़ते हैं अब आ अब अब अन्यान अब इन्ट पॉर्ण क्रणशी आ रहा है अब इन्ट फॉर्ण क्रणशी की जगा लिख देगा कि बढ़िए इंडियन रूपीज में पचेस करा गया गया फिर आप से बुझेज़गा कि बढ़िए बनेफिट बताओ कि मिलेगा की नहीं मिलेगा इन बैंने बताया था कि आपने क्या करा है पर्चिस करें एकजाम में तेस्ट कर सकता है तो एनार या फॉर्ण कंपनी को और या जीडिया पर क्या हो रहा है इनकाम हो रही है सरकाना का कोई दिक्त नहीं है हम आपको कंसेश्चन लिट ऑफर करते हैं आपको 10% पर करना है आगे देखो क्या है लॉंग टम है और इंटेस्ट इवरेंट है इस कित्ते पर गटेगा तो 106C में करते तो सेक्षिंट काई है एक सपंदराइद को सेक्षिंट क्या और डीजट इटो या इनकाम हो इस सेकेंड वन कि भी आपको नहीं मिलेगा अचा हम बात कर रहे हैं चक्ञे अब आगे बढ़ते हैं हमने देखों अब बात करेंगे अब अगर आप स्टॉक मार्केट से रखते हो तो तो अगर इंकम इंकम होडी तो किस तरह से टेक्सेवल होगी तो सरकार ने कहा कि अगर आपको क्या हो रहे डिवेंट मिलना तो 20 पर से टेक्सेवल होगा तो किस पर टेक्सेवल होगा लेकिन ध्यान रखना हमने कहा अधर दने 115 ए तो 115 ए में आपने बहुत सारी चीजे पढ़ी थी थी ना 5% 5% 5% 20% तो बिसकली जो सेक्योर्टी 115 ए में ग प्रेस्वाइब पंड की तो टेक्सवल होगी एस पर 115 ए अचा बाकी सिक्योर्टीस काँ कवर हो जाएगी आपकी सिक्योर्टीस कावर हो जाएगी किदर 115 AD के अंदर और कि पर टेक्स पर करना है बीस पर सेंट पर चाहा आपको जो शॉट ट्रम के प्लिकन हो रहे है अड़ को टेक्स पर करना 30 पर और बाकी जो लॉंग टर्म के प्लिकन उसको 10 पर टेक्स पर करना है बाकी अधर इंकम क्या हो जाएगी नॉमल प्रोजन में टेक्सवल होगी अब एक और ची समझना हमने बात करिए FII और फिस्वाइफ फंड की ठीक है तो देखो इंट्रेस्ट और किसकी प्रेंट किते पर टेक्स पर लाइं 20 पर लेकिन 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 स्पेस्वाइट फंड के केस में 10 पर टेक्स पर होगा आगे देखेंगे सब्सक्राइब के क्या हो रहा है इंटेस्ट और किते पर टेक्सिपल होगा 20 पर सब्सक्राइब होगा इन के सब्सक्राइब किस के लिए है 20 पर सब्सक्राइब के लिए के लिए अचा वही चीज़े हैं कि आपको कोई अब बात कर लेते हैं अब बात कर लेते हैं तो जैसे सेक्शन क्या है एक सुपंदर एडी तो क्या हो जाएगा अब बचा क्या इंकम क्या होती है तो अगर कोई इंकम आपकी एक्जम्ट है तो भी आपको जोए टीडिस काटने की जरूत नहीं है आपके दिमाग में आ रहा होगा कि बिल्कुल कि बचा क्या होता है क्या का कंडिशन से इसको फुल्फिल करनी पड़ती है आपको ध्यान रखना है कि बई जो एक और चीज देखना अब आपका जो अगर कंट्री कंट्री किसी दूसरी कंट्री कर रखा है तो बीस परसेंट और आपको पता होगा कि बई जो आपका कैपगेंस होते हैं उस पर इनास सचाज नहीं लगता तो इन लोगों अब आपको वापस इधर लियाऊंगा और आपको समझा दूगा कि बढ़ा था तो इधर हमने क्या पड़ा है इसके अलावब जो 1040 के मादर स्वाट फन के कैपगेंस नहीं होते वो काँ टेक्सेबल हो जाएंगे वो बिसिकली एक्सेबल हो जाएंगे अब आगे बढ़ते तो जो आपको कोई खचा नहीं मिलेगा अचा आपको टेक्स पेकर ना पड़ेगा 30% फ्लैट रेट पे बोथ रेसेंट अंपोट रेसेंट ना आपको डियाए लेकिन इसका दिर्या जागा किसका certain percentage of lottery income is payable to सरकार और agency conducting the lottery तो अगर आपने lottery income का percentage किसको पे करा है सरकार को पे करा है या फिर agency को पे करा है conducting lottery उसका आपको जो direction दे दिया जाएगा और फिर जो balance amount हो उसका आपको 30% पे tax पे करना पड़ेगा अच्छा कोई भी आपको खर्चा अलाओ नहीं करा जाएगा TDS कटेगा वर 94B and BB में कटेगा तो B में किसके लिए कटेगा resident के लिए BB में किसके लिए कटेगा non-resident के लिए ठीक है and no TDS अगर amount क्या है up to 10,000 है अगर casual income अपको 10 सार है तो आपको TDS काटेंग की जरोथ नहीं है अब आपको बताया कि casual income not being the income from owing and maintaining resources तो आप जब set of वाला chapter करेंगे अपन तो आपको बताऊंगा कि income from owing and maintaining resources में आपने जो खर्चा करा है जो खर्चा करा है उसका आपको direction दे दिया जाता है लेकिन जो casual income होती है उसमें आपको किसी भी तरह का deduction नहीं दिया जाता है except this thing आगे बढ़ें अब लोग क्या रखाए tax rate और certain income of NR sportsman sports association या फिर अभी कोछी समझना नॉन सी रिजन है यह ज्यान अपने एक्जाम में दो त्रीमार टेस्ट कर चुका है जो 115 BBA की बात कर रहे है 115 BBA की बात कर रहे है उसमें NR cover तो होगा टेम कौन सा होगा non-serieson होगा अगर इंडियन सी रिजन है मतलब इंडिया में उसने birthday रखा है तो cover नहीं होगा अब नहीं के कहा कि आप क्या हो sportsman हो sportsman बोले तो lion frogs ऑफिर और्फ न फर शॉ स्टोंट सर एक नाड़ी होरे वें या फिर बेंस टोक्स अपक्डू और स्पोठ स्पर्स अण हो या फिर एंटरेनर और बोले तो दूबाल ये पे या फिर कोई भी दूसरा entertainer, Justin Bieber, Justin Bieber, Justin Bieber, जो भी है, तो उसकी tax rate किस सरह से, उसकी income किस सरह से taxable होगी, वो देखना, हां, तो हम ने यह कहा कि बहुत जो sports person है, मतलब Josh Butler है, या फिर Ben Stokes है, उसने क्या कराया है, उसने income कमाई है, from participation in any sports in India, वो IPL में आया, ठीक है, IPL में उसने man of the match का award जीता। तो उसको पैसे मिले। एंडिया में अडिया में अड़र्टाइस मैं करिई। तो जोवी उसको इंकम होऊ हुँ उसको पे tax pay करना है। बिस प्रसें veard우 education कोई भी खर्चा आपको जो ऐंसा की अलाओ नी किया जाएगा। अच्छा एक और चीज समझने इतर क्या दर रखा है, income from participation in any sports in India other than 115 BB, और 115 BB में क्या होता है, casual income, तो हमने कहा कि अगर उसने कोई casual income कमाई है, तो casual income पे उसको 30% पर ही tax pay करना पड़ेगा, casual income के अलावा, casual income के अलावा कोई sports से उसको income हो रही है, तो उसको क्या करना पड़ेगा 20% पे tax pay करना पड़ेगा, और आपको जो है, कोई भी खर्चेगा direction दिया नहीं ही जाएगा, अचा जो sports association है, उसको क्या हो रहा है, उसको income हो रही है, क्या, amount guaranteed to be paid to such association, या फिर entertainer है, income from performance in India, तो उसको tax pay करना है 20% पे, अचा एक और चीख दाना है, sportsman में match referee और empire covered नहीं है, तो match referee और empire जो है, 115 BBA में cover नहीं होंगे, आपका income consists of 115 BBA का nature का income, एंट TDS उस पर कट चुका है, तो आपको 20% पे का करना बढ़ेगा, टेक्स पे करना बढ़ेगा, easy है, and our taxation आसान लग रहा है आपको, अब आगे बढ़ते हैं, last topic अपना, and our का last नहीं है, of course, applicability of mat on foreign company, तो अगर आपने mat की calculation करिए, mat वाला chapter पढ़ाया, तो आपने उधर एक चीज़ समझी होगी, कि अगर कोई foreign company की income 15% से कम पे taxable हो रही है, तो क्या होगा, उसको mat की calculation में include नहीं करेंगे, अब मुझे एक चीज़ बताओ, royalty और FTS क्या होती, 20% पे taxable होती है, royalty और FTS किस्ते पे taxable होती है, 20% पे taxable होती है, अब अपना बहुत basic basic चीज़े बच रहे हैं, छोटी मोटी, अपना finally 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 खतम होने वाला है, तो ध्यान रखना इधर तक, इधर तक आपको जो है basically पूरा, एना का taxation, का सारा important topics खतम हो चुका है, सारा important topics खतम हो चुका है, आप कुछ missing topics दे रखे हैं, तो अपने को ICMAT में अपने चाप्टर में open करने जा रहे है, तो देखो एक next topic देखो, अभी तक आपने क्या देखा, मैट की calculation में कौन कौन सी चीज़े include होगी, कौन सी चीज़े include नहीं होगी, अब एक government ने, अपने law ने एक clarification लाकर दिया, उसको एक example समझना, देखो एक bank of America है, जिसकी Singapore में एक एक USA में, एक India में है, ठीक है, अचा, इंडिया में भी क्या है, अपनी bank है, इसका मतलब यह है कि यह क्या करते हो कि लोन देती होगी Indian customers को, अचा, इस Indian branch ने क्या कर रखा है, Indian branch ने अमेरिका ब्रांच से लोन ले रखा है, ठीक है, अमेरिका ब्रांच से लोन ले रखा है, त अपनी जो PGP इंकम में नॉर्मल तरी किसे निकालती होगी sales minus expenses अच्छा जो ये interest पे कर रही थी ना जो ये interest पे कर रही थी और इंडियन ब्रांच किसको? अमेरिका ब्रांच को अमेरिका की ब्रांच इन सिंगापूर और USA को तो ये जो interest था ये तो इसको जो ब्रांच है अमेरिका की ये फिर USA में जो ब्रांच है अमेरिका की इनको जो ये interest मिल रहा है ये income नहीं माना जाएगा इस पे tax नहीं लगेगा because this is payment to self ये भी bank of America है ये भी bank of America है ऐसा कुछ DTA में लिखा हुआ था तो सरकार ने कहा कि भई देखो हमारा intention ऐसा नहीं है सरकार ने फिर clarification लाके दे दिया कि भई अगर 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 ऐसा case हो रहा है तो उस case में क्या होगा इसको जो interest पे करा जा रहा है न वो भी जो है इंडिया के अंदर taxable होगा तो जो में आपको अभी short में समझाया है वो ही इन लोग ने पूरे clarification में इधर दे रखा है तो आप इस page को पढ़ ले ना बहुत ज़्यादा clarification नहीं है यह बहुत असान clarification है इसे में आपको quickly example के तुरू समझा दिया अब आगे बढ़ते हैं जो section 1048 क्या क्या कर रहे income on sale of crude oil by foreign company exempt in certain cases मैं आपको इसका purpose बदा देता हूँ मोदी जी चाहते थे कि जो अपन crude oil खरीद रहे है वो इंडियन रूपीज में खरीदें इंडियन रूपीज में खरीदें अच्छा crude oil का price जो है बहुत अगर कोई इंडिया में मिल जाती है तो वो क्या हो जाती है इंडिया में टेक्स बलो जाती है लिके सरकार ने इंडिया इंडिया को बीच रहे है तो इसके अलावा इस सेल के लावा कुछ और इंकम नहीं हो रही है इसी तरह से देखना क्या दे रखा है income from crude oil exempt आप इसका intention क्या था अच्छा मोधी जी चाते थे कि भाई जो है हमारे पास crude oil के बड़े से tankers बन जाए ठीक है जमीन के अंदर बहुत बड़े tankers बन जाए अगर मोधी जी खुद पैसा इंवेस्टर ने लगे तो इसमें बहुत इंडिया में आओ हम आपको एक जमीन देते हैं इधर बड़ा सक्क्या बनाओ टेंकर बनाओ अपना कुड़ जो है आपका कुड़ा इधर स्टोर करो और इधर से बेचो लोगों को कोई दिक्कत नहीं है पिर मोधी जी ने कहा कि बढ़ी 50 साल तक ही आपकर आएगा 50 साल बा इंडिया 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 में आकर टैंक बनाएंगे और फिर से क्या कर दी कंडिशन क्या है कि हमने सरकार के साथ एंटर कर रखा था अब मुझे एक चीज़ बताओ कि पचास साल खतम हो गए 50 साल खतम हो गए अब कुड़ा बच गया तो अगर आप उस लेफ्टवर कू वरीस एक्जम खरूर्स क्हाल एक क्डावर सेंसे फॉम्टवार इफिफॉल आडिया फैनी इन ऐसल एककाईर म१ीशन प्रहो funnel के बाद कुछ क्या बच गया है इंडिया एक अच्की साल खतम हो गए 50 साल खताम काया हो गया तैंक काली हो गया अब आया गया करेगी कंपनी क्या करी अपना कूर वहल स्टोच करेगी है तो हमने कहा इंड्यान और आइजिंग तुदा इंदेन स्रेजिक पेट्रोलियम इस लिमिटेट एज रिजल्ट ऑफ अर्रेजमेंट और रिप्लेश्मेंट ऑफ कुडल स्टोड इन दा स्टोरिज फेसिलिटी इन पर इसको कहा है हमने इसको कहा कि भी टेंकर खाली हो चुका है तो आपकी जो भी सर् इस दिए नहीं होगी अब आपको जो है वोड़ाफॉन वाला केस बताया था कि अगर अगर कोई फॉरंड कम्पनी के शेस बेच जाते हैं जो अपनी वैल्यू सब्सेंशली डराइब करता है इंडियन कम्पनी को कहा गया है कि आप इंकम टेस्स अथर्टी को बताओगे क्य आपसे वैल्यू सब्सेंशली डराइब परती है तो इंडियन कम्पनी को क्या करना पड़ेगा फनिश करना पड़ेगा इंकम टेस्स अथर्टी सो इंफॉर्मेशन एंड डॉकमेंट्स अगर कोई फॉरंड कम्पनी रिश्टर आउटसर इंडिया राइब्स डाइकलियो इ इंडियन इसको पड़ेगा इंडियन कंजनको बताना पड़ेगा कि क्या कोई ऐसी फॉरंड कंकbre है दो अपनी इंडययो सबस्क्राइब करती prick इस से अपने अक्रम मोहन कर रखा हुगा इंडियन कमपनी के assets में investment कर रखाऊगा अब आपको क्यालगा ना पड़ेगा मैं आपको एक चीज़ बताई कि फॉरेंग कमनी के shares किसने बेचे थे रोहन को बेचे थे बिसकलि जो इंडियन कमपनी है उसको income tax authority को बताना पड़ेगा क्या बताना पड़ेगा कि यह foreign company के shares रोहन ने मोहन को बेचे हैं ताकि basically जो अपनी इंडियन government है वो रोहन को बले कि आप जो है अगर देखो अगर इंडियन concern अगर इंडियन concern basically यह information नहीं करती है क्या हो गया basically रोहन ने शेयर बेचे किसको मोहन को और 100% बेचे इसका मतलब यह है कि राइट of management in the Indian company रोहन ने मोहन को transfer कर दिया अगर इंडियन इंडियन कमनी को penalty कि देनी पड़ेगी वो देखो 2% of the value of transaction in respect to which the failure has taken place तो for example अगर रोहन ने मोहन को किते शेयर बेचे थे रोहन ने मोहन को किते शेयर बेचे थे 100% शेयर बेचे थे अब मुझे एक सी बताओ जब रोहन ने क्या करा मोहन को 20% शेयर बेचे थे तो क्या Indian concern का control इसके पास चला गया क्या मोहन के पास नहीं चला गया क्योंकि मोहन को अब अगर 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 ट्रांसवर हुआ है और ट्रांसवर हुआ है लेकिन राइट और मैनेजमेंट इंडिय कानी आपको समझ में आ गई एजी था मतलब इसफिक अलीं इंडियन डिविट रहों या फिर इसाइड निया पूर्वागार रहा है उस से खरीता है एक फौरेंड आ बैटे नर्स के फरीदा है और अधो इशू कर रहा है Whether the amount paid by the resident Indian end user मतलब Rohan या फिर distributor तो for example Rohan ने क्या कर रखा है एक Distributorship Agency ले रखिये तो Rohan ने या फिर Rohan डिस्टिटबिटर ने क्या करा है NR को payment करा है NR को payment करा है किस बारे में whether amount paid by resident Indian end user या distributor to NR computer software manufacturer या फिर supplier तो हमने क्या करा है Computer Software Manufacturer या फिर Supplier जो NR है उसको payment करा है किसलिए payment करा है कि हम उसका Software यूज करना चाते है या फिर उसका जो Software उसको Resale करना चाते है To End User License Agreement To End User License Agreement क्या उसको जो है Royalty माना जाए तो basically रोहन ने क्या करा रोहन ने क्या करा है रोहन ने basically एक NR से Software खरीता है अच्छा जब आपन royalty पढ़ रहे तो में आपको बताया था कि अगर आपको इस Software का राइट खरीते हो तो वो क्या माना जाता है वो royalty माना जाता है और इसको आपको 115 एक अंदर royalty मानते हुए एसस करना है लेकिन आपने एक चीज़ पढ़ रखे होगी income tax rate में वो royalty माना जाता है लेकिन DTW में royalty की definition में Software included नहीं है तो देखो DTW में does not include transfer of software तो सीधी सी बात है हम यह बताएंगे कि भी DTW अगर लग रहा है अगर DTW लग रहा है तो उस case में क्या होगा उस case में जो यह आपने software खरीदा है ना जो आपने software खरीदा वो royalty नहीं माना जाएगा तो ठीक है यह एक्दम circular था जो मैंने थोड़ा simplify करके इदर डाल दिया है तो वह इदर रखाए DTW overrides income tax rate if it is more beneficial to the SZ जो मैं आपको बताया है वोई चीज़े लग रही है कि भाई उसको royalty नहीं माना जाएगा कज़ेशा है इस को इपर आपढ़ देना है बहुत आसान है आगे बढ़ता है है अपन देखो foreign company की कोई इंडियन branch क्या हो रही है Indian सब्सरी कमपणी में convert हो रही है ठीक है सब्सक् Sleep Nлам ने में चाहती पूर्ध ड़ल सकती है कि अगर आप क्या कर रहे हो अपनी इंडụंट बांच को अपिझो दिटूल अंड महले किना अब मतलब देखो Bank of America है Bank of America की एक branch है जैपूर में सरकार यह कहते है कि अगर आप इस branch को Indian subsidiary company में convert करा लेते हो मतलब इसको Indian subsidiary company में मतलब इंडिया की company बना देते हो convert कर देते हो Indian subsidiary company में company's act में register करा देते हो तो आपको कुछ benefits देते हैं तो क्या हो रहा है एक basically branch of branch of foreign company engage in the banking business मतलब branch of foreign banking company convert हो रही है किसमे Indian subsidiary company में convert हो रही है तो हमने कहा कि जो भी cap gains होंगे और conversion would not be chargeable to income tax तो सिदी सी बाद है ये branch है ये company money, branch अपने सारे assets किसको transfer करेगी अपने सारे assets Indian subsidiary company को transfer करेगी तो उस case में capital gains arise होंगे सरकान ने कहा कि हम इस cap gains को exempt कर देते हैं बड़ conditions कुछ fulfill करने पड़ेगी आपको सबसे पहली क्या है कि सारे assets किसके बाद जाने चाहिए Indian subsidiary company के पार जाने चाहिए book value पर जाने चाहिए हम revolution impact को ignore कर देना मतलब आपको जो है book value पर टांसर करने पड़ेगे अचा एक और ची समझना foreign bank के पास क्या होगा foreign bank foreign bank क्या करेगी अचा Indian subsidiary company बनी है तो Indian subsidiary company shares allot करेगी Indian subsidiary company क्या करेगी shares allot करेगी सरकान ने condition लगाई foreign bank और उसकी nominee के पास क्या होने चाहिए whole of the share capital मतलब 100% share होने चाहिए कब से कब तक from the date of from the date of conversion से लेके till the last day of the previous year in which the conversion took place सरकान ने कहा कि देट of convergence से लेके date of convergence से लेके 31 मार्स तक 31 मार्स तक foreign foreign company है ना उसका 100% shares होने चाहिए और फिर 31 मार्स खतम होगी तो उसके अगले 5 साल तक उसके अगले 5 साल तक आपका at least 51% shares होने चाहिए and continue to hold अगले 5 साल तक आपके पास जो है अगले 5 साल तक आपके पास जो है at least 51% shares होने चाहिए foreign company को Indian subsidiary company में shares के अलाबा कुछ और consideration नहीं मिल रहा है depreciation अपन क्या करेंगे proportion कर देंगे अपने Amal कमेशन और दीमर्जर में देखा था actual cost of depreciable asset क्या होगा WDV in the hands of WDV in the hands of Indian branch actual cost of other asset क्या हो जागा actual cost of the Indian branch easy है यह साब अपने cap gains में कर रखा है just a second अजी तो अभी अपन ने क्या देखा कि actual cost of depreciable asset क्या होगा WDV on the rate of conversion actual cost of other asset क्या होगा actual cost of the Indian branch तो यह सारी चीज़े cap gains वाली है ठीक है अगर आपने cap gains का revision नहीं देख रहागा आप जाके check out कर सकते हो अच्छा unabsorbed loss and unabsorbed depreciation किसका Indian branch का किसको मिल जाएगा basically Indian subsidiary company को मिल जाएगा fresh 8 fresh 8 सल की life मिल जाएगी ATS की fresh life मिल जाएगी अच्छा जो Indian branch था उसका mat credit किसको मिल जाएगा Indian subsidiary company को मिल जाएगा अच्छा provision for bad and doubtful debt का जो credit balance है वो किसका हो जाएगा Indian subsidiary company का हो जाएगा अच्छा जो VRS का खर्चा है 35 DDA का VRS का जो खर्चा है वो किसका हो जाएगा basically अब Indian subsidiary company का बन जाएगा जो basically अभी भी क्या है unexpired है 35 DDA में जो VRS का खर्चा है वो basically गले 5 साल के लिए अपन क्या आगा सकते है write-off का सकते है तो balance amount किसको मिल जाएगा balance amount Indian subsidiary company को मिल जाएगा अच्छा foreign company को क्या मिलेगे free में किसके share मिलेगे Indian subsidiary company के share मिलेगे तो उसमे 56 to 10 भी नहीं लगेगा easy है अच्छा एक और ची समझना यह कुछ examinations और देखे है some other income of NR exam category C की examinations है लेकिन क्योंकि अपने ICMAT पर दे रखे हैं तो कभी भी test कर सकता है इसलिए मेरा काम है कि भी इसको आपको समझाना आपको जो है notes में डलवाना अब बन छोड़ेंगे तो नहीं कंपनी में यह में पैसा लगा रखाए तो देखो क्या दे रखाए IFSC की उनीट ने क्या कर रखे हैं शेर्स ख़ीद रखे हैं कि दूसरी कंपनी के जो क्या है अगेन जो एक unit of IFSC is engaged in the business of leasing of aircraft तो मैं कहा रहा हूं कि unit of IFSC engaged in the business of leasing of aircraft ने क्या कर रखाए किसी दूसरी कंपनी के शेर्स में पैसा लगा रखाए जो भी कौन है जो भी exactly IFSC है जो दूसरी IFSC है engaged in the business of leasing of aircraft अब देखो क्या दे रखाए income by way of dividend आपको जो है dividend मिल रहा है किसी company से जो क्या है unit of IFSC engaged in the business of leasing of aircraft तो अगर आपको dividend मिल रहा है किस से अगर आपको dividend मिल रहा है इस company से तो क्या है exempt है किसको मिल रहा है इस company को मिल रहा है unit of IFSC engaged in the business of leasing of aircraft तो हो सकता है कि IFSC में अलग-अलग तरकी 2-3-4-5-6 units हो तो अगर एक unit को दूसरी unit से dividend मिल रहा है तो क्या है exempt है अब यह कुछ चीज समझना income of NR non-resistant की income हो रही है by way of transfer of NDF NDF का contract non deliverable forward contact या आपने AFM में पढ़ रखा होगा तो अगर NR को income हो रही है by transfer of NDF contract या फिर offshore derivative instruments derivative instruments क्या होता है वो भी आपने पढ़ रखा है और the counter derivatives या फिर इन instruments उसको income मिल रही है तो हमने कहा हो exempt है but condition क्या है but condition यह है कि आपने टांसर करा है आपने टांसर एंटर करा है विता offshore banking unit of IFAC refer to in ATLA बने तो offshore banking unit of IFAC refer to in ATLA बने तो offshore banking unit of IFAC refer to in ATLA बने तो वापस पड़ो income of NR by way of transfer of NDF contracts और offshore derivative instruments और OTC derivatives और distribution of income on offshore derivative instruments entered into within offshore banking unit of IFAC refer to in ATLA बने तो बतला basically इसने क्या कर रहा है offshore banking unit को offshore banking unit को instruments बेचे हैं और इसको income हो रही है NR को income हो रही है तो हमने का करा exam कर दिया इनको अगर आप याद भी नहीं करोगे या छोड़के भी चले जाओगे तो मैं आपको गनिटिक दे सकता हूं कि वही 5-6 साल में शायद एक नंबर का कोशन इसमें से आजाए अगर आप इसको नहीं पढ़ना चाहते है इसको स्क्रिप कर सकते हो बिलकुल काम का नहीं है और वैसे भी आधरिक्षेंस होते हैं कंट्री में अब दिखू क्या रखाएं इंकम आफ एन और रकुइंकप मुग बाका नर को इनकम हुए है और को इंकम हूई और इंटरेस्ट तो ऐन्र को रॉलिट्रें इंटर्स्ट मिला है अच्छा क्यों मिला है क्योंकि उसने लीज़ पे दिया ह एक aircraft ship किसको लीज़ पर दिया है unit of IFSC को लीज़ पर दिया है रिफर्ट टो इन एटी एले वने वने आपको बताया है कि अगर अगर आर को रॉलिटी और इंट्रेस्ट मिल दिये किस क्यूं मिल रही है क्योंकि उसमें aircraft ship लीज़ पर दिया है कि इसको IFSC unit of IFSC located in located in IFSC unit of IFSC located in IFSC में एंड जो रिफर्ड है ATLA में ATLA क्या होता है मैं आपको बता है जब chapter 6 का revision करेंगे chapter 6 के जब directions करेंगे उसमें आपको जो समझ में आ जाएगा but condition क्या है unit has commenced operation on or before 31st in 1224 अब जो क्या दे रखाए income of NR NR को income हुए from portfolio securities उसका कोई securities का portfolio है या फिर financial product या फिर funds जो कौन manage कर रहा है manage कर रहा है portfolio manager on behalf of NR ठीक है या फिर उसको income हुई है from the portfolio of securities in an account in an account maintained with an offshore banking unit of IFSC to the extent such income accrues or rises outside India as not deemed to accrue or rise in India इसका मालब यह कि किसी NR नहीं क्या करा है portfolio securities बेची है in an account maintained with an banking unit referred to in IFSC और वो कौन सी banking unit है जो sales में located है तो उसको भी आमने का कर रहा है एक्जम कर दिया तो तो क्या दरखाए cap gains on transfer of equity shares of domestic company cap gains on transfer of equity shares of domestic company आपने क्या करा है equity shares transfer करें किसी domestic company के और यह domestic company कौन सी कम्नी है unit of IFSC, unit of IOC, engaged in the business of lease of aircraft तो अगर आपने क्या करा है किसी NR ने domestic company के shares बेचे हैं और यह domestic company का मतलब क्या है unit of IFSC, engaged in the business of aircraft तो अगर किसी NR ने इस domestic company क्या करें shares बेचे हैं तो उस पर cap gains पर हमने एक्जम कर दिया condition क्या है कि यह domestic company के आपने shares बेचे हैं, it has commenced operation, देखो क्या रखाए, commenced operation on or before 31.26, exemption आपको 10 साल तक exemption मिलेगा और आगर आपके 10 साल एक चार 24 से पहले खतम हो जाते हैं तो हमने कहा कि आपको exemption अविलेवल करा जाएगा 2023, from 2023, आपको वैसे भी ध्यान रहने वाला है नहीं, बढ़ते को मेरा काम था कराना, कल को अगर यह exam में आ गया तो आप मेरा क्या कर रहे थे, 115 AD कर रहे थे, accession of FII और statewide fund, तो जो statewide fund होता है वो दे को इदर आ गया, 10-4D, मैं आपको बोला था मैं कि भी statewide fund करेंगे पन, 10-4D में वो statewide fund का मतलब क्या है, एक fund है जो IFSC में located है, जिसके सारी units किसके पास है, NR के पास है, तो एक fund है जो कहां पर located है, एक fund है जो मेरा IFSC में located है, एक fund है मेरा जो IFSC में located है, और युसके सारी units किसके पास है, NR के पास है, अदर देनон sponsor या manager, तो manager और sponsor, sponsor या manager के अलावा सारी units किसके पास है, NR के पास है, तो sponsor और manager, resident भी हो सकता है, इसका मतलब भी हुआ, तो हम ये कह रहे हैं, कि spacefire fund का मतलब एक fund है, ज ईसकी सारी्स किस पास है एक्सप्थट एक्सप्थप्ट कीस के पास एक्सेप्थ-एक्सप्थ-एक्सप्षश्ण T के पास थी करणे डिर में क्या होता है जो 99% है कि अगर कोई एनर विद्वा कि यूनित लेके बैठा था वो क्या बन जाता है बहुत है इसे डूसरे प्लब्र होगा है तो देखो कंगा रखाए कि अगर कोई यूर्व एनर रेस्थ बन जाता है तो अगर उस resident के पास क्या है, aggregate value and number of units held by such resident unit holder up to 5% of the total unit issued है तो भी चल जाएगा, ठीक है तो हमने कहा कि आपके सारे units इसके पास होने चाहिए NR के पास होने चाहिए, accept manager लेकिन अगर ये NR, अगले साल क्या बन जाता है, resident बन जाता है तो भी section 10.4D में उसको अगर उसके पास क्या है, aggregate value and number of units aggregate value and number of units up to 5% तक है, तो भी जो है, specified fund को specified fund ही माना जाएगा, आनी समझा आ गई अच्छा, specified fund के हमने कुछ falling income exempt कर रखी है, वो अपन पढ़ते है 10.4D की specified fund की income exempt कर रखी है, क्या की income exempt कर रखी है देखो, securitization trust इसको income हो रही है, under that PGP exempt है अगर इसने क्या कर रहा है, कोई securities को transfer कर रहा है, उसपे इसको cap gains हो रहे है, exempt है, except हमने कहा कि आप जो है, Indian company के अगर shares बिचोगे तो हम exempt नहीं करेंगे, so other than shares of the company resident in India other than shares of the company resident in India तो अगर आप क्या करते हो, transfer करते हो कोई securities उसपे आपको cap gains हो रहा है, exempt है other than shares of the company resident in India, इसका मतलब क्या है कि इस पे जो है, exemption नहीं मिलेगा आपने कोई capital asset transfer कर रहा है, income from the transfer of capital asset अच्छा, किधर transfer कर रहा है, recognized stock exchange पे transfer कर रहा है which is located in IFSC and जहाँ पर consideration आपने foreign currency में receive रहा है आपने कहां पर रिसीव कर रहा है, मतलब, dollar में receive कर रहा है, उस case में क्या होगा उस case में आपको जो cap gains है, जो आपकी income है एक्जम कर देंगे, तो देखो मैं आपको क्या बता रहा था, 10-4-D के अंदर कॉन-कॉन-कॉन-क्यम होती है, securitization test day, P.G.P की income इंकम from transfer of securities, अज़र दें शेजिन दे इंडिन कमनी, या फिर अगर आपने कोई capitaliser transfer कर आए, on a recognize your exchange located in IFSE, आपर consideration, is paid or payable in convertible foreign exchange, मतलब आपने जो है foreign exchange में receive करी है, अज़ा capitaliser का मतलब क्या है, capitaliser का इन लोग ने मतलब बताया, कि भाई, bond of Indian company, या फिर bond of public sector company, या GDI, या फिर RDB of the Indian company, या फिर कोई भी derivative, अच्छा ये जो bond है, किसने issue कर रहा था, bond सरकार ने आपको बीचा था and purchase by the specified fund in foreign currency, basically आपने जो ये bond खरीदा था ये भी foreign currency में ही खरीदा था, किस से खरीदा था, सरकार से खरीदा था, कौन सा bond, bond of Indian company, या bond of public sector company, अच्छा, income from securities issued by NR, तो specified fund ने, specified fund ने क्या कर रखा है, basically specified fund जो है, उसने किसी NR company में investment कर रखा है, तो उस पर जो उसको income होरी है, वो भी हमने exam कर दी, तो देखो क्या था, income from securities issued by NR, and by such income otherwise does not accrue or rise in India, इसका आतलब क्या है कि भई, specified fund है, उसने कोई NR company, कोई foreign company में investment कर रखा है, उसके shares बिचे हैं, उसे कुछ income होरी है, वो हमने exam पर दी, लेकिन, not being PE of NR in India, PE मतलब permanent establishment, for example, NR का क्या था, कोई office, NR का कोई office इंडिया में था, उसका पर क्या कहेंगे, PE कहेंगे, अच्छा, specified fund को, अगर इस PE से कोई income हो रही है, इस PE से कोई income हो रही है, तो वो हमने exempt नहीं करी है, अच्छा, हम यह कह रहे हैं कि जो specified fund की, जो 10-4D के अंदर जो specified fund होता है, उसकी यह वाली सारी income क्या हो जाएगी, exempt हो जाएगी, वर देखो आपकी वैलेंस किसके पास है, स्पॉंसर के पास है, मैनेजर के पास है, जो रेसेंट है, तो आपकी जो income exempt होगी, वो कित्ती होगी, 80% exempt होगी, to the extent such income is attributable to the units held by NR, लेकिन अगीन, not being PE of NR in India, तो अगर इस 80% से 10% किसके पास है, NR के पास है, लेकिन उनका PE इंडिया के अंदर है, ठीक है, मतलब basically, यह जो 80% है, इसमें से 10% किसने ले रखे हैं, PE of NR नहीं ले रखे हैं, मतलब इंडिया में जो office है, उसने units ले रखे हैं, किसके स्पेस्वाइट फंड के, तो एक्जम किता होगा, सिफ 70% होगा, अच्छा, इसी तरह से बड़े दहां से समझना, कि भाई, जो specified fund है, 10-4D के लिए, उसके जो unit holder है, उसके जो unit holder है, उसको income receive हो रही है, उसको income receive हो रही है, तो हमने क्या करा है, एक्जम कर दिया, इसी तरह से तो इसलिए इसलिए प्रफार के लिए को प्रमॉट करना चाहते हैं हम ने कहा कि अगर आप अपना फंड करते हो आपको यह वाली सारे बेनेफिट्स देंगे इसको रट के जाना इसके इसमें समझने जासा कुछ है नहीं आपको रटना ही पड़ेगा कि चार तरगी चीज़ें इसकी क्या होती है एक्जम्ट होती है तो अपना सेक्षिन 1040 खतम हो गया इंपोर्टन था अच्छा मैं आपको जब 115 AD बता रहा था तो आपको बता रहा था पड़ी थी अधो क्या दरखा एक पॉइंट रेलोकेशन टु आए फसी हमने कहा हमने जो है फॉर्ण में कोई फंड बैठा था तो फॉर्ण कंट्री है यह और यह इंडिया का आई फसी है इदर एक फंड था फॉर्ण कंट्री का फंड था ठीक है जो क्या करता है बिसकली करता है हमने उसको कहा कि आप अपना और से बंग करो री लोकेट और आया फसी में का हमने आप आपका जो यह ओरीनल फंड फंड था ओर फॉर्ण कंट्री में ब्टाय जो फच्ञ, इस पर इस चीज जो फंड फंड यह हो सकते है यह फॉरं कंटा है यह फ्जो प्रता है इं इंडिया में आइफसी के अलावा कहीं हो जगा बैठा है हमने कहा कि आप आफसी में आजाओ हम आफसी को प्रमोट करना चाहते हैं जब क्या करोगी पोगी। जो आफसीन है तो इस पर क्या के सब्सक्राइब इसी तरह सेह उस्ची मिलेंगे इंठousy मिलेंगे तो भी तक आपने क्या देखा कि अगर ओरिजिनल फंड क्या कर रहा है कनवर्ट हो रहा है रिलोकेट हो रहा है रिजल्टिंग बेचेगा तो उसके क्या कर दिया इसी तरह से जो यह रिजल्टिंग के पास क्या है रिजल्टिंग पास क्या है उसकी यूनिट से जब यह यूनिट से इस यूनिट को बेचेंगे तो उस पर भी जो क्या करा एक्जम कर दिया अच्छा एक और चीजी समझना मैंने आपको बताया रिजल्टिंग फंड जब अपने एसेट्स को टांसर करेगा ठीक है अपने इंवेस्मेंस को टा शेंट्स करें करें इस पर सेंट्स को टो करने घंड इंडिया में पर्सेंज में अगर ऑगर इंडिया में पी है उसने begin ले रखे हैं तो उसको बज़ा है इंकूड नहीं करूँगा इसका बहुत सिंपल सा लॉजिक इतना सा है कि हम आए फेसे को प्रमूट करना चाहते हैं तो हमने इनिशली क्या करेगी जब रिजल्टिंग फंड क्या करेगी अपने इसको टांसर करेगी और रिजल्टिंग फंड के उनिट होड़र्स जब वह उनिट सांसर करेंगे तो उसके हमने क्या करा विसके लिए क्या कर दिया अच्छा ऐसा की हुआ तो मैं आपको बताता हूं कि एक्जांपल को रिजल्टिंग फंड कहा था युएसे में था उसने क्य का क्या होगा इसकी वज़ेजिए क्या हुआ है रिजल्टिंग फंड के भगए जो और लेसके यह रखाते तो कYए में गया लिया अब आपने मुझे च्छाओं या इसे सरकार ने उसको कर दिया इसी है अब एक और ची समझना पढ़ते हैं, देखो, मैं आपको बताते हूं इसमें क्या दे रखाया, कि भई, इंकम हो स्टेशवाइट परसन. क्या होते हैं वबन होडी दमें दीए एसा person दे रहा है मुझे कां गया इस फ्सकेज़़аже Alot एक तूर था प一वाइट प्रशं परसन ओंप यह को कॉ ऐब रखाया कि बहुनाईं कर फॉयलिए पार्शलाय कि बढ़ी इनकम मुट में ने क्या करी? एक्जम करी. अच्छा कौन कौन सी इंकम एक्जम करी? अगर इन स्पेस्पाइट परसन को, चलो पापन पहले स्पेस्पाइट परसन ही देख रहेते हैं, स्पेस्पाइट परसन सबसे पहले यह है कि Holy on Subsery, Holy on Subsery of Abu Dhabi Investment Authority which is a resident of UAE and वो क्या करी है? आप जो है इन वेस्पाइट परसन है इन लोगों को इनकम होरी है, इन लोगों को इनकम होरी है? इन लिए इंट्रेस्ट मिल रहा है यह मैंने आपको बहुत डेट में समझाया था अगर आपको यह वाला चीज अभी भी समस्ता नहीं है कि अभी 56 to 56 to 11 क्या होता है 56 to 12 तो आप जो है आप आप इस वाले इंटरेस्ट की इंकम हो रही है या फिर उसको हमने क्या करा भी सिगली उसको हमने क्या करा है इसी तरह से अगर उसको क्या हो रहे है उसको long term capital gain हो रहे है अचा आपने इंडिया में अच्छा इंदा form of debt मतला आपने loan दिया होगा या फिर share capital में investment करा है या फिर आपने units करी दे हैं अच्छा investment कहा करा है वो अपन देखते हैं तो जो specific person है उसने investment करा है business trust में या फिर किसी ऐसी company में investment करा है जो क्या कर रही है और फिर आपने ने maintain कर रही है या फिर develop operate maintain कर रही है infrastructure facility इन इंडिया या फिर उसने investment करा है किसी NBFC में जिसका 90% lending है जो क्या करती है 90% lending है minimum to one or more of the companies refer to in B तो किसी NBFC में investment करा रहा है जिसकी 90% lending किसको है B को है इसी तरह से किसी domestic company में invest करा है जिसका minimum 75% investment है minimum 75% investment है कहाँ पर in one or more of the companies refer to in B ठीक है इसी तरह से आपने क्या कर रहा है AIF में पैसा लगाया है ठीक है alternative investment fund में पैसा लगाया है जिसका at least 50% investment है in one or more of the companies refer to in B, D, E और in Invit तो आपने AIF में पैसा लगाया है जो ultimately क्या कर रहा है जो ultimately at least 50% investment है कहाँ पर B, D, E में तो इसका 50% investment B, D, E का मिला कि अपन पर निसमें आ गई तो हमने कहा कि बई specified person specified person को अगर ये वाली income हो रही है तो उसको हमने exam कर दिया कुछ condition देखी अचा investment कहां पर कर रहा है वो अपने देख लिया अब एक और चीज समझना ये लोग कह रहे हैं कि बई अगर हमने एक बार specified person की क्या करी income को exam कर दिया and subsequently आप क condition को वालेट कर रहा है अब यह को चीज़ समझना स्पेस्वाइट परसन ने पैसा कहां लागा रहा है स्पेस्वाइट परसन ने जो है पैसा लगा रहा है for example किसी AIF में अच्छा इस AIF ने अल्टिमेटली का करका 60% अपना जो पैसा है वो किसमें लागा रहा है BDE में लगा इखसेंफ जो up इंवेटली है लेकिन सरकार आपना लॉए यह कहता है कि ब्रफोश्य एक्जाएगी proportion exemption दी जाएगी to the income attributable to the investment made in category 1 2 AIF यह domestic company है NVFC और proportion कितना दिया जाएगा जितना सामने वाले ने further investment कर रखा है अब यह कोछी समझना अपनने क्या देखा कि बही जो अपना यह specified fund होता है specified person होता है क्यों अपना क्या होता है या फिर pension fund है अगर इसने क्या कर रखा है loan or borning ले रखी है किस से loan or borning ले रखी है अपनी किसी group पंसन से for the purpose of making investment in India जो अपने उपर investment देखे तो अगर इसने क्या कर रखा है loan or borning लेके investment कर रहा है तो उसको exemption नहीं मिलेगा उसको exemption नहीं मिलेगा अच्छा आपके दिमाग में सवाल आ रहा है कि sovereign wealth fund का मतलब क्या है sovereign wealth fund का मतलब है कि जो foreign country की government holy own करती है ठीक है आगे अच्छा जो भी sovereign wealth fund पैसा कमाती है वो किसके पास जाता है सरकार के पास जाता है क्योंकि कौन own कर रहा है उसको उसको basically holy own कर रही है सरकार तो देखो क्या रखा है its earnings are created to the government account of foreign country and no proportion benefit to the private person मतलब इसकी जो भी उसकी earning हो रही है वो किसके पास जारी है सरकार के पास जारी है किसी private person के पास नहीं जारी अगें देखो assets of the fund waste in the government of such country upon dissolution dissolution के टाइम पे assets किसके पास जाएंगे सरकार के पास जाएंगे अब एक और चीज़ देखना participate नहीं करेगा into day-to-day operation लेकिन monitor तो कर सकता है वो क्या monitor करेगा monitoring mechanism to protect the investment with the investee including the right to point director the executive director shall not be considered as participation into the day-to-day operations मतलब हमने यह कहा कि sovereign wealth fund जो है basically day-to-day operation में participate नहीं करेगा लेकिन अपनी investment क्योंकि उसने investment कर रहा है तो basically उसका पैसा लगा हुआ है तो वो क्या कर सकता है basically monitoring monitoring mechanism perform कर सकता है including वो director को पर सकता है executive director को पर सकता है in the board of directors of the respective company अच्छा आप सवाल आता है pension fund का मतलब क्या है तो देखको pension fund का मतलब है established under the laws of foreign country अच्छा इच्छा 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 नहीं लाइब investment fund और यह हो लिए सबस्रीव अबुदावी investment authority और pension fund यह आपके क्या है इंकम क्या हो रहा है इनको इंकम क्या हो रहा है देखो long term है short term नहीं है long term क्या हो रहा है और डिवेंड है इंकम हो रहा है या फिर बिजनस चसे इंकम हो रही है 56 to 12 वाली तो उसका मनें कहा रहा basically exempt कर द investment fund क्या करता है लोगों से पैसा collect करता है और क्या करता है फॉरधर invest करता है अब यह eligible investment fund कहां पर है ईंडिया में मैंनेचर है जो क्या करता है कि लूगों का क catalog क्ला इंडिया में less इंडिया से कंट्रोल हो रहा है लेकिन सरकार ने क्लेफिकेशन ला दिया कि अगर कोई इंडिया में क्या है रेसिटरेंट है तो उसको बिजनस कनेक्शन नहीं माना जागा विद रिस्पेक्ट वुद एलिजबल इंडिया वाले रेसिटरेंट है लेकिन एलिजबल फंड वह रहाँ पर होगा वह बिसकली भाहर इंकॉर्प्रेटेट होगा अचाँ फंड फंड शुड बीदर एस्ट उफ कंट्री जिसके साथ इन जिसके साथ सक्षिन 90 एं सक्षिन 90 में अग्रिमेंट हो रखा है तो सक्षि एलिजबल इंवेश्मेंट फंड में एग्रिगेट टोटल में लाके रेसिटरेंट का पार्टिस्पेंशन कित्ता होगा अप्टू 5% परसेंट टोटल कॉर्पोस फंड बर एक और चीज़ समझना यह वाली कंडिशन अप्लाई नहीं होगी कब अप्लाई नहीं होगी दू रोहन ने फंड को ला है तो रोहन को पैसा लगाना पड़ेगा रोहन क्या है रेसिटरेंट है अचा उपर आपने कंडिशन देखी कि रेसिटरेंट का पार्टिसपेशन अप्टू 5% तक होना चीए लेकिन हो सकता है कि इनिशेली इनिशेली रोहन ही पूरा पैसा लगा है इनिशेली इंवस्मेंट फंड में स्रकान ने कह दिया कि बई जब फंड आपने इनकॉर्पेट करा है जब अपरेंशन ने फंड को इनकॉर्पेट करा है तो फ्रस्ट्थी यर्स के लिए वो क्या कर सकता है अपना 25-20 करोड का पैसा लगा शकता है ठीक है बले ही 25 करोड 5% कि लिमिट से जाद है वो condition हम applicable नहीं कर रहे हैं तो देखो क्या रहा है for the purpose of calculation of aggregate participation in the fund any contribution made by the fund manager जो क्या है resident in इंडिया है during the first three year of operation up to 25 तो मैंने आपको बताया कि जब आप क्या करो कि एक eligible investment fund को बनाओगे मतलब मैंने क्या करा है एक eligible investment fund को incorporate करा है तो मुझे initially पैसा खुद का ही डालना पड़ेगा लोग जो है मुझे विश्वास कैसे करेंगे अनलेस कि मैंने खुद का पैसा डालके उनको जो है return generate करके दीए है अचा एक और ची समझना जो अपना eligible investment fund है उसके अंदर कम से कम 25 members होने चाहिए जो एक दूसरे से connected नहीं है ठीक है तो हम चाहते हैं कि आपका fund diversity wide fund हो अचा फिर हमने यह कहा कि देखो किसी member के पास किसी member के प controlling interest ना हो तो यह को next point के रखाए कि aggregate participation of up to 10 members along with their connected persons shall be less than 50% मदब आगे हम यह चाहते हैं कि fund का जो controlling interest है वो किसी single person के पास ना हो किसी group of person के पास ना हो तो जो 10 लोग हैं 10 लोगों को मिला के along with their connected person aggregate participation 50% से कम का होना चाहिए अचा investment in the fund investment by the fund in any entity shall not exit 20% of the corpus मदब हम यह भी चाहते कि आप अगर किसी एक कमनी में लगा रहे हो तो maximum किता लगा सकते हो up to 20% of the corpus आदे को क्या दे रखाए कि आप जो है अपनी associate entity में पैसा नहीं लगा सकते है तो eligible investment fund लोगों से पैसा collect कर रहा है तो अपनी associate entity में पैसा नहीं लगा सकता अचा fund shall not control and manage directly or any business in India तो fund का कोई इंड business connection की बहुत सारी condition देखी थी तो किसी भी तरह से आपका business connection इंडिया में नहीं होना चाहिए accept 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 activities under taken by the eligible fund manager अच्छा आपका जो मंतली होता है तो हमने आपको 12 मैंने का समय दिया है आप 12 मैंने की समय में क्या कर सकते हो सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो अगर fund has been established in the previous year मैं currently incorporate कर रहा है उसको purpose of the fund shall not be less than 100 crore at the end of 12 months from the last of the month of its establishment जिस मैंने मैं तो इसमें दे रखाए कि जिस साल आप wound up हो रहे हो उस साल की previous year में यह condition applicable नहीं है तो अपने यह देख लिया कि जो eligible investment fund है उसकी क्या क्या condition है ठीक है मैं आपको अदा आ जाता हूं कि इसका एक exam में यह topic आया था कि जो eligible investment fund है उसको क्या करना पड़ता है annual compliance statement करना पड़ता है सरकार को सरकार को क्या करेगा annual compliance statement करेगा और यह बताया कि मैंने यह सारी conditions comply करिये और कब तक सब्मिट करना पड़ता है विदि 90 days on the end of the financial year और पैनल्टी अगर नहीं करा तो आपको पैनल्टी लगेगी पांच लग्ती तो एक बार इसका और टी और एफ अप्लाए नहीं होगी तो दा इन्वेट्मेंट फंड जो कौन किसने सटप कराए तो अब सवाल आता है यह फंट मेंजर का मतलब क्या है तो आपका ओलना का इंप्लोई नहीं है तो देखो क्या देरा खाया है अलड़ल मैयंजरय का मतलब क्या रियू हो अचा पर्शन शुद बी एक्टिंग इंड बिजनेस फंड मेनेजर आप रिश्टर्ड होने चाहिए ऐसा नहीं कि मूँ ठाके मैं सीए बना आप मैंने अलिजिबल इंवस्मेंट फंड कोल दिया आप रिश्टर्ड होने चाहिए अच्छा फिद्ध को क्या रखा है पर्शन शुद अब एक और चीज समझना अगर एलिजिबल इंवस्मेंट फंड या फिर एलिजिबल इंवस्मेंट फंड इस लोकेटिड इन आफसी तो अपना प्रेसिंस कप्ता कमेंज कर चुका है बिफोर 31 इं 2022 तो कंडिशन आगे इन डिए उपपर देखे थी अप्लाय नहीं होगी औ तो कंडिशन जे कांट सी यह वाली थी कि आप जो है क्या कर नहीं करोगे आप जो है बिसिकली कंट्रोल नहीं करोगे एनी बिजनस इन इंडिया तो इस जे को मनें मोडिफार का दिया मतब जेक की जगा आप वह वाले चीज लिख देना जो अपने पने जा रहे हैं तर अपने यह अपने इतर चीज पड़िए थी कि आप जो है ऑपना जो है असोशेट इंटरवाइज में नहीं कर सकते असोशेट इंटरवाइस का मतलब यह है कि बाई कोई भी एंटिडी कोई एंटिडी जिसमें आपके फंड का एलिजिबल इन्वेस्टमंड का डायक्टर ट अगर फंड मेनजर का डाक्टर, ट्रस्टी, पार्टर, ट्रस्टी, पार्ट्न, पार्टर, मेंबर यासंट रिकू नइन होना चाहिए तो फाइनली अपना एना टेक्सेशन गर्चेटि, पंड खतम उने आया है अब देखो लास्ट टॉपिक यह दे रखा है सेकेंड लास्ट टॉपिक कि अगर कोई रेसेंट क्या कर रहा है फॉरन कंट्री में पैसा कमा रहा है तो अपन को पता है कि उसकी जो ग्लोबल इंकम टैसेबल होती है अब उसने युएस में एक करोड की चाहिए एक कर तो जाद इसटेट से रहे वंगार की चल रही थी उससे मैं क्या करूंगा इंडिया को से बियां की इंटेटिंटम एकिऔर कि दो क्या इसी तरह से आंग को किसी परसंगो इक तो कैसे च्टेशन बटख करोगे लास्ट यूइवदा मन्थ इमनिरी करिसंग दीशन देटेश्ट आप जासा पर लए लास्ट आध करना स सब्सक्राइब लास्ट यूडवा वागी इनके आलावा कोई और इंकम है इनके आलावा कोई और लेना रहेगा यह बहुत इंपोरेंट टपीक है वह इतना सा दियान अगा इतना सा ध्यान रखना है कि वही Shaping Business इसमें क्या लेना है अपने को पिछले महिने का लास्ट देल लना है और बाकि जो अधर इंक है उस पर आपके लोगे लास्ट प्रिवेश्ट अपना एक टॉपिक रह गया है और वह यह टॉपिक है कि अगर किसी कंपनी को किसी फॉरन कंपनी को और अकाउंट विट्स पोयम अपन रेस्ट मान लेते हैं इंडिया में तो उसके कंजिक्वेंस क्या होंगे को में आपको कल बताया था कि अपन बाद में करेंगे और आप सही समय आ चुका है अपना लास्ट आपके ना टेक्सेशन में इतना इसी करके देदिया आपको यह आपसे बहुत आसानी से रिव प्रिवेसर मुझे यह पता चला कि कोई फॉरंड कंपनी क्या बन गई रेसेंट बन गई और अकाउंट ओविट्स पोयम इन इंडिया अब मुझे चीज़ बताओ इसका मताब यह है कि फॉरंड कंपनी की इंकम 22-23 में क्या करेंगे इंडिया में अपन एसेस करेंगे अच् रेसेंट कंपनी मन जाती है रेसेंट मन जाती है और अकाउंट ओविट्स पोयम इन इंडिया तो उसकी कंजिक्वेंसिस क्या होंगे अगर आपको डबूड वी निकालनी है तो फॉर एक्जांपल मुझे 22-23 में फॉरंड कंपनी को क्या करना पड़ेगा पड़ेगा डेप अगर वहां पर टेक्सपे नहीं करती है इसका मतलब यह है कि बिसिकली वह इंकम टेक्स एक के अगॉडिंग फॉरंड कंपनी के इंकम टेक्स लॉग के अपरी वह जो है डेपी शेटिवल नहीं बनाती होगी तो आपको क्या करना पड़ेगा आपनी बुक्स ओव अकांट म आपकी क्या हो जाएगी बिसिकली ओपिंग अपर पर्पस ऑफेल्कुलेशन इंडिया तो दो क्या रखाए ड़ी वी और एप्टीशेशन इंडिया अजुम करें प्रिवेशन कोई फॉरंड कमने को अपन रेसें मान रहे हैं मुझी बदाओ 22 के लिए निकालना पड़ेगा ड़ेशन के लिए आपको ओपिंग ड़ेवी चाहिए रहेगी ओपिंग ड़ेवी कैसे निकालोगे तो सरकार ने कहा आप तो यह चकरो कि क्या फॉरंड कमनी को जो है फॉरंड कंट्री में टेक्स पे करनी की जरूथ है क्या इस असेश्ट टू टेक्स या फिर नॉट अगर सब्सक्राइब को Спасибо यह पिताय तो आगर फॉरंड कंट हॉरंग कंट्री में टेक्स पे करना है तो आगर हाँ तो आप क्या कर होगे करना होता है और अपन बस इतना सा देखेंगे कि भई उसने टेक्स रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग जो निकाल रखी है वह यह अपन उठा लेंगे करने की जरूती नहीं परती है उसको टेक्स तो पड़ताई फ्रॉण for the purpose of competition of its accessible income तो आपने को निकालनी पड़ेगी कैसे निकाल होगे व्डवी आप निकाल होगे as though the asset was installed utilized and depreciation was actually allowed as per the provisions of laws of that foreign jurisdiction तो आप तो ये मानना कि भाई आप जो है depreciation actually में लाव करते हो और actually में लाव करने कि वाद जो तो actually में उसकी WDV आनी चाहिए थी as on the first day of the previous year वो ये उठा ले ना तो आपने ये देखा कि अगर आप जो है foreign country में tax pay नहीं करते हो तो books of accounts की WDV ले लोगे books of accounts की opening WDV अपन क्या लेंगे Indian income tax act में opening WDV ले लेंगे for the purpose of calculation of depreciation अगर foreign country को tax pay करने की जरौत पड़ती है तो हम ये देखेंगे कि क्या उसको depreciation भी निकालना पड़ता है क्या अगर हाँ तो जो income tax act है foreign country का उस income tax act के according opening WDV क्या आ रही थी वो ये अपन उठा लेंगे अगर उसको जो depreciation निकालने की जरौत नहीं पड़ती तो हम ये देखेंगे कि भई actual में आपको depreciation for example अलोग किया गया था या फिर करा गया होता तो आपकी WDV क्या होती वो ये अपनो उठा लेंगे इजी है आए बढ़ते हैं अब देखो foreign company को हमने क्या करा एक foreign company है यह foreign company है यह previous यह 2023 में on account of its poem क्या बन गई अब मुझे एक चीब बताओ मैं इंडिया में जैपूर में खोल के बैठाओ मैंने इससे क्या लिए कोई services लिए अचाब मैंने उससे ज्यादा प्रोविजन अप्लाए होते हैं to the foreign company as resident as well as non resident तो कौंसा प्रोविजन अप्लाए होगा प्रोविजन अप्लाए होगा as applicable to the foreign company तो हम यह कह रहे है कि हमने foreign company को resident बनाया है only for the purpose of calculation of income tax in India उसके अलावा बाकी सारे प्रोविजन जो पहले लगते थे वो ही लगेंगे इसी तरह से देखो क्या दे रखाए if it is provided that अगर कोई conflict होता है between the provisions applicable to resident as well as foreign company तो आप क्या करोगे यह मानोगे कि वह अभी भी क्या है वह अभी भी क्या है foreign company ही है वह अभी भी resident नहीं है तो मेरा purpose आपको बताने का इतना सा है कि हम यह मानते है कि foreign company अभी भी क्या है non-resonant ही है उसको हम resident क्यों मानते है उसको resident बस उसकी income करने के लिए माना जाता है बागी सारे provisions उस पर applicable होंगे as if वह क्या है अभी भी non-resonant ही है अच्छा जो क्या दरखा है foreign company को क्या मिल जाएगा relief मिल जाएगा for deduction of taxes इस तरह से चेक करने है कि अभी भी वह क्या है basically अभी भी जो है वह basically non-resonant ही है so even if the foreign company has become has not become Indian अब देखो क्या दरखाए exceptions modifications and adaptations referred to above जो अपने उपासारी चीज़े पड़ी है shall not apply in respect of income of the foreign company becoming Indian resident on account of its poem being in India which would have chargeable to tax in India even if the foreign company has not become Indian अब देखो क्या मतलब है एक foreign company है जो क्या थी अभी NRT अचा उसने कोई income इंडिया में रिसीब करी थी किते कि अजूम करता है अपन एक करोड की तो मुझे एक चीज़ बताओ अभी अपन पोयम की बात कुछ नहीं कर रहे यह जो एक करोड की income इसने रिसीब करी है तो सरकार यह कह रही है कि जो अपने उपर exceptions पड़े हैं यह जो अपने exceptions, modifications पड़े हैं यह इस एक करोड वाली income पर apply नहीं होंगे इस एक करोड वाली income पर apply नहीं होंगे मतलब basically जो income foreign company की taxable होनी थी इवन इफ कि उसका पोएम बाहर था वो तो वैसे ही normal taxable होगी यह प्रोविजिस अपने को क्या बता रहा है कि भई foreign company जैसे ही इंडिया में रिसेंड बन जाती है on account of its poem in India तो जो पोएम बनने की वज़े से income taxable हो लिए उसको बन separately assess करेंगे यह वापस समझे ना यह foreign company है इस ने एक करूड की income में रिसी परहिए यह तो बैसे हो नी थी ना यह फिसे भी टेक्सभल होनी थी ना इस तो बैसे भी tatsable हो नहीं थी POEM को को एना देना तो है नहीं इना अब करण टीम इसका POEM इंडिया में इमान लिया जाता है तो यह तो इंकम अलग तरीकी स वैसे taxable होनी थी वैसे taxable होती रहेगी तो ये जो अपने उपर accessions पड़े हैं modifications पड़े हैं, adaptations पड़े हैं, shall not apply, apply नहीं होंगे in respect of such income of foreign company, in respect of such income of foreign company in respect of such income of foreign company becoming resident in India, on account of its foreign being in India, which would have been chargeable to tax, वो charge होनी ही थी even if the foreign company had not become Indian resident, तो ये जो उपर वाले provisions किस पर applicable होंगे, उनी income पर applicable होंगे, जो taxable होई हैं, इंडिया में, on account of its poem in India, on account of its poem in India, अगर आपने कोई इस foreign company के साथ कोई transaction कर रहा है, तो any transaction of the foreign company, any transaction of foreign company with any person, और entity under that, shall not be altered on the ground that foreign company has become Indian resident, मतलब इसी के लिए अभी उसको क्या मना जाएगा, उसको non-resistant ही मना जाएगा, मैंयstellen आको वापस बताया, चिबे हम उसकी poem इंद्ड़े में assess कर रहे है, इसको resident बना रहे है, resident बस इसलिए बना रहे है, ताकि उसकी income क्या कर सकागे, इंडिया में assess कर सके है, भाकि सारी provisions इसके applicable होंगे, एस Y something अभी भी क्या है नुदे ऐसी क्या आपने को इसन कर रहा है फॉरें कंपनी कि साथ ठीकिर जो क्या बन गई एंडिया में रसेंट करेंग गई है और आप ब्ल's पॉयं में इंडिया मुझे कटना है अप सवाल आता ये मैं ुद्धियस इसका इसले समझ रहें कि काटंगे इसल को आपनको नॉन रिसेंट ही समझना है तो देखो टीएस आप 195 में ही काट होगे अच्छा टीएस 195 में काट होगे एसपर सेक्शन 40 क्योंकि उसकी इंकम फॉरं कमनी की इंकम इन इंडिया वन अकाउंट विट्स पोय में इन इंडिया ठीक है अच्छा देखो क्या रखाए सब्जेक्ट वो जो अपने उपर सारे एक्सीबिस पड़े हैं ओधर ड़े और को अब होगे एन बाल वी क्या इंडिया होगी इस तरह Tibo को अब इसलिए है उसक्व कर सके ओक्ड लास्त लास्ट लास्ट व्पड्व कैसे निकालते हैं उन देख लिया अब बने में आपको क्या सब्सक्सादेत है का आपको कि अश्युटियूא तो मैं आपको बताया जो प्रिवेस meditating मैं को अपनी 삶 Dasira और ने चाहिए रहेगा तो मैंने चाहिए अच्वी इंकम निकालने कंगे सब्सक्राइस है तो अगर मैंने प्ज़ब्स निकाली है तो उसके foreign company के जो ब्रॉब्स प्रॉब्स निकालेंगे को निकालेंगे 22 23 से ने मेरा प्रिवेशर 22 से तो एक चार 2022 को निकालेंगे तो मैं देखूंगा कि कुरंटेर में ओपनी में किता था तो जो मेरी करंटेर की की इंकम होगी उसे में क्या कर सकता हूँ सेट ओफ कर सकता हूँ अब आदे राखा है वही चीजह है कि अगर foreign पर रही है तो फॉरंड कंटी के टेक्स रिकॉर्ड के अकोडिंग फॉर्स्ट योग दा प्रीविश्ट में उसका किता प्रॉट फॉर्स था अनुब्स रेप्रिसेशन था वह उठा लोगे सिंपल प्रॉट फ्रॉट प्रॉट फॉर्स रिकॉर्द रेखलोंग प्रॉट बनता है इसे तरह ऐसे कोछी समझना मैं आपको क्या बता है था कि फॉरन कंट्री की फॉरन कंपनी की एक करोड की इंकम हुई थी जो उसने इंडिया में रिसीब करी थी ठीक है अच्छा इसका कोई पोयम से लेना देना नहीं है यह तो वैसे भी टेक्सवल होती इसकी पोयम इंडिया में है या फिर बाहर है अच्छा उसकी पोयम इंडिया की में होनी की वज़े से उसकी और फॉर्दर इंकम टेक्सवल ही कित्ते की अज़िव करतों 50 लाग की इतनी बात समझ गाई दो चुज़े बताई फोरन कमपनी की एक करोड की इंकम उसने इंडिया में रेसीव करी थी वो तो इंडिया में टेक्सवल होनी ही थी उसकी पोयम इंडिया में हो या फिर बाहर उसे फरक निए बरता अब सवाल आता है कि इक करोड मैं फचास ला के साथ सेट ओफ करूँ एक करोड के साथ set-off करूँ यह दोनों को मिला के करूँ तो अपना law यह कहता है कि जो brought for loss है उसी income के साथ set-off होंगे जो income इंडिया में assess हुई है on account of its poem in India मदब basically इस एक करोड पे आपको जो set-off अनने का allow नहीं दिया जाएगा तो हम यह कहेंगे कि इस एक करोड पे आपको वैसे भी टेक्स पे करना था आपकी poem इंडिया में है की नहीं उससे फरक नहीं पड़ता तो जो बने brought for loss निकल के आए है कि किसे set-off कर सकता हूँ मैं उसी income से set-off कर सकता हूँ जो poem जो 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 basically assess हुए है इंकम टैसेक में on account of its poem इंडिया आप पड़ो loss and underserved depreciation foreign company के shall be allowed to be set-off shall be allowed to be set-off only against such income of foreign company which has become which has become chargeable tax in इंडिया on account of its being on account of it becoming Indian resident ठीक है समझ में आ गया अम एटी बात बड़े दांस से समझना आपने जो है brought for loss से लिया unabserved depreciation लिया as on the first day of the previous year और आपको निकल क्या है एक करोड का आपने जो है एक करोड का उठा लिया और इंडियन income tax act में टेक्स पे कर दिया बाद में जाके foreign company का क्या होता है basically कोई assessment होता है assessment यह पता चलता है कि एक करोड का loss क्या है दो करोड का है या फिर एक करोड का loss के एक करोड का loss है 0.5 करोड का ही है तो basically अगर foreign country में क्या होता है brought for loss और unabserved depreciation क्या हो जाते हैं basically modify हो जाते हैं तो मुझे क्या करना पड़ेगा income tax act में भी क्या करना पड़ेगा modify करके जो है क्या करना पड़ेगा टेक्स पे करना पड़ेगा तो मैंने बताया आपको कि वह एक चाधा 2022 में एक करोड का depreciation एक करोड का अनवज़ोर डेशिशन लेकर इंडिया में टेक्स पे कर दिया तो basically मैंने एक करोड से कंपे टेक्स पे करा इंडिया में जो है मैंने एक करोड का कर सकते हैं प्रीए से चला मेरा 223 अच्छा प्रीए सियर 2000 अपना अपना प्रीए सब्सक्राइब अपना प्रीए से मेरा क्या हुआ होगा बिसनेस लॉस हुआ है ठीक है इस साल लोस अगले आट साल के लिए क्लिए डूसा यह निकल गया तो मैं फॉरदर और किते साल के लिए चारिए साल के लिए कर सकता हूं तो जो मैं आपको उपर एक्जांपल समझाया ना वही नीचे लोगों इदर दे रखाए कि अगर कोई फॉरंड कमणी को कोई बिजनस लॉस होता है तो जिस साल लॉस हुआ उसके अगले 8 साल अपन काउंट कर लेंगे ठीक उसके 8 साल अपन अगले का मानी रहे हैं अगले इस वापस हमझ लू बिजनस लॉस अन अब्सार अप्साइशन व्यडीर अट आप आप लोगों ऑन प्राइश साल अब्साइशन इस जिस साल प्रिदीक उसको पहला साव रहे हैं और इस क्या निश्चान साल कि आख सकते हैं अगले 8 साल के ये लिए फ forward for the remaining period calculated from the year in which they occur for the first time taking that year as the first year all right अब अब आगे बढ़ते हैं last topic देखना last topic देखने जा रहे हैं अपने ना taxation का last topic मुझे यह बता रहा है जो दे रखाने इसको मैं आपको example समझाता हूं last topic मुझे यह बता रहा है कि अपना previous अर्गा चल रहा था अपना हमने किसी foreign company को resident मान लिया अब यह और चीज समझना जो foreign company है वो क्या करती है foreign country में calendar year को follow करती है तो for example क्या करती है January से December follow करती है तो उसने क्या करा होगा अपनी books में एक January 2021 से लेके 3121 का एक Balanchant PNL बनाया होगा फिर एक एक 2022 के लिके 31 1222 का उसने Balancer & P&R बनाया होगा अपने को यह पता है कि 22 23 में करंटेर में क्या होग यह पोयम इंडिया में हो गई है तो मैं क्या करूगा 23 23 के अंदर 23 23 के अंदर क्या करूगा 23 23 के अंदर उसकी income इंडिया में ऐसेस करना चाहूँगा अब मुझे एक चीज़ बताओ अपने जो WDV का कॉंसेप्ट देखा अपने ब्रॉट्फोर लॉस और अनुस और अपने का देखा वो कपका देखा अपने को चाहिए रहेगा एक चार 2022 मतलब opening of the previous year के लिए चाहिए रहेगा अचा मुझे एक चीज़ बताओ जो foreign country में उसने बैलेंशीर बनाई है वो तो January से December बनाई है तो मुझे date चाहिए मुझे चाहिए एक चार 2022 की चाहिए तो अब CDC बात यह है कि मुझे information चाहिए रहेगी एक चार 2022 की तो मुझे क्या करना बढ़ेगा मुझे basically foreign company को बोलना बढ़ेगा कि आप क्या करो आप basically जो है revised balance sheet और P&L बनाओ अचा revised balance sheet और P&L कैसे बनेगा वपन देखते हैं revised balance sheet और P&L कैसे बनेगा वपन देखते हैं तो सबसे पहले हम foreign country को बोलेगी कि देखो आपका January से लेके December चल रहा है तो basically क्या हो गया जैन 21 से लेके December 21 यह मैंने क्या करा जैन 22 से लेके December 22 अचा मुझे information कब तक के लिए चाहिए मुझे information चाहिए 1422 तक के लिए चाहिए तो मैं उसको कहूँगा foreign company को कहूँगा कि देखो मुझे information चाहिए इस दिन तक की आपने एक तो information बना रखी इधर से लेके इधर तक की तो हम कह रहे हैं कि आप क्या करो इधर से लेके इधर तक की पीनल बनाओ तो कब से कब तक का पीनल बनेगा एक एक 2022 से लेके 1422 का तो मुझे कहेंगे कि वही क्या करो 1422 से लेके 31 तक क्या बनाओ तो देखो यह आ गया एक 2022 से लेके 1422 फोले तो 31 तो हमने उनसे कहा कि आप इधर से लेके इधर तक की बनाओ तो यह क्या करें पहला गया बैलेंस लाके दिदेगी कैसे लाके दिदेगी 31 1221 किस तक उसका बैलेंस होगा ठीक है अचा एक 2022 से लेके 31 23 तक का उसने आपको बैलेंसीर बनाओ को दे दिया अप सीदी से बात है आपको जो है क्या मिल गई आपको पता चल गई कि वह इस दिन पर प्रवर लॉस कितना है इतना बदर चल गया आपको यह जो आपको दे रखाना यह आपको पढ़ने से एक बार में समझ नहीं आएगा लेकिन एक्जांपल समझों किसमा आ जाएगा वह आपको बता दिया ना इसी तरीक से बताया समझ में आपको अब देखो अब फॉरंड कंट्री ने बनाया जैन पॉरं कमनी ने क्या कर आऊगा जैनवरी से लेके दिसंबर एक किस तक का एक बैलेंशीड बना के दे दिया मुझे फिर एक, एक 2012 से लेके 31 अख से मुझे बना के दे दिया अपना लौ यह कहता है कि प्रीवेश अकाउंटिंग यर आपका फदम हुगा था उसके बाद आप बैलेंशीट अगर 6 मेने से कम की है तो यह जो 6 मेने का डेटा है आप क्या करो प्रिवेस अकाउंटिंग एर में ही एड कर दो वापस समझने मैं क्या बोल रहा हूं उसने यह वाली बैलेंशीट आपको बना के दे दी पिर उसने आपको एक नई बैलेंशीट वापको बना के लेस देन 6 मेंट है ठीक है लेस देन 6 मेंट है मतलब 6 मेने से कम है तो आप क्या करोगे यह जो 6 मेने की बैलेंशीट है ना इसको इसी के अंदर मर्च कर दोगे मतलब फिर आपको क्या करना पड़ेगा फिर फॉरन कंट्री को जो है यह जो 6 मेने से लेस की बैलेंशीट है इ मुझे information चाहिए रहेगी और country में वो क्या करता है calendar यह follow करता है तो उसने क्या करा एक December 21 की बनाई और December 22 की बनाई मुझे information चाहिए 14-22 मतलब इस बीच तक की और country में उसने जो है December 21 तक की बना रखी है तो मैं उससे कहुँगा कि तु इधर से लेकि इधर तक की और बनाके दे दे इतिकानी समझाए फिर हम यह करें कि अगर यह जो टाइम प्रेड़े चे मैंने से कम है तो हम क्या करेंगे यह जो समय है इसको इधर तक मादब इधर से लेकिए तक कानी खतम होगी फिर नेक्सट डेस से लेके इधर से लेकिए अपने जुह निकाल दिया रुपे का इधर से लेकिए रिक तक का आपको लॉस आया सव रुपे का अब सवाल आता है इसको प्रोशन कैसे करा जाए वापस समझना आप सब्सक्राइब करेंगे तो मैं इधर से लेकिए यह वाला लॉस रेलेमेंट है और यह वाला रोस रेमेंट है आपको समझाता हूं मैं तो मैं पूरा आपको समझा दिया अब आपको जो है प्रोशन पर लिए चलते हैं तो जो मैंने आपको एक्जांपल समझाए वो इधर दे रखाए एक्जांपल सब मैंने आपको बताया कि अगर वो क्या करती है जैनवरी से लेके दिसंबर फॉलो करती है तो आपको कौन-कौन से बैलेंशीट बनानी पड़ेगी एक तो बैले प्रिवेस अकाउंटिंगे मैं क्या करूंगा अगर यह समय चोई चे मैंने से कम है तो इसको इसी अकाउंटिंगे मैं एड कर दूँगा मतलब फिर वो इधर से लेके इधर तक एक बैलेंशीट बनाके देगी अगर यह जो प्रिए चे मैने या उससे जाधा है तो फिर मु जन्वरी 21 का जन्वरी 21 से लेके 31 1221 तक लोग से 100 रुपे है फिर हमने यह देखा कि भई एक एक दोजार वाइस से लेके 31 1222 आया और अपन क्या बोड़ने है अपने को चाहिए बैलेंशीट 142022 की चाहिए ना कब तो की चाहिए यह लोग कह रहें कि 100 राख का से लेके इधर तक है तो सीधी सी बाता है लौस राख था इधर लेके इतर तक का है टो 200 लाग का लौस अंत गर भय कर दूंगा एक इसमेह और एक स में फिर यह वैला जो लॉस है और यह वाला जो लॉस है वह एट कर दो में आयच अर्य आपको पता है इसको इसको इसके साथ मर्च कर दूँगा इस साथ मतलब तब क्या है कि फिरो मुझे इधर से लेकि इधर तक की बंड़ी है तो अक्रोड को क्या करना पड़ेगा क्योंकि मुझे पता है इदर से लिए कि इदर तक का loss 100 रुपे है इदर से लिए कि इदर तक का loss 200 रुपे है तो ये पूरे साल का loss 200 रुपे है मुझे चाहिए कि इदर तक का इदर तक का तो मैं ये वाला loss और ये वाला loss और ये वाला loss एड़ कर दूँगा तो टोटल में को जो है काहने आपको समझ में आ गई होगी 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 तो बहुत इंप्टेंट पॉइट था यह वाला यह पॉइंट जब पढ़ने बैठा था अपनी तयारी कर रहा था मेरा दिमाग गूं गया था एक गंटा लग गया था मुझे सको समझने में एक अच्छा मैं चाहता हूं होगी यह चाहता है यह चाहता है यह जगा में बिलेगे उज़े नीचे देख लेते हैं आजगो कि अपना प्रीवियस से चल रहा है क्या दो हजार वाइस तेइस प्रीवेस से चल रहा है मेरा 2022 इसका मतलब यह है कि मुझे इंडिया में एक चाहर दो हजार बाइस से लेके 31-30-23 तक की इंफोरमेशन चाहिए रहेगी इतिकान ही समझना ही आचा जो फौरंड कंट्री में फौरंड कम्ञी जो बैलिंशिट बनाती वो जनवरी से लेके कब तक ही बनाती है जनवरी से लेके दिसंबर तक ही बनाती है तो उसने एक बनाई होगी दिसंबर एक़ीस की 2022 कि अपन आगे बढ़ते हैं तो वापस समझ देते हैं अपने क्या वरा 22 थे इसकी एक बैलेंशीट बनाई टेक है जो मुझे बना नहीं है कहाँ पर इंडियन इंकम टैसेक्ट में तो मुझे जो इंफोर्मेशन चाहिए वो चाहिए एक चाहर 2022 की तो इधर से अपको करा करा देता हूं कि मुझे इंफोर्मेशन चाहिए इस दिन तक की ओरन कंपनी में इधर से लेके इधर तक एक इंफोर्मेशन बना रखी है तो हम उससे सिंपल सी बात यह कहेंगी कि देख तुने इधर से लेके इधर तक एक और हम करें इधर थे बना रखी है तो इधर तक और बना के देगे इधर यह 6 मने सेThis हुआ 2212 यह दूसर अभी मुझे रखे लिगया कशर से कियो है तो ओर पर पिर जो information निकल के आएगी 1422 को समय, use कर लूँगा, फिर मैं आपको बताया कि इधर से लेके इधर तक का loss 200 लाग था, इधर से लेके इधर तक का loss 200 लाग था, मुझे चाहिए कहां तक का इधर तक का, तो यह जो 200 लाग का loss है, इसको मैं divide कर दूँगा, इसमें और इसमें, ज अगर आपको जो है वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के तास शेयर करना, कमेंट करके जरूर बताना कि आपको explanation कैसा लगा, फानली अपना जो है पूरा एना टेक्सेशन खतम हुगा, और अलमस्स अपने के तास समय लिया, अलमस्स अपने शा सकते हो, अगर आपको या फिर आपके दोस्तों को पर्चिस करना है, तो उनको जरूर रिकामेंट करना, तो कैसे हैं आप लोग, उमीद करता हूँ कि आप सबके सब अपने अटेम में सीए बने, और जो इस वीडियो को लाइक करे वा तो गैनेंटीट सीए बने, आज हमारा टॉपिक है, और वो है टॉपिक है, आप लोग की डिमांड के विसिस पर मैंने क्या करा, टॉपिक है, अगर आपको यह मेरे नोट से ही, तो आप टेलिग्राम चैनल को जोईन कर सकते हो, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखिए, विदाउट विस्टिंग टा लिया में, टेक्स रखता है, 30-2 में, टेक्स रखता है, मेरा इंडिया में आरट लिमिंट का प्रमित्स प्रॉपिता हुगा, सौटर पा पॉपित्ग हुआ, अचा, इसको जो है, सौर प अगर आपके क्या होती है अभी जस्ट पढ़ेंगे कहां पर अगर यह कंडिशन हो जाती तो क्या होता है एक कंपनी अदूसरी कंपनी क्या हो जाती है असोसियेट का मतलब है मिली हुई कंपनी है तो आजए लिमिटेट ने एंटे लिमिटे के 100% शेर्स होल करके रखे हैं अचा मेरी बात समझना बड़े ध्यान से अगर्ट बोलता है एंटे लिमिटेट को किया यार मेरे पास प्रॉफिट वाई सो रुपएगा मुझे सौ रुपएगा तो एक काम कर मैं अपनी क सब्सक्रावाइब कि हमाने में अपनी किता इंट की स्यांट करें तो इसका मतलब यह कि कि मैने प्रोफिट को क्या कर दिया कर दिया कितना क्या गया अब मेरा प्रोफिट मिक्षा कर गया चारीस हो गया तो सरकार ने कहा कि अगर आप कोई ऐसे transaction कर रहे हो किसी associate enterprise से और associate enterprise का मतलब क्या है कि भी दो enterprise एक दूसरे को जानती है तो सरकार ने कहा कि अगर आप ऐसा कोई transaction कर रहे हो तो हम क्या करेंगे इसका मतलब यह कि आर्च लिम्टेट को सरकार को लेकि देखो अगर आप यह transaction किसी दूसरी पार्टी से पर्चेस कितने के दिखा इस सरकार की कि ऐसे तो सरकार निए सच हृत मेरा आसी करेंगी एच्टन सरकार ब्स इतना सा कहती है transformation फैसिन कर रहे हो अगर मैं अपना किसी पार्टी से करता तो अगर मैं अपना किसी पार्टी से करता तो 20 रुपे की दिखाता लेकिन मैं अपने जानकर एंटरपाइस को बला कि तू मुझे अपने कितार में क्या रिकॉड कर लूँगा पश्यस अकार्टी से को रोकने के सरकार ने कहा कि आपका जोबी ट्रांडिक्शन होगा इंटरपाइस के साथ उसको अपन क्या करेंगी आम लेंट प्राइस पर दिखाएंगे तो अब आपना आजए थे कंसे नोट्स पर अपने इंट्रनेशन टान्दिक्शनिक्शन का मतलब क्या है कह सका मतलब यह समझना लेगा तो सरकाने का है कि बहुत है क्या होना चाइछ नॉन दोनों में से एक रिशिए नॉन शऺजफन होना चीए तो अपने केसे घुजस में क्या है श Gd नॉन्टेसेंट है तो कंडिक्शन फुल्फिल हो गई ना दो एंटरपाइस के बीच में कोई ट्रांदिक्शन हुआ अच्छा इसको अपने इंटरेशनल ट्रांदिक्शन कब बोलेंगे जब इन दोनों में से क्या हो एनार हो तो मुझे बताओ यह नार है ना तो यह थो नार इन दोनों की बीच में जो ट्रांदिक्शन हो रहे है उसको अपने इंटरेशन ट्रांदिक्शन कर गिरेने आंगे जब दोनों में इस इंकम इंडिया में जिक्सेबल हो बताओ मुझे इंडियत les healthy in इंडिया है और यह क्या है दुबई है यह डुबई में रहने वाली दो companies डुबई में रहने वाली दो companies अपने भी कोई भी transaction कर रही है उससे इंडिया कुछ फरक नहीं पड़ता लेकिन फरक कप पड़ेगा जब दोनों में से एक की income क्या हो रही है इंडिया में taxable हो रही है इसका मतब यह है कि अब अगर यह दोनों कोई transaction करते हैं अब अगर यह कोई दोनों transaction करते हैं और अगर वो transaction आम लें पर नहीं है तो उसका कहां पर इंडिया में इंप्रेक्टाइगा क्योंकि दोनों में से एक की income कहां पर taxable हो रही है इंडिया में taxable हो रही है इसका कब होगा जब अपन नर का taxation पढ़ेंगे जब आपको समझ में क्या हो एक अनर हो और अगर दोनों अनर है दोनों अनर है तो लॉजिकली अगर आप देखोगे तो इंडिया में इंडिया में इंडिया को परख पड़ेगा जब दोनों में से एक की income इंडिया में taxable हो रही है तो अगर यह दोनों क्या कर रहे है एलपी के अलावा किसी पर जाने मुझे थोड़ा सब 5-10 मुट लगाने पड़े विकॉस ज़रूरी था इती गानी सब्ज़ना गई अब अपन एक बार को देखते हैं कि असोशेट एंटरपाइस कब का माना जाएगा दो एंटरपाइस को अपन असोशेट एंटरपाइस कब बोलेंगे देखो एंटरप अचैसेट एंटरपाइस हो गई अचाधा एzwलम जो है बी मेंट करती है 33 % और बी मिस्पेसें चली परसथिए कंट्र घया दिखोर एप कि इसने कर लोख přिती कितना होगा अचाधा देखोंगो सब्सक्राइट अर्ँट्षarta क्या करती है इसको एसक्याओ आफिधोर Kind a बी जो है C में 80% और इसका मतरब क्या हो गया कि भई ए जो है बी के अंदर 33% कर रही तो अपन ऐसा के सकते हैं कि बहुत बी सी आर्ट डीम्ड असोसीट एंटरपाइस ओफ ए लिमिटेड अच्छा एक और ची समझना पूरे यह जो कॉंसेट नोट से जहां पर आपको आपको आईटी दिख जाए उसका मदब क्या है इसका मदब क्या है असोसीटेड एंटरपाइस ठीक है का नहीं समझना ग अगर आपको बताया कि टूए अगर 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 इफ दे फॉल अडर एपन दूसरी सिचुएशन देखते हैं देखो क्या दिरखा है कोई भी परसन एनी परसन और एंटरपाइस कोई परसन और एंटरपाइस कोई भी एक परसन दो एंटरपाइस में 26% स्टेक लेके वैटा है तो यह दोनों क्या होई असोसीटेड एंटरपाइस होई एक्जामबल समझना मिस्टर ए होल्ड करता है 40% वोटिंग पावर एंटरपावर एंटरपाइस कोई लेकिन अपन कहेंगे कि यूंकि पर्टी परसेंट वोटिंग पावर इंटरपावर एंटरपाइस कोई बीच में पर्टी परसन और एंटरपाइस में अगर इंटरपाइस में इसका मन्दब यह कि एक बंदद इन दोनों एंटरपाइस के डिशिजन को कंट्रोल कर सकता है तो इन दोनों के विच में जो टांजिक्शन होगा उसको पर टांसर पाइजिंग पर विजन से कवर करेंगे अग्शा एक और पॉइंट देखना वन एंटरपाइस एडवांस कि दूसरी एंटरपाइस के 100 रुपे के टोटल एसेट हैं अचाहाँ वह सौ रुपे में से जो उसके 100 रुपे के एसेट से उसका 51 परसंट किता हुआ 51 तो मतलब मैंने क्या कर रखा है उसको 51 रुपीज का लौन दे रखा है तो अगर कोई एक एक एंटरपाइस किसी दूस रुपे की है 100 रुपे में से 51 का दो लोन मैंने दे रखा है इसका मदब यह कि वह उस उस एंटरपाइस पर कंट्रोल किसका है मेरा है तो सरकार ने कहा यह दोनों क्या होई असूसियेट एंटरपाइस हो जाएगी पिर देखना अगर एक एंटरपाइस ने गैरेंटी कर कि अगरें एक एंटरपाइस अपॉइंट कर रही है मोर देन हाफ आफ दा बोर अफ डाट्रस और मेंबर्स अफ दा गवर्निंग गोड अज़ा सामने वाली कंपरी में टोटल दस बोर अप डाटर से उसमें से चे किसने अप्वाइं रखे है मैंने अप्वाइंट करता हू हुए दस में से 6 मेंबर कुन अपोईंट करता हूँ यह फिर एक से ज़ाद बड़े डाक्टर सरकार ने कहा कि अगर एक एंटरफाइस दूसरी आंटरफाइस के मोर देन हाफ of the board of directors appoint करती है. Appoints का मतब़ है करती है. तो क्या हो जाएगा? दूनों associate enterprise हो जाएगे. या फिर अगर एक enterprise, दूसी enterprise का at least एक executive director appoint करती है तो दूनों क्या हो जाएगे? विसे कली associate enterprise मान लिये जाएगे. तो ये भी आपको twist धान रखना पड़ेगा. तो मेरी बात बड़े जासे समझना इधर हमने शब्द इस्तमाल कर रहा है क्या इधर हमने शब्द इस्तमाल कर रहा है बिसिकली अपॉइंट करना चाहिए अगर आपॉइंट नहीं कर रखाए तो अपॉइंट बिसेंट कर रहें तो वन हाफ टाकर डिर्श कर रहें थो अपने इस एक बिएक र्डिया पॉइंट कर दिया तो माना जाएगा कि यह दोनों एंटरपाइस के असोशेर एंटरपाइस है ठीक है अच्छा आगे देखना कर सकता है कि एक पर सब्सक्राइब और कpect टमपने हैं अगर यह वाली जो पावर्य यह उपने और कि अगर यह परसं दोनों में ांशवज मांदand немट काई तो अपर वाली पावर अगर एक बंदा दोनों कम्णी में एक्साइज कर सकता है तो इसका मतलब क्या है कि भी दोनों क्या है असोसेट इंटर्पाइज है अच्छा एक और चीज समझना अच्छा दो कंपनी है एक कंपनी की जो मैनेफ्टर्ट्रिंग है वो डिपेंडेंट है कंपनी से पीटिंट ले रहा है रुढ दोनों कंपनी तके क्या मानली जाएगी असोसेट अन्रपाइस मान लिजेंगी तो 90% or more of the raw materials required for manufacturing of one enterprise are supplied by the other enterprise, तो मुझे जो raw material चाहिए, वो at least 90% कौन supply करता है, सामने वाला supply करता है, और by the person specified by the other enterprise, या फिर उसका जानकार supply करता है, where the prices and other conditions relating to the supplier are influenced by such other enterprise, मतलब basically, जो मेरा manufacturing है, जो मेरा production है, उसके लिए raw material चाहिए रहेगा मुझे, 90% raw material, at least 90% raw material मैं क्या करता हूँ, सामने वाली enterprise से खरीता हूँ, खरीता हूँ, और price भी वो ही decide करता है, वो बोलेगा 100 रुपे लूँगा मैं, मुझे 100 रुपे लेना पड़ेगा, वो बोलेगा कि मैं तो 200 रुपे लूँगा, तो मुझे 200 रुपे लेना को बेचता हूँ, एक गुट्स बेचता हूँ, और लेकिन price कौन decide करता है, सामने वाले, तो price में decide नहीं करता हूँ, जनरली माल बेच रहा हूँ, मैं, तो price किसको decide करना चाहिए, मुझे, लेकिन price decide कौन करता है, सामने वाला, तो सरकान क्या होई, ये दोनों क्या होई, असौशियर enterprise होई, या फिर मैं एक enterprise को control करता हूँ, मेरी बीवी, दूसरे enterprise को control करती है, तो भी तो क्या हो जाएगी, ये association enterprise माले जाएगी, तो सरकान ने कहा, वह वह वन enterprise is control by the individual, अधर इंटर्पाइस किस ने इस ने इस ने कंट्रॉल कर रहा है एक फिस ने कंट्रोल करके बैठा है एक एक मेंबर तो तीनों चीज को एक हैं थे बॉस्री इंटर्पाइस कों मेंबर या फिर मेंबर कर रेटेव या फिर दोनों मिलके और जॉइंट लिए सच मेंबर है निस रेटेव ठीक है इत्ती का नहीं समझना गई पिर देखना अगर आप क्या हो बन एंटरपाइस फर्म एओपी और ब्यू आप क्या हो फर्म एओपी ब्यू आई हो कोई दूसरी कोई कंपनी या तो मैं आपको बताया कि असीट मतलब क्या है और यह यह तोसीट नेटरपाइस का मतलब जरूरी तुक्ट क्यों था अब सुधिया को चीज़ बताया थे सरकार आपको पूरी सानी समझ में आगई न तो आपको पता चल गए कि इंट्रेशनल टांदिक्शन क्या होता है तो उस पर आपको क्या नबटेकर टांसर पाइस लगाने पड़ेंगे ठीक है अब देखो अब लिज़ कब लगेंगे मैं आपको बोल लग और इंटरेशनल टांदिक्शन होना चाहिए लेकिन हम दो ओन्रिलेटड है जानकारी मीश्लेट निया तो सरकार के आपको भी एग्जांपल समझाये था फिर सरकार ने एक और बहुत अची चीच कही कि बहीं देखो तो सरकार ने बेसिकली एक और अच्छी चीज कही कि क्या आपका जो है income reduce नहीं होना चाहिए इसका मदब यह है कि जो हम provisions लगाएंगे उसके बाद आपके income reduce नहीं होना चाहिए अपना profit जिता था पहले पहले अपना पॉफी अपना पॉफी जता हुगा चालीस हो गया लेकिन अगर आपके आम्लें प्रांजेक्शन आपने नहीं करा और उसके वैसे आपका पॉफी ज़्य चुज कहाँ कोई दिखकत नहीं आई हैं तो सरकार ने क्या करेंगे लेकिन अगर आपने को हैं तर रखाए जिसके वाइस आपको प्रॉफिट बढ़ जाता है तो हम टांसर पैसिंग को लगाएंगे लॉजिकल है तो सरकार ने कहा कि अगर आप अपना पॉफिट बढ़ा रहे हो कोई दिक्कत नहीं है हमें जातर एक्समी लेगा कर अगरे लेगना दिम्न इंट्रेशनल टांडिक्शन क्या होता है मतब दो एंटरपाइस के बीच में ट्रांडिक्शन हुआ दूनों असुप्सी नहीं है फिर भी उसको इंट्रेशनल टांडिक्शन मानने जाएगा कब वह अपन देखने जा रहे हैं तो देखो अब यह अब देखना ए और सी के वीच में कोई टांडिक्शन होता है तो इसको तो अपन असुप्सी नहीं मानेंगे इसको इंट्रेशन नहीं मां सकते क्यों कि दुना असुप्सीट एंट्रपाइस है नहीं नहीं लेकिन सरकार ने कहा कि वह अई टुना के बीच में अग्रिमेंट लगारों अगरों सब्सक्राइब देखना हो हिए मिचांगे 1 उसको मैं रहा है lub फ़ी सो नो पर हम थाओं कि बाये ऑद इसको बिलिमिटेड उर संथ में इक वं इस तरह से कर रहा था कि जो भी किसको बेचेगा जो भी कहेगा उसके बैसिस पर टीक है तो मैं आपको समझाया कि भई युँद्ट और से करेगा तो एलिमिट्ट के साथ जो भी टांदेक्शन करेगा उसका टंस and conditions कौन decide करेगा B limited decide करेगा तो क्या हुआ सबसे पहले B limited ने C limited के साथ एक agreement कर लिया उसके बाद जाके उसके बाद जाके basically होता क्या है कि A limited और C limited कोई transaction करते हैं तो अब government को क्या दिख रहा है कि भी transaction किसके बीच में हुआ है A limited और C limited के बीच में हुआ है तो सरकार ने कहा कि भी आप हमें ऐसा टोपी नहीं बिना सकते अगर C limited और B limited का पहले से कोई क्या है agreement है पहले से कोई क्या है terms of transaction decide हो रखे हैं तो सरकार ने कहा कि अगर A limited और C limited के बीच में कोई transaction ऐसा होता है तो इसको भी अच्छी तरह समझा लिए कि एक तो होता है इंट्रेशन transaction जो किस में होता है आसोसेً oil रहाई करेंगे कि एड़र का मतर्स हो रखा है कि सब्सक्राइब आगे दिखना वही चीज है कि इदर था एंटर्पाइस और असोशिए इंटरपाइस थी ना दोनों में से एक क्या है एनर है फिर दोनों नार है होनी चाहिए दोनों मैं से एक की इंकम क्या हों होंगी, इंक इंकम helps in usa इंडिया में इंट्रेंशन अपने क्या देखा कि इंट्रेशन टांडिक्शन क्या होता है फिर आम देखा कि असोशीर एंटरबाइस के मतलब क्या होता है अब अब शमझते जाना एक चीज और अब इसे कली मुझे क्या करना है एलपी निकाल नहीं है एलपी बोले तो मैं यह देखूँगा कि भाई एलपी निकलेगी कैसे तो मैंने अपनी एक असोशीर एंटरपाइस से 100 रुपी की पर्चेस कर ली अब सरकार को चाहिए एलपी सरकार निका कि हम कुछ तरीके बता रहे एस तरीके से और कर सकते हो एलपी निकालो को अचा अपनी किताब में पर्चेस की में कुछ पर जाएक तो चब्सरकार को सरकार ने कुछ तरीके बता रहे हैं उन तरीके के माथ पाकटते हैं और उसको समस्ते हुंगा बसे पहला तरीका सबसे पह convince Un several but देखो कि एक है एक रिमिटेट एक इनविट औरी एक बढूण कर तो सरकार ने क्या ह 되면 पर य olduğum इस phone एक करो गुंपर अंड नीमिटेट को क्रकाइब कि USu बॉल यहां मेरी एक डी और और चहीं मेरी नहीं इसका मतब क्या हीए और टावली और युटे पाटी है तो ऐसा asum का लो कि भाई मेरे की वह चाली से वए की से होगा क्या पकड़ोंगा मैं और अगर कित्व पर उसको 40 से पराइब और सरकार कहती की अपकी क्या हो जाएगी 40 इसका मतलब यह कि आपको अपनी किताब में जो कित्तर पर तिंधाना पड़ेगा 40 पर दिखाना पड़ेगा आपको आपको समझा दिया कि यह अंको जाता हूं, यह अपन बात करने जा रहें, रीसियल प्राइज मेथड का मतलब क्या है, आपको एक्चांबल समझाता हूं, यह है A Limited, यह है B Limited, A और B Limited क्या है, असूचिए एटरपाइज है, यह है C Limited, C Limited गोले तो अनलेटर पार्टी, अचा मेर माल में बेशता हूं कस्टमर को इसके अपना पचास पॉपट कमाता हूं जो भी माल बेशता हूं उसके नॉमर्मल कित्ता हूं भाता हूं 450 रुपफे तो फॉर मेरा झाल पाइस सट्कार ये कहती अ कि आप जिए देखो कि आपने जो है इससे माल पर्चेस करा एअसी रुपे पे तो जो मैं बीज से माल पर्चेस करके लेकिए खेंगे आया उसको मैंने कस्टमर को बेज देखा एइसा नहीं चलेगा आप जो है बेचा सोई रुपे उसमें से आप चैनि किता है 50ुप . वहित से जीपी मार्जिन को ट करो पकड़ टो इसको में सेग प्टी को万प संखने और पक्तृ यहां है 50 तो अने पपज़िए यह संवाइनال कृषट दोवों इसका मतब यह हैं कि आप इसमें नहीं son जो आसी रूपहे की आपने जो कर लेका करेंगे तो सरकार लिए में है। तो आउटसेट कesz्मों को किता बीचा उसको पघड़ दो उसमेंसे अपने अपना normal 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 क्या करो 90 Soleurपै नेथा है 50 पॉसमेरा निकल के है क्शून के पचास रुपैर तो सरकार केती है कि आपकी cost होनी चीए 50 रुपे आपने दिखा रहा कि purchase 80 रुपे की cost दिखा रहा है कि तो इन दोनों का difference है इन दोनों का difference से उसको क्या करा पड़ेगा आपको add back करना पड़ेगा तो देखो resell price मतलब का मतलब यही है resell price मतलब का मतलब क्या है कि जब आपने क्या करा item जो purchase करा associated enterprise से उसको किस पर बेच दिया आउससे को बेच दिया तो सरकार कहते ही कि ठीक है क्या हो नीची कॉस्ट नीची यह और आपने कॉस्ट किती दिखा रखी है 80 रुपे तो इन दोनों का difference है इन दोनों का difference से आपको क्या हो का profit के अंदर add back करा जाएगा तो basically ALP किते निकल क्या ही मेरी ALP निकल क्या ही 50 रुपे और आपने purchase card दिखा किते पर रखे है 80 रुपे आपको I guess कानी समझा आ गए होगी कि किस तरह से आपन क्या करते है यह आपके functional differences ना यह आप अपन जब आईसे के questions करेंगे ना मैं आपको functional differences उदर समझाँगा कि अपनी functional differences का adjustment कैसे तरह से करते हैं कि लॉजिकली होता ही है एक example समझना functional difference का example देखते हैं पन कि बहुत जब मैं 20 से purchase करके लिए क्या रहा हूं तो मैं purchase दिखा रहा हूं कितने की 100 की जब मैं C से purchase करके लिए क्या रहा हूं तो मैं purchase दिखा रहे हूं चालीस की सरकार मुझे क्या बलते है कि comparable and control price method से आपका ALP किता निकल क्या आता है चालीस तो मेरा इंकम कित्ते से हो जाएगी 60 से हो जाएगी अब बात करते हैं कुछ फंक्शनल डिफ्रेंसिस की देखो सीदी सी बात यह है कि वह एक्जांपल अपने घ्जूम करते हैं कि दुबई में जब मुझे सी लिमिटेट माल बीचती है तो कोई शिंप स्य चार्जिस करेक नहीं करते हैं कि वह चांपल चार्ज़ वे इसका मतब कि आहिसे पट्रियस करके यह उसमें डिलिवी चार्यसान नहीं है लेकिन जो माले मैं बीच से पचेस करके लेकर आ रहा हूं उसमें डिलिवीर चार्जी दस्टबर के इंक्यूरिड हैं तो सरकार ने कहा कि आप जब क्या कर रहे हो करके साथ इन दों को आप कर रहे हो तो एक बीचि पर करना जो फॉंक्शनल डिफरेंसिस ना उनको अठा देना फॉक्शनल डिफरेंसिस बोले तो जब असले से से पचेस करके लेकिन लेके आ रहा हूं तो तो जब उसमें 40 व्य का माल बीचा था नहीं उसने मुझे फ्री दि लेकिन जब B limited जो मुझे माल बेच रहा है तो उसमें although उसमें 100 रुपर करें हैं लेकिन 100 रुप में से 10 रुपर चार्जिस लगे हैं तो इस जो डिलिवी चार्जिस का डिफरेंस है इन अपने इन दोनों को अपन क्या करेंगे दोनों ट्रांडिक्स में सहटा देंगे तो किताब में मैरा किते का ने परकार देखोगे 25 भी आपने 100 रुपर ही दिखा रगे दी सरकार कहती है कि आप जो है इंकम बढ़ाओगे किट्चे सेबढ़ाओगी इन दुनों का difference इसका difference गजने इस तरह से निकल जा रहा था ता अब सरकार नेबढ़ क्या निकल का रहा था तो functional differences का अपन adjustment इस तरह से करते हैं ठीक है तो देखो जहाबर भी आप देखो कि न comparable uncontrolled price method में भी आपने क्या करोगे compare करोगे with uncontrolled transaction वहापर question में आपको कुछ functional differences दे रखें तो उसका अपने को adjustment करना पड़ेगा इसी तरह से रिसे पाइस में पर अपन क्या करेंगे अपने को क्या करना है अपको मैं एक बार वापत सम्झाजता हूं कि function differences क्या होते हैं कि आपको किसी भी दरख कोई डाउट ना रहे तो यह limited है और यह क्या है बी limited है और यह c limited है यह दोनों यह तो है associate यह दोनों असोचीड एंटरवाइस है और यह क्या है अन्रेकेट पार्टी है जब मैंने इससे माल पर्चेस करा तो इसने मुझे क्या करा नबगे उर्पे का माल बेचा और दोस्ट रूपर की चार्ज करी तो मतलब पर्चेस मैंने कित्या दिखाया फ्रॉम भी 100 रुपे जब मैंने इससे माल पर्चेस करा तो इसने मुझे मुझे माल बीचा 40 रुपे पर सरकार कहती है अपको दिखाने 40 रुपे तो मतलब इसका मतलब है कि मैंने अपनी किताब में 60 रुपे से बढ़ जाएगी 60 रुपे से सरकार ने कहा कि अगर आपके कोई अटा देना तो जब मैंने मुझे माल बीचा तो 40 रुपे की पर्चेस दिखा रखी है तो मैं 25 को तो सो दिखाऊंगा ठीक है अच्छा 25 होनी कित्ती की चीदी 40 की लेकिन सरकार किती कि आपको इंकिम कित्रे से इंकिस होगी जो आपका अगरे तो मुझे चीज बताओ कि मैं जब 20 से माल पजिस करके लिए तो 90 पर लिक्या आया और 60 रुपे ज्यादा पर लिक्या रहा है तो सरकार करती कि आपकी इंकम 50 रुपे से बड़ेगी ना की 60 रुपे तो जहां पर भी आपके फंक्शनल डिफरेंसिस का आपको एडिस चाहता हूं इस से तो मुझे इस डिल्वी चार्जिस को अटाना पड़ेगा जब मैं कंपेर करना चाहता हूं तो मुझे फंक्शनल डिफरेंसिस का अज़ेस्में आ गया होगा अब देखो cost plus method बहुत आसान है cost plus method मुझे ये बताता है कि आपने जो भी माल बिचा है सामने वाली associate enterprise को मैंने 100 रुपे का माल बीच दिया उसको लेकिन actual मुझे दिखाना चाहिए था 200 रुपे तो सरकार के थी कोई दिक्कत नहीं है आपका जो भी cost लगा है actual प्लस आपका करके क्या करेंगे आपके एलबी बॉक कर लेंगे तो देखो मैंने जो है अपने असोचियल एंटरफाइस को सेल दिखाए कितने पे 100 रुपे बे सरकार के थी कोई दिक्कत नहीं है आप अगर में टोपी बिनाना चाले हो तो हम आपको पहनेंगे नहीं आपको करना क्या है आपको यह देखो कि इस आइटम को बनाने में आपको खर्चा कितना लगा था 10 रुपे प्लस आपका जो है नॉमल जीवी मार्जिन कितना है मतलब आप जब भी कस्टमर को माल बेश्ते हो किसी भी कस्टमर को जो माल बेश्ते हो उस पर एक्जामबल आप पॉस्ट पर दस अज़िता हो जएगा 80 अज़िवी अपने सेल दिखा दी साथ रुपे की सरकार करते हैं कोई डिक्कत नहीं हनए हम आपकी सील साथ रुपे के नहीं मानेंगे डिपर कया घ्रव हो गया आप इस मेरी वर्डिंस को सुनना आपकी आपकी शूछ सेल करी 60 रुपे की आपका एक इसका मतलब यह है कि अगर आप इस माल को किसी दूसरे कस्टमर को बेचते तो आप उसे 88 रुपी चार्ज करते लेकिन आपने अठाई सुभी कम चार्ज करें यहाँ आपको इस पर टेक्स प्रे करना पड़ेगा ठीक है आपने अभी कॉस्ट प्रस मेतड देखा था सिधा सा मतलब यह है कि आपको जो भी टोटल कॉस्ट करो रहा है उसमें क्या करेंगे नौल जीपी मार्जिन को एड़ कर देंगे जो पर लगता है उसका जो अमाउंट आएगा उसको कंपर करेंगे जो आप में सेल करिए जो भी करेंगे जो ऑफिफ करना पड़ेगा नौल कई क्या में जाएगा और जाएगा एं आपको सब्सेट्राइब करना पड़ेगा एक अवर चीज समझना इदर आपन करें नौल की सरकार केती है अगर जीपी मार्जिन दे रखा है कोश्ट में सरकारी कर है कि सीमें है लिए कि है तो सौपा 40% करूंगा मेरे जो है 40 रूब निकल के आजएगा ग्रफ पर एक होता है कोस्ट एक होता है जीपी मार्जिन ऑन पॉस्ट इसका मतलब क्या है कि आप पो कोस्ट पर लगाना पड़ेगा तो फर एक्जांपल अगर आपकी कोस्ट रडी किता है की सांट रूपी की औ पर एक्जांपल आपको जीपी मार्जिन ऑन कोस्ट पचास पर सेंट आएगा सांट का 50% किता हो जाएगा कि अगर क्वेश्ट पर सेफ और सिफ प्याद रखाए तो वह मेरा कि ए सेल्स पर पर पड़ेगा मतलब जीपी और से अपको यह एक्जांपल समझ मैं आगा पहले म यह का करा एक प्रोजेक्ट्ट परेंगे इसं बेस्ट पर क्योंकि इन लोगों चाहिए दो से मिलने कोई प्रोजेक्ट कर रहा है तो जो पॉफिट होगा ओशेर करें की तो आपको प्रोफिट बढ़ जाना चाहिए था अब देखो इस प्रोजेक्ट पर इन दोनों लिमिटेट ने अपनी किताब में शेल देखाई गजाते हैं सरकार कहते ही कि आपने पापस टोभी बिनाई है बहुत बिनाते हैं आप लोग जितनी बार आप टोभी बिना हुग उतना हम आपको पकड़े हैं लिमिटेट का पांचार के अपने को अपने इस और को सांट परसें और चारीज परसें परसें में इस परसें कितना होता है तो लॉजिकली देखा जाए तो एक चीज मुझे बताओ कि भी खर्चा कितना कर रहा है चाहर चाहर का तो अगर मैं जब बिजनसमें जब भी किसी को माल बेचता हूं तो कैसे बीचता हूं पॉस्ट प्रॉफिट सेल पर दिखाते बेचता हूं न तो सरकार कहती है कि आपको अपको जो बीचता हूं पर देखाना पड़ेगा नौजार पर आपड़ेगा एक्जामपर आ सामता तो जो मैंना एक्जामपर बताए वह है देखो आपको जो भी टोटल पॉफिट या इसको आपक्या गलो डिवाइट कर दोगे अमांग एंटिटीज इस इसी अपनी जो उसमें डिवाइट कर देंगे ऑन दे बीशिस ऑफ गिवन क्राइटेरिया कुछ भी रीजनेवल बेसी हो सकता है फिर आपको अच्छी तरीके समें आपको यह बता दिया इसको आप चाहो तो अपनी किता में नोट कर लेना मेरे जो नोट से उसमें साइड में लिख लेना त आपको दिमाग लगाने की ज़रूत नहीं बड़ेगी इसलिए मेरा परफस यह है कि जो भी में चीज़ें आपको समझा रहा हूं उसको कंसेप्चिली समझाओं ताकि आपको दिमाग में उसका लॉजिक बैट जाएगा उस समय आपकी जो चीज़ें वो एक लॉंगर टम त पर अपने कौन कौन चोवर में देखिए एक हमने देखा रीशेल पाइस में अच्छा सा एक्जामबल समझा दिया एक लास्ट में अपना टांदक्शन नेट मार्जी में इसकली यह कहती है कि वो सकता है कि मैं एजर कंपनी जब किसी को माल बेच रहा हूं तो अपना जो नेट पॉफिट मार्जी नहीं अगर आप ऐसा भी करोगे तो आप यह देखो कि आपका कोई मार्जी सरकान ने कहा क्या क्या करो अब दूब्रेटिंग अ उठ्ट मेफट में क्या कर दो एड कर देना ठीक है to जो मैं माल बेच रहा हूं और इस केस में तो आप जो आपको जो नॉमल जीपी मार्जिन है वह आपने अपने दिखा रहा है तो सरकार ने कहा कोई दिखती है आप क्या करो किसी दूसरे एंटरपैस को पकड़ा जो सिमिला तरह का कूर्स बीच रही है दूसरे पार्टी को तो कर दो यह आपके एक्शल सिल्पाइज होगी और अपरेटिंग कॉफिट मार्जिन का मतलब क्या है अपरेटिंग कॉफिट अपन टोटल कॉस्ट इन्ट इन्ट इसमें ने यह देखा कि भाई मैं असूसे एंटरपाइस से पर्चेस कर रहा हूं किता है कि सौरवे पे अच् अपने पर्चेस कर रहा हूं कि सब्सक्राइब कर रहा है और यूज कर रहा है और उससे मैं निका ली एक बोले तो लेकिन मुझे पांस तरह की डिफेंट मिल गई तो मैंने पर्चेस कर रहा हूं उसके अलग अलग पर निकल के आ रहे हैं तो अगर एक अगर आपको यह समझाया है कि अगर आप क्या कर रहे हो किसी एक ALP method को यूस कर रहे हो आपने एक method को यूस करा और एक method को यूस करने से आपको जो जो है more than one AP मिल जाती है तो अगर आपका जो एलपी मिलती है वो up to five है तो आप क्या करोगे आप सबका mean करोगे तो example दिखना मैंने एक associate enterprise से purchase करी और sale दिखाई अपनी purchase दिखाई 100 रोपे की अचा उसी यह में मैंने क्या करा पांस तरकी अनलेक्टेट पाटी से purchase करी थी वही similar item और पाइस के ततर रखा है 40, 41, 42, 43, 44 अब ELP क्या लिया जाए तो सरकार के दे कोई दिख्कत नहीं है आपका जो यह ELP निकल के आने different ELP वो up to five है तो आप क्या करो इन सबका mathematical mean करो तो सरकार ने कहा 41 प्लस 42 प्लस 43 प्लस 44 divided by five पर दो जो आउंट आएगा वो आपकी क्या हो जाएगी ELP हो जाएगी उसको compare करना किस से 100 रुपे से compare करना और आपका income increase हो जाएगी इन दोनों के difference से ठीक है तो वही चीज कि अगर एक method से एक method को use करने से एक से जाधा ELP निकल के आ रही है तो अगर up to five है तो क्या रेंज को सकते होता है वो ऑपन थोड़ी दर में आगी देखते हैं तो सरकार बिसे के लिए कि जब आप E.L.P को निकालोगे क्या करोगे जब आप लबाए जो आपने से लिया अपने प्रस टार्प्र ट्रक्षिंशन करा नूइर पड़ेगा टओए तो पीर ओडर ये उसे गली जब टो लेकिन तरह के मेटड कौन से मेटड री कॉस्ट मेटड और इस ने उसी अपने ने प्रेटा शुर्ण आपको नहीं है कि इन तीम मेटड में आप करने कर देटा यूज का सकते हो या फिर प्रीएश सब्सक्राइब तो मैंने आपको दो चीज़ बताई कि अगर आपको अल्पी निकाल नहीं है तो आपको डिटा कर लेना पड़ेगा जिससे आप अपने टांडिक्शन को अगर यह तीन तरह के मैथड है तो आप अगर चाहते हो तो आप इमिडिटली प्रिपिएस यह मतलब जस्ट का डिटा अलाओ उनली इन केज जांपर डिटामेश्ट ऑफ एलपी इस दन उजिंग टांडिक्शन अपाजी मेतड रिटेल पाइस मेतड़ रिशेट पाइस मेतड़ एंड कॉस्ट प्लस मेतड़ टीक है इसी समझवा गई का नहीं तो इन तीन तरह की मैथर्स में आपन ज मैं आपको बताया कि भाई वह यह था कि अपने पास करेंट यूज कर दिया इंकम बढ़ा दिया अचा हुआ यह कि कि किसी आगले साल में खुल गया इसस्मेंट कि इस फिटाय से किसी आगे अगे अज़ेंट किसी एक औरोट कर रखेते सकार के महथा हुआ अगर अगर आपका वेस्मेंट निकाल पड़ेगी जो अपने प्रिवियर से बीडिटा निकाल रहा था उसको ignore कर दो ठीक है का नहीं समझना आ गई आपको वापस simple language में समझा देता हूं कि current year में मैंको ALP निकाल नहीं थी मैंने previous data यूज करके ALP निकाल दी करके इस current year के data पर निकालूँगा और प्रिवेस यूज करेंगे इन और करेंगे तो वहीं चीज कहना चाहिए इदर क्या कि वह देटा इन्ट करेंट यूज करने पड़ेगी इस सब्सेक्वेंटी अवेलेबल एद इनिशली मर रहा था तो मेरे पास प्रिवेस यूज कर लिया था जब असेस्मेंट खुला मेरा मुझे असेस्मेंट करूंगा और आपने प्रिवेस करने से अब देखो मैं आपको बताया था कि अगर आपका कि अबार यूज करने से अब को क्या करना हैं अब क्या करो मेरा निकर्ट कुण Congड़ के आया कि 42 बाट इन दोनों का डिफरेंस कितना है इन दोनों का डिफरेंस अगर आप देखा जा है टो रूप या 50 तो सरकार कहते हैं कि देखो आपका जो एक्षांडिक्शन पाईज है जो एल्पी उसमें चोटा मोटा डिफरेंस है तो उसको इग्णॉर कर दिया जाएगा अगर तीन परसेंट से ज्यादा का डिफरेंस है तो आपको क्या करना पड़ेगा तो मैंने अभी पर्चेस तो सरकार करते हैं कि देखो आपको इसमें डिफरेंस है एक्षांडिक्शन पाई और एलपी में वो तीन परसेंट से ज़्यादा का है तो आपको क्या करना पड़ेगा एल्पी करना पड़ेगा और जो आपकी अबरेज एल निकल का ही मतलब 42 यहीं आपके अपके अपके ए तो जो मेरे एवरेज एलपी है अगर उंदनों का डिफरेंस अप्टू 3 परसेंट तक है तो अगर मेरी एवरेज एलपी 97 तक निकल क्या रही है तो सरकार बोलती कोई दिखत नहीं है आपको एजस्मेंट करने की जरहत नहीं है आपको चलने दो फालतु दिमाद खराब मतलों अगर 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 आपको कुछ नहीं करना एजस्मेंट करना पड़ेगा अब अब बात करते है अगर मतलब क्या है बहुत सी बाते में आपको समझा देता हूं आपकी जो भी निकल क्या करोगे उसको असेंडिंग और में अरेंज कर दोगे जो भी आपको बताता हूं क्या ओपक्या क्या निकल गई फ़र एकशांबल 40 41 42 43 44 45 कितने निकल गई छे एल्प निकल गई चाहर पांट च तो मैं क्या करूंगा छे का thirty परसे निकालोंगा और छे का सिस्टी फाइप परसे निकालोंगा। सरकार मुझे कहते हैं कि अगर आपका actual transaction price इन दुनों के बीच में fall कर रहा है तो कोई करने के आपको ज़रुद नहीं है उसी को बीसिकली अपन एल्पी मानते हुए आपको जो है रिलक्सेशन दे देंगे ठीक है तो सरकार ने कहा कि आप क्या करो 35% निकल क्या रहा है तो सरकार कहती है कि अगर आपका अगर आपको जो है चे का मीन निकालना पड़ेगा मतलब आपको मीडियन निकालना पड़ेगा बीसिकली मीडियन बोले तो सिक्स का 50% करना पड़ेगा सरकार ने कहां सिक्स का 50% कर दो पिताद है थ्री सरकार ने कहां सिक्स का 50% कर दो बेसिकली क्या निकली आएगा आपको बताया क्या कि अगर अगर आप देखोंगे लोजिकली मैं आपको एक शीच बताई कि इसका मतलब है 123 123 बोले तो मेरा मीडियन होना चाहिए यह लेकिन सरकार ने क्विस्ट कहा और वो ट्विस्ट कहा है वो देख आगे सरकार के तुष्ट देखना सरकार कहती है कि अगर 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 35% 50% 65% क्या है फूल नंबर है तो क्या करने पड़ेगा एवरेज जिनना पड़ेगा और वेल्यू ऑफ डैट ओल नंबर इसका मतलब यह रहा इसका मतलब यह रहा कि भाई देखो 6 का 50% करा मेरा कितना निकल के आया है तो बेसिकली मैं देखूंगा 3 कौन सा है एक तो यह रहा 1 2 3 3 यह रहा लेकिन यह तो होल नंबर है ना होल नंबर बोले तो 3.55 तो कुछ नहीं आया ना 3 आया मदब 3 होल नंबर है तो सरकार कहती है इसकी वेल्यूू 3 की और की वेल्यू ऌनलो ॉस्त फ्यक्त बिस्त ट्विस्त वेश्ट कि अगर 35 टी परसेंक wann 50 पसंट और दोनों कट्रों अगरा अगर एको चीज में सब्सक्राइब से और को इस चर्वरे मैं आ पड़िश मेरे मों धकरला फिरच्वण अगर वस्सक्रेक्ष है अगर बाई शिक्स का 35 पर संगो तो बन पॉइंट अपने अज़र सुम करते हैं कि बन पॉइंट निकल गया तो आप सरकार ने जब कहा कि अगर यह ओल नंबर नहीं तो आपको करना पड़ेगा वैल्ली आप नेस्ट इंटीजर विल भी गूंसिट तो अगर आप अगर निकल कर रहा है तो यह रवन यह रट टू यह रट अभी वन है यह टू है वन पॉइंट तो बीस में यह ना तो सरकार ने कहा कि वह नेक्स्ट आपको नंबर ना वह क्या वाल लिया जाएगा उसको पर 35 पर संग क्या होता है कि वह सबसे पहले तो आप क्या करोगे आप सब्सक्राइब एक यह कुछ बड़ेक्श रेंज की बीछ में है तो मेरी क्या पनघे लिकमे लेकिन अगर मेरी सब्सक्राइब पिस्रेंज के बाहर है छू सरकान आप सिसे जोब्धि आपकी वाल्यू से कि जो भी आपकी टोटल वेल्यूज है उसका क्या कर से मिल जाता है होल नबर मिल जाता है तो सरकान नहीं का समझा पर चाहिए बहुत लॉजिकली बहुत चैजी चीजे समझा दि सबिस्सक्राइब क्या होता है है बहुत आसन चीज्ज आप लोग वैसे टैटरफिव चैप्टरी सब्सक्राइब सब्सक्राइब है यह जाव होगा है इसका करने वर in है कि यह दर पूरी का निया गई आपको अपने देख लिए कि इंटरेंशन क्या होता है तरीके से निकल सकती है उसके बाद हमने देखा एक मेथर से अगर आप तो अपट फाइव यह तो पर में पड़ेगा और पांस से ज्यादा अपने पूर आपको संजा अ आप देखो मेंूप इसे कर लिए मुझे क्या कहता है कि बही में में अपनी किताबों में अपना पॉफिट तिखाया सौरुपे मैंने अपने रिटन बढ़ दी अच्छा एसेचिंग ऑफिसर जो मेरे रिटन को वरिफाइए करता है कि बढ़िए और उस ऐसेचिंग ऑफिसर को लगता है है क्या रगता है कि इस बंदे ने बलत तरग पर रखेंट एप टांसेंग ऑफिसर होता है उसको वह तो तो देख के और इसको देख कि इसने सही तरह से ALP के टांक्शन करेंगी, नहीं करेंगे, ठीक है, तो AO मतलब क्या होता है, AO मतलब है assessing officer, AO मतलब basically है assessing officer, AO मतलब basically क्या है assessing officer, तो AO Mimaker reference to TPO, AO जो है TPO को कह सकता है कि आप क्या करो, इसकी ALP निकाल करेंगे दो, यह option किसके बास हवेरे बनी है, SSC के बास हवेरे बनी है, SSC को ALP खुद निकालनी पड़ेगी, अपने CA से निकलवा सकता है, लेकिन जो assessing officer होता है, जो मेरे return को verify कर रहा है, वो transfer pricing officer को कह सकता है कि इसकी ALP निकाल के दिखाओ, कि इसने सही ALP निकाली है, कि निकाली है, यह तो गया पहला point, दूसरा, AO को जो को कमिशनर का approval लेना पड़ेगा, before making such a reference, तो AO को, अगर reference देना है कि इसको TPO को, AO अगर TPO को reference देना चाहता है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, approval लेना पड़ेगा, Principal Commissioner of Income Tax, Commission of Income Tax, ठीक है, अच्छा, TPO का मतलब क्या है, TPO का मतलब है, JDA, Joint Deputy of Assistant Commissioner, Joint Commissioner, Assistant Commissioner, और Deputy Commissioner, TPO बन सकत अब देखो, TPO can also determine the ALP of other international transactions identified subsequently in the course of proceeding before him not available in respect of SDT, क्या मतलब है देखना, यह रोहन कर गया, handsome उंडा, इसने जो है क्या कर रखा है, current tier में, अपनी ITR में, income tax return में बताया, current tier में इसने अपनी income tax return में बताया, कि मैंने A, B, C, B और E, इतने तरह के transaction का रखे है, ठीक है, मैं अप income tax return में क्या कर रहा है, वेरिफाय कर रहा है, AO मेरे return को verify कर रहा है, AO ने क्या करा, transaction A, B, C, transaction ABC किसको refer कर दीए, TPO को refer कर दीए, TPO को refer कर दीए, और TPO को कहा कि verify करो, तो TPO को AO कहता है कि रोहन गरने ABCDE पांस दरके transaction कर रहा है, आप ABC को verify करके लोग कि इसने ALP सही निका लिए, तो पहला point कहना यह चाता है कि अगर TPO चाहे तो अगर TPO क्या करें चाहे तो D और E को भी मुझे यह बताता है कि अगर TPO verify करते समय जब TPO क्या कर रहा था ABC को verify कर रहा था और TPO को बता चलता है कि कोई F पर रखके कोई transaction था जो डोन करने report नहीं कर IETR में तो TPO क्या कर सकता है इस F की भी ALP को cancel करके adjustment कर सकता है तो आयोग आपको डोन adjustment समझ में आ गए पहला आपको simplify लेंगे जो सम्दाना अधर भी था और इसके बाद मैं आपको twist मिले गया ठीक है तो पहला मुझे यह बताता है कि भाई TPO कर सकता है जो रोहन करने रिपोर्ट तो करे हैं लेकिन यह उन कि अब देखना आगे कि आपको दिमाग नहीं लाग सकता है यह को अच्छे से मान लेना पड़ेगा और यह को जो है उसकी बाद विश्वास करके अपने उसके को फॉलो करना पड़े है तो यह भी बहुत इंपॉइंट पॉइंट है आपके एक्जामें टेस्ट करता है इंपॉइंट पॉइंट है यह जो अपना टीप्यों का ओर्डर होता है वह बाइंडिंग होता है यह उपको कुछ दिमाग लागने ही जिर्वत नहीं है कि देखन अगर यह उने क्या करा है तो टीप्यों को अपड़े इस एक्सपार्यूं के साथ समझ में आ जाएगा और यह जो पॉइंट है आपको आपको समझ में आ जाएगा तो गाइस बेसिकली अभी तक क्या देख लिए कि जो है क्या कर सकता है अब बात करें जा रहें अपा की एफ और अपा का मतलब बीसिकली यह है कि मैं एक कंपनी हूं मैं बहुत सारे इंटरेशनल कर लेते हैं जो भी फ्यूचर कोर्स करने वाला है इंटरेशनल टांडिक्शन से करने वाला है बीसिकली और आगे बढ़ते हैं जो यह अपा कौन अप्रूब करेगा सरकार अप्रूब करेगी उसके अलावा देखो अगर आप आपको फॉलो करते हो तो आपका जो है प्रू दिखाना पड़ेगा अपने मुक्साव हो काम तो सरकार केंते कि वहर साल अपनी किसी ऐसे पर्चिस करते हो सरकार केते हैं कि साल के चालू होने के एक दिन पहले आप क्या कर सकते हो बिसीकली एप्रिकेशन कर सकते हो गर तो सरकार ने करता हूं कि मुझे सिर्फ दो साल करने हर साल में अपने अग्रिमेंट कर लेते हैं कि जो भी मैं यह दो साल में टांडिक्शन करूंगा वो बिसिकली क्या होंगे एक फिक्स अलपी पर डिसाइड होंगे जो आप अग्रिमेंट में बता दोगे अगर अगर आपको जो तो आपको फीज देनी पड़ेगी अगर आपके जो त्रांडिक्शन आप करने वाले वो वह 100 करोड तक हैं तो आपको फीज देनी पड़ेगी 10 लाग ट्रांजिक्शन्स अगर 100 पर से जाद है अगर 200 पर से जाद है जो भी अग्रिमेंट में आप एंटर कर लिए तो किस पर बाइंडिंग हो गया एप्लिकेंट बाद में जाते यह नहीं कह सकता कि अग्रिमेंट वह ज्यादा है अग्रिमेंट इंटर हो गया तो किस पर बाइंडिंग रहेगा है अग्रिमेंट बता रहा होगा कि इस तरह के टांजिक्शन्स करने तो उस तरह के टांजिक्शन्स करने पढ़ेंगे अच्छा आपको झोने अग्रिमेंट के टीक्शन्स यह करें तो सामने वाला बंदा चारेगा तो यह नहीं का एंडध है तो आपने इंकस सुमेट करईगा तो तो सामने वाला बंदा छो है जो है मतब्क्न इंक्स अर से क्या करेगा वरिफाय करेगा तो जो आपने इनका अनुल कंप्लाइंस अर्ड़ करेगा उसके वह वह आपने जो रिपोर्ट ने बता रहा है वह सही है की नहीं है और तेक्षेसी है अच्छा आगी देखना आपने अपना एंटर कर लिया किसे बाइफ या सब्सक्राइब करेंगे अगर आपका जो अगर आपके प्रोजियों साथ लगेंगे नॉर्मल प्रोजियों साथ हो जाएंगे नमबर टू पॉइंट जिस दिन से आप अपन चर्प्रोजियों साथ इस सब्सक्राइब करेंगे अपन पर ऑन सब्सक्राइब करेंगे速द लिए प्राइब करेंगे टीजियी अवह और यह चीज आव जागे बढ़ाएंगे और यह चीज आ हां से आपको किसे में समझ आएगी अभी समझ नहीं तो इसको बूल जाओ कोई दिक्कत नहीं है फिर देखो यह रखा है कि वे दर पीड ओफ लिमिटेशन तो यह वाला पॉइंट जो है यह भी आपको असेस्मेंट के साथ समझ आएगा तो इसको रिवाइस करोगे तो आपको सम ओफ करने ही deal हो तो सरकार ने कहा डिया क receivers 4 स्काल का आपकर करना चाहते χरों खल लो तो सरकार ने कहा कि क्या किया एप पिछले चारों साल ओफ सकते हूँ आपोँ पिछले चारो साल के पड़ेगी अप्रस्पेक्टिवली अचाहा देको पिछले चारो साल के अंदर जो इंट्रेंस टांडिक्शन हैं वो सेम है वो सेम है किससे जो अपने अपा में एंटर करें हैं तो दैकें紅 for all the rollback area is punishedных by the SSKPım SilverStath, सरकार केते हैं कि पछले चारो साल के आप क्या कर सकते हो लेकिन condition यह है Uh, अपने इंकम को रिड्यूस नहीं कर सकते सरकान ने क्ला कि अगर आप अगर पायदे के लिए ही कोगा तो अगर तो अपनी प्रिडीजिक नहीं होगा अगर किसी पर्टिकलर पूइस यह का अगर किसी पर्टिक्लर प्रिवेस एर का डिस्टेंट किस ने दिया आइट ने दिया है आप असेस्में वाले चप्टर में पढ़ोगे कि कुछ हिरार्की होती है कौन कौन से हिरार्की होती है एक होता है फिर उसके उपर होता है CIT appeals ठीक है अभी लोगों ने क्या कर दि सब्सक्राइब किसी पर्टिक्लर में क्या होता है आइट ने आपका डिसिजन दे दिया एलपी के रिगार्डिंग तो आपको जो है रोल्डेक एपिक्वल नहीं होगा तो देखो क्या रखाए डिटामिनेशन ओफ डिटामिनेशन ओफ एलपी सब्जेक्ट मेंटर अपील इतर आप आपके रोलडेक उससे प्लाइं नहीं होगा तो दो जगहा पर जब आपके इंकम रिट्यूस हो रही है या फिर या फिर या फिर या फिर प्रफिर और पस कर दिया है ठीक है अचाए एक और चीब समझना रोलडेक इन केस हो मजर ए दी-मरजर देखो आजूम करन सब्सक्राइब करो कि अगर आप लेना चाहिए अगर आप लेना चाहिए अगर आप लेना चाहिए जिस साल आप एप्रिकेशन दे रहे हो तो देखो करेंट में क्या हुआ अगर आप लेकर क्या है क्या है वह लेकर सकती है जो कंपनी और यह एक्शामपल देखना दूसरा इक्जामपल क्या बता रखा है एप्रिकेशन माज़ो गोई एलिमिटेड में एप्रिकेशन में तो क्या कर सकती है एक्जिस्ट करती थी और अभी एक्जिस्ट करती थी और अभी एक्जिस्ट कर देखो अब देखो आज़ेडेडी में तो पौन अप्लाय कर सकता है आज़ेडेड एक्जिस्ट नहीं करती थी रूल्वें कर सकती है अब अब क्या बोले तो मैंने व्यूंप क्या कर सकते हैं अब आपने रेटरन कर सकते हो जिसके अंदर आप 100 के जगा 80 पर टकर करके बाकिका रिफंड कर लो कि अगर आपने और फाइल कर दी और एनी प्रिविए से टू इंटर करा था ठीक है लेकिन अभी तक एंटर हुआ नहीं था तो आपने क्या कर दिया जाएगा अच्छा देखना हो अजगरोऊ कर देख सश्कार के दि कि कि किन पाड़े अपने चेप्टर में तो किसी पॉजब करते हैं वह 12-1 का असेस्मेंट, 2019-2020 का असेस्मेंट आज एउने खुला और वो पेंडिंग है, पेंडिंग बोले तो असेस्मेंट का वादब ऐसे समझ सकते हो कि इंकम टेक्स ऑथर्टिक्स को लग रहा है कि पर्टिक्लर ये 2019-2020 में आपने थोड़ा इंकम को कम ज़्यादा दिखाया था तो कि भी AO को आप क्या करना पड़ेगा, AO re-assess करेगा सच एयर असेस्मेंट ऐस पर अपा, तो किसी पर्टिक्लर येर का असेस्मेंट क्या हो चुका है, बिसिकली कॉलेडी कम्पीट हो चुका है, बिफोर दा एक्सपाइरी ओप्र अलाओं फॉर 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 फॉ तो सब्सक्राइब करेगा और फिर से उसकी साल इससी पुसक्राइब पॉर टाूर उसक क्या कर सकता है इसको और पास कर सकता है अच्छा टाइम प्रियेड फॉर कंप्रिटिंग कंप्रिशन ऑफ पेंडिंग असेस्में और यह सेस्में से एक्टेंड बात कर रहा है तो अभी आप इतनी टेंशन मत लो अभी आपको दिमांग लगाने की जरूद नहीं है जब आप असेस्में वाल केसिस होते हैं तो अब अब इधर अपना आप पूर आओ गया बेरी इंकम को बढ़ा रहे हैं अगर मेरी इंकम कमोड़ी तो अपने लगाते हैं क्या नहीं लगाते हैं तो देखो आपने क्या करा आपने बिसीकली पर्चेस दिखाई 100 रुपे की सरकार कहते हैं पर्चेस दिखेगी 80 रुपे की इसका मतब यह है कि जब आपने यह क्या कर आओगा 100 रुपे के एंट्री के पास करेए उगी पर्चेस अकाउंट डेबिट टू बैंक ऐसका है आपने 100 रुपे अपनी अगर क्या करोगे अगर आप नहीं लेके आओगे तो हम आपसे जो है किसपात का इंट्रेस्ट हम यह मान लेंगे कि 20 रुपए आपने सामने वाले को लोन दिया है यह लोन दे लिए जिसक लिए इंट्रेस्ट की इंकम आपके जो है क्या होगा है अग्णा परिक्स जब तक कि आप एक्सेस पैसा वापस नहीं मंगा लेते हैं, इधर तका नहीं सेंजन आ गई, अच्छा एक और चीज समझना, कर सकते हो कि मैं 20.9664 पर सकता हूं तो अगर आपने 20 रुपे पे क्या करा ये एडिस्म टेक्स पर दिया तो सरकार के दिये आपको कोई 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 दिक्कति आपको पैसा मंगाने की जरूत नहीं है इदा तका नहीं सब्सक्राइब की इस पर अगई तो सकेंद्री इस्में नपको बता दिया सेकेंडरी अज्जेस्मन का मतलब है कि हम लॉन हम यह मान लेंगे को आपने लून दिया है और आपको अब सांतर इंडिया कई है टीक है किया टेली एकशेस हो जाएगा थे ख़ी स्टाइगा क रख़ोगा सब्सक्राइब हता है करेंगा अभी कि था मेरा थे एक्सेस बनी हो जाएगा इंडिया क्या पैसा नहीं मंग आया तो यह मान लिया जाएगा कि बिसकेंड डिविटी मान सकते हैं अलग अलग चीज़े मानती है कोई कंट्री यह मानती है कि आपने क्या करा है सामने वाले के अपने करती है सामने वाले को लूश ऑसे ब्यास हो जाएगा ब्रहों कि करना पड़ की नहीं अपनी पीओं किसी के पाप की नहीं, I'm one bottle down, all right, तीलो मेरे साथ में, ओकेई, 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 अब देखो, कहा कार अपनों को second adjustment करने की ज़रू हता है, second adjustment का मतलब क्या है, कि हम यह मान लेंगे, कि आपने सामने वाले बंदे को लोंग दे दिया है, second adjustment कब काब होता है, देखो, आपने प्री जब I-Tier भरी, तो आपने सू मोटो adjustment कर दिया, प्राइमरी adjustment का मतलब है, आपने 20 रुपे से बढ़ा दी, आगे देखना, सरकार ने कर दिया, या फिल अपने कर दिया, या फिल अपने कर दिया, या फिल अपने पता चला, या फिल अपने एंटर कर आपके दूर पता चला, सरकार ने कहा रखा है, कि अगर कोई manufacturing company, क्या कर दिया, इसको भूल जाओ, आपके काम पर बिल्कुल नहीं है, तो देखो, मैं आपको एक चीज़ बढ़ाई थी, जो 200 रुपे सामने वाली company के पास है, आपको 90 दिन के दर मंगाने पड़ेंगे, 90 दिन कहां से काउंट होंगे, तो देखो, 90 दिन काउंट होंगे from the due rate of ROI, या फिर date of order अगर primary adjustment made by the AO या फिर appellate authority, तो अपने उपर देखा था ना, कि भी primary adjustment काउंट कर सकता है, तो सरकार कहती है कि 90 दिन काउंट होंगे, 90 दिन काउंट होंगे from the due rate of ROI, या फिर अगर अगर पैसा मंगाना पड़ेगा, अगर पैसा नहीं मंगा उपको तो क्या हो जाएगा, यह मांगे जाएगा आपने loan दे दिया है, ठीक है, एक और चीज़ दिखना, अगर आपने 90 दिन के अंदर पैसा नहीं मंगाया, 90 दिन के अंदर पैसा नहीं मंगाया, तो क्या हो गया ब्याज लगना चालो हो जाएगा, और ब्याज किस दिन से लगेगा, इन पटिक्लर डेट से लगना चालो हो जाएगा, ठीक है, तो 20 देन के पैसा नहीं मंगा होगे 90 देन के दर लॉचिकली होना क्या चाहिए ज़िए लेकिन सरकान का नहीं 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 ब्याज रगना चालू हो strict सकते यह जो पोइंट है और है कि अगर आपने पैसा नहीं मंगा एक आड़ आपकी वज़े से हुआ तो अगर अपा की बज़ेस हुआ तो 90 से काउंट होंगे वो दिखना तो अगर अपा अगर अपा एस बिन एंटेट विफोर दुट अफ आर वई मजब आर वई की डेट अभी तब खतम नहीं हुई है तो अगर अपा अपका अपा एंटर हो गया था अगर आपका एंटर हो गया था अगर आपका एंटर हो गया था अपा वस एंटर सरकार के थी क्या एंड ऑफ इंटर हुआ था उसके करना और अगर पैसा वैसा नहीं मंगाया तो क्या हो जाएगा इंटरेस्ट लगना इजसे ही चालू हो जाएगा है अगर फ़रगी मेंट बीच में क्या है तो मियूचल करते हैं उस अग्सेंट को उस कंव्र्व कर लेते हैं तो सरकार कहते दिए जिस दिन क्या हुआ को ने ओने मैं एपकीछ दर आपकर पांच्या कीसट फेस्प पर लगना चालो जगा सरकार के लगए अगर आपका इंट्रेयन रूपीज में तरा तो यह रच किया वो देखते हैं अगर इंडियन रूपीज में अब आ था थी कि कि आ सब्सक्राइब कर देना और अगर फॉरन रुपीज में टांडिक्शन कर रखा है आपको कोश्चन हमेशा दे रखा होगा कि सिक्समद्र कितनी है और वन यह इसब्सक्राइब कर रखा है अगर आपकर टांडिक्शन फॉरन रुपीज में तो आप क्या करोगे ताकि आपको इंटेस्ट निकालना उस पर सरकार के अगर आपने कोई टांडिक्शन फॉरन कर तो उसको convert कैसे करोगे तो TTVR of such currency on the last day of the previous year ने मिजदा IT was undertaken तो जिस साल आपने international transaction कर रखा है उस साल के previous year उस previous year के last day पर आजाना मदब 31 मार्च पर आजाना और उस दिन देखना की भी TTVR rate क्या चल लिए थी तो यह भी कोछटन आपको दे रखे होगी तो अगर मैं foreign currency को खरीदता हूं तो TTVR court होती है तो TTVR of such currency है उन्दर आज यह तो previous year आप क्या कर लेना पपड़ लेना उससे आप और foreign currency transactions को एने रुपेज में convert करके यह वाला ब्याज लगा देना ठीक है मैं आपको इछ चीज बताई थी यह आपके पास ऐक option है कि आप क्या कर सकते हो पैसा मंगाने की मजए चाहिए तो असे ऑपके ऐस option है वह आप पैस नहीं मंगाना चाहते हैं तो आपके क्या कर दो अब सरकार केती है कि जिसभी साल या जिसभी पटिक्लर डेट पे इयर में आप क्या करते हो यह additional income tax प्री कर देते हो उस साल से हम आपका इंट्रस रागाना बंद कर देंगे अगर आप additional income tax पे कर देंगे आपको second year adjustment का लेगी जरुदत नहीं है secondary adjustment का मतलब यह है कि दीम लोर मान लिया जाएगा and there is no interest from the date of payment of such tax इसका मतलब क्या है कि इन एनी केस हमें इंट्रेस्ट को complete करना पड़ेगा up to the payment इसका मतलब यह है मैं आपको जो example बता है कि 90 दिन के आपको समय दिया 90 दिन कदर पैसा मंगा लो आपने पैसा नहीं मंगा तो आप इंट्रेस्ट लगना चालो हो जाएगा जिस दिन जिस दिन आप क्या करोगे पैसा मंगा लोगे या फिर इंट्रेस्ट लगना बंद हो जाएगा तो इंट्रेस्ट लगन तो चालो हो गया अब सरकार के थिए कि आप क्या कर सकते हो या तो पैसा मंगा लो पैसा मंगा लो कि तो इंट्रेस्ट लुग जाएगा लग तो देखो अभी तक आपने यह दिख लिया था कि भाई एडिशनल इंकम्टेक्स आप पी कर सकते हो अच्छा जो आपको ना कोई इसका मदब ही है कि अगर आपने पैसा नभी दिन कद नभी मंगाया तो यह नहीं माना जाएगा कि आपने लोन दिया है और आपको इंटेस्ट करने की जरूत नहीं है अच्छा मेरी बात बड़ी दान समझना सरकार ने कहा कि कोई भी बंदा अगर क्या कर रहा है इंट्रनेश क्या कर रहा है उसको क्या करना पड़ेगा एक और समिट करने पड़ेगी मतलब सी एक और रिपोर्ट देगा कि इस बंदे ने जो भी इंट्रनेश टांडिक्शन करें वह कि आप रहे हैं सब्सक्राइबगा करना पड़ेगी समिट करना पड़ेगा फ्रॉम प्रॉम सीए ओके यंडिक्शन की बात करते हैं तो भी अपने उपपर देखा था कि अगर आपने जो है डॉक्मेंट से नहीं समिट करें विदिन टैन डेस्ट आपको पैनेटी देनी पड़ेगी टू पर लगेगी एक लाख रुपी की ठीक है पिर एक और चीज़ समझना कि अगर आपने क्या करा इंट्टेशन टांडेक्षण को पैनेटी लगेगी तो सरकार ने क्याचीज़ कही कि पाई तो अगर आपने डिपोर्ट ही नहीं करे तो क्या होगा टू पर लगी ओफ टन्र अवा देनी पाड़ेगी पढ़िए एक लिटी क्या देखो कि टो वर चुड़ेट्व परसन आपक्स ओंद अंडर रिपोर्ट इंकम् तो कित्ती पेलिटी होई एक यह पेलिटी होगी ट्वर्य टांटि और यह हो जागा ट्वर्ट परसन अफ टेक्स वंद रिपोर इंकम् अपने केस में अपने केसर में अंडर रिपोर्टें कि तीया रही ती हमिए 653 लां मे subscriंजननकी करने पड़े इस मेज़िए इससे पुरी का निहीं श्सवां गई इत्मार्च्ट अप्का बताए कि बाई अगर अपने केस prise नहीं करें तो किती लगे कि टू परसंद वाली अगर आपने इंट्रेशन को रिपोर्ट नहीं करा तो एक और पर सेंट ऑफ टेक्स ऑंड़ अंडर एंकम एक और चीज समझना आपने रिपोर्ट फणिश ने करें तो एक लाग्र पैनल लगी जाएगी अचा अपने उपद द नहीं करें तो टू पसन देट वेली ओफ इंट्रेशन देटी लगी आपने इंक्रेक्ट इन्फोरमेशन मेंटेन करी आप सब्सक्षाइब करना इस सारे इंपोर्टेन इसको ध्यान रखना बूलना मत अचा एककोची समझना आपने कोई और इपर फणिश नी करी तो कि पै करते सरकार को पता नहीं चलेगा और अपन एक लाग रुपे की पैलिटी देके बच जाएंगे सरकान ने इस चीज को पकड़ डिया पर सरकान ने क्या बोला कि अगर आप क्या करते हो कोई टांजिशन चुपाने के लिए और रिपोर्ट फणिश नहीं करते हो तो एक राव करें नोच पर यह कांपर है इंडिया में एक दुबई है एक यू ऐसे है एक सिंगापुर है सिंगापूर मैंने बहुत सेरी क्या खोल रहें किया है इसके अ आपने एक चीज़ देख लिए कि किस तरह से लगेंगे अब एक और रिक्वामेंट है कि जो भी कंपनी जो भी कंपनी कि क्या है बिजनसे पूरे आल ओवर फैले हुए है उसको क्या करना पड़ेगा कंट्री बाई कंट्री पोर्टिंग देनी पड़ेगी मतलब क्या है वो द में मतलब क्या है कि अगर आपका बिजनस पूरे वर्ल्ड में चल रहा है तो सरकार को बताना पड़ेगा कि वह का वर कंट्री में जाहां डिबें मेन क्या बिजनस ए और नमबर तू कितना कितना परफिट हो रहा है अचा अजलर इंड्डय में आपको बताने कितना एक एक कि अपने क्पर रेंच करता था कि इंडिया मेंespère गहां मेक्सिव OFF क्या मतलष कansा मेरी दुबाइल मुझे सग्व होगई je हमें आपकी पूरे विजनस के पूरे बिजनस की नॉलिज चाहिए यह बिजनस आपług में कहां चला रहे हो उसके आपको नॉलिज देनी पड़ेगी अच्छा नॉलिज किस तरह से मिलेगी देखो वर्ट मुझे डीटेल में इंफ़ॉर्मेशन देनी पड़ेगी जो मेरी कंपनिय वर्ड में उसका पॉफिट कितना है उसका इंपवएज को इतने इंपव्ए जितनी सौ रूपी की इंकम लिए तो सरकार इंपविश को दिखंव हो उसमें और को रिजन है क्या तो आप द सब्सक्राइब कोई दिखते हैं आप दुबाई में दिखा दे हो कि आपके इतना प्रफिट कैसे हो रहा है तो कंट्री बाइब कंट्री पॉर्टिंग में तीन त्रा के डॉकमेरेशन होते हैं अपने पड़ भी यह तीनों एक तो अपने पड़ा लोकल फाइल एक जिसको अब जुम करते हैं क्या है यह इंडिया है यह यूस अ है यह सिंगापोर है क्या यह इंडिया कि यह यूस वर सिंगपोर अब यह इंडिया में जो इन जो जो भी यूटी है उसको बनाती है आपको बता है इंडिया सपनी से अंदर के इंदर का मतलब क्या है असुक्ट एंटरपाइस ओस पर इंटरिया होते हैं तो बेसिकलर सरकार ने कहा क्या parent entity हो आपकी जो भी associate enterprise है आपकी जो भी क्या है आपकी क्या हो जाएगी constituent entity हो जाएगी तो for example रेक्जामपल है इसका नादर के तीन सबस्री है टीनों सबस्री क्या होगी मेरी constituent entity हो गई इसमें एक कंडिशन ही है जिस भी कंपनी जिस भी कंट्री की रेसिटेंट है तो पर एक्जामपल यह जो पर इंटियन गवर्मेंट को क्या कि रिपोर्ट की समीट करेगी इंडेन गवर्मेंट को कौन इस यह इनसे इनसेपटाइट इंटियए यह सीदे रिपॉड को तो जो जो भी रे रिपोर्ट tratar वो क्या करती है से इन्डियेन गॉर्मेंट को je इंडिया है उसे से अगेरिमेंट परहुए किस बात का agreement का रखा है कि जो भी company हमारे यहाँ पर resident है उसकी cbc report हम आपके साथ share करेंगे ताकि आपको भी पता सेल जाए कि जो यह particular company है जो यह particular company है इसके globally कितनी branches है इसके कितनी इंकाम है और हमने क्या बता है कि हम agreement कर लेते हैं इन countries के साथ कि जो भी company हमारी company जो भी company हमारी country में resident है उसकी cbc report हम आपके साथ share कर देंगे और इसके बदले में आपनी country में जो भी company की क्या है जो भी company resident है उसकी cbc report हम में देजना ताकि basically हमें यह पता चलता है कि globally इस company कि कितनी branches है कितनी सब्सरीज है कितना profit लोगों ने कमाया है आपको कानी संब आ गई पर इंद्या में इंडिया में इंडिया की government को पेरेंट एंटिटी से जो रेस्टेंट है इंडिया में उसको चेर कर देगी और उसके बदले में सारी country क्या करेगी जो जो चंपनी उन countries में रेस्टेंट है उसके रिपोर्ट रिपोर्ट को मिल जाएगी ताकि सारी governments को सारी country को पता से हो रही है तो मैंने आपको एक चीज़ बतायती है कि भई सीबीस रिपोर्ट फणिश करने की जिम्यदारी है लेकिन कभी-कभी क्या करती है कभी-कभी पेरेंट बोलती है कि इसको अपनी सब्सेडिश को बोलती है या फिर अपनी अपनी और इंटिटी को बोलती है कि आप मेरे व्याब पे क्या करो अपनी country को सीबीस रिपोर्ट दे दो तो फॉर एकज़ामपल यह जो पेरेंट इंटीडिये इस इंडियन गर्मेंट को सीबीस रिपोर्ट फणिश ऐरनेटिव और शची केंड सब्सक्क्राइब करें रिक् electromagnet यह विद यह कि परेंट की परिंद को जुडे फैसिवी, incentiv अप्रेंटिट और ні Prof. गोगर इसेट्पर्टि के वक्रकानल क्या सब्सक्ते बॉन सबस्क्राइब को घ्राइब के थे-पेंडिठमलेयट लुग्रिपन क क्या डिसाइड करता है किसी कंपनी को बोलता है कि एक काम कर मेरे प्याप पर अपनी सरकार को दे इंडिन सरकार उससे ले लेगी तो अल्टने रिपोर्टिंटी का मतलब समझ में आगया होगा आपको कि एक वह चीज देखने ने क्या दे रखा है एक्शन प्रांट रटीन और वेप्स बेस एरोजन पॉफिट शिफ्टिंग मिली एक मीटिंग हुई और सरकारों ने देखा कि यह कंपनी तो आयना बहुत मचा रही है जहां-जहां टेक्स कम लगता है वहां पर पॉफिट जाद करके बहुत सारे एक्शन प्रांट मना है कि अधर है इस फैट को रोकें भी है क्या करेंगे कमप्णी च्युह में और पनाने नहीं देंगे डऊड फंजो है इंधा है प्यू च्यृपाट की अ entste तो बीसिकली एक मीटिंग के अंदर बहुत सारे एक्शन प्रांट डिसाइड हुए थे किस तरह के एक्शन प्रांट कि हम कंपनी इसको रोकना चाहते हैं और किसलिए रोकना चाहते हैं कि वो एननेसेसरी कसी दूसरी कंट्री में ज्यादा प्रॉफिट या कम प्रॉफिट ना दिखाए एक्ट जो एक्ट्चन प्लान थे उस एक्ट्ट्ट्ट्ट में क्या डिसाइड हुआ था सिबीसे रिपोट्टk के बार Nagraac रिक्रामेट उन ग्युगा आपको बताया था कि मास्टरफाइल में ग्रूप का ऑर्वीव होता है मैं बताता हूं कि मैरी इस इस country में यह यह companies है और उसका बिजनस यह है मास्टरफाइल कोई सम्प्सिर्ट करता है देखो, मास्टरफाइल सब को सम्टरफाइल नीप पड़ती है, मास्टरफाइल चल्भी फणिश्बदर, इंडिया अप्टो दुलेटर अफ़ आ वई, तो इंडिया में, for example, इंडिया में कोई कंपनी है, किसी कम्पनी की कि ऐ है सरकार कि वह सब्सक्राइब काँगा कि वैंट city रेशन क्रेंट इंडिया हो क् वैं बताएंग और उन में रिशट को सदर्फोर्ण सेवराइब कंट्री बिस हो तो मैं बड़ेगा मास्टरफाइल काने पड़ेगी अगर एकसे ज्यादा Кон्स्टिटफ्वेंट आगे देखेंगे यह इगा है तो क्या हुग तुमेण आपको बताया एक कंट्री अपन अजूम करते हैं एपल की दोचा सबस्री इंडिया में है तो पेरिंट एंटिटी तो समिट करतेगी यूएसे में अच्छा इंडियन गवर्मेंट क्या चाहिएगी कि बैचू सीबीस रिपोर्ट समिट करिए पेरिंट वो उसको मिल जाए अच्छा एक और सबस्री इंडिया में है उसको क्या करना पड़ेगा मास्टरफाल के आपको बताएगा तो अगर इंडिया में दो-3 एंटिटी है तो ग्रूप बता देगा कि दोनों को समिट करने के ज़रद नहीं है दोनों में सो कोई भी एक समिट कर देगा तो मतलब पीसे करी ब्रूप डेजिग्नेट करेगा दोन में से किसी एक कंस्ट्रिट्वेंट एंटिटी को आप जो है मास्टर पाल समिट कर दो ठीक है अच्छा आपको बताना भी पड़ेगा सरकार को तो फर एक्जामपल दो सब्सरीज थी मेरी सब्सरी बाने सब्सरी टू परिए इस ने कहा सब्सरी बन को कि वहीं तू क्या कर समय कर दे क्या मास्टर पाइल अचा आपको सरकार को बताना पड़ेगा सरकार को बताना पड़ेगा एक लिए अगर आपने मास्टर पाल कब समिट करने की जरूद है सरकार का मास्टर पाइल करो गिया जब आपका अपका इस बीचिंग बताते हो कि अलग अलग कंट्री अपरेट कर रही है उनका प्रॉइब कितने हैं इंप्लोई कितने हैं ठीक है अच्छा मैंने आपको बताया था कि वहीं सीबीस रिपोर्ट काता है पेर इंट्री समिट करती है और इपड़ेट का सकती है और दूडेट क्या है विदिन पड़ेगी और इंडिया में पड़ेगी इसके बदिए और उसको क्या करना पड़ेगा उसको क्या करना पड़ेगा सब्सक्राइब करने हैं एक और चीज देखना एक और चीज देखना अब एक जांपल देते हैं एक पेरिंट एंटिटी है युएसे में दो चार सबस्री है इंडिया में अब सबस्री को पन क्या बलेंगे कंस्टिटूएंट एंटिटी को बताना पड़ेगा इंडियन सरकार को कि कौन्सी कंपणी आपकी पेरेंट एंटिटी है ठीक है और इसको ये भी बताना पड़ेगा कि कौनसी कंपणी सी बीस रिपोर्ट कर रही है देखो है उसी कोई पैरेंट है जो नॉसरेंट है जो सरकार बदाएगी जॉए डैक्टर को बदाएगी कि at lease two months र को सरकार को बताना पड़ेगा आपको सरकार को बताना पड़ेगा कि बहुत कर रहा है तो किसको फाइल करनी होती है कि मतलब सरकार को बताना पड़ेगा कि मेरा पड़ेट जैनी पड़ेगी या फिर अपको दूसरी कंट्री में सीवी से फाइल कर रहा है थाने समय आ गई बेसिक प्रपस ही है सकार यह जानना चाहती है कि कहां पर कौन सी कंट्री में है आपको तब फायल करने की जरवात है जब आपका चौशाट सो करोड से जादा है अपका आपका जुब में आपको बतानी हो यह है कि अपने देखा सीवीस्ट पूट आपकी एक फाइल होती है जब कंसलेटिट करोडर से जाद हो जो चोंसर्ट करोड़ है क्या रुपईया है रूपीज है तो आच्छा आपकी इंडिया में कर्णी है युसे में कंपनी है युसे की फॉरेंग और विजनस कर रही है तो वह क्या है उसकी फॉरन प्रेंसे में कैसे करोगे देखो टीटीब्यार और सच करनसी ओन दा लास्ट यह पीवेश्ट की वादे तो जिस साल आप क्या करेंगे चले जाना उसकी टीटीब्यार पकड़ लेना तो क्या है टीटीब्यार टीटीब्यार और सच करनसी और लास्ट डे और प्रीवेश्ट यह प्रीवेश्ट करोड से ज्यादा है क्या एक और चीज देखना मेरी एक parent entity है USA में CBC report phone file करता है parent entity file करती है सरकार ने कहा सरकार ने कहा कि भई देखो सरकार ने constituent entity resident in India को कहा कि भई देखो अगर आपकी parent company cbc report file नहीं करेगी तो किसको file करने पड़ेगी आपको file करने पड़ेगी तो देखो या फिर अलने बहुत या फिर को व दहें बढ़ेगी तो किस्विस्टीएंट को क्यक्ते में पिरिनृ मुन्सित हुं गणी को गना बिढ़एगा dirations dudない इंडिया को तो इसकी कोई और पर उसकी कोई और यह तो इसको फाइल करने की ज़रूती नहीं है तो अपर इंफर्मिशन नहीं नहीं पर एक्जांपल दुबई के क्यों की पर इंटिर के साथ हमारा कोई अग्रिमेंट नहीं है तो तुझे फाइल कर नहीं है अब हमें भी तो चाहिए इंफर्मिशन तो इसलिए तु क्या कर अब तूबि फाइल कर या फिर देखना Systematic failure हो जाता है Systematic failure हो जाता का मतलब क्या है कि बहुत की जिसभी country के साथ parent entry ने cbc for file करी although हमारा उसके साथ agreement था लेकिन वो report दे की नहीं रही है सरकारन ने करा कि अब बिया होगा अब basically कहन मिदमी करेगा कि अब वह सरकार किसको file करनी है किसको sencilliamo आपाने को दिया प्राइब करने पड़ेगा क्या है कि वह कंट्री एसे है यह साथ तक हमारा अग्रीमेंट है करनी पड़ेगी एक और चीज समझना जो जुट डिरेक्टर है अपने कि सब्सक्राइब कर सकता है कंपनी से क्या सकते है ना कंदर क्या का पड़ेगा वे दिन 30 के इंदर information देनी पड़ेगी और वो क्या कर सकती है 30 days को वापस 30 days पर सकती है क्यों बड़ा सकती है जॉइन डाक्र चाहिए तो 30 days को 30 days कर सकता है अगर आपने ऐसा नहीं करा join director ने information प्रफिशन मंगाई और आपने इंफोर्मेशन देनी है तो अपने इंफोर्मेशन नहीं दी तो 31 दिन से पांच जार रुपे पड़े की पैनिटी लगती रहेगी अचाँ सरकान ने कहा खी आपको पैनली पर युटे लगते हो अगर कि अगरत रेकिशन पर लाएं पर डेंटी देने पड़ेगी आपको 15000 रुपे परड़े की पैनली पड़ती अगर आपने इंफर्मेशन सम्मिन नहीं करी तो उसके बाद से 50 रुपे पड़े की पैलेटी लगती रही है इसी है अब देखते हैं पैलेटी फॉर फॉर्णिशिंग पैलेटी फॉर नौन फॉर्णिशिंग और सीवीस रिपोर्ट तो अपने उपर देखा था कि आपको साथ घड़िले हो गया है तो एक मेने के बाद पैलेटी लगने लगेगी 15,000 पर दे आपको नोटीस मिल चुका है आपको क्या हो गया नोटीस मिल चुका है कि आपने अभी दर सीवीस पर नहीं करते तो सर्गार करते होगी फिटी थाउजन पर देख नोटीस डेट आपको स आ लेके Mark लेकिन रेकिन क्या चलता है क्लेंडर सलता हैर यह कहती है कि अगर आप note akat india में रसीर के लिए सब्सक्राइक क्या है ही एक जिए के इत्व सALK जिस भी पर एक्जामपल एगर वो क्रती तो पन क्या ले लेंगे क्या अब यह था समझना अभी तक अपने पढ़ा का मतलब क्या है कि अगर आपने क्या कर रखा है कुछ दे रखेंगे अगर आपको समझ नहीं है अगर आपको समझ नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है समझ में आपको सुन लो जो चैप्टर 6a के अंडर C headings के जो income based directions होते हैं तो अगर आपको समझ नहीं आ रहा हूं कोई दिक्कत नहीं है जब आपन जाके आगे पढ़ेंगे ना क्या कि चैप्टर 6a के अंडर C headings और आपको समझ में आ जाएगा तो आपको इतना समझ रहा है कि जो specific sections दे रखें तो आपने क्या कर रहा है इंडिया में कोई ऐसे business के साथ कोई transaction कर रहा है जो उन businesses में फॉल नहीं करा तो सरकार के ती जो भी आपने transaction कर रहे ना उसको आपको ALP पर रिकॉर्ड करना पड़ेगा तो transaction between two or more associated wise इंविच बहुत था ठीक है जहां पर यहां पर क्या है दोनों के दोनों जिसमें क्या है बहुत रेसिरेंट है तो सरकार के ती डॉमस्टिक टांसर प्राइजिंग लग जाएगा और आपने को जो है क्या करना पड़ेगा अच्छा यह वाला प्रोविजिंग कब लगेगा जब आपका क्या होते हैं मैं आपको बार बता रहा हूं जब आगी जाके वह सेक्षिंस पढ़ेंगे जब वह क्लारीटी से समझ में आ जाएगा अभी आपको उत्ता दानक ना है कि डॉमस्टिक टांसर प्राइजिंग के प्रोवजिंग लगते हैं और कब लगते हैं जब उनकी वैल्य देंगी नहीं तो उसको सरकार ने कहा उनको पन कंट उनको कहेंगे एंजे एक अग्जांपल समझ दा मैं आपको एक्जांपल देदा हूं और अजूम करते हैं और उसका उदर की गवर्मेंट है वह मेरे साथ कोई भी इंफरमेशिंग नहीं करती अब इंडियन कमणी रेसि में ज्यादा हो रहा है अब इंडियन गवर्मेंट पता ही निचल पा रहा तो पता नहीं चल पा रहा तो सरकार ने ऐसा कहा कि हम कुछ कंट्री के नाम बता देते हैं उसमें एक्जांपल मौरिशियस इंक्लूइट है अगर आपने कोई कंपनी से जो मौरिशियस में है और इंट्रेशनल ट्रांजिशियन का मतलब क्या है कि हम उसको जो है एलपी से कंप्विट करेंगे वेदर और सच परसन इस असूसीर अंटरबाइस होने की जरूत नहीं है अगर आपने कोई ट्रांजिशियन कर रहा है कि इसी परसन से जो लोकेटेट है कहां पर एज़े में अ मैंना कोई चीज मत आई दी कहां पर अर्थमाइटिक मीन कॉंसेट में जहां पर आपका एक्ट्रांजिशन प्राइस और वेपी में डिफ्रेंस अप्टू 3% है महाँ पर आपको कुछ भी करने की जरूती है तेकि सरकान ने कहा कि वह वाला बेनेफिट एंज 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 ए सब्सक्राइब को जो है अगर आपने पर संब्सक्राइब करनेगा अगर आपने पर संब्सक्राइब किसी परसंट को जो एंज ए में लोकुरिट है एक और चीज समझना सरकार एक और चीज कहती है कि भाई आपने जो पेमिंट कर रहा है किसको आपने पेमिंट कर रहा है किसी फिरेंशल इंस्टीशन को लोग जो एंज ए में लोकुरिट है वुट भी अलाउड एड़क्शन अनलेज दा एससी और आपको डिड़क्शन नहीं मिलेगा अनलेज सरकार कहती है कि अगर एंजे में कोई इसको पेमिंट कर रहे हो तो आपको डिड़क्शन देंगे लेकिन कंडिशन क्या है आपको हमें ऑथराइज़ेशन देना पड़ेगा कि आप बैंक से सारी इटेल्स मंगा सको मतलब सरकार बस इतना सा देखना चारिए कि जो आपने लोन लिया है वो जन्यून लोन है वो किसी तरह का कोई अरेंजमेंट नहीं है जिसकी वाज़े से आ अब ही आप उस बैंक से सारी इंफोर्मेशन ले सकते हो तो सरकार ने का आपको ड्रेक्शन लाओ करते हैं बस आप तो हमें ऑथराइज कर दो कि जिस भी फ्रेंश्य इंस्ट्यूशन से आपने लोन लिया है ठीक है उससे हम क्या कर सकते हैं relevant इंफोर्मेशन ले सकते हैं सब अब बैंक वाले के बाद जाएंगे और बैंक वाले से पुछेंगे तुन्हें जन्यून लोन दिया है ना कोई ऐसा फाल तो अर्रेंजमेंट तो नहीं है ना आपको अर्रेंजमेंट है तो सरकार ने कहाँ एनी अमाउंट रिसीप्रम एनी परसन लोकेटेड इन एंजे शल मैं धाले लिख थाहूं यह पंगोइंजे एक एंजे मेंग्रेंग्रा रहता है टिकल्स और यह इंडिया कीसी बंदे नने मेरी कंप्रिव बैसा इंवस्तर करा मैं इदर के किसी बंदे ने मेरी कंपपनी में क्या करां? शेयर कैफिल में पैसां इंवेच्ट करां सरकार यह कहते है कि अगर आप एक कंपणी हो, और आपको पैसा किसी Person से मिलता है जो NGA में Situated है तो basically आपको क्या करना पढ़ेगा — Baron यह बताना पढ़ेगा कि भई इसके हाथ में पैसा आया ताहां से, वो सकता है कि भई आपने black का पैसा इसको दियाओ और इसना अपनी कमनी में investment कर दियाओ, तो आपको बताना पढ़ेगा, कि भई इस बंदे के पास यह पैसा आया ताहां से, सरकार बस इतना सा देखना चाली कि आपने गुमा के अपना ही पैसा तो अपनी कम्री में नहीं लगा दिया ना ब्लैक का पैसा वो भी तो सरकार ने का कि कोई भी अमाउंट रिसीफ वां दर परसा लोकेटीड इन एंजीए आपकी इंकम माली जाएगी अनलेस आपके बता दो कि भई उसने यह पैसा कमाया कहां से आयोब अपको एंजीए का समझ में अगला आ गया होगा बहुत इंपोर्टन टॉपिक है बहुत इंपोर्टन को स्पैसिक प्रोविजन दे रहके चोड़े-चोड़े अच्छे से याद करना इंको हमेश्चा कोशन जनरली में एक्जामें बनाता ही है यह लास्ट दो टॉपिक बचने अपने टांसर पाइसिंग के लास्ट टू टॉपिक्स अच्छा में बात बड़े जांसर मजना मैं इंडियन कमनी हूं ठीक है मेरे कोई फॉरेंड में क्या है एक सब्सिरी है इंडिया में बहुत सारे टेक्स बन रहा है मैं क्या करता हूं अपना टेक्स कम करता हूंगा सरकार ने कह दिया कि अगर आप क्या कर रहे हो अपनी कोई असोसीट एंटरपाईज को क्या दे रहे हो इंटर्स पे कर रहे हो तो हम एक कैप लगा देते हैं आप जो है मैक्सियम में इंटर्स इतना ही पे कर सकते हो तो आप अन्नेसिसरी जादा इंटर्स पी नहीं कर पाऊगे अच्छा दिखना एक्शन प्लान फॉर बैप्स मैं आपको बताया था बैप्स एक तरह का अर्रेंजमेंट है जहां पर बहुत सारे एक्शन प्लान डिसाइट करे गए थे जिसमें आल ओवर कंट्री हम यह चाहते है कि अपना टेक्स अवाइड ना करें तो एक्शन प्लान के अंदर यह कहा पर जुदी शेर से और दूसरा इक उप्शन उसके बाफ कि अथा कि अगर आप यह सकती है तो सरकार ने कहा कोई इक क्या कर रहर और आप क्या कर रहे हो प्रिफ को आपको उबर यक्वीटी उसका हम रिमूओ करने के लिए लिए कि लिए यह लिकाते है सक्षन 94 भी लिक अच्छा अब बड़े दान से समझना हमने यह कह दिया कि अगर आप क्या करो व्याज गास तो आप अन्नेसरी ज्यादा नहीं दे सकते हमें एक लिमिट लगा देना हो लिमिट क्या है 30% इससे जाधा आपने इंट्रेस्ट पर करना ही पड़ेगा अबिटा का मतलब है और इंट्रेस्ट टेक्स डेपीशिएशन इन अमोर्टाइशन इजी है अच्छा किस किस पर अप्लिके वाल है देखो इंडियन कंपनी मैं इंडियन कंपनी हूं या फिर मैं पीए हूं आंटरफ टरा है कि अधी तकन फिर और ऑसोषऑ करें अफालाइव रांटिया है या फिर आपने तौरण कंपनी इन इंडिया कोई प्रमानें डेस्ट्री हो सकती है को इस ने लोन उठाए किसे लोन उठाए एन अर्ट से लोन था तो सरकार ने कहा यह जो भी आप इंट्रेस्ट करें हो आप अगर 30% से ज्यादा आप इंट्रेस्ट हो गया डिसकाउंट हो गया अधर फिनेशल चार्ज कर रखा है जिसके बदले में आप उसको कमिशन पर कर रहे हो ठीक है या फिर इंट्रेस्ट पर कर रहे हो और इन लोग ने का या तो आप डिसकाउंट दे रहे हो फिर फैनेशल चार्ज के रूप में कवर हो जाएगा और कित्ता अलाउड हो का मैक्सिम 30% अब अलाउग कर दिया जाएगा अच्छा एक और चीज़ समझ रहा है कि आपका करेंट टेर में आपको इज़र लिखा देता हूं चलो इसका एक्जांपल ही दिखने है बन फटा फटा फट आपका करेंट टेर में आया अबिट्टा एबिट्टा आया सो रुपे मैक्सिम किता अलाउगा इ सरकार को अब रग्हों कि ईस्त Lore आसप का सकते हो अगले साल की इन्स्टोर्मेंट हुआप कशांपल अगले साल की इंस्टोर्मेंट भी निकलके आती है है कि मैंने आपका अभी क्या बता है कि आपका एबिट्टा Rुपेगा है आपका मैक्सिमे पिकता होगा कि तो इसके हो अगले साल अगले साल अट किता हो जाए का आपका 200 रुपे आपको तो मैक्सिम किता हो जाएगा 200 कग मैं 30 करता हो जाएगा इसको एसे ले लो अगले साल का इंटेस्ट आ रहा है चालीस रुपे तो सरकार कहती है कि अगर आप देखो गी आपको मैक्सिम अलाओ ने साथ रुपे आपको एक्च्छल में किता है अगले साल के इंटेस्ट में हो जाएगा अगले साल के इंटेस्ट में हो जाएगा फिर आप क्या कर सकते हो जाएगा अगले आठ साल तक चेक कर सकते हो कि इंटेस्ट में कर सकता हूं तो मैं आपको एक चीज़ बताई कि भई यह चो 95-94 प्ये किस पर अपलिके बले है इंडियन कमणी पर अपलिके बले है या फिर पी ओफ़र्न कमणी इन इंडिया पर अपलिके बले है तो मैं आपको एक चीज़ बता रहा था कि अगर डेट किस ने दिया है किसी एक ऐसे परसे ने दिया जो आपका असोचेट अटरफाइस नहीं है यह इंडिया है इंडिया मेरी कंपनी है योजह में और कंफनी है यह दोनों कंपनी क्या है अजब मुझे एक चीज़ बताऊ इंडियन कंपगी ने यूस शंसे के एक दैंक से लून उठाया तूद हर एकसे इंडिया कंपणी में इसे लोन नहीं हम लिए लेकिन-क मारा oh एगर आपने जो है किसी ऐसे परसं से जो आपका ऐसे नहीं है। लेकिन यह माली आजाएगा कि आपने जो है असोसे अटरवाइस क्लिन यह इसको चुका अगा है। तो मतलब आल्टिमेटली पैसा इंडायक ली असोचे इंटरवाइस से कमनी के पास आ गया और 94 भी भी नहीं लगा तो सरकार ने कहा कि अगर आप ऐसे टोपी बिनाओगे हमें तो हम आपको यह मानेंगे कि आपने क्या रखा है टांजिशन कर रखा है असोचे इंटरवाइस क तो यह माना जाएगा कि आपने पैसा किससे उठाया और आपको 94 भी के अंदर डिसलावाइस करना कर सकता है अगर आपको इसी आपने लोन उठाय है और आपका व्याज एक टोड तक आ रहा है तो आपको 94 भी का एप्लिकेशन चेकर नहीं की ज़रुवत नहीं है अगर बॉ कर दो कर दो किसी असूशियर एंटरफाइस उठाया तो आपको जब देने की जरूट नहीं है तो आपको बिसिकली 94 भी चेकरने की जरूट नहीं है पर लास्ट प्वाइब आप एक्जाम्पल समझोगे यह है आपण का पर इंडिया में तुम्हें लिखता हूं किये थो है इंडिया यह एक है बैंक से माल लेते हैं SDFC लिमिटेट बैंक है अपने लुखते हैं इंडिया में इंडिया में इंडिया के अंदर अब देखना इस ब्रांच ने क्या करा इस ब्रांच ने इसको जो है लोन दे दिया इस ब्रांच ने इसको ले दिया लोन 60% का अगर किसी कंपनी की टोटल बूप वैलिए ओफ एसेट का at least 51% किसी ने लोन दे दिया तो क्या हो जाती है अब देखना इस ब्रांच ने इसको 60% लोन दे दिया तो मुझे बताओ यह दोनों क्या होई अगर आप लोजिकली देखोगे तो यह जो एनार है और यह रेसेट है तो एनार ने क्या करा रेसेट को 60% का लोन दे दिया लेकिन यह भी इंडिया में यह इंडिया में अच्छा आप इसने क्या करा लोन उठाया यह इसको इंट्रेस्ट पर कर रही है आज दे लेकिन क्या करिए एक्स वाज ब्रांश को इंट्रेस्ट पर कर दीए सरकार केती है अम तो 94 में डिसलाव कर देंगे इसलिए लगा रहे थे क्योंकि जो ज्यादा कर रहा है और ज्यादा इंकम बनेगी और इसको इसके टेक्स करना ही है तो मैं सरकाल को बोला सब्सक्राइब क्या है तो सरकार ने एक्सेप्शन दे दिया और वह एक्सेप्शन क्या है कि अगर इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट में पाई करहा है इंडिया और व्लाइड बिक्सेट इन इंडिया ऑफ यह को इंडियाै icon सब्सक्राइब का इंडिया में पी है और अगर उसने कोई लोन दे रखा है तो यह वाली जो कंपनी है इस पर 94 भी नहीं लगेगा एक्जांबल आपको आपको समझा दिया यह क्या सीज़े रखें अपना यह 94 भी हो गया वेरी इंपोरेंट सेक्शन वेरी वेरी इंपोरेंट लास्ट देखें जा रहें पन टांसर पाइजिंग का और वह है बोनस ट्रिपिंग टांडिक्शन सबसे पर समझते हैं कि गवर्मेंट का यह प्रोजन आने का इंटेंशन क्या था तो लोग किस तरह से टेक्स क्लानी कर रहेते हैं आप समझते जाना ठाटा मोटर्स ने बोन करेंगी चैनल यह तो आप एक यह बनासर रुपे टिक यह लॉट पर यह रखल अचाब मेंस प्राइस क्वाइश के प्राईस कर एक इंटू 500 आब अग्यव सिल इन्टोनगोन दर्फठी थो पांसो अब जो जी पास हजार रूपे की वैल्ली हो हें तो पहले हजार रूपे का इन्वैस का न फींट्स अब दो जिक्रते अब बोनस मुझे मिला आ है तो इसकी को स्टी क्या होगी नहीं यह दिया लेकिन सरकार करते हैं कि आप क्या करते हो बोनस चेको होगी बैठे रहते हो तो मुझे बताओ कि अगर आपने उरिजन सिक्राटी को टांसर करा तो किते पर टांसर करोगे एक श्यक्राइब इसे 500 रुपे आपने खरीदा किते पर 1000 रुपे पर खरीदा तो आपको शॉर्ट रुपे लॉस किता हो या 500 रुपे का हो गया तो 1000 रुपे का इंवेश्मेंट अभी इंटेक्ट है लेकिन इसके एडिशन में आपका 500 रुपे का एक एडिशन लॉस आ गया जिसको आप फूचर में सेट आप कर सकते हो सरकार करती है अच्छा चूना लगा रहे हो हमसे शांटत्री करके एडिशन लॉस ले रहे हो तो यह सरकार क्या बोलती है कि अगर आपको बोनशयर अलॉट हो जाते हैं तो आपने उसके पार ओर सेयल इसकोरी की कोश्ट मेंуск बिश्लियों कलेully विए प्रविजन ना गई तो अगर मैं दोनों को साथ में बेशता तो मेरी वेली होती ही निल दोनों को मैंने एक एक करके वेचा तो फालतु का अन्नेसेसरी जो लॉस्ट बूख हो रहा था सरकान इसको रोक लिया तो बीसिकली इस बोनस जिबिंग प्रोविजन का मतलब यह को लेकिया दो कि लोब नCARी सब्सक्राइब करके अपना टेक्स कम ना करें तो सरकान ने कहा की अग्етр आपूर्णश सक्ँर्इट कर आपने जो घूनों संट को बिचा सब्सक्र minimize जो AH लॉस हो रहा है जो बीचने लॉस हो क्या होगा माना जाएगा पूरी काली से हो जा गई आपको लॉजिक के साथ समझाए कि सरकार ने पूरिजिन लेकी क्यों आया बस आपको इतना जानक है कि बोनुस के तीन मैंने पहले पहले खरीदना फिर उसके वाद आपने नौ मैंने में और से कॉर्टी बेजिए और कंडि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी प्लीज वीडियो को लाइक करना एंड मैं आपको टागेट रहता हूं कि मेंको कम से कम 500 लाइक चाहिए इस वीडियो पर अगर आपने 500 लाइक कर दिये तो मैं लिटरली बहुत कुश हो जाओंगा एंड प्लीज अपने इन वीडियो इंडवांस जोलिंग का रिविजन करेंगे कुए और कंसेपचुली करेंगे अगर आपको मेरी नोट्स यहें तो आप टैलिग्राम में चानिल को जोईन कर सकते हो फ्रीक न डिस्क्रिप्शन में दे राखिए और आपको मेरी हार्ट को भी परचेस खने लिए नोट्स की त इंकम कमाई है, तो सीधी सी बात है कि जो इंडिया है, इंडिया आकी गवर्मेंट हुझे क्या बोलेगी, कि आप हमारे बच्चे हो, आप क्या करोगे, आप जो है ग्लोबल इंकम पे टेक्स पे करोगे, तो फर एक्जामपल रोहन ने क्या करा था, एक लाख रुपे की जो है ग्लोबल इंकम पे टेक्स पे करना पड़ेगा, इसी तरह से युएसे वाली जो कंट्री area, युएसे वाली कंट्री बोलती है कि भह, दिखो आपने जो इक लाख रुपे की इंकम हमारी कंट्री से कमाई है, मतलब क्या करना पड़ेगा, तो बेसिकली जहां से अपन इंकम क कामाते हैं जहाँ से अपन कमाते हैं उसको क्या बोलते हैं ऑपने इंकम कहा से कमा तो इंडियन गवर्मेंट ने कहा कि चलो हम क्या करते हैं यूसे वाली गवर्मेंट के साथ एक अग्रीमेंट कर लेते हैं जिसका नाम होगा DATWA जबल टेक्सेशन अवड़िंस अग्रीमेंट जिसके अंदर क्या डिफाइन होगा कि एक इंकम को एक इंकम को एक ही बार टेक्स करा जाएगा तो फर एक जामपल अग्रीमेंट में यह लिखा हो सकता है कि यूसे वाली गवर्मेंट को कहें कि ठीक है आप इस अमौन पे टेक् करेगी जितने अमाउंट का टेक्स उसमें क्या कर रहा है उसका इधर उसको कई देगी इसका मतलब क्या है कि इंडिया में उसको इतना टेक्स कम पे करना पड़ेगा आपको समझ में आ गया आप देखो एक होता है सोर्स रूल सोर्स रूल मुझे क्या कहता है कि इंकम इस टू टैसने क्षिए ना पड़ता है और आपको टेक्स किरना पड़ता है यहां पर यह और यह इंकम कमाते हो उदर आपको टैस्पे कर ना पड़ेगा यह गता है निए बाइद पर यह क्या है इनकम है दूसरी में ठीक है so has a source of income situated in another company it gives rise to the possible double taxation because of the below two rules तो अपने देख लिया तो रूल्स के वज़े से किस तरह से double taxation होता है USA वाली government बोले है कि आपने income कमाई है USA से तो टेक्स पे करो इंडिया की आप इंडिया की क्या हो तो टेक्स पे करो तो जो है से से कहां पोचा सरकार के पोचा और त्राहीमाम करने लग गया तो उस case में सरकार ने कहा कहा कि ठीक है हम आपको क्या करेंगी रिलीफ देंगे तो देखो रिलीफ दो तरह कि होती है एक होती है bilateral और एक होती है unilateral bilateral का मतलब क्या है कि हमने agreement कर रखा है सामने वाली कंट्री के साथ तो मतलब DTWA enter हो रखा है तो DTWA में भी entered in either of the following methods तो मैंने आपको बताए कि एक कंट्री क्या करेगी इस income को exempt कर देगी हमने कहा USA वाली बोलेगी USA वाली कंट्री क्या कर देगी फिर आपने चीज़ समझ रखे कि जब भी DTWA एंटर कर दिया जाता है तो प्रोवियोंस और इंकम टेक्सर विचवर इस बेनिफिचल तो इससी अप्लाइब होते हैं किती गानी समझना आती है आपको लेकिन आपको यह कंडिशन जान रखनी है कि भई सब्सक्राइब हो रही है तो इंडिया और USA की बीच में क्या हो गया इस इंकम पर जो जॉन ने इंकम कमाई है उस इंकम पर युए से वाली सरकार टेक्स नहीं लेगी कौन टेक्स लेगा सरकार यह कहते है भी ठीक हम आपको DTWA का benefit देंगे लेकिन आपको प्रूफ करना पड़ेगा कि अगर आप DTWA का benefit लेना चाहते हो तो जिस भी कंट्री के साथ हमने DTWA कर रहा है उसका आपको जाएका पड़ेगा पड़ेगा अच्छा आपने पड़ राखा हुआ कि गार विल है अगर आपने गार का रिविजन चेक नहीं करा है तो आप जाकी दिख सकते ह अब देखो क्या दे रखा है specific provision of DTWA will prevail over the general provision of the income tax act हमने सामने वाली कंटी के साथ agreement कर लिया इसका मतलब यह है कि जो DTWA में specific provision दे रखे होंगे वो apply कर दिए जाएंगे over the general provisions of the income tax act मतलब general provisions को अपन ध्यान में रखेंगे किस चीच को देखेंगे हम यह देखेंगे कि agreement में क्य आउखा हुआ है जहां पर कोई specific provision नहीं है जहांपर कोई specific provision नहीं है कहां पर treaty में treaty में treaty का मतलब क्या होता है DTWA तो क्या होगा बेसे करेंगे क्या होता है इंकम किस तरह से निकलेगी तो इंकम किस तरह से निकलेगी प्ज़टी और इंकम किस तरह से निकलेगी वह तो आपको डॉमेस्टिक लोग के देखना है लेकिन इंकम के टेक्स कैसे लगेगा इंकम किसे लगेगा कॉन डेक्स करेगा वह जो है विश्कली डी डीटी डीटी डवले में करते हैं एक फॉरन कंपनी है ठीक है इंडिया में बैठा हूं क्या करती है इनकम किंच इंडिया विच में डिमाई इंटयि वाला जो है काँ पर लिखा हुआ है झीति अधि वाला चैन्लड वाला चुट्र वाला कब इंडिया में income कमारी है उस पर युस वाली कंट्री निलेगी कॉंटेक्स लेगा इंडिया वली टक्स लेगी अच्छा ट्रेबल में एक और चीज लिख रहे है कि जो फॉरण कमपनी इंडिया में पैसा कमारी है उस पर इंडिया में 25% प्ले करना है या फिर एसा लिखा हुआ वाई कि भाई जो foreign company इंडिया में पैसा कमा रही है उस पे foreign company को tax pay करना है at the rates at the rates applicable to domestic company अब मुझे एक चीज़ बताओ इंडिया में कोई domestic company उस पे tax it किता लगता है 25% और 30% ठीक है foreign company भी किता लगता है foreign company भी लगता है 40% अब मुझे एक चीज़ बताओ इस foreign company ने क्या करा है इंडिया में income हमाई है डीटीड़े की according टेक्स हित्ता लगना चाहिए डीटीड़े की according टेक्स लगना चीज़ पचीस पसंट और 30% यह बात डीटवे की income tax equity कहता है income tax equity कहता है कि जो foreign company ने income माई हमाई उस पर tax सित्ता लगेगा 40% लगेगा तो फॉरण कमनी की रेट क्या होती है 40% अच्छा मुझे एक चीज बताओ विच्वरीस बेनिफिशल क्या हुआ विच्वरीस बेनिफिल हो जाएगा 25% और 30% तो बेसिकली हो रहा क्या है वह जो फॉरण कमनी हो 25% और 30% क्रींब करी थी और वह कहा रही थी कि दिट्ट्रॉब्ले में क्या लिख रखाए 25% और 30% आपको टेक्स पे करना है ठीक है कि आपने क्या पाट रखाए कि विचवरीस बेनिफिशल की परूजिंस लगता है विचवरीस बेनिफिशल की करी थी 25% और 30% पर इंडियन गवर्मेंट को हर्ट हुआ बहुत जादा इंडियन गवर्मेंट ने बोला कि देखो हमने फॉरं कम्णी के लिए पर उजय माना था 40% लेकिन डीटीडवले की वज़े से बिसिकली यह जो है 25% और 30% टेक्स पे कर लिए तो सरकार ने क्या करा स सरकार ने यह कहा कि अगर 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 फॉरं कंपनी पे हम 40% रेट लगा रहे हैं तो यही माना जाएगा कि बहुए यह जो है क्या लग रही है रेट लग रही है वापस पढ़ना charge of tax in respect of foreign company at a rate higher than the rate at which the domestic company is chargeable just a second charge of tax in respect of foreign company at a rate 40% at a rate higher than the rate at which the domestic company is chargeable बोले तो 25% 30% shall not be very important shall not be recorded as less favorable charge और लेवाई of tax in respect of such foreign company तो मैं आपको क्या बता है कि बहुए DTWA कहता है 25% 30% में tax pay करना है बाद बीसिकली DTWA यह कह रहा है कि बहुए foreign company को इंडिया में tax pay करना है at the rate applicable to the domestic company बाद बीसिकली domestic company से हम जाधा tax pay domestic company पर जो rate लग रही है उस rate से जाधा tax हम नहीं ले सकते किसे foreign company से वापर सुनना DTWA यह कहती है DTWA यह कहती है कि बही DTWA यह कहती है कि मुझे जो है क्या करना है foreign company को इंडिया में tax pay करना है at the rate at which the domestic company pays tax DTWA यह कहता है कि बही जो foreign company है वह इंडिया में tax pay नहीं करेगी किस से जाधा domestic company की rate से जाधा अच्छा मुझे एक चीप बताओ domestic company की rate क्या है 25% और 30% तो DTWA नहीं कहा कि foreign company 25% और 30% जाधा tax pay नहीं करेगी ठीक है तो DTWA के according 25% 30% आ गया foreign company की income tax rate में income tax tax में किती rate रखती है 40% अचा हो क्या रहा था कि foreign company वाली क्या कर रहे थे 25% और 30% पर क्या कर रहे थे tax pay कर रहे थे Indian government को hurt हुआ तो Indian government ने amendment आ दिया Indian government क्या amendment आ दिया कि बही अगर हम foreign company से 40% rate charge कर रहे हैं अगर हम foreign company से 40% rate charge कर रहे हैं it shall not be regarded as less favorable charge of tax in respect to such foreign company यह नहीं माना जाएगा कि हम उससे ज्यादा tax ले रहे हैं इंडियन company से किता ले रहे हैं 25% और 30% foreign company से किता ले रहे हैं 40% डिक्टरेव यह कहता है कि foreign company से आप 25% 30% से जादा नहीं ले सकते तो सरकान ने amendment ला दिया कि अगर फॉरंड कमनी से हम 25% या 30% से जादा ले रहे हैं तो इसका मजब यह नहीं है कि हम जो फॉरंड कमनी से जादा चार्ज कर रहे हैं पानी समय आ गई तो हमने amendment लाके सरकान ने क्या clarify कर दिया amendment ला दिया सरकान ने और यह कहा कि अगर हम foreign company से क्या कर रहे हैं तो गवर्मेंट नहीं चारी थी भी फॉरण कम्नी 25 पर 30 पर टेक्स पे करें एस पर प्रोविजिन सफ दी तो गवर्मेंट आमेंड मेंड में बला दिया यह वाला कि अगर हम फॉरण कम्नी से चार्ज करें टेक्स अगर मैं उससे 40 पर सेंट चार्ज कर रहा हूं जो मैं आपको बता रहा हूं कि यह कह रहा था गवर्मेंट को हट हो रहा था तो फिर चार्ज कर रहे हैं तो भी जो है एसा नहीं मानेगे कि हम उससे के expon monarchy से जादा चार्ज कर रहे रहें जा यह आपने दो मैथर पड़े कॉन को से दो मै def पड़े एक तो बड़ा eximity method मैं क्या होता है कि एक country जो है क्या ihr ao यह होता है कि एक country में आपने taxque कर रहा है उसका Ten आपको दुसरे country इं two इंडिया में for example आपका टेक्स बना था 100 रुपे आपने US में टेक्स कर दिया दस रुपे तो इंडिया में बोल दी ठीक है हम आपसे से 90 रुपे लेंगे क्योंकि आपने दस रुपे बाहर पे कर दिया है अब जो है टेक्स केट मेथर क्या होदा है वह पन देखते हैं आज़ो ऐसे अब कर दो क्या देखा है एक फ्टीशी अवेलिबल अगेंस टेक्स सचाज अएक बाटा है इंडिया में क्या होता है टेक्स पे तरचाज लगता है इस अवेल्थ और इट्यूपे लेकिन कोई आपकी पैलिटी है कोई आपका इंटरेस्ट अमूंट है इंस अब आपक इंडिया में जो आपको इंट्रेस्ट पे करना है या फिर इंडिया में कोई आपको फी पे करनी है उसका उस पे से आपको जोए क्रेट नहीं दिया जाएगा सिंपल अब सवाल आते कि क्रेट कैसे मिलेगा अब मुझे इक शी बताओ इंडिया में आपको इंडिया में आपको टेक्स बंता है बीस रुपे अब सवाल आता है कि वो क्रेट कितने का मिलेगा तो सरकार यह कहती है खुझी जितना टेक्स आपने एक कर रहा है और इंडिया में जितना आपको टेक्स लाग रहा है विचऑने एक और जी समझना आपने जू है क्या कर आए तीस रूपे का इंडिया में Chapman Ricky in इसका मतलब क्या है कि 30 20-20 क्या हो गया जिरो इतिकानी समझ में आ गई अब देखो पड़ो डेट वुट बी लोड़ अफ टेक्स पेडिया चाहेगा इतिकानी समझ में आ गई एक और चीज देखना मुझे एक चीज बताओ आपने जो 20-20 का ठेक्स पेड रहा है यह कहां पर आ रहा है इंडियरुपीस में पड़ेगा अपंधने क्या करेंगे फिर अपने देखेंगे कि वूट के बैठ रहा है अच्छा आप convert कैसे करेंगे तो सरकार यह कहते है कि देखो जो भी आपने foreign tax pay कर रहा है foreign country में कैसे convert करोगे चल भी converted as ttbr ठीक है ttbr as on the last day of the month immediately pricing the month in which it has been paid or deducted सरकार कहते है कि जिस भी month आपने क्या करा है tax pay या deduct करा है उसके पिछले मैंने की last day पे ttbr क्या थी उससे आप क्या करोगे उससे आप convert कर लोगे आपको question में दे रखे होगी इसको रटने की दरोत नहीं है बस आपको ध्यान रखना है कि भी अब मुझे क्षिब बता हो अपनने क्या कर रहा है और टेक्स करके इता आ गया 30 रूप्य आ इंड्या में आपको 20-20 20-20 का क्रेइड मिल जाए इंडिया में टेक्स होजाएगा जीरू इंडिया में क्तला मिला इस रूप्य का मिला वो उसको को क्या हो जाएगा इक्र जाएका वो ही रहा है इस अगरार क्या कर देंगे इसको आपन जो है इस आने का रहा है बीस को आपने कर दिया जाएगा सिंपल अगर आपने क्या कर रहा है इंकम को ओफर कर रहा है देखो वेड़ इंकम ओन विस्टा फॉरंग टेक्स इन पेड़ डिड़क्टिट इस ऑफ़र टो टेक्स इन मूर दन बनियर ठीक है अग्रोस दोस यह इस इन प्रपोर्शन इन विस्टा इंकम इस अब मुझे एक प्रपोर्शन में आपने इस इंकम को दो साल में और करा है तो आपने इस ओर रुपर टेक्स पे करा है इसका क्रइट आपको मिलेगा बिल्कुल लेकिन किस प्रपोर्शन में मिलेगा जिस प्रपोर्शन में आपने इनकम दिखाई ए इन इन को अफर कर रहा है तो आप देखो कि आपने दो साल में 50-50% आपने क्राइब मिलना चाहिए, वो 50% इधर मिलेगा और 50% next year में मिल जाएगा, आपड़ो देखो क्या दे रखाए, कि जहां पर income on which the foreign tax has been paid or deducted टेक है, is offered to tax in more than one year एक से जादा साल में आपने किया करा है, offer करा है the credit of foreign tax shall be allowed across those years in the same proportion in which the income is offered to tax in India easy, तो अपना DTWA का पूरा section हो गया, अब अपन बात करते हैं कि इसकी unilateral relief तो अब यह तक अपने क्या देखा था, कि मैंने आपको बता है types of relief दोतर की होती है, bilateral और unilateral bilateral में अपने क्या देखा कि DTWA enter कर दिया जाता है, उस according आपको क्या मिलता है, credit मिलता है अब बात करते हैं, unilateral relief की तो unilateral relief में क्या होता है कि मैंने किसी कंटी के साथ क्या कर रखाए, DTWA नहीं कर रखाए, मैंने किसी कंटी के साथ DTWA नहीं कर रखाए, तो उस case में Indian government आपको क्या बोलती है, कि जितना भी केख से आपने क्या कर आहा है बाहर पेख रहा है उसका हम आपको क्या करेंग इसका काहिए किससे क्या है पन समझते हैं कुछ कंडिशन्स है अदिए कि Kैंठ की वहिञारे इंडिया में सflower इंडिया में रेसेंट है किसको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ रेसेंट को मिलेगा foreign company को नहीं मिलेगा तो SSC क्या है रेसेंट इंडिया है during the previous year in which the income is taxable अच्छा income कहां उसने अन करिए बाहर अन करिए अच्छा income इंडिया में उसने अन नहीं करिए अच्छा income is subjective tax in the foreign country foreign country पे टेक्स लगा है उसने क्या करें टेक्स पे करा है SSC is paid tax in the foreign country और लास्ट पॉइंट क्या है कि अगर आपने डिट्रेवले एंटर कर रखा हो था तो उस तो SSC shall be entitled to deduction from the Indian income tax payable by him कितना deduction मिलेगा देखो Unilateral Reef कितनी मिलेगी वह अपन देखते हैं सबसे बाद क्या है W tax income का क्या मतलब है W tax income का मतलब है कि कौन सी इस इंकम है जिस पे इंडिया में भी tax लग रहा है और बाहर भी tax लग रहा है तो देखो 100 रुपे आपको रिलीफ दी जाएगी इस रेट से रिलीफ में लेगी देखो अपने ये देखेंगे कि आपने जो है USA में उसमें किस rate से tax लग रहा था और इंडिया में किस rate से tax लग रहा है इस इस टेक्स अमॉंट को डिवाइट करोगे किससे आपकी total income से आपको क्या मिलेगी तो आपने इंडिया में इस effective देखो क्या रखाए इंडिए ले ओफें इंट्व टेक्स इंट्व टेक्स और रच्ट इंडियन रेट व्र एंट्व टेशत हो रहा है कि अगर गया है इकले है तो किसे इंडियों आपको तो जहां पर ड्ट्ट्र रहा है जहां पर आपको क्या हो रहा है अंदिया को पकड़ लो पर इंडिया करेंगे रेट अब रेट अब क्या है याँ आपको डिर्क्षन मिलेगा इन्डिया में इंडिया में आपको निकुले无ग है किसे निकुले तो आपको हिए जो भी आपकी टोन वाली है उसे तो और समने चालो अमक्तार्य है पूरा फ्लियर हो गया अब एक तो क्या है बाइटरल रिलिफ और एक है युनिलिटरल रिलिफ अब एक देखो क्या दे रखाए बीप्यो को कंसर्प देखते हैं बिजनस प्रोसेस आउटसोर्सिंग यूनिट अचा एक नॉन रसेंट एंटिटी अपने अजूम करते हैं क्या एपल एपल की कमनी यह उसको आउटसोर्स कर रखे है अब मुझे इसलिए बताओ अगर दोनों की बीच में कोई कनेक्शन नीए इंडिया में बिसिकली आउटसोर्सिंग सर्विसिस दे रही है उसको इंकम होरी होगी आचा वह इंडिया में जाकर देखी गर देगी जैसे उस पर लगता है तो अगर कोई कनेक्शन नीए दिर इस नो कनेक्शन बिट्विन दा टू रिसेंट एंटिटी वह जो है एंट न इंकम टेक्श एंटिटी तो जो इंकम कमा रही है उस पर पर नॉम में टेक्सक्र देगी निया देकिन अगर कनेक्शन करता है इसका मतब यह यह दोणों बिल्यू है यह connected है कि इंडियन एंटीड क्या है PA of NR तो पने आपने एक अच्छी तर आपने समझा था उसमें आपको क्या बता था आपक्तिया था कि अगर आपक्या मान लेता हो अगर आपने क्या मान लिया उसको पी मान लिया थो और आपने करना पड़ेगा धिकानी सभी क्लिए वापस सब्सक्राइब है यह यह क्याता है अगर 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 आपका इंडिया में क्या है पी जरूप नहीं है तो एंटर नहीं कर रहा तो इस प्रविजनेस कनेक्शन नहीं है अगर विजनेस कनेक्शन क्या होता है कैसे सब्सक्राइब कर सकते हैं गया ठीक्ड पूरा दो पीज में आपने समराइस कर दिया अब नेक्स्ट पर आजाते हैं समझते हैं मैं रोहन हुं ठीक है मैंने किसी के साथ कोई करना है ठीक है मैं रोहन करना है अच्छा मुझे एक चीज बताए कि मैं कोई करना चाहता हूं आप ही मुझे बतादू कैसे टांजिक्शन करना है इसकी टेक्स वैबिटी क्या आएगी जो आप बुलोगे उसके विसके टांजिक्शन करना है टाक्स पे कर दूगा ताकि बाद में आप जो है मुझे परिशान ना करो एसेस्मेंट कोल के आप एडवांस मे ट्रांजिक्शन करने से पहले क्या कर रहें रूलिंग ले रहें किसकी सरकार की ताकि सरकार बाद में जिख जिख ना करें तो एडवांस लूलिंग डेने के लिए एक बूड for advanced लूलिंग बना है बूड for advanced लूलिंग is constitute by central government नेकी रीकेंशीघेंट तो इसका मतलब यह नहीं है कि आपकी फूर्सिलिंग गया और एक विर फोर अट फॉर बड़्स रूलिंग में उसको जो है नहीं है तॉ तो मतलब क्या है डिफेक्ट हो गया Constitution में तो इसका मतलब यह नहीं है कि उसने जो भी रूलिंग दिये वह इंवलिडेट हो गई तो बनको ध्यानक ना है तो वेकेंसी है डिफेक्ट इन दा Constitution और बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग कॉन कौन कों ले सकता है देखो इन न दे нем खुद आके बोल सकता है कि इसको न दे सकता है बार को शर्जच को मैं क्या बलूग बार सकता है उर पर उमस्वें डे supplement क बार के आप मुझे पहले से रूलिंग देदो ताकि बाद में जिग-जिग-जिग-जिग-जिग-पारो आप जो बोलोगे उस अकौडि में टेक्स्वेक्स भी कर दूँगा अच्छा देखो रेशियंन जो जा सकता है कि आप्यार कि पाइप बावर गस्फ करों तो ईचनरत जा सकता है किशीच के लिए एंडिगous, उर लुड मैं गरूरूगे ऑफिकेश्यों उड अपन ने assessment position में बहुत अच्छी तरह revise कर रहा था इसी तरह से देखो resident या non-resident कोई भी बार के पास जा सकता है यह देखने के लिए कि क्या कोई agreement क्या कोई arrangement इसी तरह से कोई resident देखो इसी तरह से कोई resident वापर जा सकता है कि इसके पास रेसेंट जा सकता है बार के पास in relation to his tax liability arising out of one or more transactions तो अगर रेसेंट रेसेंट कहा जा रहा है इस केस में बार के पास जा रहा है तो उसको ध्यानक न पड़ेगा कि जो भी ट्रांजिक्शन की निकलवाना चाहा रहा है उसकी एग्रीगेट विलू 100 कोडियों से जादा है तो इसकेस में एनार खुद की tax liability के लिए था इसकेस मे जा रहा है कि मैं यह transaction center करने जा रहा हूं आप मुझे बताता हो किसका text का बनता है बाद में आप जो है मेरा क्या करो कि assessment को लोगे फातु मुझे परिशान करोगे तो इसकेस में अपनी tax liability के लिए अपनी tax liability के लिए किसके बाद जा रहा है बाहर के पास जा रहा है लेकिन सर इसी तरह से कोई public sector undertaking है क्या है public sector undertaking वह किसके पास जा रही है वह बिसके जा रही है बार के पास अचा वह बार के पास जा रही है बोल रही है कि आप जो है क्या करो आप जो है हमें अपना decision बता दो अचा लो क्या दखाए issue relating to the competition of total income which is spending before ITET income tax authority या फिर applied tribunal तो ITET क्या हो गया अप्ले ट्रिमिनल हो गया और income tax authority, income tax authority क्या होती है बहुत सारी income tax authorities होती है जो अपने काँ पर देखा था, income tax authority वाले chapter के revision में देखा था, आप जाके check out कर सकते हो तो PSU, PSU basically किसके पाँ जाएगी, PSU basically बार के पाँ जाएगी और बार को बलेगी कि हे प्रभू, आप अपना फटा फटा फट decision दो, अब मेरी जो प्रोसिदिंग है, वो किसके पाँ spending है, income tax authority के पाँ spending है, आईटेट के पाँ spending है लेके सारी बहुत सारी काम है, तो आप फट determination shall include determination of question of law and question of fact, easy है, तो देखो, अभी तक अपन ने क्या देखा, अभी तक आपन ये देखा कि कौन-कौन से applicant बार के पास कब-कब जा सकता है, अचा देखो नीचे क्या दे रखाए कि अगर एक बार resident applicant ने क्या करा, application file कर दी किसको बार को, तो वेरा resident applicant has made the application to bar in respect of any issue, then no income tax authority और tribunal shall take any decision with respect to such issue का मतब्ब क्या देखो, resident applicant ने application file कर ये बार को, in respect of any issue, then no income tax authority और tribunal shall take any decision in respect of such issues, तो basically income tax authority और tribunal, उन issues पर decision नहीं ले सकती, अचा, decision कब लेगी, जब बार का decision आ जाएगा, आगे बढ़ते हैं, तो भी resident application क्या कर रहा है, resident applicant या फिर non-rescent applicant, application file कर रहा है कि इसको बार को, तो उसको fees देनी पड़ेगी, तो देखो क्या जाएगा, first three applicant, first three बोले तो, ये रहे, non-rescent, resident या फिर resident, ठीक है, तो first three applicant, first three applicant application दे सकते हैं लेकिन fees देनी पड़ेगी, दो लाकी, पांच लाकी, दस लाकी, दो लाक पड़ेनी पड़ेगी, जब amount of one or more transaction entered into, और proposed to be undertaken, in respect of ruling, this sort is up to 100 करोड, ठीक है, तो जो आपने transaction कर रहा है है, उसके वेल्यू अगर 100 क्रोड तक है तब वो क्या करना बढ़ेगा 2 लाग तक ही फीज देनी पड़ेगी ठीक है तो छोटे मोटे केस में बार चीज़ा एंटर्टेन नहीं करेगी सरकारी करती है कि बढ़े-बड़े केसे लिए क्या हो छोटे मटे चिल्लर केस काम क्या करेंग विधिन 30 देस विद्राउ भी कर सकते हो एक विड्रोट अब दिया नग ना इस केस में आपको फीज रफंड नहीं करी जाएगी अगर आपने क्या आद रखाए एक जो बोड है पार है पार को क्या करना पड़ेगा विदिन 6 मत अपनी अपना decision देना पड़ेगा अच्छा अगर आपने क्या करएगा अगर आपने क्या करएगी जो भी रूलिंग थी उसको वाइड आप इनिशो कर देगी सरकार ये कहीगी कि आपने हमें टोपी बिनाई थी अपने हमें टोपी बिनाई थी और टोपी बिना के क्या कर रहा था decision ले लिया था तो हम क्या करते हैं इस decision को वाइड आप इनिशो कर देते हैं इसका अब क्या हुआ कि भी normal income tax के provisions आप पे लगेंगे तो पहले क्या हुआ था कि बाड ने decision दिया था मैंने सरकार को बोला कि देखो हम आपके decision को follow करेंगे आप जो हमें बात में परिशान मत करना सरकार को बात में बता चला कि भी सरकार को अपने टोपी बिनाई थी सरकार ने का हम इसको क्या करते हैं वाड भी निश्यो कर देते हैं अब जो normal provisions आप पर लगने चाहिए थे वो ही लगेंगे तो देखो क्या दर रखाए provisions on income tax act apply होंगे to the applicant as if the advanced tooling has never been made अचा आपको एक चीज़ बता होगी कि assessment खुलने के time limits होते है assessment खुलने की time limits होती है अपने काम पर रखे थे 143 सबसेक्शन 3 में पढ़े थे 144 में पढ़े थे 147 में पढ़े थे राइट assessment खुलने की time limit होती है notices देने की time limit होती है अचा आपने क्या ले लिए था बार लिए आथा आपने बिसकली बार बार ले लिए आथा तो उस case में क्या हुआ time limit निकल लगी तो सरकार के थी है जिस दिन से जिस दिन से आपने advance लिए थी से लेके से लेके जिस दिन तक date of order आया declaring the advance ruling is void of an issue उसको हम exclude कर देंगे वदब इतना time extra दे दिया जाएगा किसको assessing officer को ताकि क्या कर सके आपका assessment खोज सके इजी है तो क्या रखा है प्रोविजिंस of normal income tax would apply to the applicant as if the advance ruling had never been made अचा और अप्लाए होंगे after excluding the period beginning with the date of search advance ruling and ending with the date of search order with the date of order under this section easy है अचा एक और चीज समझना पार ने क्या करा है इसने गडबट पास करिये तो आप क्या कर सकते हो अपील कर सकते हो high court को ध्यान रखना तो अगर बाहर ने क्या करा है अपना decision दे दे तो उसको उसके अपील कहाँ जाएगी उसके अपील दे सकता है for sufficient reason, तो अगर basically बाहर ने अपना decision दिया है तो अब उसको क्या कर सकते हो high court को, direct high court के पाँ जाना पड़ेगा और कब तक जा सकते हो within 30 days, from the date of communication of that order, तो जिस दिन आपको basically communicate कर दिया गया था उसके within 30 days, उसके within 60 days, उसके within 60 days आप कहाँ जा सकते हो high court के बाहर जा सकत करेगा, अगर आपका case कहाँ pending है, किसी income tax authority के पास pending है, किसी applied tribunal के पास pending है, या फिर किसी code के पास pending है, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि भई देखो, अब जब आप application file कर रहे हो, जिस दिन आप application file कर रहे हो, उस दिन आपका case income tax authority या फिर ITAT के बास pending नहीं होना चाहिए, आपका case pending नहीं होना चाहिए, तो नीचे आपने देखो क्या देखा था, कि भई, आगर आपने application file कर दी, उसके बाद आपका case कहा pending हो गया, उसका case आपका pending हो गया, income tax authority या फिर ITAT पे, तो बिसकली ये decision नहीं दे सकते है, जब तक कि बार का decision नहीं आ जाता, तो ये कब case हो रहा था, जब आपने जो है, जब बिसकली आपका case pending था, before these persons, after, after the application date, तो आपको ध्यान रखना है, कि भई, जिस दिन आप application file कर लो, उस दिन आपका case pending नहीं हो, ये लोग decision दे देंगे, आप हमारा सामय करा मत परो, लेकिन अगर आपका decision pending नहीं है, आगर आपका case pending नहीं ह कि भई, आपकी जो बाहर है, वो application allow नहीं करेगी, बाहर बिसकली आपकी application allow नहीं करेगी, अगर आपका case pending है, कहाँ पर, अगर उसका issue, अगर उसका issue कहाँ पर pending है, ITAT, या फिर income tax authority, बिसकली PSU क्या है, exception है, तो PSU को case, अगर कहाँ pending है, income tax authority, या फिर application allow तभी वो क्या कर सकता है, application file कर सकता है, इसका मतब क्या है, कि भई, अगर PSU को case, किसी court में pending है, अगर किसी court में pending है, तो application file नहीं कर सकता है, very important point, very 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 important, तो अगर आपका case, जिस दिन आप application file कर रहे हो, उस दिन income tax authority, ITAT या court के पास spending है, तो आप application file नहीं कर सकते है, PSU को case में, हमने यह देखाए कि अगर आपका case, court के पार spending है, तो आप application file नहीं कर सकते हो, जो अपने कहाँ पर देखा था, जो अपने basically इधर भी देख लिया था, जो यह रहा, case spending before ITAT या फिर, income tax authority, easy, आदो क्या रखाए, और बाहर आपकी application नहीं करेगा, बाहर अपकी application नहीं करेगा, अगर, it involves the determination of fair market value of property, तो ठीक है, fair market value के लिए आप जो है, बाहर के पास नहीं जा सकते, यह फिर, transaction designed for the avoidance of tax, ठीक है, तो कोई भी ऐसे transition, जिसमें आप क्या करे हो, basically, tax avoid करने की कोशिश कर रहे हो, उसके लिए भी बाहर जो आपकी यह है की नहीं है, उसके लिए application फाइल कर सकता है, तो फाइनली अपना पूरा advanced tooling में खतम हो गया, दो पेज़ आपना पना पूर नहीं सकता, आई से में इसके लाव को चौन नहीं दे रखा, डीटबले अपना पूरा हो गया, मैं आपको बता दिया कि अगर, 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 जो है मेरे नोट्स चाहिए, तो आप क्या कर सकते हो, बिसिकली, टेलीगाम चैनल को जॉइं कर सकते हो, और आपको हाट को भी खरीद नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, तो देखो, मैंने अभी तक आपको क्या करा रखा है, डीटबले का revision करा दिया, इद्वांस बोलिंग क इसके लाव उपर आ जाते हैं इसके अपने जो है इतने इतने सारी रिविजिन में जो च्प्रस थे अभी तक मैंने सब्सक्राइब यह revision, revision videos में, आप जो बिल्कुल check out करना, guaranteed जो है, आप अगर revision videos को देखते हो, guaranteed exam में पास हो जाओगे, आपके सारी concerns बहुत depth में clear हो जाएंगे, alright guys, मैं उमीद कहता हूँ कि आप सबके सब अपने attempt में CA बने, अगर वीडियो अच्छी रगी, तो वीडियो को like करना, वीडियो को share करना, चैनल को subscribe नहीं कर रहागा, तर प्लीज चैनल को subscribe कर लेना, alright guys, अंजी, तो कैसे हैं आप लोग, welcome to the turbo revision of GAR, General Anti-Awardance Rules, ठीक है, तो GAR को जो है, मैं आपको बहुत easiest तरीके से समझा दूँगा, आप long term तर रेटेंज गर पाऊगे, practical examples नहींगे अपन, उसे पहले अगर आपको मेरे ये notes चाहिए, तो आप टेलिग्राम चैनल को join कर सकते हो, link description ने दे रखिए, अगर आपको hard copy चाहिए, तो again, आप description में, link से purchase कर सकते हो, तो आज अपना topic के गार, General Anti-Awardance Rules, page number 330, let us jump on 330, सबसे पहले आपको जो है, तीन terminology समझदी पड़ेगी, एक होता है क्या, tax planning, एक होता है tax avoidance और एक होता है tax evasion, सबसे पहले समझते है tax planning का मतलब क्या है, tax planning का मतलब यह है कि सरकार ने आपको कुछ fiscal incentives दे रखे हैं, अगर आप उसको क्या कर रहे हैं, अपना दिमाग लगा के तो उसको आपन कहते है tax planning, for example, सरकार यह कहते हैं कि अगर आपने basically 80C के अंदर, कोई life insurance policy ले रखी है, तो आपकी जो gross total income है, उसमें से हम आपको direction दे देंगे, इसी तरह से अगर आप 10AA की conditions को fulfill करते हो, तो basically हम आपको जो profit हो क्या कर देंगे, exam कर देंगे, अगर आप chapter 6 हे, chapter 6 हे, under the heading C directions, under the heading C directions वाली income based, income based क्या ले रहे हो, directions ले रहे हो, of a fiscal incentive offered to him by the tax legislation, by actually complying to the conditions attached to that fiscal incentive, यह थी का नहीं समय आई, अचा, for example, आपके आस option है कि आप क्या कर सकते हो, अपना business as a individual कर सकते हो, firm कर सकते हो, company कर सकते हो, ठीक है, HUF में कर सकते हो, आपको बता है कि सब SAC की tax rate क्या होती है, अलग-अलग होती है, तो इनमें से अगर, for example, आप firm की जगा, company choose कर रहे हो, तो क्या कर रहे हो, basically, आप tax planning कर रहे हो, तो tax planning का simple सा मतलब यह है कि आप जो है, fiscal incentive, जो government ने अपने को offer कर रखाया, उसका benefit लेके, अपनी जो income है, अपनी जो income में उसको क्या कर रहे हो, कम कर रहे हो, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, आप tax planning किसके basis पर करते हो, जो सरकार ने आपको fiscal incentives दिये हैं, अब आता है एक term, tax avoidance होता है, tax evasion, अचा, tax evasion का simple सा मतलब यह है कि basically, आप जो है, फ्रॉड करके अपना tax क्या कर रहे हो, कम कर रहे हो, तो देखो क्या दे रखाए, tax evasion is generally result of illegality, suppression, misrepresentation and fraud, मतलब basically आप जो है, गलत तरीके से, गलत तरीके से आप अपना tax कम करने की कोशिच कर रहे हो, अब बात करते है, tax avoidance, tax avoidance का क्या मतलब होता है, आप क्या करते हो, अपना tax बचाने की कोशिच करते हो, लेकिन जो आप काम कर रहे हो, वो illegal नहीं है, तो मैं आपको कहा, कि भी आप क्या कर रहे हो, tax avoidance के अंदर, tax avoidance के अंदर, अपना tax बचाने की कोशिच कर रहे हो, है तो इन दोनों कंट्री के बीच में क्या हो रखा है इन दोनों कंट्री के बीच में इन दोनों कंट्री के बीच में एक अग्रीमेंट हो रखा है अच्छा मैं क्या कर रहा हूं इस अग्रीमेंट का मिस्यूस कर रहा हूं कैसे कर रहा हूं चलो आपको एक्जांपल से बता द तो इंडिया में कंप्रीन टाटा स्टील लिल्मिटेड ठीक है और केया में कंप्री फूजी इंक्परेशन अच्छा क्या करते शर्च पाथ यह और वीड वीच में क्या हो रखाए डिट्यड रखाये डोनों की बीच में हुआ रखाaint इंडिया और केनिक बीचमें जिसके तहट एनी capital gains rising from the sale of shares of Tata Steel limited Indian company would be taxable only in Kenya, तो अगर Tata Steel के shares बेचे जाते हैं, तो उसके जो cap gains होगा, वो कहाँ पर taxable होगा, सिर्फ और Kenya में taxable होगा, अगर जो transfer है उसके पास क्या है, up to 10% जो है, up to 10% of the shares है, तो वोट भी taxable only in Kenya, अगर transfer is a resident of Kenya, transfer क्या है, Kenya का resident है, and hold करता है, up to 10% of the equity share capital of Tata Steel company, यह ती का नहीं समझ भाई, अगर transfer, अगर basically transfer 10% से जाधा का stock hold करता है, 10% से जाधा कि shares hold करता है, तो cap gains कहाँ पर taxable होगा, cap gains basically taxable होगा, इंडिया में, यह क्या बताता है, हमें detailed way बताता है, इसको पताता है, अगर यह क्या करेगा 10% से डायक लिक किसी company में hold कर लेगा, तो क्या हो जाएगा, अगर यह shares को बेचेगा तो इंडिया में, इंडिया में उसको tax pay करना पड़ जाएगा, तो snake planning करी, इसने 200% सबस्रीज बनाई Kenya में, अब यह 200% सबस्रीज क्या करी है, 9% औ अगर फ्यूजी इन कॉर्परेशन, 18% से डायक लिकिसमें Tata Steel में, फिस shares को बेचती, फिस shares को बेचती, तो कहां पर taxable होता, इंडिया में जो है, capital gains taxable होता, तो हमने basically क्या करा, DTWA के provisions का miss use करा, अब मुझे एक चीज बताओ, फ्यूजी इन कॉर्परेशन ने 200% सबस्रीज बनाई, या इसने कोई illegal काम करा, कोई illegal काम ने करा, कर सकती है यह, तो basically इसको बन कहेंगे tax avoidance, क्या कर रहे हैं अपन, tax avoid कर रहे है, tax avoidance में basically होता क्या है, अपने देख लिया कि आप जो है अपने tax बचाने की कोशिश करते हो, लेकिन आप जो काम कर रहे हो, वो actual में illegal नहीं ह तो आप देखो बिसिकली हुआ क्या सरकार ने क्या कर रहे हैं कैसे टेक्स कर रहे हो आप जो है इंडिया के अंदर ही टेक्सिबल होगा आप देखो नीचे पढ़ो कंपनी फ्यूजी इंकॉपरेशन ने दो कमणी सबसेट दो होलियों सबसेट बनाई जामा कामा लोकेटर निकेनिया अचा दोनों सबसेट ने क्या करा नाइन परसेंट टाटा स्टील में जिसका टोटल नम लाके किता हो गया अठ्रा परसेंट हो गया अब सवाल आता है कि ऌपने अग्रीमेंट करा है क्या करेंगे इसलिए का रहे हम जो है कार को इंबगर नहीं यह agreement को एक बात समेंगे इवेजन होता है, tax planning होती है, और tax avoidance होता है, यह अपने definition समझ ली, उचा, पुझे एक चीज़ बताओ, tax evasion के लिए, tax evasion के लिए, basically सरकार ने का कर रखा है, tax evasion के लिए, basically सरकार ने basically provisions बना रखे है, कैसे provisions बना रखे है, for example, आपको पता होगा, 40A2 होता है, अपने PGV में क्या पड़ा था 482 करके section है जिसमें अगर आप space fat person को extra payment करते हो तो वो कहा हो जाता है डिसला हो जाता है तो इसलिए आप fraud करके क्या करे हो tax को evade करने की कुश्चिक कर रहे हो तो अपने क्या करा basically section बना दिया इसी तरह से 40 अगर आपको यह ऐसा काम कर रहे हो जो illegal नहीं है लेकिन आपका purpose क्या था आपका purpose था tax benefit लेना किसी भी चीज को misuse करके प्रूजान को misuse करके तो उसके से हम क्या करेंगे गार को करेंगे नहीं law कहता है अपना नहीं क्यों invoke नहीं होगा क्योंकि tax evasion के लिए हमने specific sections बना रखे हैं इसको पर क्या कहते हैं सार कहते हैं specific anti-avoidance rules specific circumstance के लिए मैंने specific rules बना रखे हैं तो गार कहां invoke आगा जब मैं क्या कर रहा हूं अब आजाओ इधर देखो तो गार के जो प्रोविजिंस है वो टेक्स प्लानिंग और टेक्स इविजन पर नहीं लगते हैं do not deal with the cases of अपने टांसर प्राइजिंग में सेक्शन पड़ा था जो आप इंट्रेस्ट पे करते हो वो आपको बिसिकली 30% अबिट्टा तक ही अलॉग किया जाएगा तो लोग ने कहा कि भी गार के प्रोविजिंस अप्लाए नहीं होंगे जहां पर specific provisions दे रखे हैं तो अपन उस आउनिस का मतला मैं प्रीविएस सेत्रा टाउ प्रीविस ये 17S 15ском Düst 14-17 से लेके 31-3-18, 14-17 से लेके 31-3-18, बिसिकली सरकारी कहती है, 14-17 के बाद गार लगेगा, 14-17 के पहले के इंवेस्टमेंट्स पर नहीं लगेगा, आपस समझे रहें, गार के प्रूजियंस अप्लिकेबल काव है, इसी तरह से देखो, गार के प्रूजियंस अप्लाए होंगे, जब aggregate tax benefit, aggregate tax benefit in the relevant previous year, arising to all the parties, 3 crore से जाधा है, तो छोटे मोटे चलर केस में गार हम invoke नहीं करेंगे, गार का भी invoke किया जाएगा, जब aggregate benefit to all the parties, सारी की सारी parties, तो जो भी parties involved ले, सबको अगर tax benefit 3 crore से जाधा का हो रहा है, तो इस जो है गार invoke किया जाएगा, अचा, तो अपने example के अंदर देखा था, कि अपने क्या कर रहा था, दो सबस्री बना ली थी, उसने जो है टाटा स्चिल के अंदर investment कर रहा था, तो हमने गार को invoke करके क्या कहा, गार को invoke करके यह कहा, कि इन दोनों सबस्री ने जो shares बिचेंगे, वो इंडिया में ही taxable होंगे, मैं गार को invoke करा और मैंने यह कहा तोध जो आपने इस दूरों rico सी को इन दोनों सबसरी को डिसरिकार करके मैंने इंडिया में क्या गार होगा उसका प्रदिया होगा तो गार को इनवो करने का मतलब समझा है आपको अब देखो क्या दे रखा है पूरे income tax act में कुछ भी लिखा हो हमें उससे फरक नहीं पड़ता आपको एक चीज़ समझ में आती होगी अपन जब क्या कर रहे थे कर रहे थे जब देखो कर रहे थे तो आपको एक चीज़ समझ में आई थी कि बही क्या होता है income tax act और डिटीडवले के प्रोजेंस whichever is beneficial अपलाए होते है किस पर लेकिन ध्यान रखना अगर आप डिटीडवले के प्रोजेंस को क्या करते हो मिस्स्यूस कर रहे हो तो गार अप्लाए हो जायगा तो अगर क्या है यह बेनिफीश्यल है लेकिन आपको अगर एसेसिंग अविसर को लग रहे है कि जो आप यह बिसिकली टेक्स अवर्डेंस के लिए यूज कर रहे हो तो क्या कर सकता है गार को इंबुक कर सकता है ध्यान रखना इंपोर्टेंट पॉइंट आगे बढ़ें जस्ट ए सेकेंड अधो क्या दखां नॉट विस्टेंड एनिधिं कंटेड इन पूरे इंकम टेक्स अपने कुछ भी रिखाओ हमें उससे फर्क नहीं पड़ता कोई भी अर्रेंजमेंट एंटर इंट इन्ट वाइड़ ए एससी अप्रमीसेबल अवर्डेंस अग्रिमेंट ठीक है हम उसको क्या इंकम टेक्स एक्ट में कुछ भी लिखाओ हमें उससे फर्क नहीं पड़ता हम किसी अर्रेंजमेंट जो एससे ने एंटर करा है उसको क्या मान लेंगे इंपरमीसेबल अवर्डेंस अग्रिमेंट मान लेंगे और उसकी जो टेक्स लाइबिटी है जो गार को इन्वो करके कर लेंगे अगर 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 इंकम टेक्स अथर्टी को लगता है कि आप क्या कर रहे हो आप टेक्स करने की कोशिश कर रहे हो आपका 20 करा वने दस पूरे 10 मिन लगा के इंपोरेंट था अब देखो कार किस पर अप्लाइन होता एक्जमिशन फॉम गार और इंस्टिटूश करती है इसन अगर ओंडिशते में अगर बाट करेंगे न करेंगे मंद लगा नहीं ना ये क्या हो बढ़े उधेट के यह में सॉस्ट आप अपने जो किसी भी आर्रेंजमेंट को मालेंगे इंपर्मिसेबल अग्रिमेंट लेंगे हम आपको इसको परमिट नहीं करते हैं इसको बहुत संधेन आप इंपर्मिसेबल प्रपस और इस तो कोई वह आपने अरीजमेंट कर रहा है इसका किया परपस है कि अब आप जुआ tax benefit लेना चाहते हो, क्या लेना चाहते हो? tax benefit लेना चाहते हो, अपने tax को काम करना चाहते हो so the main purpose of which is to obtain tax benefit and it creates क्या कर रहा है? create कर रहा है, right or obligations which are not ordinarily created between the person dealing at armland price अचाहा, इसको पहले example समझते हैं पन example number 1 पर आ जाते हैं, दोखो example number 1 मैंने दे रखा है, इदर देखो क्या दे रखा है? Yama Incorporation है company, resident of Germany उसने एक agreement एंटर करा है किससे Jet Energy Limited and Indian company से कि basically Yama क्या करेगी? setup करेगी एक power plant इन इंडिया किसके लिए? Jet Energy Limited के लिए अचाह, अब देखो जो contract का price था, वो 100 million dollar decide करा गया था अचाह, जो यह 100 million dollar है न 100 million dollar को हमने किस तरह से split करा है, जो contract है उसमें split कर दिया 10, 70 और 20 में तो basically दोनों के बीच में agreement हुआ कि Jet Incorporation यह Jet Limited, Yama Incorporation को 10 million dollar देगी, किसके लिए देगी? for the design of power plant outside India आपने एना का taxation पढ़ लिया तो आपको यह समझ में of power plant outside India, payment for which is taxable at 20% on gross basis, कहाँ पर taxable होता है 115A के अदर अपने देखाए कि royalty और FTS 20% पर taxable होती है यह अपन contract की बात कर रहे है अचा, Z Incorporation यह फिर Z Limited, Yama Incorporation को 17 million देगी, 17 million देगी किसके लिए supplies of equipment, तो जो मैं equipment उससे purchase कर रहा हूँ, जो मैं equipment उससे purchase कर रहा हूँ, उसके लिए मुझे को 70 million दूँगा not taxable as no role is paid by any P in India, these are not subject to import duty, मतलब basically मैंने क्या कर रहा है import कर रहा है, अजुन कर तो मैंने import कर रहा है, तो अगर मैं import कर आता हूँ, इंपोर्ट कराने पर क्या मुझे कोई taxbacks पे करना पड़ता है क्या, अपर सामने वाले बंदे को, सामने वाले बंदे को, क्या उस पे taxback करने की जरूद है क्या, नहीं है, क्योंकि अपने NR taxation में क्या पड़ता, कि सामने वाला बंदा अगर export कर रहा है, या मतलब मैं इंडिया में इंपोर्ट कर रहा हूँ, तो उसके income इंडिया में taxable नहीं करते है अपन, अगर मैं ऐसा कर दूँ हो, तो सामने वाला export कर नहीं बंद कर देगा, कितिका नहीं सब्सक्राइए, और इसके अलावा 20 million dollar हम उसको देंगे, for local supplies and installation charges, ठीक है, अचा, सीधी से बात है, ये तो of course taxable हो जाएगा, वो सामने वाली company, इंडिया में आके क्या कर रही है, install करके जा रही है, तो उसके income इंडिया में क्या होई, अक्रू हो गई, उसके tax लगता है, अचा, actual होना किता चाहिए था, ये 30 million होना चाहिए था, ठीक है, तो सरकार ये कहती है, कि जो आपने design की fees लिए, और इसको कहती है, यामा incorporation को कहती है, जो आपने 10 million की क्या लिए, FTS की fees लिए, इसकी actual value 30,000,000 है, इसकी actual value 30 million है, और ये जो आपने 70 million दिखा रहा है, local surprise के लिए, इसकी actual value कम है, अधर इसको मैंने क्या कर रखा है, अधर इंवोईस कर रखा है, और इसको मैंने over invoice कर रखा है, अचा, इसको मैंने under invoice कर रखा है, ताकि सामने वाले की tax liability कम बने, तो सरकार ने कहा, नहीं, नहीं, आप क्या कर रहे हो, आप टोपी में आ रहे हो, हम क्या करेंगे, गार को invoke करेंगे, गार को invoke करने पाद, इस 10 million को क्या कर दिखाएंगे, 30 million दिखा के tax लेंगे आप से, आचा, मुझे एक चीज़ बताओ, मैंने कांट्रेक्ट में 3 चीज़ों को इधर स्प्रिट करा, क्या यह कोई illegal काम है, कोई illegal काम नहीं है, मैं contract में तो कुछ भी अग्री कर सकता हूं न, आप दो को interpretation क्या दिरखा है, कि बई, allocation of price to different parts of the contract has been decided in such a manner, ताकि मेरी tax liability reduced हो जाए, किसकी tax liability reduced हो जाए, foreign company की tax liability reduced हो जाए, इंडिया में, तो बिसकली आप क्या कर रहे हो, आप information of awareness agreement कर रहे हो, जिसका purpose क्या है, कि बई, आप tax benefit लेना चाहते हो, और transaction basically armland price पर नहीं है, तो क्या करेंगे, car को invoke करेंगे, और prices को re-elocate करेंगे, logically आपको कहानी सम्झ में आ गई, तो अपने क्या बड़ा, सबसे बेला point देखा था, यभी create कर रहा है, rights or obligations, which are not ordinarily created between the person dealing at armland price, तो जो transition कर रहा है, वो armland पर नहीं कर रहा है, तो जैसे आप क्या करतो, तो impermissible avoidance agreement मान ले तो किसी arrangement को, तो उसकी जो tax liability है, वो गार को invoke करके determine कर दी जाएगी, easy, आप देखो, किसी भी arrangement को, हम impermissible avoidance agreement कब कहेंगे, the main purpose of which is to obtain tax benefit, आप tax benefit लेना चाहते हो, and it results directly or indirectly in the misuse of the provisions of the act, क्या कर रहे हो, आप बिसिकली, आप जो इंकम tax rate के provisions को, क्या कर रहे हो, इंकम tax rate के provisions को misuse करो, कौन सा example है, तो अपने Kenya वाला example देखा था, exactly वोई चीज़े था, तो अपने Kenya वाला example starting में देख लिया था, कि आपन क्या कर रहे है, बिसकली, DTWA के provisions को misuse करके, DTWA के provisions को misuse करके, tax liability कम कर रहे है, तो उस case में हमने क्या कर रहा, कि हम गार को invoke करेंगे, और गार को invoke करके, आप ही tax liability determine करेंगे, easy, हाँ जी, तो मैं आपको क्या बताया है, कि वही किसी भी arrangement को, किसी भी arrangement को अपन आए एक कम मानेंगे, the main purpose of which is to obtain tax benefit, and, and, it lacks, और deem to lack commercial substance, अब क्या मतलब एक्जाम्पल समझते हैं, example 3 पर आजो, Sun Limited, Sun India Limited, an Indian company, is in the business of import and export of certain goods, ठीक है, Sun India Limited का कर रही है, import and export कर रही है, goods का, it purchased goods from Singapore, and sells the same in Dubai, तो समझना क्या हो रही है कानी, आपको जो यह इदर में बता जेता हूं, कि भई, यह क्या है, basically, यह इंडिया है, यह Singapore है, और यह क्या है, दुबई है, अच्छा, इंडिया में क्या Sun Limited है, इसका क्या काम है, import and export करने का, तो basically यह goods खरीदती है, कहां से, Singapore से, और किसको बीच देती है, दुबई को बीच देती है, तो सीधी से बात है, कि मैं क्या करूँगा, यह Singapore से इदर import करा हूँगा, फिर दुबई को dispatch करूँगा, इससे अच्छा, एक मैं क्या करूँ, क सिंगापूर से माल ख़़ए दरूँ और डायकर डुबई को क्या गरूँ, dispatch कर दूँ, तो इंडिन कमनी क्या कर रही है, import and export of goods कर रही है, अब देख वही दे रखाए, इस पर्चेस goods from Singapore, वह कहां पे बीच देती है, दिली में बेच देती है, अब इसने क्या करा, अब इसन यह पर टेक्स नहीं लगता, वहाँ पर एक company incorporate करी, और यह दिखाया, कि यह जो purchase and sale हो रहे है, यह पर चेज कर रही है, तो इसके basically जो भी invoices थे, जो sales का invoice है, वो कि इसके नाम पर कट रहा था, इस suppress में जो company incorporate होई, उसके नाम पर कट रहा था, अब मुझे एक चीज बताओ, Indian company ने basically यह जो tax 7 में एक company खोली है, इसका purpose क्या है, इसका purpose यह कि यह basically इंडिया में tax को avoid कर सके, तो इसने जो है एक tax 7 में country, tax 7 में company को incorporate करा, और यह जो भी import and export के, जो भी invoices थे, जो भी documents थे, कहां से दिखाये, यह दिखाये कि भई यह suppress से हो रहे है, अच्छा control basically इंडिया इंडिया में बैठा, एक इंसान क्या कर रहा था, इन सब चीजों को monitor कर रहा था, लेकिन, documents कहां से दिखाये जा रहे थे, कि भई, suppress में बैठी हुई company क्या कर रहे है, purchase and sale कर रहे है, तो उस case में, उस case में सरकान ने कहा कि देखो, आपने basically जो company बनाई है, इसका कोई commercial substance नही है, ये company action में कोई business नहीं कर रहे है, basically आप क्या कर रहे हो, camouflage कर रहे हो, camouflage का मतलब है, हमें ठोपी बैना रहे हो, आप में ठोपी बैना रहे हो, तो सरकान ने कहा कि भई, आपने जो company incorporate कर रहे है, उसको हम डिसरिगार करते है, और जो भी sale का income आ रहे है, उसको इंडिया में ट पढ़ेगा अगर पढ़ लो हम क्या करते हैं पर्चेस करते हैं गुर्स्वां सिंगापूर एंशेल देसे में दुबई इस सेटप पर सबस्री इन सिप्रस जो क्या है टेक्स हैवन है जो जिरो टेक्स जुरिज्दिक्षिन है तो भी मैंजमेंट काम वह तो इंडिया में हो र पर पर किया है जहां पर पर प्रॉफिस क्या एंगजम्ट है इसको टेक्स सवाल आ रहा होगा आप कोई बिजनस कर रहे हो भार वेट के लेकिन नश्वार नमा सब्सक्राइब चाहते हैं इस वो भी कहता है कि है सेोक्ट अव की वज़े से Sun India Limited has obtained that tax benefit कोई भी ज़रौत नहीं थी कि आप जो है सिप्रस में जाके एक सबस्री कमनी बनाओ arrangement लेक्स कमर्शिल सबस्टेंस जो है बिसिकली इंडार कर दिया जाएगा एंट पॉफिट सो मून कोपरेशन इंडिया अप्लाइंग गार ठीक है सिंपल तो वही चीजा आपने इधर पढ़िये कि अगर आप क्या कर रहे हो कोई ऐसा arrangement कर रहे हो जिसका purpose क्या है जिसका purpose है tax benefit लेना जिसका purpose है tax benefit लेना and it lacks और deemed to lack commercial substance easy अच्छा again किसी भी arrangement को किसी भी arrangement को आपन आए एक पर लेंगे जब आपका purpose है tax benefit लेना and it is entered into or carried out by means और in a manner which are not ordinarily employed for bona fide purposes वो ही बात है कि अगर आप जो है genuine transition करते तो उस तरीके से नहीं करते तो बिसे कलिए आपने क्या कर रहा है एक ऐसे तरीके से transaction को कर रहा है जो genuine नहीं है जो bona fide purpose के रिए नहीं है तो उस case में भी जो है हम arrangement को क्या मान लेंगे आई ए मान लेंगे अब आपने एक चीज़ समझगी कि भई commercial substance देख हो रहा है तो अपने example देख लिया अब डीम टूले commercial substance का क्या मतलब है डीम टूले commercial substance का मतलब क्या है वो अपने को section 97 बताता है जो अपन आगे देखेंगे यह राख section 97 arrangement to like commercial substance अब आपन कुछ ऐसे transactions पढ़ेंगे नीचे यह आपन कुछ ऐसे transactions पढ़ेंगे जिसमें यह माना जाएगा कि आपके arrangement में commercial substance नहीं है ठीक है तो अपने क्या पड़ा कि भी किसी भी arrangement को अपन आई यह कब बोलेंगे जब आपका purpose है जब आपका purpose क्या है जब आपका purpose है basically text benefit लेना जब आपका purpose है text benefit लेना and it lacks commercial substance if it deem to lack commercial substance अच्छा deem to lack commercial substance क्या होता है वह पन आगे देखेंगे यह राख अब देखो क्याद रखा है arrangement किसी भी arrangement को arrangement shall be presumed arrangement को यह माना जाएगा कि भाई आपने text benefit के लिए enter करा है unless true to the contrary by the history unless ही history proof कर दे कि भाई मैंने text benefit के लिए नहीं करा है तो arrangement को मान लिया जाएगा कि भाई आपने enter करा है to have been entered into for the purpose of obtaining text benefit अगर main purpose main purpose of a step in और part of the arrangement is to obtain the text benefit not questioning the fact that the main purpose of the whole arrangement is not to obtain the text benefit तो इसका मतर भी है कि भाई आपने जो है एक बहुत वड़ा chain of transaction करे आपने जो है chain of transaction करे इन वे से किसी भी एक transaction का किसी भी एक transaction का purpose था text benefit लेना तो यह मान लिया जाएगा कि भी पूरे के पूरे transaction का purpose क्या है text benefit लेना ही है आप वापस पड़ो कि भी arrangement को मान लिया जाएगा कि भी आपने text benefit के लिये करा है अगर main purpose of step in और part of the arrangement पूरे arrangement के किसी part का पूरे arrangement के किसी part का purpose text benefit लेना था तो यह मान लिया जाएगा कि भी पूरा का पूरा arrangement आपने जो है tax benefit के लिए ही करा है तो notwithstanding the fact that main purpose of whole arrangement वही whole arrangement का परपस था tax benefit लेना नहीं था लेकिन किसी part of the arrangement का क्या था किसी part of the arrangement का परपस था tax benefit लेना तो हम यह माल लेंगे कि आपने पूरा पूरा arrangement करा है किसके लिए करा है टेक्स benefit के लिए ही करा है किती आपको आनी आरम से समझ में आगई होगी आप अगे बढठते हैं अब अपन देखने चाहरे है कि अर्जमेंट को लेक्क कमश्री सब्सेंस और इंड अर्रेंगें तेविए को माल लेंगे आपने जो arrangement कर रहा है उसका effect क्या आ रहा है उसका effect is inconsistent with or differs significantly from form of its individual part or steps वापस पड़ो an arrangement shall be deemed to like commercial substance अगर substance या effect of the arrangement as a whole is inconsistent with or differs from form of its individual step in or part क्या मतलब समझ नहीं आयोगा आपको लेकिन example आपको बताएगा example बताएगा कि क्या मतलब इसका देखो आपने क्या करा basically आपने एक company थी company अगर shares में directly investment करती company अगर क्या करती shares में directly investment करती तो उसको उसको मैट देना पड़ता क्या मैट की लाइबिटी आपको बताएगा कैसे कल्कुएट करते हैं company ने क्या करा एक partnership firm incorporate करी और फिर जो shares खरीद ने थे वो company ने खरीद के देखो एक्षामबल अब समझ में आएगा company ने क्या करा partnership firm बनाई with one of its director company जो ए 99% शेर होल करती है और डायक्टर वन पर से शेर होल करता है किसमें firm में company ने क्या करा 10 112 in such a case car के provisions would be applicable क्योंकि company ने investment कर रहा है through partnership to avoid mad tax liability तो basically आपने mad key tax liability को avoid करने के लिए क्या कर रहा है mad key tax liability को avoid करने के लिए partnership हम खोली है तो हम यह मानेंगे जो आपको यह arrangement है it deemed to lack commercial substance तो जो भी अपने यह points देख रहे हैं पर यह main points है जब तक आप example से नहीं समझोगे आपको समझ में नहीं आएगा अब देखो arrangement shall be deemed to lack commercial substance अगर it involves round trip financing क्या मतलब है इसको भी अपने example से देखेंगे example number 4 आज ओ example number 4 के देखते हैं पर देखो example number 4 के आदे रखा है वो देखते हैं पर आपको example समझा देता हूं ठीक है यह इंडिया है और यह क्या है सिप्रस है जो क्या है no tax jurisdiction है किधर एक company है Reliance Limited अचा Reliance Limited अगर क्या करती है directly किसी इंडियन गमनी को loan देती है तो जो इस loan पर interest आएगा जो loan पर interest आएगा Reliance Limited को उस पर tax pay करना पड़ेगा इंडिया में Reliance Limited ने क्या करा Reliance Limited ने 100% सबसरी इंकॉर्पेट करी कहाँ पर सिप्रस में जो क्या है no tax jurisdiction है Reliance ने क्या करा 100% सबसरी इंकॉर्पेट करी अचा इसने for example 100 रुपे लगाए इधर के share capital में 300% सबसरी क्या करती है नहीं है क्योंकि वो क्या है no tax jurisdiction है ठीक है tax 7 है अचा DTW दोनों के बीच में जो DTW हो रखा है वो यह कहता है कि भई इसका जो tax होगा exempt होगा तो अपने को एक चीज़ समझ में आ गई कि अपने क्या करा है पैसे को गुमाया है पैसे को क्या करा है राउन ट्रिफ फानेंसिंग कर यह पैसे को गुमाया है मैं चाहता तो राइस क्या कर सकता था डायेकली लोन दे सकता था लेकिन उसने गुमा के लोन दिया है गुमा की क्या करा है लोन दिया है तो हम क्या करेंगे गार को इन्वो übrigens लेंगे अब समझे आ जगा देखो Reliance Limited क्या है एक इंडियन कमपनी है Reliance Limited basically एक इंडियन कमपनी है ठीक है इसने क्या करा है Incorporate करा है सबस्री कमपनी Alpha Incorporation in Cypress No Tax Juridiction हमने एक 100% सबस्री बनाई अच्छा जिसमें मैंने क्या करा Equity Share Capital Incorporate करा 100 million dollar का Alpha Incorporation ने क्या करा लोन दिया 100 million dollar का to another Indian कमपनी SR Limited at a rate of 10% per annum तो Alpha Limited क्या करा Reliance ने एक Alpha कमपनी बनाई Alpha ने क्या करा एक SR Limited को लोन दे दिया अब देखो SR Limited क्या करती है Claim करती है Reduction of Interest Table to Alpha Incorporation SR Limited ने क्या करा Basically जो Interest वो पे कर यह लोन पे उसका तो अफकोस वो रिडेक्शन लेगी वो तो बिजनेस का करचा है There is no other activity in Alpha Incorporation तो जो Reliance ने 100% सबस्री बनाई है तो कोई भी other business नहीं है वो जिसका कोई भी other business ही है या गार को आप इन्वोक कर सकते हैं हम कहेंगे बिलकुल आप इन्वोक करो सरकार का आप टोपी में आ रहे हो टेक्स अवोइट कर रहे हो अदो को इंटर्पिटेशन पढ़ना इंटर्पिटेशन पढ़ते हैं अपन अर्रेंजमेंट अपेर्स तो बी तो अवोईट दा पेमेंट ऑफ टेक्स और इंकम करता है कमेंट करता है कमेंट करेंगे बिसिकली कंजिक्मेंट लिए अलफा इंफोर पर पिशन को डिस्रिकार करा जाएगा और जो भी इंटरेस्टिन का हो रही है वो किसके हाथ में टेक्स अबल हो जाएगी इसी अचा एक उची समझना अपने क्या पढ़ लिया कि अरेंजमेंट कर रहे है अचा अचा मतलब है कि कोई ऐसी पार्टी जो आपकी मदद कर रही है आपकी मदद कर रही है टेक्स को ओईट करने में, तो अगर अकॉवरेटिंग पार्टी इंवावल्ड है, तो क्या माना जाएगा? तो बिसिकली यह माना जाएगा कि बिसिकली वो टांजिक्शन, वो टांजिक्शन क्या करता है? लेक करता है कमर्शिल सब्सक्शन सब्सक्राइगा करता है कमर्शिल सब्सक्राइगा करता है? and disguises the value, location, source, ownership and control of the funds which is the subject matter of the transaction. समझ में नहीं आया होगा, लेकिन अपना example अपने कुछ समझाएगा. यह जो language है ना, यह basically language internationally क्या हुई है, basically incorporate हुई है. तो आपको पदा है कि बही, international market पुर तो अंगरी जी बहुत खतनाख चलती है. तो अपनी ICA बहुत बोली बाली है, ICA ने बोला कि देखो आप बच्चे हो, आपको यह वाली language इत्ती आसर नहीं समझ में नहीं आएगी. इसलिए हम क्या करते हैं, basically आपको एक्जांपल दे देते हैं. तो अगर आपने एक्जांपल समझ लिए, तो आपको परपर समझ में आजागा कि बही, यह जो transaction है, यह जो provision है, यह अपने को कहना क्या चाह रहा है. अब आजाओ अपन, अपने एक्जांपल नमर फाइव पे. अब देखो क्या दे रखाए. अब आपको बताता हूं, इस example में क्या हो रहा है? अब एक कंप्नी है, इंड्या में. उसकी holy on own subscribe company है कहीं भार. तो मैंने आपको बताये कि एक कंप्नी इंड्या में है. इसकी 100% subscribe कहा है? 100% subscribe है, अज जु करो USA में. अब मुझे एक चीज बताओ. आपने section 222E पड़ रखा है वो क्या होता है dim dividend होता है कि basically अगर आप loan देते हो किसी specified person को तो जो भी आपने loan दिया है वो क्या मान लिया जाएगा इसके आपने dim dividend मान लिया जाएगा तो यह company जो है यह company क्या है parent company है USA वाली company क्या 100% सबस्री company है अगर यह USA वाली company directly loan देती है इसको Indian company को तो क्या मान लिया जाएगा 222E में dim dividend मान लिया जाएगा और इसको tax pay करना पड़ेगा अचा इन लोगों ने क्या करा USA ने बोला USA ने बोला एक bank है USA में USA ने बोला कि भी एक काम करता हूँ मैं मैं जो है basically पैसा bank के पाँ जमा करा जाता हूँ और bank क्या करेगा इसको loan देदेगा ठीक है तो अगर यह directly loan देता 222E में 222E में इस company को tax pay करना पड़ जाता तो लोगों ने क्या transition करा USA में कोई bank होगा USA में bank को कहा कि भी देखो मैं आपके पास पैसा जमा कर रहे जाता हूँ आप जो है इसको loan देदो अब अगर bank क्या कर रही है इसको loan दे रही है तो उस case में 222E तो apply होगा नहीं तो सरकान ने कहा कि आप क्या कर रहे हो basically अपनी transaction को अपनी location को disguise कर रहे हो ठीक है क्या कर रहे हो पैसा आ रहे है तो उस case हम गार को invoke करेंगे क्या करेंगे गार को invoke करेंगे और उस case में यह जो company है इसकाद में 222E में 222E में जो है हमाँ taxable हो जाएगा to the extent of accumulated profits of this subsidiary company अब देखो आपको समझ में आ जाएगी DRH क्या है एक bank है DRH एक bank है दुबई में अच्छा उदर आपको tax pay करने की जरुवत नहीं है दुबई क्या है बिसेकलिए tax haven है no tax jurisdiction tax pay करने की जरुवत नहीं है अच्छा देखो there is a closely held company X in Dubai दुबई में एक company X which is a holy own subsidiary of another company Y तो X नाम की एक company है काँ पर दुबई में वो क्या है 100% subsidiary किसकी Y की Y क्या है Indian company है अच्छा एक्स के reserves है और अगर एक्स loan देगी तो क्या मान लिया जाएक डिम डिमन मान लिया जाएगा तो X ने क्या करा पैसा जमा करा है दुबई बैंक के पास और बैंक ने क्या करा लोन दे दिया किसको Y को अच्छा इंडिया दुबई डुबई यह कहता है कि जो interest payment to the bank जो interest payment करा जा रहा है इंडियन company जो bank को क्या कर रही है interest payment कर रही है वो bank क्या हाथ में taxable नहीं है जा इंडिया में taxable नहीं है बैंक क्या को सब्सक्राइख कर सकते हैं क्या इसको इस आइंगे विवकूल करेंगे याब सरकार को टबीष चुपी पहलाँना चाहरे या हम क्या करेंगे गार को इंवोक कर गर को अवांट है उसको दिय aynya जायगा तो consequently in the case of Indian company, the loan amount will be treated as dividend income, received from X to the extent of accumulated profits, ठीक है, and वो क्या दरखाए, and no expense by way of interest would be allowed, इती ही कानी आपको समझ में आग दियोगी, easy है, तो जो Indian company क्या कर दिये, basically, interest पे कर दिये कि इसको bank को, वो disallow कर दिया जाएगा, और जो उसने dividend दिया है, उसको taxable कर दिया जाएगा, तो अगर म आपने क्या हो जाता, dim dividend मान लिया, जाता, dim dividend मान लिया, जाता, तो हम कहेंगे, इसको dim dividend मान लिया जाए, अच्छा, हम बैंक को क्या कर रहे है, बैंक को disregard कर रहे है, इसका मतलब यह कि जो पर इसको भी interest पे करेंगे, वो भी क्या हो जाएगा, disallow कर दिया जाएगा, तो consequently in the case of Y, Indian company, low amount would be treated as dim dividend, would be treated as dividend income, received from X to the extent, to the extent of, to the extent reserves are available, to the extent of accumulated profits, and no interest expense by way of interest would be allowed, तो हम interest expense भी इसलाओ कर देंगी, क्योंकि आप सरकार को टुपी पे ना रहे थे, इंटरपेशन पढ़ ले ना, मैं आपको जो समझाया हो ही है, तो अभी आपन क्या देख रहे थे कि कौन से arrangement को, यह जाला point हो गया, दूसा point हो गया, तीसा point पे आओ, तीसा point पे आओ, तीसा point हो क्या देख रखा है, कि भई, it involves location of asset, location of transaction, place of residence of any party, which is without any commercial, which is without any substantial commercial purpose, other than obtaining a tax benefit, मतलब basically कोई party, कोई party, ऐसी जगह से transaction कर रही है, कोई ऐसी जगह से transaction कर रही है, जहां पर उसका कोई commercial purpose नहीं है, जहां क्या मतलब है, अपने example से समझते है, आज़ो example number 6 पे, जब को example number 6 का कर रहा है, बोपन देखते है, beta limited, beta limited is incorporated in Mauritius as a holy on subsidiary of company, Sama GMG, जो भी है, a resident of Germany, तो basically एक beta limited कर के company है, कि क्या है, holy on subsidiary है, holy on subsidiary है किसकी, holy on subsidiary है, Sama की, holy on subsidiary Sama की, अच्छा, यह जो Sama है, यह काँपर बेठा है, Sama जो है, basically Germany में बेठा है, oh, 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 Sama जो है, मैं इधर लेकरता हूँ, Germany में बेठा है, B Comper है, Mauritius में है, B Comper है, Mauritius में है, B Comper है, Mauritius में है, उसने एक 100% सबस्री बनाई, Mauritius में, जिसका नाम क्या है, B, beta, अब दो क्या दे रखा है, अब एक India है, यह India है, अब दो क्या दे रखा है, इंडिया और Mauritius का DTW कहता है, for the non-taxation of capital gains in India, and Mauritius charges no capital gains in its domestic law, तो जो इंडिया और Mauritius का DTW है, वो यह कहता है, कि अगर आपने कोई Indian कमनी के shares बेचे हैं, अगर आपने कोई Indian कमनी के shares बेचे हैं, तो इंडिया में tax नहीं लगेगा, और Mauritius में वैसे भी tax का है, exempt है, बढ़ो, इंडिया, Mauritius DTW यह कहता है, कि भाई, capital gains पे tax नहीं लगेगा, in India, इंडिया में tax नहीं लगेगा, and Mauritius charges no capital gains in its domestic country, अब एक चीज समझना, some shares of Alfa Limited and Indian company, तो इंडिया में एक company है, Alfa Limited, तो इंडिया में एक company है, Alfa Limited, कुछ shares, some shares of Alfa Limited, इंडिया कमनी, और acquired पर beta incorporation, तो beta incorporation है क्या करा, incorporate होने के बाद, Alfa Limited के shares acquired करे, और beta के पास पैसा कहां से है, पैसा दिये, सामा ने, तो मुझे एक चीज बताओ, कि अगर सामा जर्मानी में बैठी है, सामा जो है, जर्मानी में बैठी है, वो अगर Indian company के shares बीचती, क्योंकि maurisius में domestic law है, maurisius का domestic law है, वो कहता है कि आपको कोई भी cap gains पे tax देने की जरूत नहीं है, आपको चीज समझ में आ रही होगी, कि हमने tax को avoid करने के लिए, इसके के लिए क्या करें, disguise करा, tax को avoid करने के लिए हमने location को बदल दिया, अब पढ़ लो समझ में आ जाएगा, some shares of alpha limited are acquired by beta limited, ठीक है, अचा जो पूरा का पूरा funding है, वो किस ने कर रहा था, gamma ने कर रहा था, अचा beta ने बाद भी ये shares बेचे, इसके वैसे क्या हुआ हुआ कि इंडिया में cap gains पे tax लगा नी, this results in cap gains which beta incorporation claims has not been taxable in India by virtue of ETWA, अब सवाल आता है कि क्या GAR invoke करा जाए, अब देखो क्या दर रखा है, this is an arrangement which has been created with the main purpose of voiding capital gains tax liability in India, by routing investment through a favorable jurisdiction, hence हम क्या करेंगे, GAR को invoke कर देंगे, देखो वी चीज़ दे रखी एदर, वो ये आपने क्या कर रहा है, आपने जो है basically, किसी ऐसी location से transaction कर रहा है, जिदर कोई commercial purpose नहीं था, other than obtaining tax benefit, easy है, आप देखो आगे बढ़ते है, arrangement shall be deemed to like commercial substance, अगर, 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 it does not have significant effect upon the business risk, or net cash flows of any party to the arrangement, apart from any effect attributable to the tax benefit, other basically, आप जो है transaction दिखा रहो, किसी दूसरी party से, अचा, उस दूसरी party का कोई भी intentional purpose नहीं है, उस दूसरी party का कोई भी commercial purpose नहीं है, other than obtaining tax benefit, तो किसी भी तरह से, अगर, किसी भी तरह से, आपने किसी party को include कर दिया, आपके arrangement में, लेकिन उसका involvement, उसका involvement, कोई, उसका involvement, जो है, उसके business पे कोई impact नहीं डाल रहा, यह वाली चीज़ आपको समझ में आगगी होगी पूरी, कौन को से transaction, कौन को से transaction ऐसे हैं, इसे हैं, विछ, दीम तूले commercial substance, अब देखो, अब अब अगे बढ़ते हैं, आपके दिमाग में सवाल आ रहा हुगा, कि यह सारी चीज़ याद करने की जरू होते हैं, इस सारे sentence याद करने की जरू होते हैं, बिल्कुल नहीं, आपको examen क्या test करेगा, मैंने आपको जो example बताएं न, देखो, example number 1, example number 2, example number 3, example number 4, example number 5, and example number 6, आपको examen क्या करेगा, basically, एक case tree डाल देगा, कि ऐसे-से transaction सुमें, आप से कुछेख, गार इंबोक होगा की नहीं होगा, आपको बताना है, interpretation देना है, जैसे मैंने अपना interpretation दे रखाने इस तरह से, आपको अपना interpretation 4-5 point में देना है, आपको जो है number मिल जाएंगे, आपको रटने की ज़रूथ नहीं है, आपको बिसके लिए सारे provisions रटने की ज़रूथ नहीं है, ये provisions रटने की ज़रूथ नहीं है, आपको दो बास पता होना चाहिए कि कौनसर transaction, impermissible avoidance agreement है, और अपने सारे विसके लिए transactions क्या कर रही है, सारे transactions जो है example से देख लिए, तो विसके लिए गार में आपको जो मैंने ये 6 examples कराया है न, ये 6 examples तो अच्छे से समझ लेना है, याद भी करने की ज़रूथ नहीं है, समझ लेना, ताकि exam में आपको identify हो जाए, कि आप क्या कर ले हो, text को avoid कर ले हो, ताकि आप क्या कर सबो, गार को invoke करके आजाओ, अब ये कौछ चीज समझना, कुछ clarifications दे रखे हैं गार के, वो पन देखते हैं, some clarifications on गार, तो अपन ने SWR पढ़ लिया था, सार पढ़ लिया था, अब अपना law ये केता है, कि provisions of GAR and SAR can co-exist, and are applicable as in the fact and circumstance of the case, तो GAR और SAR, co-exist कर सकते हैं, depending upon the fact and circumstance of the case, अब देखो क्या दे रखा है, in case of avoidance is sufficiently addressed by LOB in the treaty, GAR हम invoke नहीं करेंगे, तो LOB, LOB क्या होता है, DTWA enter कर रखा है आपने, इंडिया और परेखनावल मौरिशियस में, अचाँ, DTWA के अंदर, tax abudence को basically हम नहीं क्या कर रखा है, sufficiently address कर रखा है, तो LOB का fulfill है, limitation of benefit, तो basically जो DTWA है, जो DTWA है दो country के बीच में, उसमें ये बता रखा है, कि जो DTWA का benefit है, उसको limit कर दिया गया है, limit कर दिया गया है, कुछ specific conditions अगर आप fulfill करोगे, तो ये आपको जो DTWA का benefit मिलेगा, हमने ये कहा, कि अगर tax abudence, जो आपकी TT है, TT बोले तो DTWA, उसमें sufficiently address हो रखा है, by LOB, LOB बोले तो limitation of benefit, तो हम गार को invoke नहीं करेंगे, खरीदे हैं, एक चाह 2017 के पहले, तो उसमें गार नहीं लगेगा, अब सवाल आता है कि अगर उन शेर पे, मुझे कोई bonus issue मिल जाता है, या फिर अगर वो shares क्या हो जाते, split हो जाते हैं, तो जो मिले बस नए shares आया है, क्या उसमें भी गार लगेगा, तो इस चीज़ समझना, कि आपके जो lease के contract होते हैं, loan के arrangements होते हैं, आपके जो lease के contract होते हैं, loan के arrangements होते हैं, ये investments नहीं है, therefore आपके गार अभीलिबल, गार जो है invoke हो जाएगा, grandfathering available नहीं है, तो दो जो क्या अधर रखाए, lease के contract, और loan arrangements, इंवेस्टमेंट्स नहीं कि क्या है इटमार में इस पर लगेगा अभी कोची समझना और यहां था यह अगर रहुग आपने पड़ा गंगे अब है ने जो किसी पर सो गड़ी को पर कर दिया था इन दो क्या नहीं लगाएंगे कोई transaction किस तरह से करना है वो तो SSPT करता है अगर फिर सरकार को पता चला आप तो भी में ना रहे हो तो आपको बाद में इंबुक कर सकते हैं तो पहले SSQS क्या है SSQS पूरी की पूरी छूट है कि वो किसी भी तरह से अगर सरकार को लगा कि आफ टेक्स अवड करना चाहते हो तो म क्या कर देंगे बाद में हम बाद में जाके गार को इंबुक कर देंगे तो गार आपसे यह नहीं के सकता कि आप कोई transaction आप इस तरह से नहीं कर सकते आप अपना transaction आप SSQS ऑ किसी भी तरह से इंप्रीमेंट कर सकत अज़ अगर किसी court ने कह दिया है कि आप transaction को कर सकते हो तो guard apply नहीं होगा अगर court ने explicitly and adequately consider करें tax implication while sanctioning and arrangement guard अपका apply नहीं होगा, guard will not apply, easy अदो क्या दे रखाए guard shall not be invoked merely on the ground that the entity is located in a tax efficient jurisdiction ठीक है, तो मैंने आपको बता है कि अगर कोई transaction आपने किसी person के साथ कर रहा है tax heaven jurisdiction में है, या फिर tax efficient jurisdiction में जहां पर आपको tax देने के जरुखत नहीं होती तो guard आप invoke नहीं करोगे, इसका मदब यह नहीं है, मैंने कोई transaction किसी ऐसे person के साथ कर रखाए जो काँबर बैठा है, for example, sipress में बैठा है, ठीक है, तो sipress में कोई tax नहीं लगता मैंने कोई ऐसा arrangement कर रहा है, किसी ऐसे person से जो दुबई में बैठा है, दुबई में अगेन कोई tax नहीं लगता, तो इसका मद अब यह नहीं है कि मैं क्या करूँ, हमेशा कि हमेशा tax award करूँगा तो भई, आप गार को invoke नहीं कर सकते हैं, merely on the ground, that the entity is located in the tax-heavy jurisdiction, हम पूरे, आपकी जो है, पूरी modest operating को चेक करेंगे, और फिर आम में लग रहा है, कि आप actual में tax award कर रहे हो, फिर हम गार को invoke करेंगे तो दो वो क्यादर रखा है, अगर jurisdiction of FPI is finalized based on the non-tax commercial considerations, and the main purpose is not to obtain tax benefit, भई, आपके commercial considerations, आपका purpose tax benefit लेना नहीं था, आपका purpose tax benefit लेना नहीं था, तो गार को invoke नहीं करेंगे, गार invoke नहीं होगा तो वो क्यादर रखा है, कि अगर jurisdiction of FPI is finalized, भई हमने FPI, foreign portfolio investor, अचा, foreign portfolio investor नहीं ये देखा है कि दुबई में business करा जाए, या फिर US ने business करा जाए, उसका दुबई में business करते हैं, अचा, दुबई में जो उसने business का plan करा, दुबई में जो उसने business का decision लिया, वो non-tax commercial considerations के basis प गार को invoke नहीं करा जाएगा, easy है, अब आगे बढ़ते हैं अब बन, Commissioner of Income Tax, अगर Commissioner of Income Tax और फिर Approving Panel ने, has held arrangement to be permissible in one year, तो अगर किसी Commissioner ने, किसी arrangement को, किसी एक साल में permissible कर रखा था, तो अगर fact and circumstance same है, तो क्या अगले साल में गार invoke करा जाएगा, क्या, नहीं करा जाएगा, अगर CIT ने चेक करके arrangement को permissible करा है, तो इसका मदब यह है, कि उसने यह भी दिखा होगा, तो आप tax avoid नहीं कर रहे हो, आप पढ़ लो, अगर CIT है, फिर Approving Panel, has held किसी एक अर्रेजमेंट को to be permissible in one year, and the fact and circumstance remains same, आपके जो fact and circumstance है, वो remains same है, as per the principle of consistency, गार invoke नहीं किया जाएगा, for that arrangement in subsequent year, तो बिसके लिए अगर CIT ने किसी transaction को कह दिया था कि भई, यह tax avoid नहीं कर रहे है, तो अगरे साल में, अगर वैसा को वैसा transaction एंटर हो रहे है, तो अगरे साल में आपको car invoke कने की ज़रूद नहीं है, किसी तरह से कोछीज देखना, अगर कोई fund है, ठीक है, कोई fund है, वो क्या कर रहे है, tax treaty benefits claim कर रहे है one year में, तो किसी इंडिया ने, किसी country के साथ, इंडिया ने, for example, USA के साथ, डीटी डवले कर रहा है, अचाँ, USA को कोई fund है, जो इंडियन मार्केट में क्या कर रहा है, इंवेस्में कर रहा है, तो उसने किसी particular year में, अगले साल में बोलता है कि मुझे डीटी डीडवले के benefits नहीं चाहिए, मैं income tax pay करूँगा, तो क्या गार invoke कर दिया जाएगा, नहीं, सीदी सी बात, ये तो option दिया गया आपको, ये तो आपके बास option है, क्या option है, कि आप डीडवले और income tax, अगले साल अनदर year में, बोलता है कि मुझे क्या करना है, मुझे जो है, income tax tax recording, गवन होना है, तो क्या मैं गार को invoke कर दूँगा, अपन गएगे, नहीं, अपन कहेँगे, गार अपलाए, नहीं होगा, example देखना, फंट क्या करता है, example would be the case where the fund claims, डीडवले का benefit, in respect of gains from the derivatives in one year, तो पहले साल तो उसने क्या करा, डीडवले का benefit लेते हुए, gain को क्या करा, gain पे जो है, डीडवले का benefit ले लिया, एन इन अनादर year, अगले साल, स्ट आफ कर लेता है, losses from the derivative transactions against the gain from the shares under the act, तो पहले साल उसने का गरा DTW का benefit लेते हुए, पहले साल क्या करा उसने DTW का benefit लेते हुए gains को दो exam कर लिया, अगले साल उसको क्या हुआ, अगले साल उसको derivative transaction से loss हुआ, तो उसने क्या बोला कि ठीक है या, derivative transaction का loss हो रहा है, तो इस loss को मैं करता हूँ, इस loss को जो है basically, मिरी ज दूसरे शेयर से इंकम हो रही है उसे सट अफ हो लेता हूं तो हम कहेंगे कि अगर इंवोख नहीं होगा इजी है आल राइट गाइस यह लास्ट ओल एक्जांबल समझ में आगे न कि अगर कोई फंड क्या कर रहा है किसी पर्टिकुलर यहर में डीटेबले का बेनिफिट ले रहा है पहले साल उसको गेन हुआ तो उसने डीटेबले का बेनिफिट लेते हुए इसको एक्जम मान लिए मतब टेक्स में नहीं करा अगले सार उसको लुड सुऑ तो उसने डीटेबले का बेनिफिट नहीं लिया तो गेंखेंग के लिए बात कड़ता है उसने लॉस को क्या करा जो भी लॉस है उसको अपनी अधर इंकम से सटफ लिया आपने पर रहा है कि आप लोच को अढर इंकम से सट ल'ोथ कर सकते हो अगर कोई फंड ऐसा कर रहा है तो हम गार इंवोक नीं करेंगे वो टेक्स अवाइड नीकर रहा वह बिचारा वो तो बिसिकली प्रूविजन का बेनिफिट उठाता है अब देखो अगर किसी भी assessment या reassessence proceeding में assessing officer को लगता है assessing officer on the basis of material and evidence available को लगता है कि उसको किसी भी arrangement को क्या करना है declare करना है as impermissible avoidance agreement and guard को invoke करते हुए क्या करना है tax liability determine करनी है तो क्या करेगा assessing officer basically reference देगा CIT को assessing officer बोलेगा CIT को की भी देखो मैं किसी arrangement को क्या करना चाहता हूँ क्या करना चाहता हूँ अब CIT क्या करेगा CIT जो है notice issue करेगा to the SSE to submit his objection and provide an opportunity within a period of not exiting 60 days CIT SSE को बोलेगा कि देख मैं तेरे transaction को guard के through क्या करना चाहता हूँ गार के through जो है invoke करना चाहता हूँ देखो कुछ explanation देनी है तो जो कुछ objection है फिर बस सार दिन का समय तो जो है हमें क्या कर विसे के लिए तो जो है हमें objections को देदे अच्छा SSC ने क्या करा objection फाइल नहीं करी तो सीदी सी बात है CIT क्या करेगा CIT AO को बोलेगा कि जाओ जाओ क्या करो आपको जो ट्रांजिक्शन उसको आई एए डिक्लेर कर दो और गार को इंवो करके क्या करो टेक्स लाइटी को असेस कर लो तो यह क्या करेगा विश्वास हो गया है तो SSC ने objection फाइल करा सीदी सेटिस्फाय हो गया कि इसका जो explanation वो सही है तो CIT AO को बलेगा कि तु बई तु टाइम पास मत कर तु अपना जो ओडर है उसको बिना गार को इंवो करे क्या कर दे पास कर दे इजी है तो CIT communicate करेगा AO को कि बई देख SSC ने जो है मुझे क्या गा दिया है अपना explanation दे दिया है मुझे रगड़ा है सब कु सही है तो बिना गार को इंवो करके अपना assessment complete कर दे लेकिन अगर पर्टिक्लर SSC का हम किसी पर्टिक्लर SSC का कोई ट्रांजिक्शन गार के थूर इंवो करना चाहते हैं यह ने क्या करा था वरिफाय करा आप अपनी क्या दो आप अपनी क्या दो आप अपनी अपनी जो है बिसकली अब्जेक्शन समय फाइल करो सारे रिकॉर्टर समय करेगा अपर अपरुफिंग पैनल में रिकॉर्स से करेगा अप रूपेलेशन दाक्रमेंटस यह वृच्प्र अगर अप्रुफिंग पैनल को रखता है यह क्या है गार इंवोक होना चाहिए तो बोल देगा किसको कि इसको जो है आई एए डिकले कर देख स्पैस्पाइं द प्रीए से इनिस्पेक्ट विच इस तुब इकले अच्छा और इसको यह को डिशन कब तक देना है यह को डिशन देना है विदिन six month from the end of the month in which the CIT जो उसको रेफ्रेंस दिया था तो इसको रेफ्रेंस दिया उसके end of the month से विदिन six month में उसको क्या करना पड़ेगा अपनी पड़ेगा यह को बताना पड़ेगा कि मैं चाहता हूं तो क्या कर इसको आई एए डिकलेर कर देगा अब यह को समझना रायर अप्रूवलों स्याइटी रायर अप्रूवलों स्याइटी रिक्वाइड और पासिंग अस्यास्मन ओडर अगर टेक्स कंजिक्वेंस इटेमीन एस पर अप्रूजियंस अफगार तो यह ने अपना ऊडर पास कर दिया और यह बोलता है कि इसको जो है एक करोड का टेक्स पहें न करना पड कि अब जो चरनने कुडी बदला दी बैंद आघटनों भिजली बिजलीटकेंड हां जी अब दो क्या रखाए अप्रूविंग पेल ने चो डर्टिक्शन दी है और किस पर बांडिंग होगी सो डिरेक्शन इस इसूगत है था पर ने अपर सब पर बांडिंग होगी बांड तो आप को लगता है कि कुछ गरबढ है तो आप देखो मैंने को चीज बता आई थी कि जो API, उसको within 6 month के अंदर क्या करना पड़ता है, अपना order देना पड़ता है, लेकिन दयाम रखना, excluding the period to ID under the explanation, तो अपन ये पढ़ने जा रहे हैं, कि भई, calling period shall be excluded and completing the set period, मतलब 60 दिन को calculate करते समय, 60 दिन को calculate करते समय, इस period को अटा देना, क्या दे रखाए, period during is the proceeding is straight by the order of court, अगर court ने क्या करा था, इस proceeding में थोड़ा बहुत order water लगा दिया था, तो उस समय को क्या करने कि अपन, 60 period के समय से एक्स्टूर कर देंगे, मतलब एतना समय extend हो जाएगा, इसी तरह से, इसी तरह से, period commencing from the date on which the first direction is issued by the AP, to the PCC for getting inquiries, ठीक है तो हमने क्या का हा था, हमने ये का हा था कि जो AP है, हमने का था जो AP हो, CIT को बोल सकता है कि आप further inquire करो, तो अगर सीधी सी बात है कि अगर AP, CIT जो है, further inquiry करने के दूटा समय लेगा, तो जो भी वो समय ले रहा है, उसकर हम क्या करेंगे, for getting the inquiries conducted through the authority component under the agreement referred to in section 90 in 90A. An ending the date on which the information so requested is last received by the AP or one year whichever is less. Basically, हम कह रहे हैं कि आपको समय action कर दिया जागा लिकिन maximum समय एक साहगा action कर रा जाएगा. Easy है? So, P8 commencing from the rate on which the first direction issued by the AP to commissioner for getting inquiries conducted through an authority component under agreement referred to in 90 and 90A. An ending on the date on which the information is last received by the AP or one year whichever is less. तो अगर AP ने क्या बोला है? AP ने commissioner को बोला है कि भाई आप further inquiry कर के लिए क्या हो? आप further inquiry कर के लिए क्या हो? तो हम आपका जो है समय action कर देंगे. तो देखो अभी अपन ने क्या देखा कि भाई जो अपना 6 मेने का समय है उसको निकालते समय आप क्या करोगे? इन दो समय को एक्स्टूट कर दोगे. कौन कौन से को? period during which the proceeding is straight by the order of court. या फिर period commencing from the date on which the approving panel ने क्या बोला? PCC को बोला कि भाई आप inquiry कर के लिए क्या हो? आप क्या कर के लिए क्या हो? inquiry कर के लिए क्या हो? तो basically जो approving panel है वो इंडियन authority को बोलता है कि भाई आप केन्या के authority से information मंगाओ केन्या के authority से information मंगाओ और inquiry करो कि भाई actual में actual में IAA transaction है कि नहीं है? तो सिधी इस बात हैं हमने ही कहा कि जिस दिन जिस दिन approving panel कमिशनर को ये कहता है कि भाई आप information मंगाओ से लेके जिस दिन तक आपको information मिल जाती है उतना समय आपका absolute कर दिया जाएगा लेकिन हमने कहा कि maximum cap लगा दी गई एदर one year की cap लगा दी गई कि भाई एक साल से यादा हम आपको समय नहीं देंगे जिस दिन approving panel ने कमिशनर को कहा कि भाई आप information आप inquiry करके लेका हो से लेके जिस दिन तक जो इसक लिए सारी information आगई inquiry खतम हो गई और ये maximum समय जो है एक साल तक extend हो सकता है तो अपन क्या बढ़ रहते कि भाई if immediately after the exclusion of the above time period period available to the approving panel to pass order is less than 60 days such remaining period shall be extended to 60 days and consequently जो 6 मैंने भी extend हो जाएंगे क्या मतलब एक्जाम्पल से आपको समझाता हूँ जो अपना approving panel है उसको order pass करना था 1-1-2-24 तक 1-1-2-24 तक उसको order pass करना था ठीक है मैं आपको बतारा हूँ कि जो अपना approving panel है उसको 1-1-2-24 तक order pass करना था अब 20 दिन बाद विकेट हुआ 32-12-24 तक मुझे एक चीज़ बताओ उसको order pass करना था 1-1-2-24 तक 20 दिन quote ने का करना था स्टे लगा दिया था तो असका अब उसको order कब तक pass करना होगा 1-1-2-24 से लेके 20 दिन अपना एड़ कर देंगे इसको order pass करना था अब आपको समझ में आ रही है कानी उसको order pass करना था 1-1-2-24 को हमने क्या करना बिसके लिए 20 दिन उसके अंदर एड़ कर दिये हमने जो है बिसके लिए 20 दिन उसके अंदर एड़ कर दिये अब मुझे एक चीज़ बताओ अपना जो order था कौन सा order अब इस दिन पर बैठके उस order का पास करना है 21-1-2-24 को अब मुझे एक चीज़ बताओ 31-2-2-24 से लेके 21-1-2-24 के बीच में कितना दिन है 21 दिन है मतलब अप्रूविंग पैनल के पास सिर्फ और सिर्फ 21 दिन है किस चीज़ के लिए 21 दिन है कि वो order पास करने के लिए 21 दिन है तो सरकार यह कहती है कि अगर आपको जो आपने समय एक्सूर्ट कर दिया समय एक्सूर्ट करने के बाद order पास करने के लिए order पास करने के लिए आपको आपको 60 दिन से कम का समय है हम क्या करेंगे? इधर से आपको 60 दिन दे दे देंगे समझ मारी का नहि змी? 31-22-24 को意 goshable को पता चल गया उसको order पास करना है 21-12-24 को मतलब उसके बास सिर्फ 21 दिन है सरकार कहती है कि अगर आपके बास क्या है अगर आपके बास less than 60 days है तो हम क्या करेंगे हम आपको बिसकली 60 days तक exchange कर दिया जाएगा इसका मतलब यह है कि इधर से लेके जिस दिन आपको पता चला उदर से लेके 60 days एक्षेंट कर दिये जाएंगे मतलब आपको जो है और इधर तक पास करना पड़ेगा अब जो मैंने नीची लिखा होता आपको समझा दिया न आप क्या करोगे 37,12,24 में 60 दिन एक कर दोगे क्या करोगे 60 दिन एक कर दोगे मतलब जो यह remaining period इसको हम 60 दिन तक कीज देंगे तो 21 plus 60, 21 plus sorry 21 plus मैं क्या करूँगा यह 60 हो जाएगा 29 एट करूँगा 39 एट करूँगा तो 60 हो जाएगा जो remaining period था इसको हम 60 दिन तक कीज देंगे तो इधर 39 days और एट कर देंगे मतलब आपको in total ऑबीते यह चोफ्त करने के लिए यह मत करना है जिस दिन विसद चला उस दिन काउंट करने करने यह टाल Пока यहां पर दोज़ेंगे से हमका का समय है तो गयर अफ़चेश्ण फिर외 वह ससक बाउस हूझ m अच्छा असेस्मेंट वाले चेटर में आपने बहुत सारी टाइम लिमिट्स देखी थी आपको जो 1, 43, 3 का ओर कप तक पास काना है रही आपको intimation कब तक देनी है तो अपने उदर बहुत सारे assessment order देखे दे तो अपने उदर एक चीज़ समझीती क्या कि वही जो अपना time limit है उसके अंदर आपन कौन से समय एक्स्रूट कर देंगे जिस दिन AO ने Commissioner को कहा कि वही मुझे इसको IAA declare करना है से लेके से लेके जिस दिन AO को direction मिल गई कि वही आप इसको कर दो IAA declare या फिर नहीं कर दो इतना समय जो तर time limits दे रखे है उसके अंदर exclude कर दिया जाएगा अब जो क्या दर रखा है Period commencing from the date on which reference for declaration of arrangement to be IAA is received by PCC या फिर C जिस दिन उसको basically क्या मिला AO का reference मिला से लेके and ending on the date on which the direction is issued to the AO shall be excluded while completing the period of limitation under 153 और period of limitation अपन under 153 क्या होती है वो अपन ने देखे लिए थी कौँँसे chapter में assessment वाले chapter में देखे थी तो कि basically मैं कल आपको revision डाल के दूँगा 147 का ओल्राइट गाईज तो अपने period of limitation देख लिया था period of limitation देख लिया था कहाँ पर 153 में 153 में period of limitation अपने देखा था आपको बताया था कि अपन कुछ certain time rate को क्या करते है extend करते है तो उसमें से एक यह रहा जिस दिन AO ने क्या कर रहा है basically PCC या फिर C को कहा कि मुझे इसको IA declare करना है C लेके जिस दिन उसको direction मिल गई ठीक है diagram में देख लो यह रहा AO ने क्या का? AO ने reference दिया C लेके उसको direction मिल गई किस बात की direction मिल गई? कि इसको IA declare मत करो कि या फिर इसको IA declare कर दो उत्रा समय एक्सूट कर दिया जाएगा 153 की time limit से easy 153 में कौन कौन सी time limit होती है आपको बता दिया था 143 सबसेक्षिन दिरी में कौन सा कितनी time order pass होता है 144 में कितनी time order pass होता है 147 में कितनी time order pass होता है ऐसा करके अपने पूरा table देखा था assessment pusher वाले chapter में अपना गार पूरा खतम हो गया इक last topic बस रहे वह देख लेते हैं है पन या यह जो bonus three thing transaction है जो neckRE法 नीक्षा तर्फर 1pi औंढ़क चक्टर था इसे मैंने पूरा depth में समझाया था अपन नहीं करने वापस तो अगर आपने नेधिवा और आप इस सकते हो जाकर देख सकते हो उसमें मैंने लास्ट लास्ट में पूरा लॉजिकल समझाया था कि यह प्रोविजन आया क्यों अब दिखते हैं dividend एंसको क्या रहा है रोन को यह पता चला कि टीन मैंने बाद उसको एक शेर पर 40 उपर का डिलने वाला है रोहन के पास अभी कोई शेर था नि रों को क्या पता चला, रोन को यह पता चला कि पट्रिक्लर शेर उसको 40 उपर का डिलन वाला अच्छी जो dividend बता चली कि भाई मुझे एक शेर पर 40 रुपर का डिवेंट मिलने वाला है तो मैंने क्या गरा फटाक से चाके वो शेर फरीद लिया मैंने आपको चीज़ बताई कि जो डिवेंट में आपको मिला है कि क्या है मतलब इस पर आपने कोई टेक्स पे नहीं करा है अचा मैंने जब फ्यूचर में इस शेर को बेचा तो मुझे 40 रुपर का नुक्सान हुआ तो रॉस कित्य का हुआ चालीस को आपको ख़ीद आता सां है लोजिकल भास समझ मारे तो सरकान ने देखो क्या करा सरकार ने इस चीज़ को देखा सरकान ने क्या चीज़ को देखा कि भई किसी परसंड ने क्या कर रहे डिविंड की record rate से पले कोई शेर ख़ीद आ उसको डिविंड मिला वो क्या है exempt है और उसके बाद उस ने उस एस क्या कर सकते हैं अब मुझे बताओ अब मुझे अगर आप एक चीज देखोगे ऐसे सी को एक्षान हुआ है क्या एक्षान हुआ नियुक्सान हुआ नहीं है लेकिन फ्रकार ने इस चीज को प्लगेन के लिए कहा कि अगर आप क्या करते हो अगर आप बिसे करते हो अगर आप इसे को खरीदते हो विदिन थ्री मस् अपको जितना ल आपको अपको हम क्या करेंगे अग्णॉर करेंगे तू डुद Ciao तो मैंने आपको एक्जांपल समझाया, क्या समझाया, क्या समझाया, क्या आपने सौर पर कश्च रही था, 40 पर का आपको डिवेंड मिला जिस पर आपने टेक्स पर ही नी करा, आपने उसको बात में साट का बेज दिया, तब को 40 का नुकसान हुगा, तो अगर आप एक SAC हो, आप क्या देख रहे हो, कि मुझे 40 का नुकसान तो हुआ है, क्या मुझे 40 का डिवेंड मिल चुका है, 40 का क्या मिल चुका है, डिवेंड मिल चुका है, मतलब, ultimately, मेरा चो है, PNL न ना फायदा है, न नुकसान है, लेकिन, SAC क्या कर रहा है, SAC 40 के लोग्ज को सेट आफ कर गर रहा था, किस से अपनी अधर इंकम से, मतलब, SAC को फायदा हो रहा था, है, से, क्या फायदा हो रहा था, कि वो, ultimately, एक एक्स्टा लॉस बुक कर रहा था, बिना टेक्स पे करें, एक एक्स्टा लॉस बुक कर रहा था, तो सरकार ने सिसको प्लग इन करने के लिए कहा, स पस ओंपेडिंग्स, इंकम, चार्ज़वल्यू, टेक्स, और लॉस के था ना इग्नाओ करा जाएगा, तो देखो, मुझे लॉस को अधा 40 का, डिवन भी मिला 40 का, तो मैं कहा अगर मा पूरे एक बुरे लॉस को इगनाओ कर दूँगा, लोग कर क्या रहे थे, लोग बिसि सब्सक्राइब करना, अगर आपना गार कुरा खतम हो गया, आपको पूरा समझाने की पूशिच करिए, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखाए तो, अपने दोस्तों के साथ ज़रू शेयर करना, अगर मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबके सब अपने अटेम्ट ने बेसिकली, नवेंबर 24 अटेम्ट में सीए बने, अल्राइट गाइज, बाइज, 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 अगर आपको मेर सब्सक्राइब, बाइज, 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 बाइज सब्सक्राइब कराएगा अपने को जमा कराना है अगले मैंने की सांतरिक तक जमा कराना है तो अगले मैंने की सांतरिक 2000 काटने की जरूत नाहीं है मतलब इज्रम कराएगा की उसका इंडिया झालाइन की सरविस धीये उसने तो क्या बशेवर है आपको एसकी इंदिया में पी है उसकी इंडिया में पी है और इन्जो आपको मोण मतलब लिखे प्रन दे अभर मजं़ा है उस केस में आपको जरूबत नहीं है उससे एत को आप 165 अगर आपने 165 के अंदर टिक नहीं कर较ता है थो हो penalty पीकरनी पड़ेगी, penalty कितनी है, equal to the amount of EL, in addition to EL, तो आपको EL तो पीक करना ही है, उसके अलावा आपको penalty भी देनी पड़ेगी, आपने EL काट के लिकिन जमा नहीं करा है, तो penalty लगेगी 1000 per day, और maximum लगेगी up to the amount of EL not paid, easy, अब आगे देखो क्या रखा, no penalty if reasonable cause for failure, ठीक है, तो अगर आप शो कर देते हो reasonable cause of failure, तो आपको penalty देने की जरौत नहीं है, अब बात करते हैं, आपन 165A की, देखो 165A के अंदर क्या हो रहा है, कोई person resident in India है, कोई person resident in India है, वो क्या कर रहा है, e-commerce operator से, जो क्या है, non resident है, तो कर रहा है, e-commerce operator से, goods and services purchase कर रहा है, या फिर अपन उल्टा समझे, तो कोई e-commerce operator है, eco, जिसको अपन कहींगे eco, वो non resident है, वो क्या कर रहा है, इंडिया में बैठके, किसी person resident in India को क्या कर रहा है, गुर्स and services बेच रहा है, तो देखो क्या देर रखाए, EL at the rate of 2% would be chargeable for the consideration received or receivable by eco, from the e-commerce supply or services provided by it to a person resident in India, मदब क्या हो रहा है, कि non resident e-commerce operator, क्या कर रहा है, गुर्स या services बेच रहा है, किसको person resident in India को, तो हमने ये काया है, कि भीचो ये non resident e-commerce operator है, ये क्या कर रहेगा, 2% EL collect करके सारकार को जमा कर रहाएगा, तो 165 में क्या हो था, जो SSV payment कर रहा था, जो SSV payment कर रहा था, वो 6% ये deduct कर रहा था, इस case में क्या हो रहा है, कि भी जो services दे रहा है, बोले तो eco services दे रही है, eco services दे रही है, तो eco services दे रही है, तो उसको हमने कहा कि 2% जो है क्या करना, recipient से EL collect करना, वो सरकार को जमा करा देना, अच्छा देखो क्या रहा है, e-commerce operator को, e-commerce operator को 2% E-L कप-कप collect करना है, आगर उसने क्या करा है, गुर्सन सर्विसिस सप्लाइ करें कि इसको person resident in India को, अच्छा, हो सकता है कि भी e-commerce operator ने क्या करा है, गुर्सन सर्विसिस सप्लाइ करें कि इसको NR को, तो उस case में उसको EL collect करना पड़े का, लेकिन conditions है, देखो, तो अगर e-commerce operator आपने जो है क्या करा है, गुर्सन सर्विसिस सप्लाइ करें करें हैं, तो उसको जो है क्या करना पड़ेगा, basically EL collect करना पड़ेगा, लेकिन इसमें दो ही case में आपको collect करने की ज़रुत है, देखो क्या है, आपने जो है क्या करा है, non-rescent को advertisement seal करी है, विश टार्गेट सा customer, who resides in India, और a customer, और a customer who accesses advertisement through IP address located in India, वापस पढ़ना, e-commerce operator ने क्या करा है, online advertisement की services दिये किसी NR को, जो e-commerce operator ने जो क्या है, एनर है, उसने किसी NR को ही क्या दिये, एनर को ही advertisement services दिये, अचाहिए जो advertisement की services है, किसको target कर रही है, ये target कर रही है, customer resident in India को, या फिर किसी भी customer को जो क्य क्या कर रहा है, access कर रहा है, such advertisement, through IP address located in India, तो basically, जैसे अपन आज्यूम करते है, देखो, ये क्या है, Amazon है, ये Amazon है, ठीक है, और ये क्या है, Apple है, iPhone, Apple है, तो Apple कम्नी ने क्या वोला है, Amazon को, कि भई, आप क्या करो, आपने जो, आपका जो e-commerce operator है, आपका जो portal है, उसमें जो हमार इन customer को, जो customer recent in India है, या फिर किसी भी customer को target कर रही है, जो क्या कर रहा है, advertisement को access कर रहा है, through IP address located in India, तो इस e-commerce operator को कहा गया है, क्यों आप क्या करोगे, जिसको आपने services दिया, उसे 2% EL collector के सरकार को जमा करा होगे, ठीक है, आगे देखो, क्या दिरखा है, या फिर आपने NR को क advertisement की services दे रहे हो, या फिर NR को आप data बीच रहे हो, आप NR को data बीच रहे हो, तो आपको EL collect करना पड़ेगा, इसी तरह से, देखो, इसी तरह से अगर e-commerce operator, e-commerce operator क्या कर रहा है, goodson services supply कर रहा है, किसको, to a person, to a person, to buy such goodson services, और both using IP address located in India, तो उसको क्या करना पड़ेगा, EL at the rate of 2% e-commerce operator क्या कर रहा है, goodson services supply कर रहा है, person resident in India को, या फिर NR को, या फिर किसी person, जो goodson services buy कर रहा है, through IP address located in India, तो इन 3 cases में उसको क्या करना पड़ेगा, सामने वाले बंदे से 2% EL collect करके, सरकार को जमा कराना पड़ेगा, अधो क्या रखा है, EL shall not be charge, जो e-commerce operator है, जो e-commerce operator है, उसको EL collect करने के जरूत नहीं है, कब-कब जरूत नहीं है, जहाँ पर EL is liviable under 165, जहाँ पर, जहाँ पर basically 165 के अंदर, SSC नहीं क्या कर लिया है, 6% EL काट लिया है, तो वापस, वापस, जो है e-commerce operator को 165 में, 2% EL collect करने के जरूत नहीं है, इसी तरह से देखो, जहाँ पर sale turnover, या फिर जा sale turnover of eco, from the aggregate services provided in the above 3 cases, less than 2 crore, तो सरकार नहीं कहा कि बहुए e-commerce operator को यह चेक करना है, e-commerce operator को यह चेक करना है, कि बहुए total services इन 3 लोगों को जो दी है, 1, 2, and 3, अगर यह less than 2 crore है, ठीक है, up to 2 crore नहीं है, very important है, क्या है, less than 2 crore है, तो आपको EL collect करने के जरूत नहीं है, अच EL collect करने की जरूत नहीं है, और क्यों नहीं है, क्योंकि सिदी से बात, अगर इंडिया में PE है, तो वो तो वैसे भी tax pay कर रहा होगा, तो इंडिया में उसका PE है, इंडिया में उसका PE है, तो basically, Indian government या फिर अपना Indian law क्या करेगा, इस PE को ऐसे सी मानते हुए, इसे tax collect करेगा, जो भी इसने services दिये, online services दिये, जो भी अपने उपर तीन services बढ़ी है, वो इसकी income ऐसी मान ली जाए कि और उसको tax pay करना ही पड़ेगा, तो इसलिए जहाँ पर भी आपका Indian के अंदर PE है, वहाँ पर आपका EL काटने की जरूत नहीं है, क्योंकि EL अपना इसलिए कट रहा था advertisement दिखा रहे हैं, और इसके बदल में income किसको मिल रही है, Amazon e-commerce operator को मिल रही है, तो सरकार ने बोला यार हमेरा तो नुकसान हो रहा है, आप advertisement इंडिन customer को दिखा रहे हो, हमें text भी नहीं कर रहे हो, context भी नहीं कर रहे है, Amazon वाले text भी नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इनको consideration मिला है मतलब इनको income हुई है, तो सरकार ने क्या कर रहा है, EL का concept लगा दिया, अब जिसके वाज़ी से क्या होगा, कि इन रांदेशित को भी सरकार ने cover कर लिया, इस case में जो है, ये e-commerce operator को EL, EL कले करके जमा कराना पड़ेगा, सरकार को text मिल जाएगा, तो जहां पर भी इंडिया म पी है आपका, ठीक है, जहां पर भी इंडिया में पी है आपका, तो वहां पर आपका EL लगेगा नी, logical, आचा, आपने जो EL, आपने जो EL कलेक कर रहा है, अब आपको कब तक जमा कराना है, तो आपको quarterly जमा कराना पड़ेगा, जून का आपको जमा कराना है, quarter and June का जमा करान है, अगले मैने की साथ तरिक तक, इसी तरह से September, December का अगले मैने की साथ तरिक तक, लेकिन March का आपको जो है, उसी मैने की आखरी तरिक तक जमा कराना पड़ेगा, आचा, आपने EL जो है, payment, आपने EL सरकार को जमा नहीं करा है, तो आपको penalty देनी पड़ेगी, equal to the amount of EL, penalty नही में जा सकते हो, मतलब आप CIT appeals को appeal कर सकते हो within 30 days, from the rate of receipt of order, किती का नहीं समझना गई, एक और जी समझना, यह जो 165 है, यह जो 165 है, इसके अंदर SSC क्या करा होगा, EL डिटक करा होगा, इसी तरह से 165 यह के अंदर क्या हुआ होगा, e-commerce operator ने EL कलेक करा होगा, तो सरकार कहती जो भी आपके यह above transactions है, जिस पर आपने EL क्या करा है, काटा है, या फिर collect करा है, उसका आपको जो है statement furnish करना पड़ेगा, इसको furnish करना पड़ेगा, SSC को 165 में, या फिर e-commerce operator को 165 में हो, और कब तक furnish करना है, अगले financial year के 30 June तक आपको जो है statement furnish करना पड़ेगा, तो statement of the above transactions is to be furnished by the SSC e-commerce operator by 30 June of the next financial year, अगर आपने furnish ने करा तो आपको penalty देनी पड़ेगी, Rs. 100 for each day during which the failure continues, अचा आपने एक बाद statement furnish कर दिया, तो आप उसको revise भी कर सकते हो, तो तो क्या दरखा है, revise statement can be filed, within 2 years from the end of the financial year, in which the transactions were entered into, तो within 2 years भी आप क्या कर सकते हो, विदिन 2 years आप जो है, आपने statement को revise कर सकते हो, अचा आपने गलत statement दे दिया, तो आपको 6जा देंगे, हम 3 साल plus fine की, अचा आपने statement furnish कर दिया, आपने statement furnish कर दिया, तो आपको क्या मिलेगा, intimation मिलेगा, जैसे क्या होता है, 143 subsection 1 में आपने पढ़ा था ना, क्या आपको return process होती है, process ह आपको intimation मिलता है, तो इसी तरह से सरकार आपको intimation देगी, आपने statement furnish कर देगी, ठीक है, हमें मिल चुका है, क्या आप से कहीगी, सरकार आप से कहीगी, कि नहीं, आपको कुछ और भी चीज़े पेकननी है, तो intimation सरकार दे सकती है, within one year from the end of the financial year, in which आपने statement furnished कर रहा था, ठीक है, in which the statement was furnished, the revised statement was furnished. अच्छा, इसी तरह से अपने पटर खाए कि 156 में देखा था, क्या होता है, basically rectification of mistake होती है, उसी तरह से आप जो सरकार ने क्या करा है, intimation furnished करा है, सरकार उस intimation को amend कर सकती है, कब तक amend कर सकती है, can be amended within 1, within 1 year from the end of the financial year, in which the intimation was issued, अच्छा, आपने जो है EL जमानी कराया था, आपने देखा था, 165 और 165 A में, अगर आपने EL जमानी कराया था, आपको penalty देनी पड़ती है, आपको interest भी देना पड़ेगा, interest किता लगता है, देखो, 1% per month या part of month, दोन सक्षिन में, 165 A में, अच्छा, इसी तरह से देखना, तो सिधी सी बात है कि जो e-commerce operator है, जो e-commerce operator क्या कर रहा है, 165 ये के अंदर services दे रहा है, उसने EL कलेकर करके जमान करा दिया, EL कलेकर करके जमान करा दिया, मतब tax facts प्रे कर दिया न, तो सरकार कहती है अब इसकी जो income है, अब इसके जो income है, किसकी income है, e-commerce operator की income है, exempt हो जाएगी, इसी तरह से 165 के अंदर SS ने क्या कर रहा है, SS ने NR का EL कार्ट के जमान करा दिया सरकार को, तो सरकार को टेक्स मिल गया, सरकार को टेक्स मिल गया, तो सरकार ये कहती है, अनर की income क्या हो जाएगी, exempt, जिसको पैसा मिल रहा है, आपने एक चीज पढ़ी थी, 40A1B, जिसमें मैं आपको बताया था, जिसके अंदर क्या होता है, कि अगर आप TDS कार्टे नहीं हो, या फिर TDS कार्ट दिया लेकिन डूरे तक जमानी कराया, उसकेस में क्या होता, 30% या फिर 100% खर्चा इसलाओ कर दिया जाता है, उसी तरह से देखो, 40A1B अपने PGP में पढ़ा था, कि अगर आपने EL, EL काटा नहीं, या फिर कार्ट के due rate से जमानी कराया, तो आपको क्या होगा, 100% खर्चा इसलाओ हो जाएगा, तो जिस तरह से section व All right, आप देखो आगे, income arising from providing specified services and income arising from any e-commerce supply or services would not include any income which is taxable as loyalty or FTS in India under the income taxed, read with DDWA, इसका माद अब क्या है कि कोई भी अगर, जैसे e-commerce operator है, e-commerce operator है, जैसे आपन लिलकेते हैं, e-commerce operator ने क्या करा, किसी person resident in India को क्या करा, कोई technical services दिए, कोई technical services दिए, अब आप कहोगे कि 165A के अंदर क्या हो जाएगा इसके अंदर, 155 के अंदर year कटना चीए, लेकिन सरकार ने कहा, कि अगर e-commerce operator की कोई income है, जो income tax act में, read with DDWA क्या है, royalty है, या फिर FTS है, तो अपने पढ़ रखा है कि royalty और FTS में 115A में tax लगता ही है, तो अगर कोई transaction कहां पर cover हो रहा है, royalty और FTS में cover हो रहा है, उसका tax लग रहा है, उसको 165A में, जो है cover नहीं करेंगे, logical है न, बहुत कोई transaction, अगर कोई transaction कहां पर cover हो गया, income tax act में cover हो गया, और उसके tax already लग रहा है, तो EL हम वापस लगाएंगे, क्योंकि EL लगाने का purpose ही यह था, कि हम क्या करें, उसके tax लगाएं, तो सरकार ने वहीं कहा कि भई, जो अपने उपर दो चीजे बढ़ी, 165A, अगर वो किस nature की है, royalty और FTS nature की है, ठीक है, royalty और FTS nature की है, तो उसको जो ह करना ही है, easy, अब एक last point देख लो, last point मुझे यह दे रखाएं कि भई, अपने क्या पढ़ा है, 165A के अंदर, 165A के अंदर अपने यह पढ़ा है, कि भई, e-commerce operator क्या कर रहा है, goods and services supply कर रहा है, इन 3 specific person को, अब दो क्या दे रखाए, consideration received, और receivable from e-commerce supply, और services would include, consideration for sale of goods or services, irrespective of whether the eco owned goods, भई, हो सकता है, कि भई, यह क्या है, पर रोहन है, जो क्या है, resident है, यह e-commerce operator बोले तो Amazon है, यह supplier है, basically क्या करा है, Amazon ने जो है, supplier से माल खरीद के इसको बीच दिया, इसका बाद अब यह हो सकता है, कि भई, रोहन ने क्या करा है, Amazon पर जा क्या करा है, एक Apple का iPhone खरीदा यह जो है, Amazon है, Amazon वाल बंदा क्या करेगा, इस supplier से माल खरीदेगा, और जो है, basically, रोहन को बीच देगा, तो सरकार ने कहा कि भई, अगर इस तरह का transaction हो रहा है, जहां पर जो goods eco बेच रहा है, वो उसके owned नहीं है, किसके हैं, दूसरे supplier के हैं, तो supplier ने क्या करा है, अपने goods से करा रहा है, कहां पर Amazon के portal पर, तो consideration for sale of goods and services, include होगी, irrespective of whether the eco owns the goods, भई इस से फरक नहीं पड़ता, कि भई, eco उस goods को own करता है, या फिर नहीं करता, अगर eco की तरह माल कहा है, अगर eco ने क्या करा है, माल बेचा है किसको, इन तीन specific person को, तो बले ही goods उसके नहीं है, तो भी क्य basically, उस पर EL कटेगा, EL कटेगा, या फिर EL उस पर collect होगा, easy, लेकिन देखो क्या रहा है, however, it shall not include consideration for the sale of such goods and services, which are owned by the person resident in India, और by PE in India of NR, अब मुझे एक चीज़ बताओ, कि भई, ये supplier है, ये Amazon वाला बंदा है, और ये क्या है, रोहन है, अज़े जो supplier है, ये जो supplier है, ये भी क्य से कोई माइन करीदा, मतलब कोई आइफोन करीदा, ठेकिन supplier कोन है, supplier आइफोन वाला बंदा है, जो इंडिया में PE लेके बैटा है, अब सीधी सी बात है, जब इसने माल बेचा है कि इसको रोहन को, तो इसकी income इंडिया में already taxable होगी, तो अब इस case में जो ये eco है, अब ये e-commerce operator है, ये जो e-commerce operator है, वो क्या कर रहा है, transaction कर रहा है, और ये कौन से goods बेच रहा है, खुद के goods ने बेच रहा है, किसी दूसरे person के goods बेच रहा है, लेकिन वो person कौन है, वो person resident इंडिया है, या फिर NR है, जिसका इंडिया के अंदर PE है, तो उस case में जो है, आपका जो EL है, वो attract नहीं होगा, और logical में आपको बता दिए, क्यों attract नहीं होगा, क्योंकि इस case में ये जो बंदा माल बेच रहा है, उसकी income इंडिया में already taxable है, तो सरकार बोलेगी कि हम EL वापस करेंगे क्या, तो जब ये वाला बंदा क्या करेंगा, माल बेचेगा, तो sale दिखाएगा, और इसे ये वो आपनी ITR बढ़ते समय, ITR बढ़ते समय जो है, अपना tax tax pay कर देगा, तो अपना digital transaction वाला पूरा chapter हो गया, अब आगे बढ़ते हैं, तो मैं आपको गार तो कराई दिया था, of course, उसके बाद बैपसी अपन देखते हैं, उससे पहले आपन देख लेते हैं, क् XTT का मतलब होता है, DTWA, आपने क्या कर राखा है, दूसरी कंटी के साथ double taxation, अवार्ड़ेशन अग्रिमेंट कर राखा है, तो वे Interpretation कोला छप्टर देख लेते हैं, सबसे वाले जा देखो, टीटी का मतलब क्या होता है, तो अपन ने क्या कर राखा है, दूसरी कंटी के सा में कवर्ड होती है comprehensive DTW में क्या होता है covers almost all the income अचावज दीत्रब्ले वाला अपने chapter कली करा था आपको बताऊगा कि क्या होता है किस तरह से अपन गारते हैं तो limited डियुमिटेड़ में क्या होता है बड़ी बहुत इंकम कवर होती है और comprehensive एक और फीचर है एक्षेंज ओफ इंप्रमेशन इंडिया वाली जो है युएससे से क्रिटी कर सकते हैं कि इस पर्टिकुलर परसंग के लिए हमें जो है इंफॉमेशन अगर एक्षेंज करनी रही तो आप अगरी कर जाओ कि हम इंफॉमेशन एक्षेंज करेंगे अगर इंडिया और यूससे की डिटी डबले का बेनिफिट कोई परसंग लेना चाता है कोई परसंग लेना चाता है तो लिमिटेशन और बेनिफिट मतलब उसको कुछ कंडिशन सटिस्पाय करनी पड़ेगी तभी क्या कर पाएगा तबी जो है वो बिसिकली टीटी का नॉन एगरिवेशन प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर इंकम एक्जम टेशन डॉमस्टिक लॉक के अंदर तो डीटीट व्ले उसको टेक्सेवल नहीं कर सकता इपने कुछ फीचर्स होगे टेशन में अपन से चान नमबर का कुशन अपन से पूश सकता है तब यह मिलेंगे ईजी एक होता है जुमस्टिक यॉद्यौ दो उल्मस्टिक रेस्पेक्ट पर इस लिए अपने क्या कर रहा इसलिए है डिटी वाला चप्र देखा था इसकर अपने सक्षिन नानीटी और सक्षिन 90 की रिलीव्स देखी थी गिसिकलि एकिंकम पर दूनों कर दो कंत पार थिए लेकिन दोनों अलग-अलग पर्सन के आपने हो रही है वापस बढ을 क्या देखाए सिंग्सेंट लिए। एक country X है, country Y है, country X में ABC Limited करके company है, उसने क्या गर है dividend distribute करा किसी shareholder को, जो क्या है country Y का resident है, country X क्या बोलती है कि अगर आप dividend दोगे तो आपको जो है क्या करना पड़ेगा, dividend distribution tax पे करना पड़ेगा, तो मुझे बताओ जब ABC Limited ने dividend बाटा, किसको shareholder को, तो उसको DDT पे करना अचा shareholder क्या है, country Y का resident है, और country Y यह कहती है कि अगर आपको किसी भी country से, या किसी भी company से dividend मिला तो वो taxable होगा, तो ABC Limited जब dividend बाटा, तो उसको DDT पे करना पड़ा, shareholder को जब dividend मिला, तो उसको क्या करना पड़ा, tax पे करना पड़ा, मदब dividend यह जो particular dividend की income है, इसमें दोनों क चाज में tax लगा, तो इसको अपन क्या कहते है, इसको अपन कहते है, economic double taxation, जहाँ पार एक income दो बाट taxable हो रही है, लेकिन दोनों बार अलग अलग individual के हाथ में taxable हो रही है, अच्छा आपने DTWA वाले चप्टर में क्या पड़ा था, कि DTWA या फिर income taxes, whichever is beneficial आप पे लगेगा accept guard अपने उदर भी देख लिया था, कि अगर आप क्या कर रहे हो, DTWA का misuse करके tax forward करना चारे हो, तो हम guard को invoke करके DTWA का benefit आपको deny कर देंगे, तो DTWA और income tax is more beneficial to the SEC, शाल अपलाए, accept guard, accept guard अपने देख लिया, अब आगे बढ़ते है, basic principles of interpretation of tax duties, भाई मैंने क्या कर रहा है, इ यह मुझे क्या बताता है, कि कोई भी अगर हमने शब्द उसका रहा है, उसको हम interpret करेंगे by the objective, ordinary, or literal meaning of that word, तो जो उस word का meaning है, जो उस word का actual meaning है, literal meaning है, उस तरह से हम उसको interpret करेंगे, subjective interpretation क्या बोलता है, कि भी treaty is to be interpreted according to the common intention of the parties at the time of conclusion of treaty, subjective interpretation का मतलब है कि इंडिया ने सिंगापूर के साथ, इंडिया ने सिंगापूर के साथ क्या करा रहा है, डी टेबले करा, तो किसी particular income के करा, income पे करा, royalty करा, हम यह देखेंगे, कि भी royalty में, royalty को जब हम क्या कर रहे थे, अगर का intention क्या था, तो treaty is to be interpreted according to the common intention of the parties at the time of conclusion of treaty, for example, speech of, speech of finance minister at the time of signing, ठीक है, तो हो सकता है कि भाई, जब इंडिया, जब इंडिया क्या कर रही है, जब इंडिया बिसिकली सिंगापूर के साथ, सिंगापूर के साथ कोई डी टेबले कर रही है, ठीक है, तो signing की समय, सिंगा, signing की स में finance minister ने कोई speech दियोगी, अच्छा, यह speech क्या है, बिसिकली उसका intention था, कि हम किस intention के basis पर क्या कर रहे है, टीटी में enter कर रहे है, अब होता है, परपसिफ या फिर टेलोजिकल इंटेपटिशन, टीटी को हम interpret करेंगे to achieve the aims and objectives of the टीटी, ठीक है, तो जो भी टीटी के aims and objectives है, इस तरह से उसको interpret करा जाएगा, अच्छा, आप समझ पारो ने कि इंटेपटिशन का मतलब क्या है, इंडिया ने जो है क्या करा, USA के साथ, या फिर सिंगापूर के साथ, इसको इंदर बहुत सारी बाते लिखे हुई है, इसको interpret किस तरह से करा जाए, इसको interpret किस तरह से करा हो, principle of effectiveness क्या बलता है कि interpret in a way that it does not become void, इस तरह से interpret करना कि वह वो वाइट न बन जाए, principle of contemporary exposito, यह क्या करा है, कि meaning of the term taken at the time of conclusion of treaty, किसी word में आकर आपको doubt आगया है, किसी word में आपको doubt आगया है, जो agreement मिलखा हुआ है, तो उसको कैसे समझोगे, at the time हो, तो आपको यह देखना ह है, कि जब हम क्या कर रहे थे, treaty को conclude कर रहे थे, तो उसके समय, उस समय उसका meaning क्या था, उस समय उसका meaning किस तरह से हमने, जो है, interpret कर रहा था, decide कर रहा था, treaty as all, integrated approach आपको अपनानी है, treaty should be read as all, ठीके तो आपको पूरा treaty पढ़ना पढ़ेगा, पूरा का पूरा treaty को पढ़ना पढ़ेगा, उसके बाद जो है, आप किसी conclusion पर आओगे, अब यदर रहा है, reasonableness and consistency, consistent meaning should be given, ठीक हमाई, कोई vague meaning मत दे देना, consistent meaning देना, liberal construction मुझे क्या कहता है, treaty shall be liberally constitute so as to carry out the apparent intention of the parties, बदलब इस तरह से उसको interpret करना, तो यह दोनों party के intention, दोनों party के intention क्या हो, apparent हो, दोनों party के जरौत नहीं है, अब वो करना क्या है, आपको बस समझना है, कि golden interpretation क्या बोलता है, subjective interpretation क्या बोलता है, परपस या ठीलोजिकल interpretation क्या बोलता है, आपको बस समझ के जाना, रटना नहीं है, क्योंकि हो सकता है, आपको यह MCQ में test कर ले, आपसे थरी question कभी नहीं पूचा गई है, क्योंकि DT में हजारों provision से test करने के लिए आपसे बखवाच चीज़े नहीं पूचना होला, आपसे MCQ में जरूर यह पूच सकता है, आपसे MCQ में जरूर यह पूच सकता है, कि golden objective interpretation के परपस कहा दे, तो 1, 2, 3, 4 देगा आपको एक object, या फिर एक MCQ टिक करके आना पड़ेग यह जरूर आपसे बूच सकता है, कि text treaty के features क्या क्या हो सकते हैं, आपको क्या दरका है, एक होता है, ambiguity or static approach, static approach क्या बोलता है, meaning at the time when the treaty was signed, हम यह देखेंगे, कि जब treaty sign करी गई थी, जब क्या meaning था, तो देखो क्या दरका है, कि किसी term का meaning, जो है, हमने treaty के अंदर define नहीं कर तो अगर treaty के अंदर, dtwe के अंदर, किसी particular term का meaning defined नहीं कर रखा, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यह देखना पड़ेगा, कि domestic law में उसका क्या meaning था, अच्छा, domestic law में दो चीज़ हो सकती, static approach और ambiguity approach, static approach मुझे ही कहती है, कि आपको इसका meaning देख रहा है, at the time when the treaty was signed, ज obligatory versus static approach, तो कैसे याद रह सकते हो, as for static, as for signed, a for obligatory, a for application, तीक है, अब देखो, अगेन कुछ अपने को principles दे रखे है, basic principles of interpretation of international agreement, देख है, pact, सुन्द, सुर्वान दा, अच्छा, यह मुझे क्या बलता है, treaty shall be followed in good faith, आप जो है treaty को follow करोगी good faith में, तीक है, आप कोई धोगे treaties, मतलब treaty का retrospective application नहीं हो सकता, अगर मैंने treaty enter करी है, आज की rate से, तो आज के बाद treaty apply परी जादीगी, आज से पहले हम treaty का application नहीं कर सकते है, तो retrospective application नहीं होगा, विदो क्या रखा है, territorial scope of treaties, apply on entire territory, unless otherwise provided, तो अगर इंडिया नहीं क्या कर रखा है, USA के साथ, या सिंगाबर के स पर दो क्या रखा है, general rule of interpretation as per, as per VCLT, VCLT का मतलब है क्या, वेना convention law of treaty, तो general rule of interpretation क्या है, अगें विदो को treaty shall be interpreted in good faith, as per the ordinary meaning of the term, as per the ordinary meaning of the term, and as per the object of the treaty, interpretation के लिए, interpretation के लिए, basically treaty के अंदर क्या होता है, treaty के अंदर preamble होता है, preamble का मतलब है introduction para, it consists of preamble, या फिर interpretation के आप क्या कर सकते हो, किसी agreement या फिर instrument को refer कर सकते हो, made at the time of conclusion of the treaty, या फिर interpretation के लिए आप क्या कर सकते हो, subsequent agreement को चेक कर सकते हो, interpretation के लिए आप relevant rules of international law को पर सकते हो, या फिर interpretation के लिए आप subjective, special meaning ले सकते हो, अगर party so intended, क्या में एक को याद करना है, याद करने की ज़रुत नहीं है, बस समझन या आपको, तब क्या कर सकते हो, supplementary meaning को यूज कर सकते हो, interpretation of treaty authenticated in two or more language, ठीक है, तो अगर एक से दो ज्यादा language में हमने क्या कर रखा है, उसको authenticate कर रखा है, जैसे हिंदी और इंग्लिस दोनों में अपनने क्या कर रखा है, बेसिकली उसको authenticate कर रखा है, तो equally authenticated in each language, मतलब दोनों language में क्या है, मान्या है, अच्छा, version in other language, other than above, और हो सकता है, मैंने उर्दू में उसको लिख दिया, उसको भी जो हम consider करेंगे, अगर party प्रोवाइड करती है, मतलब बिसकल एकर पार्टी ने अगरी कर रखा है, तो हिंदी, इंग्लिस और उर्दू में अपन क्या कर अगर पाकिस्तान की ना तो कोई राइट है, ना कोई ड्यूटी है, है तो पाकिस्तान की ना तो कोई राइट है ना कोई ड्यूटी है वेलिटी एंड कंटीनेंस इंफोर्स का मतलब क्या है एक एक एस पर टीटी प्रोविशन्स अगर टीटी वह जो बोलती कि पाकिले प्रोविशन्स को क्या करा भीच करा सा मंटी वीच हुआ है और जो material है किसी one party ने breach करा है may entitle the other, दूसरी party को क्या हो right विल जाएगा to terminate or suspend the operation of the treaty easy इसी दिखरा से देखो क्या दे रखा है material breach of multilateral treaty by one party may entitle others to terminate or suspend the operation of whole treaty या फिर of the defaulting state तो basically आगेन वो ही क्या करा है basically multilateral treaty of bilateral party material breach by bilateral party का मतलब क्या है क्या है कि दो party enter हुई है India और Singapore multilateral breach और multilateral treaty का मतलब क्या है India, Singapore और टीटी डेफल, पाकिस्तान तीनों में डेफल हो रहा कारे यह मुझे यह कहता है कि अगर Pakistan ने breach करा Pakistan ने breach करा, तो India और Singapore क्या कर सकते पूरी की पूरी टीटी को वाइट कर देगी जा फिर अगर पाकिस्तान दिछ करा तो इंडिया और सिंगापूर पाकिस्तान के साथ सब्सक्राइब कर देगी तो वहीं क्या रहा है कि मल्टी लेटरल या मटीरियल बीच अब मल्टी लेटरल टीटी मतलब दो से ज्यादा क्या है कंट्री से वॉल्ड है में इंटाइटल अधर्स टू टर्मिनेट या सस्पेंट ऑपरेशन ओफोल टीटी पूरी की पूरी टीटी खतम हो जाएगी या फिर डिफॉल्टिंग से जिसने डिफॉल्ट कर रहा है उसके साथ हमारी टीटी खतम हो जाएगी इजी क्या दर्खाए स्पर्वुर्णिंग इंपॉस्टिबिट ऑ क्या कर सकते हैं तो उसके समें टामिंट globalization कर सकते हैं a good one minimal change of circumstance वह आपने क्या कर राएं डी ट्रेज्टरब ले कर लिए इंटर का लिया किसी कंट्री के साथ जिस सरकम्स्टार्ट में कर रा था उब कि सरकम्संसी क्या हो गए हो गए तो बिस्किलिए देखो क्या रखाए कि भई treaty को आप terminated assessment नहीं कर सकते unless, unless, unless कि भई क्या हो गए है existence of these circumstances is essential बिस्किलिए आपके circumstances change हो गए है या फिर change transform obligation change की वाज़े से change की वाज़े से दोनों country में, दोनों country की obligations या फिर rights क्या हो गए है change हो गए है तो अगर क्या होता है fundamental change of circumstance होता है तो देखो क्या रखाए treaty cannot be terminated due to fundamental change आप जो है इसको change नहीं कर सकते लेकिन लेकिन अगर क्या है circumstance जो change हुए हो essential है existence of these circumstances is essential या फिर change transform कर देती obligation तो उस case में क्या करना पड़ेगा treaty को हमें जो है terminated या suspend करना पड़ेगा अब जो क्या दे रखाए emergence of new norm of international law emergence of new law emergence of new norm of international law कोई नया law आ गया कोई नया law हो गया तो उस case में क्या होगा existing treaty जो है void बन जाएगी existing treaty void मान ली जाएगी internal law and observance of treaties बाई इंडिया ने जो है क्या आगरा पार्टी में नॉट इंडिया में नॉट इंवोग प्रोजिंस ओफ इस इंटर्नलोग एस justification for its failure to भाहम बड़ेटी वह आपने treaty को फॉलोग नहीं करा आप इंटर्विकेशन फॉलोग नहीं कर आएपने इंटर्विकेशन इंटर्विकेशन फॉलोग नहीं कर आ कर सकते as justification for its failure to perform a treaty last topic आपना interpretation of text treaty का वो देखते हैं आपन so most river nation clause treaty इसका मतलब क्या देखना इधर आपको example से बताता हूँ यह इंडिया है अच्छा इंडिया ने क्या करा DTWA enter करा किस के साथ DTWA enter करा सिंगापूर के साथ यह का तारीक यह कौन सी तारीक हो करा अपना आजूम कर लेते हैं कि भई today आज आज enter करा, tomorrow अब बात करते हैं मैं tomorrow tomorrow क्या करती है इंडिया इंडिया, USA के साथ क्या कर लेती है USA के साथ basically एक DTWA कर लेती है तो यह है today, यह है tomorrow अच्छा इंडिया और सिंगापूर में यह कहा गया कि जो रॉयलिटी इंकम है क्या होगी टेक्सेवल होगी रॉयलिटी इंकम क्या होगी टेक्सेवल होगी इंडिया और युएसे में यह कहा गया कि रॉयलिटी इंकम क्या होगी exempt होगी तो एक कोई royalty income थी NR को अगर इंडिया से कोई royalty income हो रही है तो क्या है इधर taxable है tomorrow इंडिया ने क्या करा USA के साथ एक agreement करा कि यह royalty income क्या है exempt है अच्छा अब जो USA वाला non-decent बोलता है न USA वाला non-decent यह कहता है कि भई देखो आपने जब सिंगापूर के साथ agreement करा था तो तो एक particular income को क्या करा था taxable करा था ठीक है USA वाला बंदा क्या बोलता है कि भई आपने जो है क्या करा था Singapore के साथ को agreement करा था तो उद्धर taxable करा था लेकिन हमारे साथ क्या कर रखा है आपने exempt कर रखा है अब इत्ती कानित आपको समझ आ गई होगी आप क्या होता है कि भई कोई NRS सिंगापूर का कोई NRS सिंगापूर का उसने का कर रखार royalty income कमाई उसकी क्या हो रही है taxable हो रही है अच्छा उसने इंडियन government से ये कहा इंडियन government से ये कहा कि भई आपने अगले ही दिन USA के साथ क्या कर रहा था इस तरह की royalty income को exempt कर रही थी तो मैं क्या चाहती हूँ सिंगापूर क्या बोलती है सिंगापूर की सरकार ये बोलती है कि भई आपने ये वाला royalty वाली चीज exempt कर रही थी न इसको आप इधर भी इंपूर्ट कर दो इस treaty में इंपूर्ट कर दो और ये दिखा दो कि इधर भी क्या है exempt है मदब basically इंडिया ने जो है USA के साथ agreement करा जिसमें royalty income को exempt कर दिया सिंगापूर government बोलती है कि भी ठीक है इसको एक्जम कर रहता न यह वाला जो clause है न इस clause को हम इधर लियाते हैं इस clause को हम इधर भी लियाते हैं मदल हम चाहते हैं कि भी आप जो है क्या करो royalty income को हमारी treaty में भी exempt कर दो अच्छा ऐसा हो सकता है क्या सरकान ने का बिल्कुल हो सकता है आपने यह एंटर करी तो पहले अपने यह एंटर करी फिर उसके बाद क्या दे रखाए इफ आफ्टर आफ्टर क्या करा मैंने दूसरे OE3 मेंबर के साथ OE3 मेंबर के साथ क्या करा TWA कर लिया जहां पर बोले तो second वाली में India limits its tax source sorry source taxation rights तो second treaty के अंदर क्या हो रहा है second treaty में हमने अपना जो taxation rights उसको limit कर दिया limit का मतलब है कि इसको exempt कर दिया इधर taxable था इधर हमने exempt कर दिया such beneficial treatment should also be extended to first state तो यह जो beneficial treatment हमने USA को दिया था तो Singapore को भी मिल जाकता है बड condition क्या है कि आपने यह following conditions को fulfill कर रहा है बात समझाई वापस पढ़ना if after entry into the force of DTWA with first state बोले तो Singapore India enters into DTWA with another OECD member state बोले तो USA जहाँ पर India limit करती है अपने source taxation rights को such beneficial treatment shall also be extended to the first state मतलब Singapore को भी मिलना चाहिए beneficial treatment मिल सकता है बड़ conditions क्या है अब अपन देखते है only if the following conditions are fulfilled देखो पहला क्या दे रखा है जो second treaty है with third state बोले तो मैंने second treaty जो enter करी थी किसके साथ? USA के साथ is entered into after the entry into force of treaty between India and first state मतलब basically second treaty मैंने इसके बाद enter करी थी दूसर पॉन क्या दे रखा है second treaty is entered into between India and a state which is a member of OECD at the time of signing the treaty इसका मतलब क्या है कि जो second treaty अइंटर करी गई है वो India ने एक USA state के साथ enter करी थी जो क्या है? OECD, OECD का member है तो OECD एक संस्ता है OECD एक क्या है? संस्ता है तो पूरे world में क्या करती है? DTW को monitor करती है सरकान ने कहा कि जो second treaty enter करी गई है जो second treaty enter करी गई है वो इंडिया ने एक ऐसे स्टेट के साथ एंटर करिए जो क्या है OECD का मेंबर है at the time of signing the treaty, ठीक है, तो second treaty is entered into between India and a state which is a member of OECD at the time of signing treaty with it, ठीक है, तो जिस समय इंडिया क्या करिए USA के साथ, treaty में एंटर करिए, उस समय USA क्या होना चाहिए, OECD का member होना चाहिए, easy, तीसरा क्या क्या रखा है, India limits its taxing rights in second country, या second treaty, मतलब है कि second treaty में क्या आ रहा है, इंडिया में अपनी, इंडिया अपनी जो है, थोस taxation right को limit कर रहे है, मतलब कम tax ले रही है, या फिर tax लेही नहीं रही है, आजा separate notification has been issued by India, importing benefits of second treaty into the treaty with the first state, मतलब इंडिया भी क्या करिए, इंडिया ने भी इंपोर्टेंट रही है, क्यों इंपोर्टेंट है कि मैं आपको बता दिया कि बहुत अच्छा टॉपिक है है, या आज तक आप से एक्जामें टेस्ट नहीं करा, लेकिन बिल्कुल टेस्ट करेगा, अगर इस चेप्टर से interpretation of tax treaty में से कोई भी कोशन मनाना होगा, तो यह व अगर आप देखोगे, back exercise में इसका question भी दे रखाए, आपकी ICI module में, तो उसका question देखना बहुत अच्छा question है, पूरा इससे से related है, तो अपना ये भी खतम हो गया, interpretation of tax treaty अपना all set, right, अब बात करेंगे हैं अपन, model text convention की, model text convention क्या बोलता है कि बहुता है, बहुत सारे articles होते हैं, उन articles के बारे में पढ़ेंगे, मैं आपको बता है, DTW का मतलब क्या होता है, इंडिया ने, सिंगापूर के साथ एक agreement करा, अचा agreement किस respect में करा है कि हम क्या करेंगे, double text forward करेंगे, इसमें अलग-अलग तरीक एक article होते हैं, आटिकल 1, 2, 3, 4, 5, 6 को अपन, सारे articles का पढ़ेंगे कि हर एक article हमें क्या-क्या income के मान में बताता है, और राइट गाईज, देखो अभी तक अपने यह देखिया कि DTW क्या होता है, ठीक है, इसके वाल पहले वाले chapter में अपने क्या देखा था, अब देखो, जो अपना DTW एंटर करा जाता है न, उसके दो मॉडल होते हैं, एक होता है OECD model और एक होता है UN model, अब आप बोलोगे यह क्या चीज है बकवास, कोई बकवास चीज नहीं है, OECD model का मतलब यह है कि हम DTW एंटर करते हैं between developed countries, तो अगर DTW, किसी developed country के बीच में क्या हुआ है, एंटर करा गया है, तो किस model पर होगा, OECD model के basis पर बनेगा, तो OECD model का मतलब क्या है कि model convention between developed countries, अचा इसके अदर क्या होता है, इसके बीच में है, तो मुझे बताओ, इंडिया क्या है, तो इंडिया क्या है, तो इंडिया क्वास फॉलो करती है, इसके अंदर क्या होता है, सूस्ट भीच टेक्सेशन होता है, अचा, इधर 32 आर्टिकल है, इधर 32 हैं और इधर 31 आर्टिकल है, इसी, अज़ों को अपन आगे बढ़ते हैं, तो अपने देख लेकि ओए OECD model क्या होता है, और UN model क्या होता है, एक होता है USA का model, तो यह Donald Trump है, यह क्या बोलता है, कि हम तो हम खुद का model बनाएंगे, हम किसी के नौकर नहीं है, हम किसी के चापलूस नहीं है, हम खुद का model बना देंगे, तो US model क्या होता है, applied by the United States, ठीक है, तो अपने को यह पता चल गया, कि भाई, जो DTWA होता है, उसके कौन-कौन से model होता है, OECD, develop के बीच में, UN model, develop और developing के बीच में, अब इसको ऐसे धान रख सकते हो, इंडिया क्या developing country है, तो developing का मतब क्या हो गया, UN model, अब देखो, DTWA का title क्या बता है, अचा, DTWA का title क्या होगा, DTWA में आपको बता दिया, क्या है, एक agreement है, agreement के अंदर क्या है, title आएगा, article 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह अपना articles पढ़ेंगे इस chapter में, तो देखो, title क्या क्या कहता है, title का मतब यह है कि हमने agreement करा है, agreement between state A and state B, किसली agreement करा है, double taxation को avoid करने के लिए, and tax avoidance को prevent करने के लिए, ठीक है, हम double taxation को अवइट करेंगे ही, उसके सासा tax avoidance को, उसके सासा tax avoidance को भी हम क्या करेंगे, prevent करेंगे, तो गार वाले अपने chapter में देखा था, गार वाले chapter में क्या देखा था, कि आप किस तरह से DWA को, जो है, abuse कर रहे थे, तो उसलिए हमने क्या करा रहा है जो है टेक्स एवेजन और टेक्स अवोड़ास पर भी जसे कुछ टाल दिए इसके आंदर ठीक है अच्छा तो जो अगर अपना अग्रीमेंट है उसमें आर्टिकल नंबर वन यह कहता है कि कौन-कौन से परसंट कवर राएंगे तो देखो क्या दे रखा है कि परसंट हुआ रेसेंट और वन और बोध दा कॉंट्टिं स्टेट्स तो अगर इंडिया ने मलेशिया के साथ DTW में अगे वन और बोध दक्रतिं स्टेट्स का अगर एक पर बसन है और इंडिया और उसे के बीच में जा फर मलीशियों के वीच में DTW रहा खाए पर समस्ट को सब सबसे बीच करें एस बीच में प्र खालए कर लोग और भी उस बंदे का रेसे इंडिया है और यह मलिशिया है हमने इंडिया के लोग लागा कि देखे ठाचला कि रिटमिन करो слишком most of contracting state के घुए अब सब दोनों कासि अब क्या माना जाए अब क Colonel जाए сझक你的 सरकार का सकते जिए तो किसी यूंत उसको इसको रषया है जब tumor क्रशिए कैट कर नहीं होगा दूसर अगर आप दोनों country की क्या मान लिए गए हो, resident मान लिए गए हो, as per the domestic laws, तो हम दोनों में से किसी एक country का आपको resident मानेंगे, कैसे मानेंगे? So, it shall be deemed to be the resident of the contracting state in which he has permanent home available. जहाँ पर आपका क्या है? Permanent home available है? आपका जहाँ पर permanent home available है, उसको क्या माना जाएगा? उस country का आपको resident माना जाएगा. अगर आपका permanent home भी दोनों countries में है, या फिर आपका permanent home दोनों countries में नहीं है, तो हम आपको किस country का resident मानेंगे? With which is personal or economic relations are closed. ठीक है? अच्छा, अगर ये भी condition आप फुल्फिल नहीं करेंगे हो, तो फिर आप को कौनसी country का resident माना जाएगा? resident of the contracting state in which he has a virtual abode. अगर आप ये तीसी condition को भी फुल्फिल नहीं कर पा रहे हो, अगर ये वाली से आपको पता नहीं चल पा रहा है, तो आप नीचे आओगे, इस country से आपके personal or economic relation close है, उस country के रहे होगे, इससे भी पता नहीं चल पा रहा है, आप नीचे आओगे, किस country में आपका habitual abode है, अगर इतना सब करने के बाद ये आपको पता नहीं चल पा रहा, तो जो component authorities है, जो component authorities है, दुनों countries के वह बैद के खुद decide करेगी, इसको किस country का रहे हैं मानना चाहिए, तो ये तो बात कर लिए अपने किस के लिए individuals के लिए, अगर परसंट के बात करते हैं, बात कि बात करते हैं कि अनर कर आपको इंडिया में और ये कcciones गें, विसे को इक बात करते हैं, इस तो पी का मतब क्या है, अगर कोई बंदा क्या कर रहे है दूसरी कंट्री में जा कि कोई बिल्डिंग साइट खोलता है construction कर रहा है और अगर वो मोर्दन बारा मंस कर रहा है तो उसको भी पी मान लिया जाएगा एस पर OECD model और OECD model क्या होता है जहां पर डेवलोप कंट्री के बीच में क्या हो रहा है DTWA हो रहा है यूए मोडल कहता है कि अगर आपने जो यह वाली तो ही basically ही अपन उसको क्या करते है उसकी income इंडिया में taxable करते है यह अपने बहुत basics में पढ़ रखा है अच्छा देखो UN model क्या कहता है UN model कहता है कि पी में क्या intrude होगा PE also intrudes furnishing of services through employees or other persons अगर मैं कोई NR है वो इंडिया में किसी अपने employee के तरू और किसी दूसरे बंदे के थूरू क्या कर रहा है services दे रहा है तो उसको भी जो है PE मान लिया जाएगा department establishment मान लिया जाएगा but condition यह है कि activities continue हो रही है for aggregate more than 183 days in the financial year अच्छा यह चीज किसमें मानी जा रही है सिर्फ और सिर्फ UN मॉडल में मानी जा रही है तो देखो क्या दर रखाए service PE only in UN model service PE कहां पर है सिर्फ और सिर्फ UN model के अंदर है easy आदो क्या दर रखाए insurance enterprise of the contracting state insurance enterprise of a contracting state बोले तो अपना रजूम करते है insurance company of insurance company of Malaysia we deemed to have PE in India if it collects premium in India तो किसी insurance company जो कहां पर है Malaysia में उसका PE इंडिया में मान लिया जाएगा permanent establishment मान लिया जाएगा और मैं आपको बार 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 बता रहूं कि पर्मनेंट establishment का purpose क्या importance क्या है क्योंकिenne इंडिया के साथ डीटीबले कर रहा हैंज हु Understand में पी है तो मिख्रम में सपा सोलगी तो इन्पम टाइब नहीं होगी इवने उसका hall치는 में सोदका इवन इस चाह्णky आपन जो आटिकल्स पढ़ रहे हैं रहीं कॉन इतले सारे भरेख रहें इस उसारा यह पर वंटक्री में सथे मोट्रैंग यह कर रही हैंड्या में भी इंडाया में उसको जो भी प्रिम मिल रहा है उसको क्या गाना पड़ेगा इजी और चलिटे viruses कर रही है इन्शॉरेंज का एंशॉरेंस कर रहे है इन्शॉरेंस और कर रहे हैं आपन नहीं करेंगे अब योंग पी क्या इंटूरी नहीं होगा सुपने क्या कि बहुँ 292 कि इंडिया में प्रांच नहीं है। आपकर स्भी को रख और भी नहीं हो इनार एंडिया में कलेक्टेश्क उपस्क्रेद्शन कि रिख रख रहे लिए woo नहीं मानगा जाएके लिए अगर आपकोई ब्रांच है कोई आफिस तों के सब्सक्राइब कर Oke यूल प्राइब आग है इंडिया बॉंधिया क्रें अगर इंडिया में आपकोई कोई कोई website है सिबसाइट को जो आपको माना in Amokya कर रहे अगर अगर इंडिया में कोंड पर कर रहा है यह या फिर डिस्प्ले करा रहा है या फिर दिलिवरी कर रहा है फिर इसको पी नहीं वाना जाएगा तो अगर आप नहीं देखा हो कि बई Amazon वाले बंदे अगर आप क्या करता हो Amazon से कोई order लेते हो वह अपना माल अपना माल इंडिया में store नहीं करता क्यों सिटल- देलिवरी नहीं देती क्योंकि अगर वो डिलीवरी देने लग गई तो यूएन मॉडल यह कहता है कि वह उसको पी मान लो और उसको इंकम क्या हो जाएगी इंडिया में टेक्स बोल जाएगी लोजिकली समझ में आ रही है तो यूए ओई इस्तिरी ओडिया में यह कर दी तो आपको जो इस पर टेक्स पे करना पड़ जाएगा इसारी बारीकी है बारीकिया है आपको ध्यान रखने है अधिको आटिकल 7 बताता है तो मैं आपको बता रखाए कि इंडिया में आपका बिजनस पाफिट टेक्स पे करने की जुरुत नहीं है वह रूल क्या कहता है एफ फोर्स अट्रेक्शन रूल क्या कहता है वह समझना इपल की कंपणी है कहां पर यूएसे में इंडिया में उसने क्या करा एक पी खोला इधर से कस्टमर पकड़ा किस्टमर ने क्या करा पी से एक एपल का आइफोन मांगा अपल का आइफोन लिए खरीद लिए अब मुझे पोला आता है कि इस बंदे ने क्या करा है directly माल बेचा है किसको कस्टमर को क्या उसको भी हम बिस्नसफोफिट मांगते हुए इंडिया में टेक्सटमर कर दें ऐक तो चीज हुई कि एक तो PE के थुफू है वो तो PE पे टेक्सटी कर देगी एक इसने directly सप्लाय कर दिया तो क्य पी के तुरू नहीं बजीए दैक लीजिए उसको भी बिजनस प्रॉफिट मान लिया जाएगा अधियो क्या रखाए प्रॉफिट अंड नॉट डाइक लीफ फॉम दपी इन इंडिया में प्रॉफिट आपने पी के तुरू नहीं करा बडायक करा डायक सिल करी फ्रम हैड और फोध में आ गया और फोड़ फोड़ फीरो टरेक्शन रीफ एक्षर्वट करता हीं प्रॉट速 उप पन्रुट है अटिकल अल्यवन ऐरध करता है इंट्रेंश इंकम की इंटरेंट इंकम राइजिंग क्टरप्रेंग ये इन की सिल टेसी का डेसार हो चान्द में जोए अन्टेट में नहीं होगा है इंट्रेस्ट नोट इंकुड पैनल्टी चाज़िड्स पोले प्लिट नहीं होता है इंट्रेस्टि और रहे हैं तो दो कंट्री मिलके डिसाइड करेगी हमने देखा कि इंट्रेस इंकम कहां पर होगा ओनली इंदा कंट्री जहां पक जहां का क्या हो सकता है बढ़ क्या है एक टेक्स की अपने क्या लगा दी स्लैब लगा दी कि वह इसनी मॉडल में 10% से जाधा नहीं हो सकता और UN मॉडल में क्या नहीं हो सकता UN मॉडल में तो देखो कहादा है ट्वाले सिर्फ कहां पर UN मॉडल में है एक टेस का मतलब क्या होता है पेमेंट फॉर मेंजरियल टेक्निकल या कंसल्टेंसी सर्विसेज लेकिन एक टेस में इंक्लूड नहीं होता अगर आपने परसनल परपस के लिए कुछ पेमेंट कर रहा है तो इस mandate लिए जिस कंटे कि आप एक हो उसको घ्या क्या है exclusive right ऐडमीद ग्याइंस लेकिन देख मेंस्ट सर्ष क्रेदो सेट में बेचे गाया आ है इन्डिया के शेर खो च 50% से ज्यादा की value during the preceding 365 days is derived directly or indirectly from the immovable property in such source state. तो अगर आपने जो इंडिया की shares बेचे हैं, इंडिया की company की shares बेचे हैं, वो किस दर taxable हो की जिस country के आप resident हो, लेकिन इंडिया के, इंडिया में भी taxable हो सकते हैं, बट condition यह है, कि जो shares की value है, more than 50% कहां से derive हो लिए, from the immovable property situated in such source state. Is derived directly or indirectly? Is derived directly or indirectly from the immovable property from such source state. ठीक है, अचा, article 14 देखना, कहां पर है, सिर्फर सिर्फ उन model में, independent personal services. तो independent personal services का मतब क्या है कि रोहन है, रोहन क्या है, बार बार है, रोहन कहां पर गया, रोहन जो है, अमेरिका में गया, वहाँ पर Tom Cruise के बाल काट के आ गया, तो क्या होई, independent personal services हो गई, तो कहां पर taxable होगी, taxable होगी, सिर्फर सिर्फ रसिफ, resident state में, लेकिन source state में भी taxable हो सकती है, बट condition क्या है, कि रोहन, रोहन क्या कर रहा है, या मेरा क्या है, पी है उदर, या फिर मैं क्या कर रहा हूँ, अपनी services है, अपनी services 183 दिन से जाधा के लिए दे रहा हूँ, तो person stays in the source state, exits 183 days, तो मतलब हो सकता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, 180 दिन तक Tom Cruise के बाल काट रहा हूँ, या फिर हो सकता है कि मैंने उदर क्या कर रहा, 180 दिन तक अपना एक ठेला लगा लिया, एक ठेला लगा लिया और बोला कि बढ़ी जिसको भी बाल कटाने आजाओ, इसी है, आटिकल 14 समझ में आ गया आपको, just give me a minute, आउल राइट, तो आ अगे बढ़ते हैं, आर्टिकल 2021 क्या बताता है, अधर इंकम के बारे मताता है, तो अधर इंकम कहाँ पर टेक्सेबल होगी, टेक्से एक कर देगी और आपको पहले बताब कि जो अपना ओसरी बेस टेक्शेशन पर चलता है और जेपले इंक पर चलता है और या उन से कंट्री में जिस कंट्री में भी आपने क्या करा है तो रेसेंट वाली कंट्री आपको जोए टेक्स करीट देदेगी तो रेसेंट स्टेट अपने डी ट्रवले वाले चेप्टर में भी बहुत अच्छी तरह देखा था आर्टिकल 24 कहता है कि आप जो है कोई भी डिस्क्रिमिशन नहीं करोगी बिट्विन रेसेंट और नॉन रेसेंट आर्टिकल 25 कहता है कि अगर वेंदर टेक्सपेर अगर रोहन को लगता है कि ट्रीटमेंट अकॉर्ड़ेट बाए इधर या बोद दॉन्द इंडिया या फिर दोनों ने जो ट्रीटमेंट दिया है जो में इसाथ दुरव्यवार करा है इस नॉट इन अकॉर्ड़ेट इस तरह से रिजॉल्व परा जाएगा जो मेरे डिस्पूट से उसको किस तरह से रिजॉल्व करा जाएगा उमझे आर्टिकल 25 प्याता है तो इसके अंदर क्या दे इधर इंडिया के पाँ जा सकता है या फिर यूसे के पाँ जा सकता है और बोल सकता है कि देखो मुझे यह दिस्प्यूट आप ठीक करो Arbitration can be requested by the person who initiated the case तो जो मैं बंदा हूँ मैं रोहन बोल सकता हूँ कि आर्बिटेशन कर लेते हैं मदब हम क्या करते हैं बैटके एक mutual decision ले लेते हैं ठीक है एक बार arbitration का decision आ गया तो आपको उसको follow करना पड़ेगा आप उस पर departure नहीं कर सकते हैं तो no specific provision for departure from the arbitration यह बात करीए अपने OECD model की अब बात करते हैं UL model की तो taxpayer क्या कर सकता है टेक्सपेर सिर्फ जा सकता है resident state के पास तो रोहन अगर इंडिया का resident है तो रोहन काम के पास जा सकता है तो इंडिया के पास जा सकता है OECD model में क्या हो रहा था इधर contracting state किसी के पास भी जा सकते हो किसीच के लिए कि वे dispute resolve करने के लिए अच्छा arbitration में जा सकते हो लेकिन arbitration में कौन जाएगा arbitration must be requested by the complaint authorities of one of the contracting states arbitration जो है वो सिर्फ कौन कर सकता है complaint authorities कर सकती है taxpayer मतलब रोहन नहीं कर सकता रोहन नहीं कर सकता लेकिन OECD model में OECD model में arbitration कौन कर रहा था maybe requested by the person who initiated the case मतलब रोहन arbitration कर सकता है नीचे हमने देखा कि रोहन arbitration में जा सकता arbitration में आगर जाना है तो कौन जाए इंडिया की component authorities या फिर USA की component authorities अगर चाहेगी तो यह arbitration कर सकती है अधरवाईस जो अपना UN model है उसके अदर arbitration by Rohan मतलब arbitration by taxpayer possible नहीं है तो देखो क्या रखा है alternative यह क्या था कि taxpayer एक सब्सक्राइब के पास जा सकता है या फिर arbitration हो सकता है लेकिर arbitration का रेका arbitration अपने देखा सिर्फ से component authorities करेगी once the request is made taxpayer will be notified ठीक है एक सब्सक्राइब कर दिया जाएगा कि हम arbitration के अंदर जा रहे है तो reference to an arbitration process as the part of map the decision arrived at through the process is binding unless the person directly affected does not accept it ठीक है तो जो भी arbitration का decision आएगा तो wide binding होगा दोनों को follow करना पड़ेगा तो अपने देखा आप भई arbitration कौन initiate करेगी complaint authorities initiate करेगी ठीक है अच्छा कब तक initiate करेगी दोखो arbitration में भी initiated अगर complaint authorities are unable to reach an agreement मतलब complaint authorities basically agreement पर रीच नहीं कर पारी है dispute को solve नहीं कर पारी है तो within 3 years from the presentation of case वो क्या कर सकती है arbitration में जा सकती है क्या देखा अपने within 3 years within 3 years from the presentation of case अपन क्या कर सकते है arbitration के अंदर जा सकते है अच्छा person cannot initiate arbitration in the UN model अपने वह देखी लिया अब दो को arbitration का decision आ गया arbitration का decision आ गया तो within 6 months from the communication of decision अगर चाती है, तो डिपार्ट कर सकती है from the arbitration decision if they agree to do so within 6 months from the, within 6 months after the decision has been communicated, तो उपर कोई ऐसा नहीं था no specific provision for departure, आप departure नहीं कर सकते थे, लेकिन basically UN model में आप departure कर सकते हो, कौन कर सकता है basically component authorities कर सकती है component authorities ने पहले case में क्या कर रहा था component authorities ने first hand में arbitration के लिए approach कर रहा था last article 26 क्या बताता है, exchange of information तो इंडिया और USA ने, इंडिया और USA ने क्या कर रहा है basically, एक ETWA enter कर रहा है, तो उस case में article 26 क्या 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 क्याता है, कि component authorities shell exchange information which is forcibly relevant, तो जो जो information relevant है, आप क्या कर सकते हो exchange कर सकते हो अब देखो क्या रहा है, source of information या फिर source of exchange, या scope of exchange is not limited to the taxpayer specific information हम वो सारी information मंगा सकते है जो क्या है, जो basically tax administration या compliance improvement के काम की है component authority या फिर contracting state has no obligation मतब इंडिया for example चाहे, तो information नहीं देगी, कब नहीं देगी जहाँ पर to supply information which is not obtainable तो जो information obtainable नहीं है उसके लिए कोई obligation नहीं है, तो US ने कहा है US ने इंडिया को कहा कि आप मुझे कोई specific information निकाल के दो इंडिया बोलती कि ठीक है, मैं तो ये निकाल ही नहीं सकती मेरे लिए obtainable ही नहीं है, तो मैं कैसे दूँंगी तो contracting state की कोई जिम्मेदारी नहीं है to supply information which is not obtainable तो supply information जो contrary to the public policy क्या है, to contrary to the public policy कोई information जो किस से relate करती है किसी secret से relate करती है तो देखो trade business है, professional secret तो अपना following article 26 क्या बताता है कि भी किस तरह से आप information को exchange करोगे तो finally अपने देख लिए model text convention ठीक है, moral text convention देख लिए बहुत आसा नहीं समझ लिया ठीक है, बहुत important है ध्यान रखना इसमें जो articles है ना, इसमें जो articles है तो ध्यान रखने पड़ेंगे, articles का आपके MCU बन सकते हैं अब अपना international taxation की last चूज बच लिए और वो है BEBS, not BEBS it's BEBS so BEPS base erosion and profit shifting right तो last topic का अपना, BEBS not BEBS, it's BEBS all right, तो अपन BEBS पढ़ना चालू करते है अजी, तो देखो अपन next chapter करने जा रहे है BEBS, BEPS, BEPS base erosion and profit shifting अज़ा, इसका मादब क्या होता है देखो आपको पता है कि ये इंडिया है ये USA है, ये पाकिस्तान है ये Singapore है, ठीक है अचा, लोग क्या कर रहे थे न, लोग अपने arrangement को कुछ इस तरह से plan कर रहे थे, कि भई वो क्या कर रहे थे अपने tax को बचाने की कुछ कर रहे थे ठीक है, तो BEBS लेके आया गया BEBS क्या होता है, देखो, एक ऐसी tax planning strategy that exploits gaps and mismatches in the tax rules to make profit disappear, और two, shift profit where there is no tax, या फिर low tax BEBS कौन लेके आया, BEBS लेके आया है हमारे जैसे businessman, जो क्या है, चंट है उसने देखा कि यार, इंडया में मुझे बहुत तादा tax pay करना पड़ रहा है उसने कुछ ऐसे arrangement करे, उसने कुछ ऐसे arrangement करे, जहां पर उसका tax इंड़ा में एकदम कम हो, और basically tax कहाँ पर लगे, दुबाई में लगे और दुबाई में ultimately tax होता है 0, तब उच पे काईन की सुरूत नहीं बड़ेगी तो BEBS क्या करता है, बिसिकरी, BEBS क्या है, एक tax planning strategy है हम क्या करते हैं, अपनी tax planning strategy बनाते हैं, जिसकी वज़े से हम क्या करते हैं जो different countries में, अलग-अलग tax treatments होते हैं चीजों के, उसको अपन exploit करके उसको अपन exploit करके अपना profit, या दो disappear कर देते हैं, या फिर अपना profit हम ऐसी जाप पर shift करते हैं, जहां पर tax लगता ही नहीं है तो OECD एक संस्ता है, OECD एक संस्ता है, Organization for Economic Cooperation and Development, उसने क्या बला, उसने countries के एक meeting बलाई, बले countries के सब सारे executives को बलाया और कहा कि भई, देखो हम नहीं चाहते हैं कि लोग इस तरह से क्या करें, चीजों को exploit करके अपना tax बचाएं, तो लोगों ने क्या करा, इन सब बिटके एक meeting करी, और meeting करके कुछ action plans बनाएं, तो 15 action plans बनाएं, to address web, तो 15 action plans बनाएं, और क्या करा, और बोला कि भई, देखो हम क्या करते हैं, webs को address करते हैं, तो यह अपन action plan बने जा रहे हैं, इन action plan के वज़े से हुआ क्या, इन action plan के वज़े से हुआ है, जो मुझ जैसे लोग थे, जो चंट थे, बहदूर थे, ठीक है, उनने क्या करा था, जो अलग अलग strategies अपना रखी थी, उसको हमने क्या करा, nullify कर करते ही, हम क्या करते हैं, कि उसकी income India में taxable कर देते हैं, तो हमने क्या करा, existing PE rule को modify करा, हमने existing PE rule को modify करा, और क्या करा, यह राल दिया कि अगर आपका significant economic presence भी है, तो उसको क्या माल लिया जाएगा, PE कि अपने क्या definition देने कि है, कि आपका branch है, office है, factory है, workshop है, यह सब कैसे होता आपने दिखा था, कि आप क्या कर दे हो, तीन लाख users से interaction कर दे हो, ठीक है, अगर आप वो condition satisfied कर देते हो, तो basically आपको क्या माल लिया जाता है, आपको significant economic presence माल लिया जाता है, तो अगर कोई e-commerce operator है, e-commerce operator है, या फिर कोई जैसे Facebook है, या फिर Facebook हो गया, या फिर Instagram हो गया, ठीक Instagram का इंडिया में क्या है, significant economic presence है, तो इसका माल लिया जाएगा कि बई, क्या है, वो PE है, और significant economic presence के अपने डिफेरेंशन देखी थी अपने अर्किट एक सेक्षिन के basics में, अच्छा, हमने ये कहा कि अगर आप क्या कर रहे हो, अपना website maintain करते हो, किसी की दूसरी गंटी के server मे तो इसको भी PE माल लिया जाएगा, तो इंडिया में एक server installed है, ठीक है, Amazon का वेबसाइट है, वो इंडिया से, इंडिया के server पे है, तो इसको भी क्या माला जाएगा कि ठीक है, आपका क्या है इंडिया के अंदर PE है, तो virtual fix place तो business को भी है, जो हम क्या माल लेंगे, PE माल है, तो online होते तो हमने क्या करा, हमने अपने PE रूल को modify कर दिया, और PE रूल को modify करके हमने यह सारी चीज़ें इंट्र्यूस करी, तो सारी countries की meeting हो, इंडिया ने क्या करा, इंडिया ने क्या करा, इंडिया ने basically significant economic presence ला दिया, और फिर अपना EL जो अपना होता है, वो भी अप टेक्स लगा दिया, इसी तरह से अपन action plan 2 और action plan 3 पढ़ेंगे, उससे पहले आजाते हैं, action plan 4 पर, action plan 4 क्या कहता है, action plan 4 यह कहता है कि देखो, इंडिया में tax लगता है कितना 10% अजूम करते है, दुबई में tax लगता है 0, तो मैंने क्या करा, मैंने basically दुबई से कोई loan उठा है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं basically, debt की loans उठा रहा हूँ, debt उठा रहा हूँ, loan उठा रहा हूँ, just a second, मैं loan उठा रहा हूँ, debt उठा रहा हूँ, किसी ऐसी country से जहां पर tax लगता है नहीं, या फिर बहुत low tax लगता है, अब इसके वएसे हो क्या रहा है, इसके वएसे हो य 24B उन्तर'll ठीटेश हुआ इधर आप क्या करते हो किसी असोची क्या कर रहे हो किसी असोची असोचीर एंटरपास से लौण ले रहे हो तो उस Day उसकेश में हैं आपका जो इंटज का डिरक्शन है, तो लगों उसने क्या करा लोव ले लिया, एंड क्लिम कर ये दिरेक्शन प्रों सब्सक्राइब इंकम को पर रहा है इंकम के लिए एक्षिन प्रान फोर लाया गया तो ओई सिर्थे सब्सक्राइंग Тем सिहुषक है सट्म इन्पलाइशन का खिए गई घर सब्सक्राइब 5 कहता है कि हम counter करेंगे harmful tax practices अब देखो आपने PGV में section पड़ा होगा section 115 BBF जो यह कहता ही कि आपकी जो royalty income है आपकी जो royalty income है उस पर 10% tax लगेगा देखो सरकार यह कहती है अपना जो OECD का recommendation है वो यह कहता है कि आप जो है किसी person को आप किसी परसन को concessional rate of tax दोगे बट condition यह कि substantial R&D कहाँ पर होना चाहिए इंडिया पर होना चाहिए इंडिया पर चाहिए इंडिया में इंडिया में मुझे उस पर 10% टेक्स करना है under 115 BBF सरकार यह कहती है सरकार यह कहती है कि भी ठीक है हम आपको क्या करेंगे हम आपकी जो इंकम टेक्सेवल करेंगे हम आपकी इंकम टेक्सेवल करेंगे उस जुरिजिक्शन में जहां पर क्या है substantial research and development हुआ है इंडिया में करा था तो टेक्सेवल कहां पर होगा टेक्सेवल जोगा इंडिया के अंदर होगा इसी तरह से benefit of low tax rate मतलब इंडिया में जो है इंडिया में आपकी जो है टेन परसंट की इंकम टेन पर टेक्स्ट पे करना होता है जो भी आपकी इंकम होई सब्सक्राइब अगर इंट्रैक्शिल प्रपर्टी है उसका टेक्स का लगएगा उस में लगेगा जहां पर substantial R&D हुआ है ठीक है इसी तरह से अगर आपको low tax rate लेना है तो आपकी condition आपको से रिस्वाय करने पड़ेगी कि majority research and development का करचा कहां पर हुआ है majority research and development का करचा आपने उसी country के अंदर करा है इसी तरह से action plan 6 बताता है कि आप जो है quality income हो रही है तो उसा на मलेश्या में tax लगेगा नी टीकँ है तो इसा मलेश्या में tax लगेगा नी इंडिया में अधिया और मलेश्या के का स्टेटी का benefit लेता है सरकार के वह कहते है न को चलु देखो चोई को यह एंट्र करी थी इंडिया और मलीश्य के बीच में इसका मतलब यह कि benefit कौन उठा सकते हैं INDIA के रेसरेंड और मलीश्य के रेस्ञ तुह कहां से गया वीच में तो पहले क्या करे थे ऐसे लोग इस ट्रीटी का अब्यूज कर रहे थे तो जब इपन डिट्रवल वाला चेटर देख रहे थे जब ऑपन डिट्रवल वाला चेटर देख रहे थे तो मैं आपको बताया था कि अगर आपको डिट्रमे का benefit लेना है तो आपको क्या करना पढ़ेगा TRC लानी पढ़ेगी कि एक होता है लिमीटेशन देविट का मतलब को अब आपने देखा है मलेशिया प्रणी कमाई यह कहता है कि मैं तो हम क्योंगे ऐसे कैसे है लोटेस्ट लिमीटेशन बेनिफित तो सवाल यहाता है जो फुछ फुल्फिल करेगा जैसे कनदीशन यह हो सकती है एक कन्दीशन यह हो सकती है फिर जो जो जॉन ने एंकम कमाई है जाने रोलेटी इंकम में वो उसके लिए जॉन को मलिशिया में कम से कम एक सासे दिश्AUL करना होगा है कि बिस घर यह क्र theor refrigerate करें जॉन इस उसको प्लेव को क्लेम करना चाहता है तो उसको यह वाली कंडिशन को फुल्फिल करना बढ़ेगा तो हमने क्या वहला कि हम टीटी अभी उसको प्रिवेंट करना चाह रहे थे उसके लिए हमने क्या लिया है एक LOB रूल लिया है कि अगर आप जो है इस लिमिटेशन को फुल्फिल कर रहो तो ही हम आपको बेनिफिट देंगे इसका मत बंदा जो बंदा इस LOB рокी की कंडिशन को फुल्फिल करेगा उसने को क्या मिला जाएगा उसे को benefit दिया जाएगा आ असको सःगा और इंडिया से पैसा कमा रहा तो सोफिस को ब्강 10 गहिए हैं इंडिया में बहुत लगेगा ये कमपनी है मलेशिया हाई उसद्धापुर और अपने ये दिखाया कि बिजनस कहा से हो रहे हैं सिंगापूर से हो भ रहे हैं तो P P T rule ये कहता है प्रिंसिपल परपस्ट आयों तो क्यूं आयों हम यह तो यह डमी ऑफिस खोल के आपने डमी ऑफिस खोल के जो है टीटी का बेनिफिट लेना चाहरे हो तो पीपीटी क्या कहता है कि अगर आप इस कंट्री में आयो आई हो तो क्यों आयो हम वह चेक करेंगे कि अत्व हम जो है क्या करेंगे कि अगर कोई इस सब्सक्राइब नहीं कर पा रहे हो तो आपको जो आपको बेनिफिट नहीं दिया जाएगा इसी तरह पीपीटी रूल क्या कहता है है कि अगर सिंगापूर में आयो सिंगापूर से बिजिनस कर रहे हो तो क्यूंकर रहे हो आपका परपस क्या था तर्टी अब्थिटी अप्पर परपस था क्या अगर हां तो फिरम आपको बेनफिट नहीं देंगे तो देखो Action Plan 6 में क्या दिखंआ है Action Plan 6 में लिखंआ है च्पिंगा ना तुल कनी के लिए मिस्वाइस के लिए नहीं है तुल के लिए थक्श करने की लिए प्रदनाएर इंडिया और SINGAPU RAT Ppt St to 0 अगर आप अपने Singapur को दिखा देखा देखा था तो क्यों करें आपका purpose क्या था हम purpose चेक करेंगे अच्छा action plan 7 देखना action plan 7 क्या रहता है prevention of artificial awareness of PE अच्छा आपन ने क्या पट रखा था आपन ने अभी देखा था articles में कि अगर इंडिया में आपका क्या है preparatory या फिर auxiliary office है या फिर आप क्या करें ओफिस से information कर रहे हो तो उसको PE नहीं माना जाता उसको PE नहीं माना जाता तो basically हम क्या करेंगे हमको यह चेक करना है कि आपके इंडिया में जो भी ऑफिस हैं आपके इंडिया में जो भी branches हैं, उन सब को हम aggregate करके देखेंगे, उन सब को aggregate करके देखेंगे, और फिर ये देखेंगे कि क्या ये PE की condition को fulfill कर रहेगा, तो हमें जो है basically, एक particular branch के लिए नहीं देखना, हमें तो ये देखना है कि किसी particular NR का, इंडिया के अंदर, जितने भी branches हैं जो क्या है, fragmented है, fragmented है का मतलब क्या है, कि बढई अलग- अलग है, एक branch कहा पर दिली में है, एक branch कहा ह है, चनणई में, एक पर लुपिय में है, एक पर मुंबई में है, एक कहा पर गुजरात में है, तो हम सारी branch इसमों मिला के ये देखेंगे कि आप PE कंडिशन को fulfill कर रहे हो तो फिर हम आपको क्या मानने के प्रेवेंशन और आर्टिविशल शटेस बचने के लिए अलगोफिस को रही हुए सब करेंगे discord अगर कर रहे अकर आपकी क्या मानने पर आपकी की कंडिशिण स्पी मानने की hey तो हमने क्या लेक्या करें एंटी ए फ्रेग्मेंटेशन रॉल आप क्या करए थे पहले फ्रेग्मेंट कर देखे लिए पूरा चेप्टर देखा था टासर प्रायजिंग की वजजे से जो भी आप क्या करेंगे अर्लेटिंग ट्रांसर वाइजिंग ऑफ इंटेंजिबल्स अब टूगल अलोकेट रिसक एंट पर केल्कुलेशन अफ रिच्टर में देखा था लिमिटेशन उसटें इंट्रोप सर्विसिस बिट्विटून असोशेटेटर इंटरवाइस ठीक है अब बात करते हैं अब बात करते हैं कि हम क्या करेंगे एक्शन प्राइवन है कि हम बैप्स को मोनिटर करेंगे इंडिकेटर का इंट पर आशन पर यह दुबई है और यह इंडिया है दुबई में उसका प्रॉफिट आ रहे है हजार रुपे इंडिया में उसका प्रॉफिट आरा सौर रुपे तो हम यह देखेंगे कि किसी कंपनी का profit low tax rate वाली country में ज्यादा है और high tax rate वाली country में कम है तो इसका मदब यह कि वह कुछ तो कुछ बढ़ा कर रहा है तो profit rate of M&E multinational enterprise in low tax rate country is higher than the group average worldwide profit rate ठीक है अच्छा effective tax rate paid by the M&E is lower than the tax rate by the domestic company हो सकता है इंडिया में क्या कर रहा है इंडिया में कोई company tax pay करती 30% लेकिन foreign company जो इंडिया में आ रही है उसका पूरी country का पूरे world में मिला के उसका tax बनता है for example 10% इसका मादब यह है कि भई यह कुछ न is tax rate paid by the M&E is lower than the tax paid by the domestic entity या फिर foreign direct investment is increasingly concentrated भाई आप सारे investment दुबई में करते हो भाई क्यों करते हो दुबई में क्या है tax लगता नहीं इसका मतब यह कुछ ना कुछ गढ़बड कर रहे हो location of value creating activity and profit taxability is different देखे तो अपने गारवले chapter में देखा था बहुत सारे examples देखे देखे थे तो आप क्या करते हो location को different कर दे तो profit अलग से दिखाते हो location of value creating activity and profit taxability is different का मतब यह है कि आप क्या कर रहे हो बेप्स employ कर रहे हो reality received by entities in low tax countries is 3% of the total royalty क्या वोड़ा है reality received by entities located in the low tax country is 3% of the total royalty तो भी हम मानेंगे कि आप क्या कर रहे हो आप कुछ ना कुछ गरबड कर रहे हो इसका मतब यह है कि हम क्या करेंगे हम बिसिकली प्रिवेंट करेंगे चीज को अचा आपने जो उदाहा ले रखा है ऐसी country से आपने जो उदाहा ले रखा है ऐसी country से जहां पर टेक्स लगता नहीं है और देको क्या रहा है debt from both related या फिर third party is more concentrated in high tax country मतलब जहां जहां पर जहां पर बहुत जादा टेक्स लगता है वहां पर आप आप ने कहा कर लिए बहुत सारे लोन उठा लिए इसके वैसे हो क्या रहा होगा कि आप जो ब्याच पे कर रहे हो उसका आ relevant topic है six indicators आप से एक्जाम में कभी भी पूह सकता है था थी अ नंबर के लिए ठीक है तो फांस रीकितर सापको लीखने पड़ेंघे it's क tentang अब लिए इंडिकेटर आता हैक repairing strategies हो बहुत आप ऐसी applies and आगे बढ़ते हैं देखो क्या दर रखाए इस्क्लोजर ऑफ अग्रेशिव टेक्स प्लानिंग आरेज्मेंट तो बिसिकली एक्षिन प्लांट वाल यह कहता है कि भई जो भी कंट्रीज है जो भी कंट्रीज से वो क्या करेगी जिस्ट ए सेकेंड ओ जो भी कंट्रीज है वो इस तरह से भी लोग जो भी बिनाते हैं तो ओर इसटीकर करेंटिशन क्या है और बोले तो ओसी ने मीटिंग मिटाई थी और मीटिंग का रिकमेशन का निकल के आया था इंक्रूजर रिक्वामेंट्स इन टेक्स लॉस्ट इंक्री स्टार्फरेंसी ठीक है आपको डिस्टो पता ही नहीं था और इंक्रोड करेंगे डिस्वोजर रिक्रोजर किवामेंट्स इंड़ टेक्स लोस पताओ कि या मतलब क्या है आप यह देखा होगा कि आपने जो जैसे स्टेटोड करी होगे आपने स्टेटिट केंदर बहुत सारे पता चल पाएगा कि बंदा क्या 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 करेगी इंप्लीमेंट करेगी कोई बंदा बढ़ता है आपने देखा हुगा कि जब आईटेर आप बढ़ते हो तो बहुत सारी चीजे आपकी सरकार आपसे सरकार को सारी इंफर्मेशन इंपक्सार का दोर रिकमेशन आप एक और रखाए है इंडिया में इसके लाबाए इसके लावा action plan 14 होता है making dispute resolution more effective dispute resolution का मतलब क्या है कि अगर किसी भी चीज का कोई dispute होता है तो उसको किस तरह से resolve करा जाएगा तो देखो क्या दे रखा है वो इसलिका क्या recommendation है minimize risk of uncertainty and unintended double taxation हम क्या करेंगे, risk को minimize करेंगे किसके risk को unintended double taxation कि country में या फिर DTWA की वज़े से DTWA की वज़े से कोई income दो-दो बाद taxable नहीं हो रही है तो आने इंटेटी double taxation को minimize करेंगे कैसे minimize करेंगे, हम tax city को properly implement करेंगे अगर कोई dispute होते हैं, उसका क्या होगा timely resolution करा जाएगा through mutual agreement procedure easy अब दो क्या देवलोपिंग MLI MLI का मतलब क्या है समझना आपने क्या करा, आपने जो है एक tax city बना दी, DTWA बना दिया आपने एक tax city बना दी, DTWA बना दिया सारी countries ने इसमें साइन कर दिया, इंडिया, USA, पाकिस्तान, फलाना, धिंकाना किती कानी समझना गई कोई नई, कोई जैसे रोहन गर गया रोहन गर ने क्या करा एक बहुत खतरनाक tax planning strategy डूंडी जो इस DTWA में cover ही नहीं है तो उस case में, उस case में क्या हुआ उस case में basically होगा यह कि जो यह OECD है OECD है OECD क्या बोलेगी, OECD जो है अधी को है ? एक चीज बताओ । रहुँ कि देखो इंडिया ने में पाकिस्तान के साद ौ कर रखा है इंडिया ने किसी USA के साद्सथ ठावे freelance जाघविष रोष ईंडिया ने क्या कर रखा है ? इंडिया क्या रखा है ? ु से separate document बना है जिसका नाम देंगे MLI और सो हम click देंगे कि देखो एक नई tax planning strategy रोहन ने employ करिए हम इसको address करना चाहते हैं इसको आप जो है सब की सब अपनी TWM include कर दो क्या आप सहमत हो सारी कंट्रीस बोल देगी हाँ अगर मुझे क्या करना है ट्रीटी में कोई चेंज करना है उसकी वज़े से हमें क्या करना है basically ट्रीटी को चेंज करना है तो अपन क्या कर सकते है MLI के थुरू कर सकते हैं अब अपने दो action plan बचे है वो देख रहेते हैं एक है action plan 2 action plan 2 hybrid mismatch arrangement देखो क्या दे रखाए पढ़ना अर्रेंजमेंट that exploits difference in text treatment of an entity और एंस्टुमेंट अंडर टू ट्रीजिशन तो अचीव डबल इंडिया है और यह क्या है Malaysia या फिसंगापूर ले ले लेते हैं इसको Singapore अच्छा इंडियास में आपने देख रहा होगा कि बहुत से क्या करा इंडिया ने कोई preferential issue करें इंडिया ने जो है इसका इंटेस्ट क्रेम कर लिया इंडिया में वह डिया और इंडिया में वह डिया होगा कि इस तरह की चीजों को इस तरह के अरेंजमेंट को हम क्या करेंगे करेंगे आप और बंगे समझे मा जाएगा किसी कोई ऐसा ऑंस्ट कर रहा है डिफरेंस इंटेस्ट या फिर इंस्ट्रूमेंट कोई ऐसा arrangement, जो exploit कर रहा है, difference in text treatment of entity या फिज इस instrument, इधर अपने कीस में कहा था, यह इसको क्या मानता है, financial liability मानता है, यह इसको क्या मानता है, share मानता है, इधर क्या हुआ, इसको financial liability मानते हुए, interest का इसने deduction ले लिया, इधर क्या हुआ, share मानते हुए, share मानते हुए, उसका dividend क्या है, एक्जम करते है, Indian loss उसको एक्जम करते है, तो basically कोई ऐसा arrangement हुआ, जो exploit कर रहा है, क्या exploit कर रहा है, difference in the text treatment of an instrument, तो दोनों के text treatment अलग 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 ना, इसका text treatment क्या है, इसको financial liability मानते हुए, इसका interest allow कर दिया जा क्या करा, interest का direction ले लिया, तो उधर आपने income कम वली, text कम पे करा, इंडिया में भी टेक्स नहीं लग रहा, तो double क्या हो गया, non taxation हो गया, दोनों में से कोई भी country tax नहीं ले दी, तो उसको अपन क्या करेंगे, उसको basically आपन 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 क्या कहता है, hybrid mismatch arrangement, तो इसरी को कुछ recommendations हाई, एक में आपको बताया क्या, एक में आपको बताया, rule denying exemption और credit for foreign underlined tax, for dividends that are directable by the pair, तो जो में आपको बताया, वो ही यह दे रखाया, कि हमने कहा, कि आप एक जगा तो क्या कर रहो, एक जगा तो आपका dividend exempt हो गया, और एक जगा basically आपने उसको interest मानते हुए, interest मानते हुए उसका exemption ने लिया, तो हम basically क्या करेंगे, एक चीज़ को deny कर देंगे, हम बोलेंगे कि दोनों में से एक चीज़ नहीं हो सकती, या तो इंडिया में taxable होगा, या फिर आप सिंगापुर में से उसका direction नहीं ले सकते, अब यह और चीज़ समझना, कि जो OECC recommendation आये थे न, कि चा recommendation ऐसे हैं, जो बहुत ज़्यादा difficult है, बहुत ज़्यादा खतना के, अगर इसको अपन discuss करने बैठ गए, तो आपका basically कम से कम आदा पौना गंटा खराब हो जाएगा, और इसके exam में आने की chances है, exam में आने की chances है, 100 में से 1%, और फिर 0.01% आप assume कर सकते हो, ठीक है, यह exam में आ इस चीज में अगर आपने आदा गंटा लगा दिये और आप बागी सारी चीजे भूल गए, तो यह आपके काम आईगी नहीं, इसलिए आप जो है, इसको रटके जा सकते हो, इसको रटके जा सकते हो, अगर आपका question आ जाता है, action plan 2 में, जो hybrid mismatch arrangement होता है, उसके लिए OST के क इसलिए अपन इसको रिविजिन में फिलाल स्क्रिप कर रहे है, पूरे DT में, पहली बार एक ऐसी चीज जो मैं आपको छुड़वा रहा हूं, इसलिए रहा हूं, विकॉस मैं नहीं चाहता कि आपका दिमाग गूम जाए, इसलिए इसको रटके चले जाना, और अगर रट आप रट के भी जाओगे, तो भी आपका प्रपस वालो हो सकता है, ठीक है, इसलिए अपन आपका आदध हंटा खराम नी कर रहा है, इसको आपने सिर्फ कर देते हैं, पढ़के छोड़ देते हैं, एक मैंने आपको जो एक्जांपल कर देते हैं, बाकी जो तीन एक्जांप पढ़के छोड़ दो नहीं पणा तो भूल जाओ ठीक है काम का नहीं है अगर अपना रेगलर आप मेरे रेगलर बैच के स्टुनेंट हो तो आपको मैंने डेफ्ट में समझाया होगा यह आपको अधर समझ में आता होगा अगर पहली बार इसका रिविशन देखने हो मेरे मेर अच्छे और आदा गंटा आप बाकी सब्जेक्ट में लगाओ या फिर डिटीगे अधर पूर्विशन को रिवाइस करने में लगाओ इसको एक बार होड कर देते हैं अब देखना सीएफसी क्या ओत है मैं आपको फटा बट समझा जा जाता हूं एक क्विक एक्जांपल से बाइफ चाहरा रोहन ने क्या करा दुबवई में एक सबशी बनाई अपना पैसा जो है दुबभई की इंवेस्ट कर दिया ने क्या करा रोँन ने इस अप année करे करें इन्वेस्टमेंट करें जो रोहन है रोहन क्या है 100% शेउल्डर है इस सबस्री का और राइट रोहन अपना पैसा रादा सबस्री में अलग इंवेस्टमेंट में लगा दिया उसे जो है उसको बहुत सारी इंकम होई तीखानी समना गई आपको अच्छा रोहन बोलता है क जो सबस्री है डिविटेंट दिकलिर करेंगी तो इसका इनिकमा आ जाएगी जैसे सी उपंद कि इंडिया में लेख हो जाता अंगल में ले के आता इंपा मुटे लोन देता हूं लेकिन अगर आप लोन दोगे तो क्या होगा 222 एक ट्रेक्ट हो जागा इंडिम डिवेंट तो इसने बोला करते हैं मैं लेकिन आता हूं इसको उधर ही पढ़ा रहें देते हैं इससे इंडियन गवर्मेंट को नुकसान हो रहा है अगर यह लेकर आता तो क्या होता इंडियन गवर्मेंट को सरकाने क्या करा सरकान बुलिआ हम क्या करेंगे इस कानक इंप्लिमेंट करेंगें तो कंट्रोड कोई फारंटनlaw और यह वह और है इन और तूडैस कारेश veggie ct siu इन और तो index of theución गुष्ट से अगर आपकी कोई फॉरण कोर्परेशन है उससे आप पैसा कमा रहे हो और आप इंडिया में लेका नहीं आ रहे हो तो हम यह मानेंगे कि आप दिम्ड इंडिया में लेके आ गए और आपको उससे टेक्स पे करना ही पड़ेगा आप पड़ो देखो क्या रखाए in order to address this issue government has introduced legislation by eliminating the benefits of deferral deferral का मतब यह है कि सरकार नहीं यह कहा सरकार नहीं कहा कि देखो हम आपके लाने का वेट नहीं करेंगे हम तो यह मानेंगे कि आप अल्रीड लेकिया चुकियो dimmed repatriation है और आपको टेक्स्पे करना पड़ेगा हमने क्या करा एलिमेट कर दिया benefits of deferral by currently taxing the income in the parent country मतब इंडिया में उस इंकम को taxable कर दिया even when the income has not been repatriated or remitted to the other country इंडिया में लिके नहीं आए फिर भी हम मान लेंगे कि आप इंडिया में लिक्या गए हो आपको टेक्स पे करना पड़ेगा आप लाओ नहीं लाओ उससे फरक नहीं पड़ता हमको तो टेक्स में लिए इन रूल्स को इन रूल्स को अपन क्या बोलते इसको मैंने इसको मैंने डिफरेंट पॉइंट कर दिया और लास्ट में आपको जो एक्शन प्रान थे एक्शन प्लान थे वह आपको क्लियर हो गए होगे ठीक है अगे मैं बोड़ रहा हूं इन एक्शन प्लान को बहुत जादा दिमाग लागा कि याद करना मत वह चांथा सब्सक्राइब कर सकते हैं इसको मैंने आप कुछ एक्जांपल्स बता है जो कुछ एक्जांपल्स बता है उसको ध्यान रखने ना क्लिक हो जाएगा कि आप क्या कर रहे हो एसी चीजों को इंप्लिमेंट कर सकते हो अपने आंसर में ताकि उससे आपका टेक्स बच सके यह थी कानि आपको समझ में आगई होगी ऑल्राइट गाईस तो अपना फाइनली जो है बैस भी हो गया ठीक है आपन रेस्ट लेते हैं कर दिए कि revoling करें चैनल को सब्सक्राइब को तरश्क करना एंड आपना जो मेरी वीडिए से उसको शब्सक्राइब करना अपने दोस्तों के साथ और राइट गाईज मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबके सब अपने एक्केंट में सीए बने और राइट गाईज बाई